नमस्कार में प्यार दोस्तों मैं सरोक मार सिंस्योर ये स्टेडिम आपका हारी स्वत करता हूँ आसा करता हूँ कि अपलोंग प्रहाई बहुत अच्छी से चल लए होगी आज हम रूपरने वाले हैं दोस्तों Youth Competitions Times Publication की समाने विग्यान जो 25,000 प्रशनों का ये संग्रह है और ये बुक काफी important है सभी exam के दिश्टी कौन से चोकि इस बुक में वही कोशन दी गई है जो सभी questions 2022 के exam के दिश्टी कौन से up to date है और इसमें सभी question अपने आप में काफी important है दोस्तों क्योंकि सभी question किसी न किसी exam में पूछा जा चुका है खास करके Railway Group D, NTPC, RRBJ, ERPFSI, Constable, ALP Stage 1 और Stage 2 ये सभी एक्जाम का ये Question Bank है और ये काफी important book है दोस्तों और आज हम लोग इस book को सुरू से लेके अंतर के एक ही वीडियो में दोस्तों हम लोग page बर page, line बर line पूरी book को दोस्तों complete करेंगे इसलिए वीडियो long बनेगी तो आप लोग खवराईएगा नहीं दोस्तों और अगर आप मेरा session मानते हैं दोस्तों तो हम कहेंगे कोई भी अगर आपका एक्जाम है 2022 के बाद यानि 2022, 23, 24, 25, 26 सभी एक्जाम में ये Question important है और ये आप अच्छी तरह से सुरू से लेके अन तक ए ये important book है चलिए दोस्तों हमें start करते हैं start करने से पहले आप इस book को देख लीजिए यही book है दोस्तों जो 2022 से 2023 के एक्जाम के दिश्टिकों से इस book को ready किया गया है और आर आर भी 2022 तक जितनी भी question पूछी जा चुकी है दोस्तों एक्जाम में सभी question को ये साथ संग्राय यानि समाने विज्ञान का सभी question का question bank है और ये काफी important book है दोस्तों start करने से पहले एक सोहनल अलदीजी का एक quotes है जिसे आप लोगों को पीछम रखना चाहें ये इस quotes को अच्छी तरह से अपने मन में रखिएगा इस किप नहीं किजिएगा दोस्तों क्योंक से दीवानों पर सुवार फिसलती है मन का विश्वास रगों में सहास वरता है चटकर गिरना गिर का चटना नहीं आखरता है आखिर उनकी महिनत बेकार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती डूपकिया सिंदू में गोता खोर लगाता है जा जाकर खाली हांत लो होती कुशिस करने वालों की हार नहीं होती एक आंतिम्पंkti है दोस्तों वह सफलता एक्चनोती है इसे स्ुिकार करो क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो जब अगर दोस्तों जीवन में मुसीवात आई तो कभी घबराना मत क्योंकि गिरकर उटने वाले ही तो इतियास बदलते हैं दोस्तों इस पॉइंट को आप हमेशा याद रखेगा और एक बात हमेशा याद रखेगा दोस्तों माहिनत कभी वेर्थ नहीं होता है माहिनत का फल जो भी होता है बहुत ही अच्छा होता है और बिना माहिनत का कुछ भी नहीं मिलता है ये भी आप अच्छी तरह से याद रखेगा इसलिए दोस्तों अधिक साधिक और अच्छा सच्छा माहिनत कीजिए आप लोग माहिनत कर सकते दोस्तों क्यों नहीं कर सकते है हैं बिल्कुल कर सकते हैं सब तो आदमी करता है दोस्तों तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं आप भी कर सकते दोस्तों सिर्फ एक चीज़ की कमी है जोस और जुनून की दोस्तों आप लोग जीत और जुनून के साथ एक बार भीर जाएए देखिए एक जाम कैसे नहीं निकलता है एक जम hundred percent निकलेगी दोस्तों हम guarantee के साथ काते है दोस्तों सिप आप लोग एक बावड मन और जीत के साथ भीर जाएए और हम से जीतना होगा दोस्तों हम आप लोगों की कदम से कदम हाथ में हाथ मिला के दोस्तों बिल्कुल हमیसा साथ रहेंगे दोस्तों और जितना होगा हम पड़े कुछ ने कुछ लेके आते रहेंगे दोस्तों चलिए हमें स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले ही सेबुक का कॉंटेंट्स देख लिजिए पहले हम लोग कम्प्लिट करेंगे भोतिक विग्यान यानि फिजिक्स को पेज बाए पेज लाइन बाए लाइन चेप्टर बाए चेप्टर पूरी अच्छी तरह से दोस्तों एक भी कोशन को हमें स्किप नहीं करेंगे एक भी लाइन को भी स्किप नहीं करेंगे इसके बाद हम लोग computer complete करेंगे page by page, line by line, question by question दोस्तों एक भी question को हम लोग skip नहीं करेंगे उसके बाद हम लोग complete करेंगे दोस्तों रसायन विज्ञान यानि chemistry को page by page, line by line, question by question सभी question को और सभी chapter को दोस्तों हम लोग complete करेंगे उसके बाद last में हम लोग दोस्तों जिब विग्यान को कम्प्लिट करेंगे यानी biology को पूरी अच्छी तरह से line by line पेज बेज दोस्तों उसके बाद हम लोग पड़ियावन एवं प्रिस्तितकी को यानी environment and ecology को भी कम्प्लिट करेंगे यानि आज हम लोग पूरी अच्छी तरह से इस बुक को सुरू से लेके अंतर के एक ही वीडियो में दोस्तों कम्प्लीट करेंगे किसी कोस्तन को स्किप नहीं करेंगे दोस्तों चलिए दोस्तों हम स्टाट करते हैं इस बुक का भाग एक में दिया गया है भूतिक विज्ञान यानि फिलिक्स का पहला चिप्टर है मातरक, मापन और मापक की अंतर यानि यूनिट, मेजर्मेंट और मेजरिंग इंस्टूमेंट का पहला कुस्तन है भार के SI इकाई है नियूटन उद्योग में सक्तिक इकाई होती है अस्व सक्ति धोनी के नाप की यूनिट है डेसिवल विदुद आविस का SI मातरक कूलम होती है प्रकास वर्स इकाई है दूरी की SI परनाली में पर्तिबल की मापकी इकाई होती है न्यूटन बाय मीटर स्क्वाइ परतिबल की माप की इकाई Newton by Meter Sq. विदूधारा का SIE मातरक MPR होती है IKAI उर्जा की IKAI की सभान है कारी उर्जा की IKAI की सभान है क्योंकि कारी और उर्जा का IKAI जूल होती है गेलनन यानि गेलनन समनता इस्तमाल किया जाता है आइतन की माप के रूप में गेलन का प्रयोग किया जाता है, अनुपचारिक रूप से ख़गोलिये दूरी का मापन करने के लिए इकाई का प्रयोग किया जाता है प्रकासवर्स, एक प्रकासवर्स वराबर 9.46 इन टो दी पावर 12 किलो मीटर या फिर 15 मीटर होता है दोस्तों, रेसिस्टेंस की यूनिट दोरी की लंबाई की यूनिट है एस्टोनॉमिकल यूनिट, याद रखेगा प्रत्वी से लेकर सोडी तक की अनुमानित दोरी की लंबाई की यूनिट होती है एस्टोनॉमिकल यूनिट, बल का एसाई एकाई न्यूटन होती है, विस्तापन की एसाई एकाई नीटर होती ह भूतिकासी का मातरक क्या होती है दोस्तों ओम ये परतिरोध का मातरक ओम होती है याद रखेगा परतिरोध का मातरक क्या होती है ओम होती है छोटी जी के मान की SI1 वही है जो डेस की SI1 है तो अरण की याद रखेगा और ये छोटी जी का मान 9.8 मीटर परती सकेंड स्क्वाइर होती है और यह सभी दगर दोस्तों चेंज होती है याद रखेगा यानि धुरूप पर सरवादिक होती है छोटी जी का मान जबकि दोस्तों केंदर पर सुनी होती है और विश्वत रेखा और भूमद रेखा पर नियूनतम होती है न्यूटन बाइ मीटर स्कॉयर डेस की कर्शन के साल मोविक नियातां यानि केपीटल जी केपेटल जी का क्या होता है एसाई काई न्यूटन मीटर स्कॉयर परती केजी एसकॉयर याद रखे यानि 6.67 इंटू 10 तो दी पाड़ मैनस 11 न्यूटन मीटर स्कॉयर परती केजी एसकॉयर परतिरोधक्ता की एसाई काई औम मीटर होती है, परतिरो दक्ता की S.I.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E क्योंकि संभेक ब्राबर होता है और वेक का क्या होता है मीटर परती सकेंद, तापमान के साइ़ protein क्या होती है, Kelvin होती है, Newton by m2 desses UK, याद रखेगा, दाव या भी depth का पासकल भी होती है दोस्तों, Newton परती मिटर ऊस्थ का होती है, भार की SI-EKAI वही है जो कि SI-EKAI है दोस्तों बल क्योंकि बल और भार की SI-EKAI न्यूटन होती है दी गई भोतिक रासियों में से सापेक्चरासी नहीं है समय सापेक्चरासी नहीं होती है भोतिक रासी के लिए मात रख नहीं है, आप एक्छी घंदतों ये भोतिक रासी के लिए मात रख नहीं होती है, याद रखेगा, आप एक्छी घंदतों की ओम मीटर एकाई है परतिरोरक्ता की ओम मीटर होती है SI एकाई एंपियर है किसका विदुधारा का SI एकाई एंपियर होती है मंदता की SI एकाई मीटर परति सकेंड होती है मंदता की SI एकाई मीटर परति सकेंड होती है मीटर परति सकेंड होती है एक पास्कल के बराबर होता है एक न्यूटन पर्ति वर्ग मीटर या न्यूटन बाय मीटर एसक्वार विभंतर की SI1 काई वोल्ट होती है तरंगडरी का SI1 काई मीटर होती है तरंगडरी का और विस्थापन का दोनों का मीटर ही होती है SI1 काई SI कاي में मौल का परतिक होती है MOL, मौल विदुद उरजा, मात्रक कुलम परति सकेन्द का दूसर नाम है MPR, तरंग वेक का SI मात्रक मीटर परति सकेन्द होती है , औरांपाली की प्रव्लताा मापी जा सकती है बतिक मातरा का सीमेंस में मापन किया जाता है विदुचालकता का Aww just पारसिक मापन की एक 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 है लंबाई की एक पारसिक बराबर 3.26 प्रकास होती होती है। आए मेंटर पर्धी मीटर परती क्योंग की या मेंटर परती सकेंड घण जर्क नेक्स्ट है, भोतिक मात्रा चुमबक्य परभाव की इकाई है, वेबर. भोतिक मात्रा चुमबक्य छेतर की त्रुवता की इकाई, निूटन परथी disrupt की एंपियर मीटर होती है. भोतिक मात्रा प्रेर्कत्त hugely का हुती है, क्या होती है, हैनिरी. टेसला एक इकाई है चुम्बक्य छेतर का इकाई टेसला होती है भोतिक मात्रा चुम्बक्य प्रभाग्णत का इकाई टेसला होती है चुम्बक्य प्रभाग्णत का इकाई क्या होती है टेसला भोतिक मात्रा पर्तिबल की इकाई है पासकल पर्तिबल की इकाई क्या है पासकल भोतिक मात्रा यंग मापांक का इकाई पासकल होता है यंग मापांक का इकाई पासकल ही होता है भोतिक मात्रा विशिष्ट उसमाचंता की इकाई जूल परतिक केजी केलविन होती है याद रखेगा भोतिक मात्रा विशिष्ट उसमाचंता की इकाई जूल परतिक केजी केलव औम होती है यानि या रेखेने इंन्पेंडेंस की ध्वनी की तर्मिता की S.I.E. काई वाट परती वर्ग मीटर होती है भोतिक मातरा की एकाई पास्कल नहीं है जरत आगुन की काई दोस्तों ये पास्कल नहीं होती है अप्सन के नुसार है तापमान का S.I.E. काई केलविन होती है केलविन तापमान की रेडियो धर्मिता की SI-EKI बेकुरल होती है हर्च SI-EKI है आविर्थी की हर्च होती है नेक्स्ट है हाइनरी की रुडॉल्फ हर्च ने रेडियो टेलिफोन और टेलिग्राप के भविस्ट के विकास की नीव रखी थी उनके समान में डेल्स की SI-EKI को हर्च नाम दिया गया है आविर्थी याद रखे आविर्थी लंबाई की SI-EKI मीटर होती है मीटर दोनी की तर्विता को मापने की 1 काई क्या है डेसिवल है टॉर टॉर एक मात रखे दाव का टॉर किसकी मात रखे दाव का परदिप्त की माप उपयोग करके की जाती है दोस्तों लक्स मीटर एक किलोवाट बराबर एक हजार जूल परतिसकेंड होती है एक किलोवाट बराबर एक हजार जूल परतिसकेंड होती है एक किलोवाट सकती के बराबर एक हजार वाट होती है एक किलोवाट सकती के बराबर एक हजार वाट होती है नेक्स मोहस पेमाने का परयोग किया जाता है एक कुलमपर्दी 2nd बडावर होते है, amper एक picometer बडावर होते है, टेंटोगी पार इस टुवेल मिटर एक ‎ल बरावर क्या होते है, Newton इंटु मिटर होते है 716 vat को कहा जाता है, एक अस रसकती अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों numerical questions जो काफी important इसको अच्छी तरद देखिए एक किलो वाट घंटा बराबर क्या होती है एक किलो वाट घंटा बराबर क्या होती है आपको पता हिए दोस्तों एक किलो वाट घंटा है दोस्तों तो किलो वाट घंटा बराबर option के नुसर सब जूल में है तो हमें जूल को जूल में चेंज करना होगा दोस्तों जूल में चेंज करना होगा जूल में चेंज करने के लिए पहले क्या इसको हम लोग तोर सकते हैं किलो वाट घंटा को हम लोग तोड़ सकते हैं, और एक किलोवाट बड़ाबर एक हजार वाट होती है, और एक घंटा बड़ाबर साथ मिनठ होती है, साथ मिनठ को हम लोग कर सकते हैं, सकेंट में हूर्च करने के क्योंग ही हơnना पड़ेगा, याद रखेगा, मतलब 60 into 60 कर सकते हैं जब इसको करेंगे दोस्तों तो 1000 हो जाएगा 1000 वाट बरावर 1000 जूल परती सकेंड भी होती है और 3600 ये हो जाएगा 200 सकेंड इसको multiply अगर हम करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा तो याद रखेगा इसका हो जाएगा 3.6 into 10 to the power 6 जूल 3.6 into 10 to the power 6 जूल यानि option number C हो जाएगा देखे 5.5 किलो वाट घंटा बरावर क्या होती अब कुछ नहीं करना है 3.6 into 10 to the power 6 से multiply सिप कर देना है 5.5 को 5.5 है यहाँ इसको multiply करना है 3.6 into 10 to the power 6 जूल से जब इसको हम लोग multiply करेंगे तो 9.8 into 10 to the power 6 जूल हो जाएगा यानि option number D इसका right answer हो जाएगा आप कुछ नहीं दोस्तों इसको conversion के लिए आपको कुछ याद रखनी पड़ेगी चोटा चोटा फ्रमूला बस बन जाएगा एक 9 meter 10 meter के बराबर होता है यह तो डाट याद करना होता है तो यह हो जाएगा दोस्तों 10 to the power मतलब 10 की घहाद 10 की घहाद बराबर होती है एक 9 meter बराबर कित्मा meter के बराबर होती है 10 की घहाद तो होती है 10 to the power minus 9 meter आप लोग जानते ही है इसको देखिए कैसे किया गया है देखिए नेनो मीटर मीटर पर नाली में एक लंबाई की इक आई है जो एक मीटर के 10 के घहाद मैनस 9 यानि meter इन्टू 10 to the power minus 9 गुना होती है और एक मीटर एक 100 cm के बराबर होती है जब इससे हम लोग दोस्तों मैनसमे उपर जाएगा तो पलस में ऑजाएगा यान 10 to the power minus क्या पलस टू हो जाएगा भी लोग यह मैनस 9 है मैनस 9 में दो जाएगा तो क्या होगा मैनस 7 हो जाएगा यान 10 to the power minus 7 cm हो जाएगा दोस्तों और यह होती है असान है तो multiply जब इसको कर देंगे दोस्तों, तो 20.16 into 10 to the power 6 जूर हो जाएगा, यानि option नमर ये बिल्कुल सही हो जाएगा, एक Newton बरावर क्या होती है, आपको पता ही Newton बरावर क्या होती है, option के नुसार, option में दिया गिया दोस्तों, kg, m3, sqr सब में, तो sum उसी तैब से है, तो हमको निकालना पड़ेगा, बल बरावर होता है, द्रमान गुना तोरन, आप लोगों पता होगा, बल बरावर क्या होता है, द्रमान गुना तोरन, ये फ्रमल आपको याद रखनी होगी, और द्रमान का ऐसा 1 kg होती है, तोरन की मीटर पर 30 sqr होती है, जब ये पूरागों करेंगे, तो kg मीटर पर 30 sqr हो जाएगा, यानि option number B, इसका right answer हो जाएगा, 4.6 kWh वही 3.6 x 10.6 से multiply कर देंगे, और कुछ नहीं, जब 3.6 x 10.6 से multiply करेंगे, तो 16.56 x 10.6 Joule हो जाएगा, यानि option number B, यानि 7.2 x 10.6 Joule हो जाएगा, 4.2 kWh वहीं करना है, क्योंकि 1 kWh वहीं 3.6 x 10.6 Joule होता है, और पुछा है 4.2 kWh, तो multiply कर देंगे, 1 kWh वहीं तो 4.2 kWh वहीं करना है, जब हम लोग इसको multiply करेंगे दोस्तों, 15.012 x 10.6 Joule हो जाएगा, नेक्स्ट है, एक विशेस घर में 5 दिनों में 101 IK की खपत है, यदि उर्जा को Joule में परिवर्तित किया जाए, तो यह क्या होगा, कुछ नहीं दोस्तों, एक यूनिट बराबर तो हम लोगों पता ही है, जूल में, क्योंकि जूल में सब पुछा है, 3.6 x 10.6 Joule होता है, दोस्तों, और 1 kWh घंटा बराबर 1 IK होता है, 3.6 x 10.6 Joule होता है, और हमें निकलना कितना, तो 100, 100 का निकलना है, दोस्तों, एक सो को सिर्फ मल्टिप्लाइ कर दना, यह 3.6 x 10.6 Joule से, जब इसको हम मल्टिप्लाइ करेंगे, दोस्तों, तो यह और क्या हो जाएगा, 10 to the power 2 हो जाएगा, और पता ही है घात में पावर जूटता है, दोस्तों, और 10 की घात इधर भी, 10 की घात इधर भी है, जब यह जूट जाएगा, तो 3.6 x 10 to the power, 8.6 Joule हो जाएगा, दोस्तों, देखिए, जैसे 10 to the power, यहाँ 1 है, 2 है, सपोस्तों देट, अब मल्टिप्लाइ में 10 to the power, भी यह 2 है, तो इसको लिख सकते हैं, हम लोग 10 to the power, 4, यह जूट जाता है, घात में power, और मल्टिप्लाइ मरेगा, तो जूटेगा, डिभाइर मरेगा, तो घटेगा, घटेगा नहीं, परिबर्तन हो जाता चीन, अब हम लोग परेंगे, मापक यांत्र, यानि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के बारे में, क्या है, वो देखिए, विफ़ट एसकेल, पेमाना मापा जाता है, हावा की गती, यंत्र समूंत्र, समूदर के अस्तर से, उपर की वस्तों को देखने के लिए, सरकीट में बिजली की पर्भाव का पर्योग किया जाता है, 100 की आवरतन, आवरतन गती को नियुधारित करने के लिए, इस्तमाल किया जाता है टेको मीटर, सभी कोसं अपने आपने इंपोटेंट है दोस्तों, क्योंकि सभी कोसं एगजाम में पूछी जा चुकी है, इसके कोई इभी कोशें को नहीं करना है, विभा मापी मूलता एक है क्या मापन उपकरन है जिसको बोलते क्या मतलब पोटेंसियों मीटर अब देखे उपकरन से विदुधारा को मापा जाता है अमीटर क्या है अमीटर को परिपत में स्रेनी में सहुजित किया जाता है में निम वेदोदिक परतिरोध होना चाहिए कम उपसन के नुशार ये किसको मापने के लिए इस्ट्लाग нравится का प् Greid आई सब्सक्रण इंड हो propri सब्सक्राइब अंड है की खुरनात्मग चाल को परक्रयूग माता है चकर पर्ती मीटर में होता है क्या में ना mot बुकंप ये बिल्कुल ये गलत है maximum होता है दोस्तों ना इसे ज़्यादा होगा तो maximum होगा वो थोड़ा maximum है उससे भी ज़्यादा maximum तरल पदार्थ के घनत को मापने के लिए उपकरन का पड़ियोग किया जाता है hydometer hydometer यानि जल की घनत उमापा जाता है hydometer ये पुछा जाओ आए मन लिए आदरता को मापा जाता है तो hydometer पानी के अंदर की वस्तों का पता लगाने के लिए यंतर का उपयोग किया जाता है सोनार अंदर की वस्तों का पता लगाने के लिए यंतर का उपयोग किया जाता है दोस्तों सोनार का દूद की घ Judge को नuru धौरीत करने के लिए electro meter वोल्ड मिटर का उपयोग मापने के लिए किया जाता है विभांतर वोल्ड मिटर Gelve your connector का उपयोग किया जाता है, धारा की सा का पता लगाने के लिए गेल में लो मिटर का पर्योग किया जाता है धारा की दिसा का पता लगाने के लिए वह उपकरन है जिसका उप्योग मोटर गारियों में दूरी मापने के लिए किया जाता है ओडो मिटर दूरी मापने के लिए वाहन की गती जानने में मदद करता है स्पीडो मिटर वाहन की गति जानने में इको लोकेशन का एक परकार है सोनार विभांतर को मापने के लिए उपकरण का उपयोग किया जाता है वोल्ट मिटर का परियोग किया जाता है विभांतर को मापने के लिए मोटरगारी में ओडोमीटर मापता है दूरी को मापता है ओडोमीटर पंडुब्यों में उपकरन समुदर तल के उपर की वस्तों को देखने के लिए परयोग किया जाता है पैरियसको हवा की गती को मापने के लिए उपकरन का उपयोग किया जाता है एनिवोमीटर हवा की गती एनिवोमीटर से मापन जाता है हवा की गती यूडियोमीटर मापन करता है गयस का आयतन यूडियोमीटर मापन करता है दोस्तों गयस का आयतन वाई मंडल में आदरता मापने के लिए पर्युक्त यंतर को कहते हैं हाईगरोमीटर वाई मंडल के आदरता अगर पूछा जाता है हाईगरोमीटर जल की घनत अगर पूछा जाता है जल की घनत तो वो होगा हाईगरोमीटर यह हाईगरोमीटर वह हाईगरोमीटर कम ताप मान को मापने के यंतर को कहा जाता है क्रायो मीटर विक्रण के सभी प्रकारों, अलफा बीटा गमा का पता लगाने और उनकी माप के लिए पढ़ियों किये जाने वाला उपकरन है, गिगर कॉंटर है महसागर की गहराई को मापने के लिए उपकरन का उपकरन का उप्यों किया जाता है, फेदो मीटर समय को मापने के यंतर को कहा जाता है क्रोनो मीटर समय को मापने के यंतर को भुकम को मापने के लिए उपकरण का उप्योग किया जाता है सिस्मोगरात भुकम के मापने के नेक्ष दोस्तों परकास की त्रिवता को मापने के यंतर को कहा जाता है तो याद रहें, एसपेगमो मेनोमीटर, रख्त चाप, एसपेगमो मेनोमीटर तो होता ही है, वही हुआ, वर्सम अपने की यंद्र को कहा जाता है, तो क्या तो hyetometer, हम दूद का विसिश्ट गुरुत मापने हैं, hybridometer का उपियू करके, मानक सरोत के संदर में, अग्यात सरोत द के लिए किस उप्रण का फ्यों किया जाता है फोडोमींटर या दिखेगा फोटो मिटर प्रकास की तियरुता क्मा अपने के लिए अब अबलूब पड़ेंगे चेप्टर नमर दोReally है अन्थर कि यानी मेकेनिक्स के बाइन में अब हम लोड़ेंगे ये काफी important chapter है दोस्तों पहला question है इसमें केवल परिमान होता है दिसा नहीं कारी में दोस्तों परिमान होता है दिसा नहीं क्योंकि कारी जो है दोस्तों ये क्या है कारी एक अदिसरासी है कार अदिसरासी है जिसमें दिसा नहीं होगा वो अदिसरासी होगा परिमान तो है ही द जाता है तो इसे गुर्तवाकर्शन के विप्रित जमिन से उस बिंदु पर उठाने को कहा जाता है दोस्तों याद रखेगा वह वस्तु पर बल लगने के बावजुद भी क्या गया कारी सुन होगा यदि उसका विस्तापन क्या हो सुन हो क्यों कि आपको पता ही है दोस्तों डेबलू बड़ावर क्या होता है एफेस कोस्टिटा होता है एफेस कोस्टिटा होगा अगर विस्तापन एस अगर जीरो होगा सभी को जीरो कर देगा ने दोस्तों ये सुन हो जाएगा कारी कारी कामान धनात्मक हो तो जिस निकाय पर कारी हो रहा है उसकी उर्जा में विर तो भी को सकता है दोस्तों हो तो यह धनात्म होगा विपनी दिशम हो तो दोस्तों निर्भर नहीं करता है। तो क्या निर्भर किस में करता है, FS कोस चिटा होता है जोब कोई आदमी दीवार को धखका दे, लेकिन इसे विस्थापित करने में मतलब विफलड है, तो यह करता है, कोई कारी नहीं करता है दोस्तों, विस्थापित करेगा यह नहीं, इसका मतलब क्या है? displacement यानि दोस्तों विस्थापन सुनी है जब विस्थापन सुनी है तो सभी को सुनी कर देगा दोस्तों क्यों कि WFS होता है तो एप को भी सुनी कर देगा यानि सुनी हो जागा कोई कारी नहीं होगा एक पिन दो आड़ा क्या गया कारी परिनाम के रूप में दरसाया जाता है तो इसे कहा जाता है किया गया कारी अगर दोस्तों देखिए परिनाम के रूप में दरसाया जा रहा है तब तो क्या गया कारी ही होगा दोस्तों क्योंकि कारी बराबर Fs होता है न किसी परिन पर कारी तभी किया जाता है जब यह एक यमति प्रभाव के माधिन से उर्जा विर्दी का अनुभव करता है तभी दोस्तों क्या गया कारी कहलाता है लागु किये गए बल और विस्थापन की दिशा के बिचकों 90 रिडी है तो किया गया कार क्या होगा आपको बालबाल बता रहे हैं डेबलू ब्राबर क्या होता है एप as अबर साइब कार दोस्तों और साइब कोश ठिटा के अस्तंप दिया है 90 रिडी और course 90 degree का मन कितना होता दोस्तों जिरो होता है जब ये जिरो हो गया तो ये सभी को जिरो ही कर देगा आप कुछ भी रहे या विस्थापन भी कुछ भी रहे सभी को जिरो ही कर देगा पूरा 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 जिरो हो जाएगा यानि डेबलो बराबर क्या हो जाएगा सुनी हो किसी वस्तु द्वारा कारी करने की छमता या किसी वस्तु में नहीत उर्जा निर्भर करती है कार करने वाली वस्तु की इस्ति और अवस्ता पर निर्भर करती है याद रखेगा हमेशा गती करती हुई एक कार विप्रित दिसा में आती हवा का सामना करती है कार पर हवा द्व तो इसे कहा जा सकता है, कोई कारी नहीं हुआ है, गतिसिर होगा ही नहीं, यानि विस्थापन होगा ही नहीं, सुनी है विस्थापन तो कोई कारी तो नहीं होगा, सुनी होगा ना, यदि वस्तु का विस्तापन सुनी है, तो बल द्वारा वस्तु पर क्या गया कारी भी सुनी कारी का उधार नहीं है लड़के का कमरे में दिवार को धक्का देना दिवार को धक्का देगा अगर वो विस्थापित कर देगा दिवाल को यानि यहां दिवाल इसको हटा के यहां अगर कर देगा तब तो कारी होगा अगर विस्थापित करने वो असमर्थ है यानि विस्था है तो कारी भी तो 0 हो जाएगा जब पड्युक Alboro की दिसा और वस्तो की गतिसिल्ख होने की दिसा एक दूसरे के लंबत होतो कोई कारी नहीं होगा लंबत का मतलन हो 90 ड्यरी दोस्तों 90 ड्यरी होतो कोई कारी थो नहीं होग क्यों कि ड्यवलो बढ़ावा तो औरिनात्मक होगा दोस्तों बिल्कु औरिनात्मक होगा कोण 180 है तो औरिनात्मक ही होगा 90 होगा तो 0 हो जाएगा यदि कोई वस्तु विर्ताकार पत्में गुमाई जाती है तो उस पर क्या गया कारी क्या होगा सुनी होगा विर्ताकार जब यह विर्ताकार है दोस्तों आ अंदिम दुरी के नियुंतम दिस्टेंज को, और नियुंतम दिस्टेंज कहा हुआ, यहां से इस्टाट हुआ, अगर यहां रूख जाता था, तो कारी होता, यहां कि फिर यहीं आ गया, यानी विस्थापन तो सुन Alexis नियूंतअल इधर से हम धक्का देते आने चले यहां लेकिन इधर नहीं आया और यह पीछे ही हो गया दोस्तों जैब यह पीछे ही हो गया तो क्या होगा वही नात्मक होगा आगे हम बल लगाए पीछे तो कारी तो और इतमक होगा ना दूसर बल के विप्णि दिस्ता में होगा रिनातमक किसी पदार्थ के डेल्स को उस पदार्थ की सतर से एक मुक्त इलेक्ट्रोन को दुर करने के लिए लगने वाले आवर्सिक कारे की नियूंतम रासी के रूप में प्रिवासित किया जाता है कारी फलन किसी परनाली पर लगाए गए बाहरी बल द्वारा उस परनाली को या एक परनाली की द्वारा किये गए किये गए उर्जा की यांत्रिक हस्तंतरन को कहते हैं क्या कारी कहते हैं किसी परनाली पर लगाए गए बाहरी बल द्वारा उस परनाली को या एक परनाली की द्वारा किये गए उर्जा की यंतिक हस्तांतरन होना चाहिए तब होगा दोस्तों कारी है कारी के बारे में बात आसबते क्या है यह एक सदिसरासी है यह बिल्कुल आसबते हैं दोस्तों क्योंकि कारी जो हैं दोस्तों उसमें दिसा होता ही नहीं है जब दिसा नहीं होगा तो क्या होगा वो अधिसरासी होगा अगर दिसा है अगर दिसा है तो वो सदिसरासी है जैसे कि बल हो गया विस्तापन हो गया तोरन हो गया संवेग हो गया आवे हो गया उसमें दिसा होता है लेकिन कारे में कोई दिसा होता ही नहीं है इसलिए ये क्या है अदिस रासी है और वो सभी क्या है सदिस रासी है किसी पीन के भार डेबलू को इस सुत्र द्वारा बताया जा सकता है डेबलू बढ़ावर एमजी होता है एक ही बात होगा डेबलू बढ़ावर एमजी अब हम लोग पढ़ेंगे numerical questions काफी important है दोस्तो numerical questions इस question से आप लोगों को परिचीत होना पड़ेगा अब देखिए बहुत यह असान असन question है यह question के लिए कुछ छोटा सा फ्रमुला है जिससे हम बार बार बोले है वो याद होगा तो बस बन जाएगा देखिए एक वस्तु पर 125 newton का बल कारी कर रहा है उस वस्तु को बल की इसा में पांच मीटर तक हटाया जाता है तो बल दुवारा किया कारी क्या होगा देखिए displacement दे दिया है पांच और आपको force भी दे दिया है दोस्तों 125 newton जब यह दे दिया है तो हम लोगों को पता है दोस्तों डेबलू बराबर क्या होता है Fs होता है Fs कुछ नहीं multiply कर दे ही है एप का मतलब force 125 दिया है और S का मतलब displacement माच दिया है जब इसको multiply कर देंगे तो यह आप कारी होता है जूल में तो 625 जूल हो जाएगा दोस्तों याद रखे कारी हमेसा जूल में ही होते क्योंकि कारी का साइका जूल होती है समझ गए होंगे दोस्तों डेबलू बराब क्या होगा कुछ है सिप multiply करनी होगी और क्या क्योंकि हमको पता है यानि बल गुना विस्थापन बल है यह और विस्थापन यह है पचास गुना दस करेंगे दोस्तों क्या होगा 500 जूल हो जागा कारी का मात्रक जूल होता है एक कुली भूमी से 20 kg का समान उठाता है ठीक है समान द्रमान पर डिपेंड नहीं करता उठाए एक kg काब उठाए कोई फरक नहीं पड़ेगा ठीक है दोस्तों नहीं यहां पर फरक पड़ेगा यह दूसरा चीज है और उसे भूमी से 2 मीटर उपर यहां 2 मीटर दे दिया है इसलिए 2 मीटर उपर अपने सिर्पर रखता है तो उसके द्वारा क्या गया कारी की गन्ना करें छोटी जी का मान दे दिया है 10 मीटर पर 30 सकेंड स्कॉर हमें लेना है ऐसे 9.8 मीटर पर 30 सकेंड स्कॉर होता है एप्लोक्स हम लोग 10 मीटर पर 30 सकेंड स्कॉर लेते हैं और हम लोगों को पता ही है दोस्तों यहां क्या गया M दिया है 20 और G का मंतों में 10 रखना है और H हाइट भी दो दिया है सिप सभी को मल्टिप्लाइ कर दीजे बस हो गया तो 400 जूल हो जाएगा दोस्तों कार्य तो जूल होता है 400 जूल आसा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे यहां फ्रमला आपको याद रखनी है W बड़ाबर MGH होती है क्या क्या होती है क्योंकि पोटेंसियल इनरजी की तरह यहां पर काम को हो रहा है दोस्तों इसलिए MGH हम लोग लेंगे और ऐसे तो FS कोस्ट चिता होता है यह तो आप लोगों को पता है दिखे एक पूली एक पूली उसी टाब से बनाना है एक कूली 13 केजी की समान को जमीन से 1.5 मीटर उपर उठाकर अपने सर पर रखता है ठीक है 1.5 मीटर और उसकी द्वारत क्या एक कारी क्या होगा और G का मान बता दिया है 10 मीटर पर 30 सकेंड इसकोर रखना है डेबलो ब्राबर क्या होता है दोस्तों M, G, H होगा M का मान दिया है 13, G का मान 10 बोला जा रहा है और 1.5 मीटर है 1.5 मीटर इसको चिंद करेंगे नीचे 10 आएगा बस इसी को तोड़ना है और कुछ नहीं दोस्तों इसको तोड़ना है पन्रे गुणा 13 कर देंगे दोस्तों तो बहार द्वारा नीचे की ओड़ लगने वाला बल Mg यानि क्या होगा दोस्तों चार अगुना क्या हो जाएगा? 10 यानि 40 Newton हो जाएगा दोस्तों क्या होगा? Newton होगा 40 Newton तो इसी बल को लगा 30 सकेंड तक पकरता है तीस सकेंड तक पकरता है, अब W बराबर क्या होता है, Fs होता है दोस्तों, W बराबर Fs, F दिया है 40, बल 40, और S, S कहां दिया है, S तो नहीं दिया है, सिपकर करके रखा है दोस्तों, कुछ displacement हो रहा है, नहीं हो रहा है, इसका मतलब विस्तापन सुनी है, देखे चुकी नीच के बाड़े में चर्चा नहीं किया हुआ हो, हमेशा 0 ही होगा दोस्तों, ये ट्रिक आप हमेशा याद रखेगा, अगर हाइट का चर्चा दिया गया है, तो हमें MGH लगा के निकालना होगा, सिंपल सी आप इस ट्राइप से भी सोच सकते हैं, अब यहां देखे, एक बस 4000 न काड़े बराबर क्या होता है, डेवलो बराबर एप S होता है, एप S होता है न, तो हम यह S को निकलना है, तो क्या होगा, S बराबर हो जाएगा, डेवलो, अब बैटे क्या हो जाएगा, दोस्तों, एप हो जाएगा, बस, और कुछ नहीं, डेवलो बराबर एप, डेवलो का मतलब work कितनी दू हजार दिया हैं दोस्तों थि तो इस को यह हम एंकर आप नहीं होगा जब घाएंगे दोस्तों पहला नुमर तू cu जिरो से यह 3-0 कर जाएगा तो 1 by 2 आ जाएगा दोस्तों 1 by 2 को तोड़ेंगे तो 0.5 1 by 2 को तोड़ेंगे 0.5 मीटर हो जाएगा दोस्तों 0.5 मीटर 0.5 तो इसका राइट अंसर हो जाएगा समझ गए होंगे दोस्तों कुछ नहीं हमें से फर्मुला याद रखनी है यह रखेने बस इसी जिस सब आ जाएगा नेक्स्ट अब देखिए यदि एक मोल में कोई वेक्ति 50 न्यूटन के बल से ट्रोली को खिषता है बल दे दिया है 50 न्यूटन जिससे ट्रोली 30 मीटर तक विस्तापित होता है और यहां S तो होड़ा है 230 मीटर तक विस्तापित बल की दिसा में 2 मीटर की दूरी पर 2 मीटर की दूरी ठीक तक विस्तापित करती है अच्छे विस्तापित भी कर रहा है तो बल द्वारा की आगया कारी क्या होगा सिंपल सा कुछ नहीं हमें सिफ फरमुला को पता रहने पड़ेगा बस हो गया और कुछ नहीं करना है बराबर क्या FDF दे दिया गया था दोस्तों कितना 10 Newton और displacement भी दे दिया है दोस्तों कितना दिया displacement दो दिया है दो दिया हमें दरमान से कोई लेने दना है ही नहीं दो दिया है तो 10 गुना दो करेंगे तो 20 हो जाएगा दोस्तों 20 जूर नमर हो जाएगा दोस्तों 20 जूर ठिकर यहां हाइट के बारे में चर्चा नहीं है चै Legends अब देख है जब बल की दिशा में 10 मिटर की दोडी पर 10 न्यूटन के बल के तहत एक वस्तू अस्ठंत्रित होती है तो कारी की मातरा क्या होगी अस्थंत्रित हो रहें दोस्तों जब बल की धिसा में 10 मीटर की दूरी पर 10 की 3-page के बल न्यूटन की बल दिया बल kul देदिया दॉस्त टीक है ये स्थंत्रित होती है तो कारी क्या होगा पुछनिये फैस लगाना है बस हो गया सिर्फ मल्टिप्ला ही तो करना है डिस्प्रेस्मेंट भी 10 दिया है बल भी दिया है हम कुत पता है यह डेवलो बड़ा एफ हैस होता है 10 नहीं 100 जूल में हो जाएगा दोस्तों जूल में इसलिए होगा कि विकार का साही मात्रक जूल होता है पचास न्यूटन का एक बल एक वस्तु को 10 मीटर तक विस्थापित करता चलिए एस डे दिया है दोस्तों displacement यह डे दिया 10 मीटर और बल भी दिया है पचास न्यूटन तो बल द्वारा किया यह कार से मल्टिप्लाइ कर नहीं है पचास गुना दस करेंगे तो दोस्तों 500 और यह कार है तो जूल 500 जूल हो जाएगा next a 11th question है एक लर्की जिसका वजन वजन है दोस्तों 200ом है द्रमाण नहीं दिया है यहां वजन दिया है 200 ठीक है तो 1-2 मीटर उचे व्रिक्ष पर चड़ती है सिर्फ मल्टिप्लाय कर देनी है और कुछ नहीं दोस्तों यहां जी का हम लोग योज ही नहीं करेंगे दोस्तों इन्टू 2 करेंगे तो डायेट आ जाएगा दोस्तों कितना 400 400 हो जाएगा दोस्तों 400 जूल आप बोलिए क्यों नहीं हम जी का यूज किये क्योंकि देखिए दोस्तों यहां डेवलो ब्राबर एम जी एच कब हम लोग यूज करेंगे यहां एम का मतलब दिरमान अगर यहां 200 न्यूटन के अस्तर पर दिरमान होता केजीम होता तब हम दोस्तों यह बिल्कुल यूज करते छोटी जी को और यहां तो ऐसा दिया ही नही के साथ 15 km के दोड़ी की यात्रा करती है डिस्प्रेस्मेंट के दिया 15 km तो किया के कार बस मल्टिप्लाइ करना है 15 75 75 75 में 75 पर पहले तो दो जीरो हो जाएगा दोस्तों उसके बाद मीटर में चेंज करने के लिए और तीन हो जाएगा तो यानि इसका राइट अंसर क्या हो अपने सीथ पर रखता है उसके दोड़ा समयर्ण पर के ये कारी क्या होगा सिंपल सी बात है ड्सुं डेवलू ब्राबर MGH होता है MGH and MGH और यहां PG में दे दिया है दोस्तों यहां ही दरमान दे दिया है दरमान नहीं यहां को सि newer गारा देथे, ठीक है, अगर यहां दिरमान में दिया है दरमान का मतलग हुआ MGH हमीए लगा नहीं होगा, M यहां 10 ke दरमान दिया है yes, portfolio 10, 10 से 4 मीटर चलता है तो उसके दोहारा किया गया कार क्या होगा देख़े तो 4 लीовह कि दिया है तो जिरो होता है एक पोटर जमीन से 12 केजी समान उठाता है चलिए यह केजी में द्रमान दिया है जो द्रमान आये तो सतर खुझा यह MGH लगाना होगा और उसे जमीन से 1.5 मीटर मत उपर अपने सिर्फ रक्ता हाइट भी दे दिया है समान पर उसके दोड़ा क्या गया कारी क जिए बराबर दे दिया इतना तो चाहें बराबर एँम जी एच एच आपको पता चला होगा क्यों हम यह लोग अच लगा रहे हैं यह बांट नू टो अपलाए पर इंट्प्लाइस यह कोरा जाए बारे इंटू ब्लाइब फिच्वण मल्टिप्लाइ करेंगे 1.5 है तो यह हो गया 10 यह खतम 15 गुना 12 करेंगे दूसर कितना होगा 15 गुना 12 करेंगे तो आ जाएगा 180 जूल 180 इसका राइट अंसर हो जाएगा एक वस्तु पर देखिए 25 न्यूटन का बल कार कर रहा है न्यूटन यहां आ गया इसका फैस का चर्चा है याद रखेगा उस वस्तु को बल की दिशा में 5 मीटर तक हटाया गया डिस्प्लेस्मेंट में दे दिया है बल द्वारा किया गया क जानते हैं दोस्तों डर ब्लू ब्राबर क्या होता है एपा है है और हैस निकलना यहां यह आई ऐस निकल निकलना ऐस ब्राबर हो जाएंगा डर्णो डरमट गया और किने इस्प्लेस्मेंट नियू ऑगिया तो सद्रक हो जाईए पहस लगा होगा 10 न्यूटन का बल किसी वस्तो पर कारी का रहा है तो वस्तो बल की दिसा में 5 मीटर विस्तापित होती है तो क्या गया कारी क्या होगा कारी तो डेबलो बराबर क्या होता है एप हैस एप यह सिक मल्टिप्लेक ने दस पुना पंच करेंगे तो दस पचे 50 और जूल्म होगा क्यो 1.2 तो उसके द्वारा समान पर्किया कार किया होगा जी कमान 10 रखना है एम जी एच दस जी कमान एम जी एच दस एच कमान 1.5 1.5 बस यह 10 हो गया यह से कट गया बार अगुना 10 करेंगा तो 120 और कारी है तो जूल मों 120 जूल हो जाएगा जब विस्थापन पर्युक्त बल की दिशा के लंबत हो लंबत का मतलब 90 डिग्री जब 90 डिग्री होगा ओन दे दिया तब आपको फ्रमुला लगाना पड़ेगा डेली बड़ावर एफ हैस कॉस्ट चिटा अकोस 90 का मान कितना होता है जीरो होता इसका मितल पूरा जीरो करेगा नेक्स्ट रस न्यूटन का बल अब न्यूटन दे दिया यहां तो सतरक हो जाएस लगाना होगा किसी वस्तु पर कारी कर रहा है तो वस्तु बल की दिशा में 4 मिटर की माध्यन सुब इस थापित होती है यहां एस दे दिया है और 20 निटन यहां बल दे एक मर्स दो भूमी से 15 kg आप यहां और kg का चचा है यानि MGH लगाएंगे डेबलो बड़ाबर MGH होता है 15 kg का समय लेता है और उसे भूमी से एक मीटर उपर अपने सीव पर रखता है उसकी द्वारा समय पर किये गए कारी मतलग किये गए काम की गन्ना करें बस कुछ नहीं यह पर हम लोगों को सिफ सभी को मल्टिप्लाइ करने होगी और कुछ नहीं क्योंकि डेबलो बड़ाबाई होगा क्या MGH 15 kg का मान हम लोग 10 लेक चलेंगे है एक मीटर है बस सभी को मल्टिपंडर है गुना 10 करेंगे तो 150 और कारी है तो जूल होगा 150 जूल बी नंबर हो जाने वाले बल्कि बिचकोन क्या होगा नांटी डिग्री होगा तभी तो सुन होगा कोस्ट कar मान सून होता है दोस्तों एक कोली 100 मिटर यहां सत्तर को जाई एक को और S का मन दिया है 100, 100, चलिए, और cos theta सिफ उठाया हुआ है, भार उठाता है, और इधर उठाता है, इसका मतलब क्या है दोस्तों, एक फुली 100 मीटर की दूरी तक दिया है, विस्थापन तभी 100 आया, 500 नीटर का भार उठाता है, तो इसके द्वार क्या एक और क्या होगा, त cross theta होता है, देखिए, निमन में से किस मामले में कोई कारी नहीं होता है, किस मामले में, देखिए, एक गधा अपनी पीपर वजन लेकर चल रहा है, वजन लेकर चल रहा है, तो कोई कारी तो नहीं होगा दोस्तों, बिलकुल, एक पबंच की कुए से पाणी निकाल रहा है, तो काडरी हो रहा है सिंपल भाह待 आब समझिये और सुमन एक पूल में तर रही एब़ी तो काड़ी हो रही तो जलए इसका मतर्ट이 लिस्प्लेस्मेंट हो रहा है एक त्रें को खिच रहा है बगारी हो entriesने को दिस्प्लेस्मेंट हो रहा है और दो मीटर तक उठाता है तो उसके दोड़ा क्या कारी क्या होगा बस कुछ नहीं मल्टिप्लाइ करना है दोस्तों 120 गुणा दो करें कि एफ हैस होता है तो 240 हो गया दोस्तों 240 जूल एक कैजी की एक वस्तू एक कैजी हैं दोस्तों अब समझते हैं एक मूटन होता एक मूटन करके आज थे दिया है द्रमार में होता है तो बस तो को 10 मीटर की उचाई तक यहां हाइट दे दिया है दोस्तों 10 मीटर गुरुत तो बल द्वारा क्या गया कारी क्या होगा Mg H, M कमान दिया है 1 kg, G कमान दिया है 9.8 लेना है अगर H कमान दिया है 10 Mb तो 98 हो जागा दोसे इसको मल्टिपलाएंगаем 98 98 J 98 J 98 J 98 J 98 J हो जागा न दोस्तो तो इसका तो answer होना चाहिए D number दिया है अचा, 1 minute इसको समझे कि मैनस से पलस से चर्चा है एक केजी की एक वस्तो को दस मीटर की उचाई तक उठाया जाता है ठीक है और गुरुत्व बल द्वारा किया गया कारिये एक कारी की बस्तु एक केजी की वस्तो । रिख्ये एक और गुरुत्व बल द्वारा क्या चर्चा है रही थोस्टो यह दस मỹतर तक से जाता है यह पर एक तो नमर होगा दोस्तों विस्थापन बल की दिसाम नहीं हो रहा है बल तो नीचे लग रहा है ना तिया हम रोग ऊपर उठा कर रखे है तो गलती है ने दोस्तों यह 98 जूल होगा मैनस में रिनात्मक होगा तब जब कोई वस्तों समझ गया होगी दोस्तों एक बार देखेगा दस किलोग्राम वजन वाले सुटकेस को उठा कर एक प्लेटफों पकड़े यात्री द्वारत क्या गया कारी क्या होगा सुनी होगा क्यों सुनी होगा दोस्तों इसलिए सुन होगा क्योंकि दोस्तों कोन का मान 90 डिग्री है जब कोन का मान 90 डिग्री है तो कोस 90 का मान 0 होता है तो पूड़ा को जीरो कर देगा 32 निवर कोस्तन है चार किलोग्राम द्रमान की एक वस्तू छेती दिसा में पांच मीटर पर 30 सकेंड की गती से बढ़ रही है इसकी गती दस मीटर पर 30 सकेंड तक बढ़ने पर बढ़ने के लिए इस पर क्या गया कारी क्या होगा कुछ नही है थार आप यह मंद धिया है चार हे आप एंदी है स्कुएट भी डिया पाला दिया । कह स्कॉएर उसके डिया दीके अधिया दुसरा था दौस्त है या पांच का स्कुएर पच्छे-थीत अब देखे यह हो जागा दूस्तो आनब बाई तू इंटू फोर और यह जा दो तो दढ़ीं %100 एकिसो मिसर घर जाएक तौफचीस यानि 75 जाएगा 75 इसको कटा इसको थे डूँजीक ब्राबर लगाए हाप MP2 ओर यह कार के बारे में ही पूछा गया था दोस्तों अब यहां देखियो किस्तर किताबी भासांद दिया गया है सब्सक्राइब दोष्म करेंगे तो कितना हो गया दोस्तों एक संसे अगर 25 घंगे दोस्तों तो 75 को दोस्त अगर हम मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना हो जाएगा डेट सो डेट सो जोल इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स टेटिश निमर देखिए 0.1 किलोग्राम वर्जन की एक गेंद को इस्तिती से गिराया जाता है जब यहां दो मीटर की दोड़ी से गिरती है तो गुर्तवा कर्शन की बल से लगने वाला का एम जी एच उचने एमजिए लगा यहां आ जाएगा एमजिएच एम इसको सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों यह वह यहां जाएगा दस दस हो जाएगा दोस्तों आबसलिशन करी दोस्तों जब 98 को दोसे कितना जोगा जोस्तों नंडीकों हो जाएगा 1160 में और एक सो च्यानवे और एक जिरो दो जिरो दो अंक्ये बाद हो जाएगा दोस्तों तो कितना दसनलब 1.96 जूल हो जाएगा एक नमर इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों यहां हम लोग कौन सा फ्रमुल लगाए एम जी एच क्या लगाए एम जी एच याद रखिएगा बहुत यह आसान कोर्शन है दोस्तों इस्तित्री और जाबरावर क्या होता है एम जी एच होता है उसी तरह हम लो निकाले अब दे दिया गया 34 नमर कोर्शन है 20 नूटन का एक बल एक वस्तु को 2 मीटर विस्तापित कर देता है और 20 जूल कार्य करता है तो बल और विस्तापन के बीच कौन क्या होगा देखिए बहुत यह आसन कोर्शन है दोस्तों इसको अच्छी तरह कित्मा है बीच चलिए एप एस कमान दिया है वीस और एस कमान दिया दो एस और यह हमें निकालना है कोश चिटा का भेलू ठीक है दोस्तों देख लिए कि दिक आता है बस इससे यह कर जाएगा इधर रोड़ वन बाइट वह जाएगा वन बाइट ऊक्ष्ट अबावर वन नेक्स्ट 35 कोसन देखिए यदि एक हवाई जहाज 400 मीटर की दोड़ी तई करता है और किया गया कारी दे दिया है 20,000 जूल है तो लागू किया गया बल क्या होगा बहुत ही आंसन कोसन है पताए क्या इसका आंसर होगा कुछ नहीं दोस्तों हम लोगों को पता है यहां बल का 20,000 दे दिया है 20,000 4,0 है अब एस का भी लोगों कितना दिया है डिस्प्रेश में 4,000 3,0 से 3,0 यह कर जाएगा चार से यह कर जाएगा पंचों के 20 हो जाएगा यानि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यह नमर 5 नुटन हो जाएगा 5 नुटन हो जाएगा इसका राइ पुजा स्तंतरन की दर को कहते हैं, सक्ति कहते हैं, सक्ति कहते हैं, सक्ति, यदि कोई कारक टी समय में डेवलू कारी करता है, तो उसकी पावर होगी क्या, कारी बटे समय होगी, यदि कोई कारक टी समय में डेवलू कारी करती है, तो उसकी पावर क्या होगी दोस्तों, कारी ब सक्टि का सुद्र क्या होता है कार्यवटे समय होता है सक्तिक मात्रा का नाम बताइब की और автомकि बराबर वो सक्ति होती है सक्ति देखिए एक अधिक सक्ति साली इंजन कम समय में अधिक कारी कर सकता है जैसे एक हवाई जहाज कार की तुल्ला में कम समय में अधिक दूरी तै करता है दोस्तों अता हवाई जहाज कार से अधिक सक्ति साली है यह उधारने दोस्तों सक्ति का उधारन है अब सकेन में उपर उठाने हैं तो आवस्यक्व सक्ली क्या होगी आपको पता हिएं दोस्तों सक्ति बराबर क्या होता है सक्ति बराबर निकालेंगे बस आ जाएगा अंसर और कुछ नहीं देखें यहागया यहागया दो वस्त को multiply करजिए, चार दूरी और दौरी 8 आठ गुना 80 करेंगे, 8 गुना 80 करेंगे, दोस्तों, है, 600. वारती सकेड़ फोटे, सक्याद का है, था सक्ति का सुस्त्र क्या है, इसे के बारे हम इस ए तो देखिय थे, answers हो जाएगा, पचास केजी के भाहर का एक लर्का 40 सिर्यां 10 सकेड़ में चड़ता है यदि परतेक सिर्य की उचाई 15 सेंटीमीटर है तो उसकी सक्ति ग्याद किजिए और माने जी का मान दे दिया है दोस्तों 10 मीटर 30 सकेड़ स्कुराइड बस कुछ नहीं दोस्तों यहां सिर्फ आप लोगों को निकालना है सिर्फ फर्मुला तो आप लोगों पता हो गई ही दोस्तों देखिए देखिए दोस्तों इसका क्या हो जाएगा पचास केजी द्रमान दे दिया है पचास केजी और जी का मान भी दे दिया दोस्तों कितनी 10 meter per second square समय भी दे दिया गया 10 second और कुल CD कितनी है 40 CD है कुल सीडी है 40 CD है और 1 CD का कितना है 15 cm 15 cm है 40 गुना 15 किजी 40 गुना 15 करेंगे तो कितना होगा 50 क है 60 100 कद बुना 15 600 हो जाएगा और 600 यह आ जाएगा दोस्टो 600 600 का मतलब क्या हुआ यह सिब क्या आया 6 मीटर यह क्या आया जोस्तों टोटल जब यह चे मिटर टोटल आ गया थो हम लोगों पता है यह दूस्तों पर चाहिं नहीं चə arrangement निकाले थे और टाइम डशन सकेंद बीष्ट तो 5 को कितना हो जाएक दोस्तों पाच किम और चे करेंगे 30 हो जाएगा 30 पर 10 हो जाएगा दोस्तों और यहां सक्ति के बारे में चर्चा हो रहा है तो यानि वाट सक्ति को वाट में डिनोट किया जाता है और C नमर यहां हो जाएगा 300 वाट इसका राइट आंसर हो जाएगा उसी तरह यहाँ पर दिया गया है लगके का द्रमान 50 के जी है छोटी जी का मान दे दिया 10 मीटर पर 30 सकेंड स्क्वाइड समय का वेलू दिया है 10 सकेंड कुल सीडी है 40 कुल सीडी चर्णी में कितना लगेगा तो 40 कुन एक सीडी का दिया है 0.15 मतलब 215 सेंटीमीटर था इसको मिलों सोलेशन करेंगे दोस्तों तो 300 वाट इसका राइट अंसर आ जाएगा नेक्स्ट है 49 नमद के 50 केजी 50 केजी भाहर का एक लरका 45 चर्णों की सीडिया नो सकेंड में चर्ता है यदि प्रति एक चर्ण की उचाई 15 सेंटीमीटर दिया है तो उसकी सक्ति क्या होगा से यह जाएगा दोस्तों rival शेंटिमीटर है इसको मिटर मीटर में चेंज कणा पड़ेगा 45 45 15 पर फिर्लीस गुना पांदर किजी 15 सेंटिमीटर है में मिटर में चेंज करने के लिए 1.5 मीटर हो जाएगा इसको जब हम लोग करेंगे दोस्तों तो तो इसको करेंगे 15 गुना सकती बराबर MGH बटे टाइम हो जाएगा, M का भेलू कितना दिया गया था, M का भेलू दिया गया था दोस्तों 50, और G का भेलू भी 10 दिया गया है, H का भेलू टोटल हम लो निकाल लेते 6.75, और टाइम कितना था टोटल दोस्तों 9, इसी को solution अगर हम लोग करेंगे दोस्तों और MGH बटे टाइम क्यों लगाए, तो आपको पता ही है, सकती बराबर क्या होता है, कार बटे समय होता है, कार यहाँ पर MGH के रूप में है दोस्तों, MGH के रूप में कब सल्जेगे हैं, जब यहाँ पर मास दिया हुआ हो, और यहाँ पर मास दे दिया गया दोस्तों, अग यहां दे दिया है भार टिक 40 न्यूटन भार वाली कोईलर की 160 वाट की सकती 2 से 20 सकेंड तक रसी पर चरती है तो वह कितने उचाई तक पहुंचेगी बहुत यहां अच्छा को सने इसको समझ के बताए इसका राइट अंसर क्या होगा जब यहां पर दे दिया है दोस्तों 40 अच्छा 40 क्या है न्यूटन भार है ठीक है तो 40 न्यूटन भार है तो टोटल आजाएगा दोस्तों सकती कितना दिया है 160 एक सो साथल दिया है सकती और चालिस न्यूटन भार वाली कोईलर की तो भार यहां नहीं होगा, यहां केजी होगा दोस्तों, यह गलती लिखा है, भार नहीं होगा, भार का मतलब यहां आप समझे, द्रमान, द्रमान के बारे में यहां चल्चा है दोस्तों, तो क्या हो जाएगा, 160 MGH, MGH 40, G का भेलू दिया है दोस्तों, 10 से लेकर चलना है, H का और पांच हो जाएगा तो यह करेंगे 40-40 गुनबांच हो जाएगा यानि इसका राइट रहोगा आट निटर दोस्तों आठ मीटर सी नमर इसका राइट आंसर है अब के तावी भासा में भी देख लिजिए दोस्तों माना लड़की एच मीटर उचाई तक चड़ेगी और सक्ती बराबर क्या होता है इस्तिती उर्जा मतलब M-G-H M-G-H बटे समय हो जाएगा M-G-H बटे समय हो जाएगा दोस्तों वहाँ भार का मतलब होहाँ समझाया गया है वह कोई अगर लड़की है दोस्तों द्रमान होगा ना भार कहां से होजारा देखिए उसमें द्रमान है दोस्तों टोटल मिला के हो MgH ठोटल होजाएगा MgH बस्टल हमें द्या हो जाए चालिस जी का भीलू 10 दिया और कि उचाई दे दिया 15 है तो उसकी सक्ति ज्याद किछी बाहले आप टोटल आप डिस्प्लेस्मेंट निकाले जी टोटल यह कितना एक तरह से दोस्तों हाइट आप निकालिएगा तो कितना आजाएगा पंद्रय गुना अगर च्वालिस करेंगे पंद्रय गुना च्वालिस कर तो हो यह दोस्तों है अब देखिए बस अब यहां कितना दिया गया था किया कि ए एक सिभाइडी दोस्तों होगा और सकेंड समय कितना दिया गया था 10 सकेड़ बस इसी को solution किई अंसर आजागा दोस्तों और कुछ नहीं एक जिरो एक जिरो दो जिरो से शाप हो जाएगा दोस्तों थीक है और पांच दुनी दस यह विक साप हो जाएगा यह वाइस बास कोना 15 किजिए 22 15 कोना 15 अगर हम लोग करेंगा दोस्तों तो 330 वाट आजा है नेक्स्ट टेतालीस नमर देखें पचास केजी द्रमान का एक लर्का है दस सक्राइब तालीस सिर्यां चाड़ता है यदि परतेक सिर्डी की उचाई देदिया पंदर सेटीमीटर तो उसकी सक्ति ग्याद किजिए कुछ नहीं दोस्तों पहले टोटल हाइट आप लोगों को करें दोस्तों कि 43 गोन अगर अगर लोगों पंदर करें डायेट तरह निकाल लेते हैं दोस्तों देखें क्या होता है एंजिए इंच का मांदि है पचास एक का भीलो में 10 लेके चलना है और एच का भीलो जी का मान यह तना लेक्शना एस टोटल हो गया 43 गोना हो जाग बस आ जाएगा एक दो जुरो दो खतम हो जाएगा यह पांच दूनी दस हो जाएगा पांच दूनी दस अध्यानी पूइंट में आएगा दो जक्रिकेश कर लिखनें ने फूरी प्राइब में थोड़ी प्राबलम होती है दोस्तों चबालीस नमर को संदेखी पचास कि दर्म संटीमीटर है दोटल 45 सेका है और यहां अगर हम लोग कटाईगे थोस्तों अना स्वाट मिटेश में हो जाएगा यह conviction हो जाएग और इसके बाद दोस्तों समय टोटल दिया है दस सकें बस दो लिएपमेदंधन दक्राइब स्क्राइब लिए कुर्स किया है तरफा वहात और दोष चील हुआ जाता है यह परसे नीज़ शीम के से मिघ जाएं सकति हो ना करना होगा और कुछ नहीं एंडेटर किक शोस्राइब करते हैं सकती पूछा जा रहा है और सक्ति ब्राबर था प्रक्रप्र प्रक्रता दोस्तों में समय होता है तो इसको हमें मीटर में चेंट करने के लिए 100 से डिभायड देनी पड़ेगी समय दिया 10 सकेंड बस उसी तरह करना है दोस्तों बार बार वही कोश्चन आ रहा है असन कोश्चन है सभी को मल्टिप्लाइ कर दीजिए यानि दोस्तों 15 गुना 5 गुना 4 करेंगे तो इसका राइ मिनट में 600 बल के साथ 20 मीटर के दोड़ी करता है तो लड़के द्वारा खपत की गई सकती क्या होगी यह अच्छी तरह से इसको समझें क्या होगा इसका राइट अंसर देखी चार मिनट है ना चार मिनट है तो इसको सकेंड में हमको पहले चीन करना है ठीक है और यह अब क इतना है यदि कोई लड़का चार मिनट में 600 बल के साथ 20 मीटर के देख करता है तो लड़के द्वारा खपत की गई सकती क्या होगी चलिए टुटल सकेंड यह क्या हो जाएगा साथ यानि छोट चोट चोट चालीस हो जाएगा दोस्तों लगके द्वार किया गया कार कितना 600 नीटन चलिए 600 नीटन यह भी है लड़के मतलब बल कितना है 600 नीटन बल कितना लगा ये 600 हो जाएगा दूरी कितना है दूस्तों 20 मेटर की Boy2 Allini है काड़ अगर निकालना था दोस्तों बारेहजार जूले हो गया का्रिया गया यह अ श्यासान संगे यहां पर हम लोगों को कारी निकालनेना कारीं काले नुटेस nuts मतलब सक्ड़ निकाल कारी आएं ने संमय को सक्य क्रैक्त मैं लेक के करेंके चलना है कारे हो गया है यह चार मिनट को मतलब चेंज करना पड़ेगा सकेंड में तो कितना हो जागा दोस्तों करेंट 10 करेंगें तो क्या है इस का राइट आंसर इसका राइट अंसर दोस्तों देखे 50 गुना 50 गुना 50 गुना एच का भेलो यह 40 गुना 15 करेंगे टोटल आ जाएगा 40 गुना 15 के बारे में यानि इनरजी के बारे में चलिए देखते हैं पहला कोसण है यदी IGU पर्ति रोट को नगर नी माने तो मुट रूप से गिरते हुए पीण की इस्तिती जूरजा और गती जूरजा का योग क्या होगा इस्तिर रहेगा दोस्तों तब इस्तिर होगा जब नगर यानी इनरट रहेगा तब दोस्तों ठीक है जब आप एक rubber band खिषते हैं, तो हस्तांत्रीत उर्जा संगरीत होती है, इस्तिती उर्जा में, इस्तिती उर्जा में वह संगरीत होती है, याणी MGH में, potential energy, कनों की गति उर्जा अरिक्तम होती है, गैसों में अरिक्तम होती है, दोस्तों, जब एक संपनित spring को छोड़ा जाता है, तो यह अपने इस्तिति उर्जा को बदल लेता है, दोस्तों, गति उर्जा में बदल लेता है, जब चोड़ेंगे तब, गति उर्जा अर्म चोर्टम इजयत होता है, हाउठ चचा वहा होता है, और द्रमान और हाइट और छोटी जी देगे किसी वस्तु द्वारा अपने इस्तिती या आकार लेने की वज़ा से लगने वाली उर्जा को कहा जाता है इस्तिती उर्जा कहा जाता है याद रखेगा बाल में संग्रहित पानी में उर्जा होती है इस्तिती उर्जा होती है पो एक संपंडित स्पिडिंग हमें वस्तो की गतीज उर्जा की वेढ़ि होती है गत्य वस्तो की गतीज उर्जा की विश्ती होते हैं गतीज तो की इस देस उर्जा को वीद्य उर्जा को विद्य उर्जा ओंपरिवर्थित करती है पैदुलος का जूना यह इस्तिति हुर्जा पर निसे कि यांतृ जार ब्रावर हो ता है कि फित ही ब्रूटारे द्रश्टा के ब्रावर होती ब्रूस ये न में अधिन के वेक्ता दश्ट किया जा गातीいます और गतिक उर्जा किसके बराबर होती है, हाप MBA स्क्वाइर के बराबर होती है, किसी संकुचित स्प्रिंग में समर्य लंबाई के स्प्रिंग से अधिक उर्जा होती है, किसी संकुचित स्प्रिंग में समर्य लंबाई के स्प्रिंग से अधिक उर्जा होती है, जब किसी प्रक्रद के कारण एक बस्तो में लिए तको दस्तिते ब्राबर क्या होता हैं यानि क्नेक्टिक इनर्जी किसी पीन में होती है गति यूर्जा और इस्तिति यूर्जा दोनों होती है दोस्तों दोनों होती है गिरती हुए नारियल में होती है गति यूर्जा एगर गिर रही तव बंदुक से चली गोली लक्ष के भीतर गहराई से चली जाती है क्योंकि इसमें होती है गति यूर्जा क्योंकि दोस्तों यांत्री उर्जा गती उर्जा प्लस इस्तिती उर्जा का योग होता है जब हम लोग यांत्री उर्जा में से गती उर्जा घटा देंगे तो हम लोग प्रात्थ होगा दोस्तों इस्तिती उर्जा का योग होता है एक वस्तु की गतिज उर्जा और इस्तिति उर्जा का योगों कहते हैं या अंतिक उर्जा कहते हैं दोसों मैं करें करीनल ची डैस उर्जा में दो परकार की उर्जा होती है या अंतिक उर्जा में दो परकार की उर्जा होती है इस्तिति उर्जा और गतिज उर्जा विर्थवी की और मुक्त रूप से गिरने वाले पिंड की कुल उर्जा में परिवर्थन होगा तो इसमें कोई परिवर्थन दोस्तों नहीं होगा पिर्थवी की और मुक्त रूप से गिरने वाले पिंड की कुल उर्जा में प्रिवर्तन होगा कोई प्रिवर्तन नहीं होगा इसलिए उर्जा क्या रहेगी दोस्तों नियत रहेगी सैक्री चलाते समय उर्जा का किस प्रकार रुपांतरन होता है सैक्री चलाते समय रसानिक उर्जा यानि दोस्तों पेसिये उर्जा में फिर गती उर्जा में ये रुपांतरित हो जाती है किसी वस्तु को एक निश्चित उचाई से भूमी पर गिराया जाता है जब ये भूमी को छोती है तो उसमें होगी क्या गति उर्जा होगी किसी वस्तु पर लगने वाले समर्थ को कहते हैं क्या उर्जा करते हैं किसी वस्तुप पर लगने वाले समर्थ को करते हैं उर्जा एक तरह से बारिस के दोलान उर्जा का परिवर्थन होता है इस्तिती उर्जा गती उर्जा में परिवर्थित हो जाती है वो चाई के साथ बढ़ता या घड़ता है इस्तिती उर्जा बराबर होती है MGH कार करने में सक्षण वस्तुन होता है क्या उर्जा होता है दुस्ते उर्जा किसे निश्चित उर्चाई पर उटे वे पानी मुर्जा होती है इस्तिति उर्चा यदि कोई लर्का गयस से भरा गुबारा छोड़ता है जो उपर जाता है तो इस्तिति उर्चा होगी बढ़ती है क्या होगी बढ़ती है यदि एक बंदुक से गोली चलाई जाती है और सी अधिक्तम उचाई एस तक पहुंची और इसके ऊपर जाने के दोरॉन उचाई एक वटै चार पर वज्टो ने हुगी क्या कम इस्तितिवूर्जा और अधित गति गति जूर्जा होगा एक वटै वहां इस दो आधिक्तम होगा किसी वस्तु के मुक्त रूप से गिरने के दोरान उर्जा इसके रास्ते में किसी एक बिंदू पर बढ़ जाती है गति रूप कौन सा है जो कि एक साइकिल को चलाते समय उत्पन नहीं होती रसानी कुर्जा क्या दोस्तों रसानी कुर्जा अधिक्तम होती है क्या इमजी एच बस इतना फ्रमला याद रखेंगे बस इसी में बन जाएगा देखिए क्या है पहला कुस्टन है किसी बंदुक से बुल्लेट दागे जने पर बुल्लेट की गति उर्जा में क्या होगी यह तो आसान है इसको क्या इसको डाइट होगा द सता पर स्लाइड होता है ठीक है बहुत ही अच्छा कोशन है ठीक होता है यह एक बिना दबे हुए स्प्रिंग पर गिरता है तो उसे तब तक दबाता है जब तक वह ब्लॉक पूरी तरह गति हीन नो हो जाए ठीक है अगति घरसन की मात्रा 15 न्यूटन है तो था इस तरह कित हउसना डो केrepर चले डो केजी अए और उसके बाद लिकितना किएď कितना कितना दिया तो yet्थ यह और इस्तरांग तो के दिया दोस्ता है I एक हजार न्यूटर यहां था फाद है एक 10,000 Newton by meter होगा दोस्तों ठीक है तो हाप MbA square होती है हाप MbA square से अगर हम लोग निकालें ही दोस्तों हाप MbA square देखिए क्या है हाप हो गया हाप M का मान दे दिया गया कितना M का मान 2 kg दिया है हाप Mb Mb square B का भीलू कितना दिया है दोस्तों 4 meter परती सकीन square मतलब 4 का square हो जाएगा 4 का square हो जाएगा ठीक है और दूसरा आपको लिकरना पड़ेगा दूसरा इस रंग दे दिया है हाप हो गया इसको हाप कर दिया डाइट मल्टिप्लाइ से दोस्तों और यहां x square निकलना है यही x का मान हमें निकलना पड़ेगा दोस्तों यह x square का मान कितना होगा इस यह कटा यह बस आजाएगा अंसर यह 2 से 2 को हमनों कटा दिये जब इसको कटा दिये दोस्तों अब देखिए चार्चों के 16 है अब यहां से चार से इसको कटना होगा 16 है ना दोस्तों 16 यह 16 होगया 16 दूनी 32 देखिए 32 32 को डिभाइड दनी पर द से तो x square का भेलु आ जाएगा x square यह root में हो जाएगा तो यह root कितना 32 है तो यह root में आ जाएगा दोस्तों तो आछे root में नहीं निकलना है तो हमें निकालना पड़ेगा इसको काटना पड़ेगा तो यह आ जागा दोस्तों कितना एप्रोक्स में 5.5 लगभग मा आ जागा दोस्तों 5.5 यानि डी नेमर हो जाएगा इसको यहां अच्छी तरह समलोग समझते हैं दोस्तों देखिए क्या है माना इस्प्रिंग का दवा हुआ भ मतल्ला दावा भाग हुआख हथ हो गया अंनिगा क्लों क्या मांने तो एक्स माने दोस्तों एक्स मीटर है ठीके एक्स मीटर ईशिंको तो सब्सक्राइंगे दोस्तों 1610,000 आ Bears 38 ребята गा इसको औरμεर काटा इंगे दोस्तों 32 यहां पर तो एक्सलमग customers 005056 willingness दोस्तों यह एब क्या हो वंड़ाएं से पर जाएगा दूस्तों को पर है कि बालकनी से तडिया गया यदी मोंग्री क फोन कदूरंगाएं 0.5 kg है और मुवाइल फॉन को 100 मीटर की उचाई से गिड़ाया गया है और चोटी जी का मान दे दिया है 10 मीटर पर 30 स्कूर है तो मुवाइल फॉन की स्तिति उचाई क्या होगी बहुत ही अच्छा कुछन है बताइए क्या इसका डाइटम सरोगा देखिए मुवाइल फॉन का द्रमान दे दिया गया है कितना दे दिया है दोस्तोओ 0.5 kg द्रमान दे दिया है उचाई भी दे दिया है दोस्तों 100 मीटर की ऊचाया है ठीक है और गुरुत त्वरं का अभी मान हमें ले के चलना है 10 मीटर 30 स्कूरण और हमको बताई occasions क्यों इस्तिति bunlarıबाबर क्या होती है एम जी एक होती है collection होती है कितना यह हमें निकलना है दोस्तों, MGH होती है, M का वेलु 0.5, G का वेलु 10, और H का वेलु दिया है, 100, तो इसको मल्टिप्लाइ करेंगे दोस्तों, तो आज आगर 500 जूल, इस्तिती अर्जा है, तो जूल मी होगा, क्योंगे कारी और उर्जा का मातर प्लिफ होता है, और सब्सक्राइब दिया दोस्तों 8 मिटर उचाई भी दिया है गुर्टे तुरन हमें लेके चलना है 9.8 और पोटेंसिल यह बढ़ावा एमजी होता है यानि एक ग्यार एमजी जी कामा 9.8 एच का भी लो दे दिया 8 मिटर एमजी होता इसी को सिफ मल्टिप्लाइ कीजिए दोस्त जी तो उर्जा कितनी होगी और जी कामा 9.8 दिया गिया है उसी तरह सेम टो स्विकलना है एमजी एच एम का भी लो दिया है 15 केजी जी का भी लो दिया 9.8 एच का भी लो दिया 5 मिटर तीनों को मल्टिप्लाइ अगर हम लोग कर देंगे क्योंकि केनेक्टी की नर्जी वस्तु की उर्जा मतलब बराबर होगा वस्तु की इस्तिति उर्जा होगा यानि एमजी एच एम का भेलू 15 जी का भेलू 5 एच का भेलू 9.8 एच का भेलू दिया है 5 मल्टिप्लाइ कर दिया 735 जूल आ गया है नेक्स्ट है अब देके तिरपर नमर भूमी से 6 मीटर की मल्टिप्लाइ कर देंगे सभी को जब लोग 6 एम जी एच एम का मान 10 है जी का मान दिया है दोस्तों 9.8 एच का मेलू दिया है 6 सभी को मल्टिप्लाइ अगर हम लोग करेंगे तो 588 जूल आ जाएगा तो नहीं होगा ना तीन एम जी एच होगा बस पिनसद सिफ मल्टिप्लाइ होता है और क्या कुछ नहीं तीन एम जी एच हो जाएगा दोस्तों सीन मर इसका लाइट अगर दोगोनी हो जाए तो गति उजा क्या होगी यह हम लोग उतना नहीं करेंगे सिफ हम लाइक बार भी वेग बोलेगा अगर दो गुना बोलेगा दो दुनी चार गुना होगा तीन गुना बोलेगा दोस्तों यहां तीन रखे न तीन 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 नो गुना हो जाएगा चार गुना बोलेगा तो चार गुना हो जाएगा चार गुना हो जाएगा चार गुना होगा चार गुना हो गया है एंकके मन कितना दिया है भी स्वाइर व्हाइज है सो बस कुछ नहीं दोस्तों यह उडिया पंद्रह को एक सो मल्टिप्लेय करें तो पंद्रस हो जाएगा उप जारेंगाए तो पंद्रसके उलोगा शॉलोगा संतावा नमर कोशन है तीस के जी द्रमान की एक वस्तू पंगाच मीटर परती सकेंड के एक समान देख से घुम रही है तो वस्तू के अधिन गति युजा क्या होगी गति युजा बराबर हाप MBS कर होता है सिर्प हाप MBS कर लगाएंगे बस दोस्तों आ जाएगा और कुछ न उसी तरह यहाँ पर दिया गया द्रमान 30 केजी था चाल दे दिया गया तो यहाँ वेग दिया गया था पांच मीटर परती सेकंड केनेक्टिक इनरजी बढ़ा हाप MBS कर होता है हाप M कमान 30 था भी कमान दिया था पांच इसक्वाइट तो 25 हो जाएगा दोस्तों इसी को हम वस्तू की उचाई क्या होगी यहाँ वस्तू की उचाई हमें निकालना है दोस्तों और यहाँ पर द्रमान दे दिया गया 20 केजी द्रमान है 20 केजी दोस्तों द्रमान है और उसके बाग गुर्तवा कर्सन दे दिया है कितना 10 न्यूटन परती केजी 10 न्यूटन परती केजी सब्सक्राइब कर दोस्तों निकालकों सब्सक्राइब क्या होता है एंजी एक निकतिक इनर्जी इनर्जी अपर दे 400 और एंजी एच एम का मान कितना दिया है तो दिया इस ठीक है घिका वेलू हमें ले के चलना है दोस्तों अध्र को निकाल नहीं इसी को करेंगे एसी को करेंगे सोलिसंग दोस्तों बस आ जाएगा दो जिरो सब्साफ हो जाएगा दो दूप धुर उसका राइटाउस है वह सिफ और ज्यानि धी नुमर का टृफ दिनby नुमर हो जाएगागा बहुत यह आसन पोरसं था व्र तो पुरतवा कर्सन 10 Newton-Petttl दे दिया गया है इससीटिवा हचा 400 जूल दे दिया है और हम वो पता है केनेक्टिक नर्जी भराबर mg-H होता है केनेक्टिक नर्जी 400 जूल था Mका मैलू 20 था जी का मैलू के चलना है एच का भेलो 10 दिया है चलिए सब को मुल्टिप्ला कीजिए 1500 हो जाएगा दोस्तों यानि 69 का 1500 जूल 500 जूल देखे किसमें है ऑप्सिन नमर ए में 500 जूल यही इसका राइट आंसर होगा साथ नमर को सने 30 मीटर पर 30 सेकेंड की वेग से चलने वाली तो वेग दे दिया चलने वाले दो केजी द्रमान के बोलके गति यूजा क्या होगा गति यूजा ब्राबर हाप MbS कर होता है दोस्तों हाप MbA स्क्वाइर एम का भेलो दिया है दो केजी भी इसक्वाइर तीसका स्क्वाइर अब होगा हाप MbS हो आए भी के स्थांब्र रखिने तो दो दूनी चार हो जाएगा दोस्तों एक सट का आई टांसर चार गुनी हो जाएगी तो उसी तरह इसमें क्या गया है अब आसओ आप कि किसी वस्तु का द्रमान यहीं मदे दिया थीसकेजी और वस्तु का वेग भी मुझा 2 दूर्जा के सिप्सेलेसिन करना है 15 25 करेंगे तो 375 हो जाएगा और उर्जा है तो जूल्म होगा 375 जूल हो जाएगा दूस्तों 375 जूल क्यों उरजा के साईगा होता है इसलिए जूल हमें इसी डिनोट करना होगा बारह के जी द्रमान की कोई वस्तु एक नियात उ 600 जूल तो कुछ नहीं हो गया इस्तिति हुजा बराबर क्या होता है एम जी एच यानि 600 बराबर होगा एम एम जी का विल्यू दस एच हमें निकलना है बस इसी उपके रहेंगे दोस्तों बार्या पंचे साथ पाच जीरो पांच मीटर हो जाएगा सिर्फ हाइट है तो मीटर ह और पंच मीटर यानि 63 का राइट अंसर होगा सिर्फ पांच मीटर यानि उप्सन मर्सीज का सही हो जाए दोस्तों 63 का एम जी एस्क्वार चचा के चतीस यह हो गया 10 दस गुना चतीस करेंगे दो सुत तिन सो साथ हो जाएगा जूम हो जाएगा क्योंकि उर्जा है तो जू कईएगा खी द्रमान की एक वस्तू पांच मीटर परती सकिंड के एक समान वेखसे गति कर रही है वस्तू में नीत गति जूर जा कितनी होगी बस गति जूर पुछा जा लाइए हाप एम भी इस पर करना है और कुछ नहीं हाँ अभी नहीं हो गया एम का वेलो दिया है 11 सबस्क्राइब सबस्क्राइब कर रही है तो उस वस्तु उन्हें कितनी गतिया धारन किया है बताइए कितना धारन किया है सिंपल सी दोस्तों है सबस्क्राइब कोई भी कोश्चन जो है डिफिकल्ट नहीं होता है सभी असान होता है बस छोटा छोटा सा फर्मूला लगता है बस हो गिया अब देखिए इसी टाप से देख लिए कोश्चन 12 ड्रमान के एक वस्तु भूमी से एक निश्चित उचाई पड़ है यदि वस्तु की इससति उचाई ग्यात करना है एम जी एच लगाना है और क्या बस इसी तो आ जागा है दोस्तों हाईट कुछ आजढ तो एम जी एच लगाना होगा बताएक क्या इसका आंसर होगा तो समझ गए होंगे दोस्तों कोई difficult question नहीं है इसमें एक ही question को बार बार repeat विक किया गया जिसे आपको सभी फर्मुला याद हो जाए अची तरह से भूमी से उपर वश्तों की उचायी गयात करें ही एमजी एच निकल ना हिया और यहां तो इसलों अची अपनेट उचायी हो गया है जैसा कि आप यहांपर देख लीजिए माना किसी वस्तों में नहीं तो उर्जा अर्था इस्तित हो जाग दिया गया ही है तो अस्तु का द्रमान 15 kg दिया गया है उसका गुरुते तोरण दे दिया गया 10 मीटर पर्थी सकेंड स्कॉर और हाइट भी दे दिया गया था दोस्तों हाइट नहीं दिया गया थो हमें मान के चलना पड़ेगा H मीटर पर्थी यानि हम लोको पता चल गया कि MGH लगाना यानि इस्तिती उज़ा हमें निकलना होगा इस्तिती उज़ा ब्राबर MGH होता है MGH M का मान दिये दी गया है 50 जी का मेलू हमें लेके चलना है 10 H का मेलू 6 बस सभी को मल्टिप्लाइ करना है 36 30 30 30 पर 2 0 बेठा देजिए 30 पर 2 0 करेंगे दोस्तों तो 3000 हो जागा 3000 जूल यानि ए नमर जूल में क्यों क्योंकि यह उर्जा है उर्जा के साही काई जूल होता है इसलिए हम लोग को जूल में दिनूर करके निकलना होगा पीन का द्रमान दे दिया गया है 50 के जी 3,000 जूल आ गया 72 का कोश्चन है दोस्तों पांच देखिए एम दरमान की एक वस्तु को भू आस्ता से 4 मतलब 4 ह की उचाई पर यानि 4 ह की उचाई पर मीटों की उचाई पर उठाया गया ठीक है वस्तु की इस्तिति उजा गयात करने बहुत ही आसान कोश्चन है इस्तिति उजाबराबर होता क्या ये पहले आप बता दीजिए एम जी एच होता है एम जी एच जैसे ही आपको पता चल गया तो 4 है तो सीप एम जी एच को 4 से मल्टिप्लाय कर दीजिए दोस्तों वह ही हो गया 4 MGH हो जागा 72 का राइट उजाबराबर MGH होता है MGH के एस्तार पर हम लेगे 4 H लगना है यानि 4 H से सभी मल्टिप्लाय हो जागा 4 से तेतर नमर कोशन है 11 के जी के एक वस्तो जब 20 से 7 मीटर को उचाई है उचाई जैसे ही आ गया इसका मतलब इस्तिती उजा के बारे में चल्चा है तब इसमें नीद उजा कितनी होगी दिया गया है इतना तो MGH M का वेलू दिया गया दोस्तों 11 है H का वेलू हमें 9.8 लेके चलना है और याज के बेलू साथ है सभी को मल्टिप्लाइ अगर हम लोग कर देंगे दोस्तिती हतर का सभी को मल्टिप्लाइ अगर हम लोग करेंगे तो कितना आ जाएगा 754.6 754.6 754.6 जूल उजायत जूल यह दिया इसका राइट अंसर होगा सभी को मल्टिप्लाइ कर देंगे तो क्या होगा इसका राइट अंसर तो बी नमर यानी जी बडाबर 10 मीटर है दोस्तों जब कर देंगे आज़ाय तो सभी को मल्टिप्लाइ कर दीजिए तो पांचों के 20 20 पर 2,0 बठा दीजिए याने 20,000,000 हो जाएगा दोस्तों क्योंकि उर जाए तो जूल में फिक दिनोट किया जाएगा 70 का बहार को उठाने के लिए 98 original की उर्जा का परियोग किया गया है तो बहार को 10 के उचाइड की तक उठाया गया याणि हमें height निकलना है height निकलना ही किसमे height निकलता है m g h निकलता है सिर्फ m g h आप निकाल लेजिए यह खतम हो गया 98 से 98 खतम हो गया तो यह कितना हो जाएगा दोस्तों बहुत ही आसान को संथ था यह च्छेटर का राहीट ऑनसर क्या हो जाएगा क्या मेटर मेटर और क्या च्छाहब है क्या मल्टिपला कर देज्ये टारी अजागा दूस्तों एर नमर इसका राहीट ऑनसर होगा और कुछ नहीं आपको कुछ नहीं MGH लगा नहीं है और यहां पड़े टोटल यस्तिति हो जाका भेलू दे दिया गया था ना अंठावे सो जूल सब्सक्राइब को समान को जमीन से दो मीटर उपर उठा कर अपने सिपर रखता है तो उसके द्वारा क्या गया कारी क्या होगा है अब समने की जोरी नहीं है क्योंकि में यहां भी हमको m g h लगाना होगा दोस्तों थो 20 कि एम जी का भेलू कितना दिया है यह दो है सबस्क्राइब कि नहीं पताए आपको जोड़ ही आना होगा एक वक्ति डो सकिर में एक हजार जूल का काम करता है तो उसके द्वारा खर्च की गयी अब देखिए अब यहां उरजा पूछा जारा है दोस्तों तो सबसे पहला नमर तो आपको यह पताख होना करना होगा कि सकती बराबर क्या होता है कारी बटे समय होती है कारे बटे समय होती है कारी दे दिया गया दोस्तों कितना कारी दे दिया गया एक हजार एक हजार कारी यह कारी है तो जूल ही werd एक हजार है ठीक है और बटे क्या होता है? समय समय 400 वस आस Johannes बसे था दोस्तों 500 वाट चोकि यहा arrow वो सक्ति के बारे में चार चार तो पांसो वाट मीं होगा सी नमर इसका राइटांस होगा अठतर के सी नमर सक्ति नेक्स सेवंटी नमर देखिए यदि दस के जी भार की बाइसिकल बीस मीचा परती सकेंड की गति से चलती है तो बाइसिकल की गति जो जा हाप M.B.A. स्कॉर बस और कुछ नहीं हाप M.B.A. स्कॉर लगाईए बस आजाएगा दोस्तों हाप M.B.A. स्कॉर हाप हो गया M.B.A. का भेलू 10 है B.B.A. का भेलू दे दिया 20 20 कुना 20 करेंगे दोस्तों तो कितनों गत चार सो बस कुछ नहीं इसको कटाएगे पांच पांचो के बीस बीस पर दो जीरो बस दो हजार जोल आ जाएए यानि डी नमर 79 का डी नमर दो हजार जोल आ गया दोस्तों असान कोस सकेंड पांच मीटर पर 30 सकेंड के समार वेक से आगे बढ़ रही है तो गती जोल गती जोल हाप M.B.A. स्कॉर हाप M. M का भेलू 14 B.A. स्कॉर भी का 25 यह हो गया साथ साथ गुना 25 करेंगे दोस्तों साथ गुना 25 करेंगे तो 175 175 क्या उजा है तो जूल होगा 175 जूल असी का सब्सक्राइब करेंगे तो गुर्त बल दुवारा किया गया कारी डैस होगा अब यहां समझाए को सन दोस्तों आप थोड़ा लोजिकल को सन आ रहा है आगे लोजिकल हो जाएगा इस कोस्टन में असानी है क्योंकि M.G.H. लगाना होगा तो सभी को मल्टिप्लाइ कर दिज डायेट हो गया यह गजिल और बैठा देजिए 300 जूल हो जागा बी नमर एक क्यासी को जागा दूस्तों बी नमर और कुछ ने M.G.H. होता सभी को मल्टिप्लाइ किया और क्या बेरासी नमर को सने एक दस केजी की वस्तु पांच मिज़ा परतिस सकेंड की गतिसे गतिमान ह है तो वस्तु की गति उर्जा डैस होगी बस गति उर्जा हाप M.B.A. स्कॉर लगाना है हाप M.K. अस्तंप दस B.A. स्कॉर 25 यह हो गया पांच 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 करेंगे तो 125 और उर्जा है तो जूल 125 जूल हो जागा यह नमर 13 और कोस्त ने धर्शी से टक्राने से तुरंट पहले यह दि दो केजित द्रमान की वस्तु की गति उर्जा 400 जूल है तो इसे किस उचाई से गिराया गया था उचाई के बारे में चचा है दोस्तों तो उचाई के बारे में चच्चा है तो कहां समको उचाई मिलेगा M.G.H बारें चाचा हो रहा है इस यहां पर दे दिया तो इस स्थिति उर्जा दिया तो आप वो कंफर में यह समझनल लिए यह गती उर्जा गति पर दो बीस होगया 20 मीटर एक जेट राइट अंसर होगा C नमर 83 का C नमर 84 नमर कोशन है 4 मीटर पर 30 सकेंड की समान वेक के साथ चलने वाली एक वस्तु में 120 जूल की गति सील उर्जा होती है तो वस्तु का द्रमान क्या होगा यहां द्रमान के बारे में चल्चा है यहां बढ़ाया जा रहा है तो देखेए यह फाइनल वेलोसिटी यह है इनिस्यल वेलोसिटी यह है तो इसको हमें निकलना होगा हाप M B S2 होगा कुछ नहीं करना है हाप M B S2 होती है न दोस्तों गतिर जावर हाप एन का बेलुद दिया 800 ठीक है अभी जो है दोस्तों फाइनल वेलोसिटी इतना है इसमें से इतना घटान ऊगा चलिए दढ़ दहीं कि 100 तो शुम्ट से 25 गटाएंगे दोस्तों कितना हो या 75 75 हो गिया इसको कटाएंगे दोस्तों बस और कुछ नहीं यह नमर हो जाएगा 30,000 जूल हो गया तो इसको चिंद करना पर रहा है किलो जूल मुद्द ये नमर हो जाएगा 86 नमर कोस्ताने पंच मिटर पर 30 सकेंड की गती से आगे बढ़ रही दरमान एम की एक वस्तु की गती युजा 25 जूल है हैं नहींा घ्ल टमान एक आजाए वाएं था ही चा किस हो गए कि चीट सब्सक्राइब हो गितना था उसमें अotधाग मस्क्राइब होता है हाप M M दो निकाले थे 10 आ गया तो 10 दहीं की 100 बस दोस्ट दो खतम 100 हो गया 100 आ गया दोस्तों क्या उर्जा है तो 100 जूल हो जाएगा समझ गया हूँ या आप लोग दोस्तों नहीं समझे तो यहां अच्छी तर समझ जाई वस्तुक अद्रमान M केजी मान लिए वस्तुक अबेग 5 मीटर परती सकिंड है और गती युजा 25 जूल दिया गया गती युजा ब्राब हाप M केजी कर होता है गती युजा दे दिया था 25 हाप M यहां समय निकलना है 25 हो गया और यहांं से 2 केजी यहां बताया जाराथ कि प्रारमी विग ब्राइप को समय कहा जा रहा था कि इसके गती दो गोणी हो जाने पर तब 2 गोणी कर देंगे जब भूमी से 5 मीटर की उचाई पर हो तब इसमें नहीत उर्जा कितनी होती है दिया गया है जी ब्राबर 9.8 कितना 9.8 कुछ नहीं बस सभी को मल्टिप्ला करेंगे 2588 जूल आजागा और क्या माच दे दिया बारे के जी जी का वेलू 9.8 मीटर परती सकीन है और एच का वेलू 5 मीटर तो एम जी एच नहीं तो नहीं है हाइट आगा तो जिसी हाइट आया दोस्तों तो एम जी एच सिरा शिरा जाए इस्तिती होज हれ सिरा तो वस्तों द्वारा प्राप्त गति सिल उर्जा क्या होगा बहूत ही आसे मिनक मेरा कितना बीस और भी का मिलू कितना दिया पुर जाकि गन्मा करें जब इसे 10 मीटर के उचाई तक बढ़ाया गया है उचाई के बारे मीहां चैचा हो राए दोस्तो तो आप लोगो पता हो गया ही होगा कि कि यहां हमें लगाना है यहांने नमर 2000 हो जाएगा और क्या नबे नमर को सने तेरे के जिद्ध रमान की एक वस्तों 530 मेटर पर थी सकेंड आ गया दोस्तों मीटर पर ती सकेंड आ जागा इससे भी पता चल जाता दोस्तों कि यहां कि वेक वेक है नहीं समान वेक से आगे बढ़ रहा है वस्तों में नीत गती हो जागा हाप म आँज यह बस हो जाएगा न करेंगे तो कितना आगा दोस्तों 325 आ जाएगा एक अन्वे नमर देखिए 20 किलोग्राम द्रमान की वस्तु 5 मिटर परती सकेंड की गती से साचलती गती योजा क्या होगी वही हाप MBS को लगाना है हाप M, M का वेलू 20, B का वेलू 25 हो गिया, 10, 10 से मिल्टी वला 200, सिर्फ 200 हो जाएगा, 200 जूल और क्या नेक्स्ट, गुर्तवा कर्सी इस्तिती योजा का सुथ क्या होता है, गुर्तवा कर्सी कितना बड़ हम लोग पढ़े हैं बताएगे, ये नहीं बताएगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, MGH होता है दोस्तों, B नमर MGH और क्या 6 मिटे परती सकेंड के वेक से गती मान, 10 केजी द्रमान के वस्तु की गती जूजा क्या होगी, गती जूजा बड़ाव, हाप MBA स्क्वर होता है, हाप, M का वेलू दिया है, 10, अभी का वेलू चचा के 36, और क्या, ये हो गिया, 10 की 5 हो गिया, 36 गुना 5 कर लिजिए, नहीं साथ मिटे परती सकेंड के एक समान वेक से गती कर रही है, दोसरों की गती जूजा क्या होगी, गती जूजा बड़ाव, हाप MBS कर होता है, हाप, M का वेलू दिया है, 15, B का वेलू दिया है, साथ गुना साथ कर लिजिए, तो आदकि उन्चास, साथ गुना साथ, उन्चास गुना 15, 99 बट्य बट्य कर लिजी, 49 बट्य कीजेगा, आंसर आ जाएगा, 59 बट्य करेंगे दोस्तों तो सासो पैंटिस आ जाएगा, तो सासो पैंटिस को दोसरी रिभायर देंगे तो 372.5 आ जाएगा, 362.5 जूल हो जाए दूस्तों, क्योंकि उर्जा है, तो जोल में इ यह दोनों एकल वस्तु के रूप में साथ में आगे बठते हैं तका के दुरान वी उजा की छटी क्या होगी 96 का कॉस्शं बहुत ये अच्छा कूसर्स दोस्तों इसको समझ के बनाता होगा जिए समझ ना अब किया से पहले एम एंभी एंदेखे एंवान ही टुए एंटु एम अनिटु फिवन प्लस एंटु इंटु इंटु हो जाएगा इक विटु हो जाएगा तो यहां से रहें लिकाले कि टू पोईंट दो गटे तीन मीटर परती सकेना गया दो मिटर परती कि दो बनेतिन इसको कॉपी पर किजिएगा दोस्तों तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छी तरह से घबराईएगा नहीं दोस्तों बेलकुल हमें पूरी बुक को कंप्लेट करनी है दोस्तों इसलिए हम थोड़ी सी फास्ट हैं सी निमर इसका राइट आंसर हो जाएगा बेलकुल आप य देखिए बुलेट की तो आधिक होगी लेकिन बंदों की काम होगी बुलेट की आप एक च्छा अंठारमी नमर कोशन 11 केजी के एक वस्तों जब भूमी से 5 मीटर के उचाई पर हो तब उसमें नहीं तो उर्जा ग्यात किजिए बस हाइट एम जी एच लगाना है और क्या ए एक वस्तों जब भूमी से 5 मीटर के उचाई पर हो तब उसमें नहीं तो उर्जा कितनी होती है दिया गया है जी ब्रावर 9.8 सिंपल सी बात है दोस्तों वही फ्रमुला हमें लगाना होगा एम जी एच और क्या पोटेंसिल इनरजी ब्रावर तो एम जी एच होती है एम का इतना दिया है जी का मेलू इतना दिया है सभी को मल्टीप्लाइ करेंगे सभी को मल्टीप्लाइ करेंगे और उर्जा है तो जूल में, डी निमर हो जाएगा किसी ववस्तो की गतिर उर्जा 120 जूल दे दिया है, ठीक है और इसका द्रमान इतना दिया, वेग निकलना बहुत आसान है दोस्तों गतिर उजाबाव हाप M B SQ होता है, आपको पता ही है 120 हो गिया गतिर उजा, हाप M का भेलू दिया है, दोस्तों 15 हमें B SQ निकलना है और क्या, बस B SQ निकलना है, 15 अठे 20 से, आठ बार में ये कट गया 8 दूनी 16 हो गिया, 8 दूनी 16 यानि B SQ बटे 16 हो गिया इस्क्वार इदर रूटिन हो जाएगा दोस्तों, 4.66 4 हो जाएगा, 4.33 आजाएगा दोस्तों 4.33 यानि B नमर इसका राइट अंसर हो जाएगा, असन था 15 के जी, द्रमान के एक वस्तो, 8.33 के एक समान वेक से गति कर रही है तो उस बस्तो की गतियों जाएग क्या होगी, बस आसान है दोस्तों, हाप M B SQ लगाना है और क्या, हाप M B SQ, हाप M कमान दिया 15, भीक अवेलू दिया, आठ, आठ, गुना आठ, चोंसर्थ, यह हो गिया, 32, 32, गुना पंद्रे कर लिजे, 32, गुना पंद्रे करेंगे, दोस्तों, कितना हो जाएगा, 480 जूल हो जाएगा, हाप M B SQ, और यह कितना था, पंद्रे के जी, ठीक है दोस्तों, ठीक है, 32, 15, गुए को ना, MGH किजिये, हाइट के चाचा होगा, तो MGH नीमिकालना होगा, और क्या, सभी को मल्टिप्लै कर लिजे, 11, गुना 6, गुना 9.8, जब सभी को हम लोग मल्टिप्लै करेंगे, दोस्तों, 303 का राइट अंसर क्या होगा, एक सुतीन का राई टांसर सभी को मल्टिप्लै करेंगे तो बी नमर दोसो छेस्व चाली दसमलोग आठ जूल हो जाएगा बीसे बहत के दो गुना करेंगे सिंपल क्या हो हम तो हमें कर दिया है जब हमएं दो कर दिया है civilization क्योंगे का हो जाएगा राएग एक स्क्राइब करेंगे चारगों नहीं हो जाएगा ना अब यह किताबी भासा में इतना लॉंग से बताया गया है दो के जी दो किलोग्राम की एक द्रमान वाली एक वस्तू उपर की और 20 मीटर पर 30 सकेंड के प्रारंबिक वेक से फेकी जाती है दो सकेंड बाद उसकी गति के बारे में चाच्च है तो आप लुगां उपरता है दोस्तों अब आप आप pattern बीसकार होता है हम ओक दोस्तों कि अच्यों नीं करेंगे पुर्वारंभी के दस किया है दूतलोग्राम की येख ग्रमान की एक वाली ृपर की और एक से ने होका दस कि इस न में सब्सेदाओ иногда जोगए ऑछ तोнокर्माइन के परतम परत्मियम लगा है थो खेक दों से, एकक पाँव ब्रभर करते बिंपर हो जायेगा अब यहां देख लेते हैं हम लोग न्यूटन के परतम की अनुसार, बढ़ाबर यू मेनस जियूिटी होता है, अब यह न्यूटिन के परथमरीम लगा है, हम लोग नहीं भी निकाए तो आ गया वहीं आंसर ही है, और दिया गया है, इऊ बढ़ाबर 20 मीटै परती सकेंड डो सकेंद की ब्लबर दस में प्रति सकेंद और भी ब्लाबर है । डोस्तों यह यह digрей घंख है 20 मेंसे 10 घटा दिये दोस्तों बीस मेंसे फिर यह 10 गुना 2 करना होगा कि कि Velma करें है तो लुकर निकालना पुर करेंगा तो गटाएंगे दोस्तव ही ऊत्रकर निकाल लियוכ गति होगी कितनी होगी है हप इंबी स्कुर्ण होता है हाप हो गया एंग का विलु कितना है बाइस कितना है पांच 25 यह गार युना पट्षीज करना और करें दोसकोंज से गतिक कर रही बताइए 107 का देखिए पांच देखिए पांच किलोग्राम वाली तेज चल रही है दोस्तों पांच किलोग्राम वाली तेज चलेगी याद रखिएगा आप कैसे चलेगी तो यहां आप समझ आइए इसका लॉंग है बहुत ब्रवाली इसका देखिए दरमान वाली इसका की सिदोगू नहीं होगी दोस्तों दोगू नहीं होगी नेक्स च पांच किलोग्राम भार की वस्तों को चार मीटर की वोचाय तक उठाया जाता है तो उस वस्तु पर लगने वाले गुर्टों बल के कारण क्या गया कारे का मान कितना होगा क्या होगा क्या गया कारे का मान तो बस डेबलो बराबर यहां पर एम जी एच लेके चलना है और विप्रित है तो मैनस में लेके चलना है और क्या तो देखिए एम जी एच एम का वेल तक उठाया जाता तो उस पर वस्तो लगने वाले गृत्व बल गृत्व पर नीचे से लगता है क्या होगा तो मैनस हो जाएगा यान हो जाएगा दोस्तों कितना 200 जूल मैनस में काड़ी नमर होना चाहिए इसका ठीक नमर ही है देखिए वस्तो पर क्या गया कार डेबलू डेबलू बराबर म मैनस में जी इसी लगा है क्योंकि नीचे की ओर है ठीक है तो यहां 200 जूल हो जाएगा उपर की ओर रहेगा तो पलस में एक व्यक्ति भूमी से 25 किलो ग्राम का समान उठाता है और उसे भूमी से 2.5 मीटर उपर सिर्प रख लेता है तो ठीक है यदि जी का मान 10 मीटर पर 30 सकेने सकर हो तो समान पर उसके द्वारा किये गए कार का मान क्या होगा उसी तरह करना है और क्या उपर की ओर है यह क्या होगा दोस्तों पलसम हो जाएगा और क्या एंजी एस लगाना है 25 गुना 2.5 मीटर हाइट है एम जी एच का में इतना जी का विलू दस है यह हो गया दूस्तों दस यह खतम होगा 25 गुना पचीस 625 जूल हो जाएगा सी नंबर 110 नंबर कोसन देखे द्रमान एम वाली एक वस्तु वस्तु गती 25 के साथ अस्तंतृत होती है और ईसमें गति 9-20 के है और यदि इसका वेक दोगुना कर दिया जाए तो इसकी गति 10 जूल कितनी होगी कितनी होगी गति बसका हाँ तो चारगोनाही होगा और क्या अच्छर दिया भी altri के ध्र हो जाएगा वह इंसकर कि दिया गया इहां पर और किलो ग्राम की 1 वुक्त को दो मीटर की उचाही तक उठाया जाता है तो इस पना में कितना काई होगा कितना काई होगा बस एम जी दिलाना और क्या देखे क्या पांच किलो क्राम की वस्तु को दो मीटर की उचाई पर उठाया जाता है इस कि रिया कितना का लगा गुर्तवा कर संगे साफ पचे तम मैंने से लगा नहीं तो पलस नहीं हमें सा होगा दोस उठाक रखेंगे तो ठीक है तो इसको डाट मुटिप्लाइक कर जी 5 गुना 2 करेंगे, 210 10 9.8 से मुटी प्लाइक करेंगे, दोस्तों, तो क्या होगा 98 जूल हो जाईगा, कारी का जूल ही होता है, कारी वूर्जा का दोनों का 120 के जी भार की वस्तु को 2 मीटर की वोचाई तक उठाया जाता है उस सुज्तु पर गुर्तवा कर संबल दौ दोस्तों 20 ठीक है जी का विलू हमें दस लेकर चलना है एज का विलू दो दिया है सभी को मलिप्लाइ कर लीजी बिसको ना बीस विद चार्सो चार्सो जूल हो जागा सिफ यह नमर इसका राइट आंसर हो जागा दोस्तों कि एक वस्तों की गतिज उर्जा इसके प्रारंबिक मान का 256 गुना हो जाता है तो नहीं रेखिए समभीग होगा आप समभीक के बाड़े में चर्चा है अब अच्छी तरह से समझे दोस्तों कुछ नहीं प्रारंबिक गतिज जा हाप एंबिए स्कॉर है प्रवर्वर्ति गत इतना दिमाग क्यों लगाना है दोस्तों कि निकाला होगा नेक्स्ट यदि एक वस्तों का वेग उसके प्रारंबिक वेग का दो गुना हो जाता है तब इसकी गतिज उर्जा इसकी प्रारंबिक गतिज जाकी एंगोनी हो जाती है तो एंग का मान क्या होगा सिंपल सी बात ह यहां पर दोस्तों लोग नेक्स्ट है यदि एक वस्तु का सम्वेक तीन गुना कर दिया जाए ठीक है तो इसकी गतिव जा क्या होगा तीन गुना कर दिया गया अब बताएं क्या होगा सिंपल सी बात है दोस्तों तीन गुना कर दिया तो इसकी नमर होगा दोस्तों मुल मान का नौगुना हो जाएगा देखी संबेक का मतलब होता है मास गुना वेक और केनेक्टिक इनर्जी बराबर भी हाप एमभी एस्वाइर ही होता है इसी के स्थन तो दे दिया गया था वहाँ ठीक है और कुछ नहीं यहाँ इच्टु क्या होलाइ यहाँ गर में एक मा में 900 into 10 to the power 6 Joule उर्जा की खपत हुई एकाई में यह उर्जा कितनी होगी 117 का बताईए दोस्तों कुछ नहीं 900 गुना कितना 900 into 10 to the power 6 Joule है 3.6 से 900 को डिभाइड देनी होगी है और कुछ नहीं दोस्तों बस उल्टा चल दे हैं 900 को 3.6 से भाइड दे दे जिए जितना आएगा उतना ही हो जाएगा मतलब 250 हो जाएगा 250 यूनिट हो जाएगा 250 यूनिट डी नमबर यह निकाला कि यह आप लोग समझ सकते है नेक्स्ट 108 नमर कोशन है 2 मीटर लंबाई के एक समान चेन टेवल पर ऐसी लखी गई है कि उसकी लंबाई 60 सेंटी मीटर टेवल के कोणे से मुक्त रूप से लटकता है चेन का कुल दरमान 4 केजी है और टेवल पर पूरी चेन को खिचने है तो क्या ग्रेकारी क्या होगा बहुत इंपोर्टन कोशन है दोस्तों यह कुल लंबाई इसकी 2 मीटर है 2 मीटर इक्वल टो 200 सेंटी मीटर हो गया जिसमें से दोस्तों 60 सेंटी मीटर वो लटक रहा है यानि कितना नहीं लटक रहा होगा 140 सेंटी मीटर नहीं लटक रहा होगा और इसका दरमान भी दे दिया गया है चार केजी बस कुछ नहीं यहां अच्छी तरह से समझें बस बन जाएगा 140 cm यहां हो जाएगा जो नहीं लटक रहा है और लटक रहा है दोस्तों 60 cm दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल आजाएगा 200 cm यानि 2 मीटर ठीक है अब लटकते हुए chain का द्रमान कि 6.65 kg 6.65 kg यह जो है द्रमान यह लटक रहा है दोस्तों chain का chain को खीचने में किया गया कारिये यरिणि काल बराबर प्रावर्थिति इस्तिति जोड़जा होगा आंतिम इस्तिति जोड़जा मैनस प्राणबिक इस्तिति जोड़जा करना होगा तो अंतिम कितना है 0 और संटीमेटर बटे हो जाएगा 200 संटीमेटर इसको कट आएंगे दोस्तों तो आ जाएगा 30 बटे 100 मीटर और यह लटकते चेन का द्रमान है बीच में यह काम करेगा दोस्तों कहां करेगा वह आगे हम लोग देखेंगे प्लस MGL में देखें अभी जस्त हम लोग निकाले थे 6 x 5 x 10 अभी जस्त यहां पत्या 30 बटे 100 जब इसको हम लोग सेलेशन करेंगे तो 3.6 जूल आ जाएगा दोस्तों तो टोटल कितना सकती लगेगा 3.6 जूल का सकती लगेगा अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों आप लोग कॉपी पर कीजिएगा तो बिल्कुल समझ जाएगा दोस्तों घवरानी नहीं है कुछ ऐसे कोसन होते हैं जो एक बार में समझ में नहीं आता है उसको बार बार वासा क्या है किसी वस्तो में होने वाले पदार्थ की रासी को उस वस्तो का द्रमान करते हैं किसी वस्तो में होने वाले पदार्थ की रासी को उस वस्तो का द्रमान करते हैं द्रमान बटे आयतन इकोल टू होता है घनतु द्रमान बटे आयतन इकोल टू क्या होता है दोस्त घरत उकालाता है वो अस्तु का द्रमान सब जगा एक समान राता है ये चेंज नहीं होता है चेंज होता है भाड तुरन के मिमान को गुरुद्व के कारण प्रभावित नहीं करता है द्रमान दोस्तों नहीं करता है किसी अबजेट का डेस नियत है और अस्थान बदलने पर न है तो उस पीन का द्रमान क्या होगा बहुत ही अच्छा कुछन है इसके फर्मुला दोस्तों आप लोगों को पता ही है संवेग बराबर क्या होता है संवेग बराबर होता है दोस्तों द्रमान गुना वेग द्रमान गुना वेग और द्रमान गुना वेग बस और कुछ नहीं तो यहां पर देखे पीन का संवेग दे दिया गया है 50 केजी 50 केजी मीटर परती सकेंड यह पीन का संबेग है और पीन का संबेग भी दे दिया गया है और वेग भी दे दिया गया है तो यहां से हमें दरमान पता चल जाएगा दोस्तों दरमान हमें निकालना है क्योंकि आपको पता ही है संबेग बराबर क्या होता है संबेग संबेग बराबर होता है दरमान गुना वेग ठीक है दरमान गुना वेग संबेग दे दिया है पचास केजी मीटर परती सकेंड और बराबर सब्सक्राइब निकल जाएगा दोस्तों कितना इसका मास है बस और कुछ नहीं और भी दे दिया यह था पांच मीटर परती सेकेंड यदि बल एफ और तोरण ए दिया हुआ हो तो वस्तु कद्रमन ग्याद करने का सुत्र क्या है देखिए सब जो दिया ही है देखिए आपको बल भी दे दिया गया है जब बल भी और तोरण भी दिया गया हो तो एफ बराबर में होता है एफ बराबर क्या होता है म यानि बल बराबर सोड़ी एफ बराबर होता है एम एम तो हमें एम निकलना है तो एम बराबर हो जाएगा एफ बटे ए और क्या बल बटे बल बटे ए लड की का द्रम्मान क्या होगा बस नूटन है पूछा गया इस इतला इस क्या का राइट है कुछ नहीं दोस्ता हूं दिया गिया दोस्तों एप बराबर MA होता है, एप दिया है 450, दीखिए, 450 एप दिया है, MA, MA, MA निकलना है दोस्तों, ठीक है, एक अस्तन पर यहाँ हम लोग छोटी जी लग सकते हैं, ठीक है, इसको करेंगे दोस्तों तो एम बड़ाबर आ जाएगा 450 बटे 9.8 आ गया इसको अगर हम लोग सुलिशन करेंगे तो 45.9 kg आ जाएगा यानि अप्सन नमबर डी इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों डी नमबर बस कुछ नहीं यहां पर देखिए कैसे क्या गया है एम जी यहां पर क्या गया है तो हमें निकालना है और एक इसलेसन का मण इसलेसन के शोटी जी आजाएगा जब डिवाइड में हो जाएगा तो 450 बटे 9.8 आ जाएगा इसको solution करेंगे तो 45.9 केज आ जाएगा कोपी पकर लिजेगा एक वस्तु का भार 980 newton है यदि गुरती तोरह 9.8 मीटर प्रती सकेंड स्क्र है तो दिरमान क्या होगा एप बड़ाबर में निकलना है बस एप बड़ाबर क्या होता है में होता है ठीक है एप दे दिया गे दोस्तों 980 newton म, ए, म, म हमें निकलना ही है और एक कमा 9.8 दिया है बस और कुछ नहीं दोस्तों 9.8 से यहां डिवाइर दे दीजेगा अब क्या जब 9.8 से यह 0 हो जाएगा इसको कटा देने दोस्तों यह कर जाएगा तो एक सुआ जाएगा तो इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों 12 लिए गया है द्रमान होता है तो सचामों होगा 214 नमर Kids कि अ इसका द्रमार क्या होगा बहुत दिया गया 200 नीटर बहुत द्रमार किया ? उसको समझ के अच्छी तरह से आंसर दीचेगा सभी बल समिकरन में एप बराबर होती है एप बराबर एमे होता है यदि हम पेर की साखा को तैजी से हिलाई तो पतियां पेर से अलग हो जाती है यह होता है जरत्तु के कारण गति का तीसरा नियम ड़ेस और वेक के बेचे से यानि दोस्तों मास गुना दर्मान गुना गुना वेग न्यूटन का दूसरा नियाम बल्के परभावू को समझने में चाहिता करता है दूसरा नियाम याद रखें परभाव वे उसी साया है स्मिकरन एब वराबर एमे को Newton के डेस नियम के रूप में जाना जाता है दूतिय नियम की रूप में Newton का पहला नियम जरत्रोका नियम है पहला नियम Law of Inneria एक वस्टु जब तक इस्तिर है तो तक हो вा इस्तिर ही रहेगी और यदि गती में है तो वो गती में ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाहे बल नहीं लगाया जाएगा यह Newton का कोई सा नियम है तो पर्चम नियम है Newton का गती नियम यहनि law of motion दिवार पर फेका हुआ गेंद क्यों टकरा कर वापस लोटता है तो याद के समद में वैख्या परदाम करें गती के तीसरे नियम गती के तीसरे नियम यह कारण ही वो लोटता है किल्या के विप्रित पर्टी किल्या होती है कतने Newton के गती के तीसरे नियम के लिए सही है बल अलग अलग निकाय पर विप्रीद दिसा में लागू होता है गती का परसीद नियम दिया था नीटन ने दिया था एक निकाय के संभेग में परिवर्तन की दर ब्यास के समनुपाती होती है लागू बल के दोस्तों समनुपाती होती है गती का दुद्धिय नियम दरसाता है किसी वस्तु की गती के पडिवर्तन की दर सुध बल की दिशा में वस्तु पर लागो सुध बल के अनुपातिक होती है किसी वस्तु की गती के पडिवर्तन की दर सुध बल की दिशा में वस्तु पर लागो सुध बल के अनुपातिक होती है नीटन के गती के नियम का प्रकासन वर्स क्या है 1687 में ये प्रकासन हुआ था नीटन के गती के नियम द्रमान और तोरन का गुना फल कालाता है बल, द्रमान गुना तोरन, क्योंकि दोस्तों बल बराबर एफे होता है, सुरी, एफ बराबर क्या होता है, मास गुना तोरन होता है, ठीक है वही हुआ, एम भी, उदाहरा न्यूटन के गति विशेक तिर्थिय नियम के वेख्या, र विप्रित होता है यह विचार न्यूटन के नियम के कौन से नियम थे तो याग गती का तीसरा नियम जब एक इस्थीर बस चलना प्रारम करती है तो उसमें खड़े वेक्ति पीछे की और पीछे की दिशा में गिर जाते हैं निमलकित में से कौन सा नियम इस परिश्थितिकी क वेक्या करता है तो न्यूटन के गती के पर्थम नियम वेक्या करता है जब बंदुक से गोली छोड़ी जाती है तो बंदुक विप्रित दिसा में धक्का लगाती है यह न्यूटन के नियम का उधारन है गती के तीर्थिय नियम का यह दोस्तों उधारन है बलकि प्रिभास बलके अभा में रोकेट पपर नोध होता है, इस्तिर होता है, क्या होता है इस्तिरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू या गतिसिल वस्तु के उसी गति से गतिसिल रहने की पडिक्रिया कहलाती है जरतु कहलाती है क्या जरतु है समापन रेखा को पार करने के बाद भी एक धावक भागना जारी रखता है गति की जरता उसे आगे बढ़ाती है इसलिए जरत्व का नियम पर्तिपाधित किया गिया था आईजक नियूटन ने किया था दो सर आईजक नियूटन ने जरत्व क्या है तो वर्तमान इस्तिते में होने वाले परिवर्तन का पर्तिरोध करने की प्रविर्ति को ही हम रोग जरत्व कहते हैं क्या कहते हैं जरत्व यानि इन इनर्सिया जब कार एक घुमावदार सरक बर मूर्ती है तो उसमें बैठे यात्री स्वेल पर केंद्र के और विप्रिदी सामें एक बल महसूस करते हैं यह बल होता है दूस्तों जरत होता है क्या होता है जरत्व जब एक गिलास पर रखे गए कार को उमली से धक्का दिया जा से इसको क्या कहा जाता है तो इसे एक न्यूटन कहा जाता है न्यूटन के दूट्प्रिकर परत्व नियम देखे क्या है परतिय के पींट तब तक अपनी विरावास्था अथ्वा सरल रेखा में एक समन्गति से कि अवस्था में रती है जब तक उस पर कोई बाहे बल नो लगाया जाए और इसे जरतों का नियम भी कहते हैं उधारन गारी के अचनक चले परियात्रियो का पीछे की और जुकना ये जरतों का नियम ही एक तरह से है दूतिया नियम किसी भी पेंड के समवेग पर पडिवर्तन की दर उस पर लगाये बल के समनोपाती होती है ये नियुटन के दूतिया नियम है दोस्तों या देख लिजिए एप समनोपात एप 2-P, सुर P2-P1 बा टाइम हो लोग कर सकते हैं जहां एप बल है P2 अंतिम वेग है और P1 प्रारंबिक वेग है ठीक है और T समय है अता एप बराबर A में हो जाएगा उधारन किर्केट खिलारी गेन पकरते समय हाथों को पीछे की और खिषते हैं ये भी नियुटन के नियम के कारण ही दोस्तों या दियुटन के नियम परतिक वस्तों पर किर्या की सदेव बराबर ये नियम के अनुसारो याद रखिएगे पीछे की ओर खिषते हैं दोस्तों को नौ पीछे की और हट जाती है नेक्स्ट अब हम लोग 117 नमर देखिए क्या है तीन केजी की एक विस्तोल से 180 मीटर प्रती सकेंड वेक से 140 ग्राम की गोली 6 रूप से चलाई गई है तो पिस्तोल का प्रती खाती वेक कितना होगा बहुत यह अच्छा कुशन है माना विस्तोल भी मीटर प्रती सकेंड की वेक से पीछे हड़ती है ठीक है यह बंदुग दोस्तों ठीक है और पिस्तोल का संवेग एक्वल टो हो जाएगा मैनस गोली का संवेग हो जाएगा याद रखेगा और एम डे दिया गिया दोस्तों कितना तीन केजी है यानि तीन हजार क्योंकि तीन हजार ग्राम है हमको चेंड करना पड़े क्योंकि एक ग्राम में दिया दूसरा को भी ग्राम में करना पड़ेगा भी हमें निकलना है और यह दिया गोली का कितना चालीस ग्राम है ठीक है इन्टू कित्मा वेग से एक 180 मीटर परती वेग से ये मतलब चला है दोस्तों गोली ये दे दिया लेकर बंदू का वेग हमें निकालना होगा बस इसी को सोलेशन करेंगे दोस्तों आ जाएगा और क्या इसी को किजिए दो जिरो से पहला नमर दो जिरो को कटा देजिए यहीं के से हमें लोग इस तरह करके कट आ सकते हैं कैसी किटाएंगे व змaz देख Route 10 जिरो तो यहांपे यहां पर कट जाएगा ठीक दोस्तों अब यहां पर देखिए दोस्तों यानि हम लोग कर सकते हैं बारे हो गया बट्टे क्या और चारतिया बारे बट्टे पांच आ जाएगा इसको निकालेंगे तो इतना ही इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अब देखिए बल यहां फोर्स के बारे में संभेग में परिवर्तन की दर क्या होती है बल होती है यदि एक मतलग एम दरमान वाली वस्तों को जमीन से एच उचाई तक उठाया जाता है तो इसी किरिया के लिए बल की आवे बराबर यह में होता है बस और कुछ नहीं जब किसी पर्तिरक्षा बल यानि आप को विपरीद दिसा में लगाया जाता है तो दो दिसाओं के बीच कुण कितना होगा दोस्तों 180 विपरीद दिसा तो एक जैट सही एक क्वल वह करने दोस्तों और एक लाइन में है तो इसका ही है जब उसपर कोई डेस नो लग रहा हो बल नहीं लगेगा तो वो बिल्को सब्सुदर्वस्था में गती करते रहेगा प्रकृति में कभी अकले नहीं होता बल कभी भी आकले नहीं होता प्रकृती में होते हैं एक वस्तु पर लागू संतुलित बल का प्रभाव एक वस्तु के आकिरती में पडिवर्तन होती है। बल बरावर क्या हो जागा द्रमान गुना तोरन होगा। पर्तिबल का प्रभाव नेवर करता है छेत फल पर। मुक्तरुप से गती करने में सक्षम 10 केजी द्रमान के एक वस्तु पर जब 10 न्यूटन का बल लगाया जाए तो कथन लागू होगा तो निकाय ये एक मीटर पर्ति सक्कीने स्वायर के तुरन से गती ये करेगा दोस्तों। इतना ही होगा अब देखे क्या है यदि एक वस्तु दोनों सिरों से पकर कर खीची जाती है तो उस पर लागू बल को कहा जाता है खीचाओ कहा जाता है उस पूल किसी पदार्थ पर डेस कारी करने के बापजुद भी उसके आकारें परिवर्त नो होने का गुन कहलाता है क् विज्यान में किसी वस्तु पर लगने वाले धक्की या खिचा को कहते हैं बल कहते हैं जब दो समान बल किसी निकाय पर और विप्रिद दिशा में कारी कर रहे हो तो निकाय पर कारी करने वाला बल बन जाता है सुनी बन जाता है एक्जेक्ट सुनी किसी वस्तु को गती में लाने के लिए उसे धका देना या खिचना कहलाता है बल कहलाता है दो पिंडों के बीच बल स्रेव समान और विप्री दिशा में परयुक्त होते हैं याद रखिए विप्री दिशा में निम परिश्थितियों में कारी नकारात्मक बल द्वारा किया गया जब कोई वस्तु बल विप्रित विटीसा में स्थंतरित होता है तो ओं ना करात्मक्रीला सबहठी कीजित जब एक इस थीर बल किसी वस्तु पर तीन सकेंड की अबधी के लिए आठ केजी के द्रमान के साथ कार्य करता है तो यह वस्तु के वेई को चार मीटर परती सकेंड से छे मीटर परती सकेंड तक बढ़ा देता है तो परिवत बल की गुरुत्वे क्या होगी बस इतना ही निकल तो रहन क्या होता है वेग में परिवर्तन बटे समय होता है आपको फ्रमुला तो पता होगा है हमें तो रहन निकलना है दोस्तों तो तो रहन क्या होगा तो वेग में परिवर्तन बटे समय वेग में परिवर्तन कितना हो रहा है तो यहानी अंतिम है दोस्तों कितना छे यानि दो बटे 3 हो जाएगा दोस्तों समय 3 सकेंड का है दोस्तों 2 बटे 3 हो जाएगा एक कितना हो गया दोस्तों 5.33 आजाएगा 5.33 यानि ओप्सन नमर ए इसका राइट अंसर होगा कुछ नहीं इसना आपको एक फर्मला यूज हुआ है तोरन बड़ाबर वेग में परिवर्तन बटे समय होता है और बल बड़ाबर क्या होता द्रमान गुना तोरन यहां समलोग निकाल लिए और यहां बल का परिमान बस तरह हमें नैकालना दोस्तों बल का परिमान यह बbewाट यहां यहां भी निकालना होगा है कि बहुए धर देने यूज के लिए लिए वेंपड़िवर्तन क्सक्राइश MA Рव क्या होता है यहां यहां हां दो है तो 200 हो जाएगा दोस्तों सिंपल सी 200 हो जाएगा और एन मतलब एप को बल्क का मात्रक न्यूटन होता है यानि 200 हो जाएगा बी नमर इसका राइट आंसर होगा एक सोटीस नमर देखे एक कार 72 किलोमीटर परती घंटा की ब्रेक लगने के बाद इसे रुकने में चार सकेंद लगते हैं यदिकार का द्रमान 1000 कि यह तो ब्रेक द्वारा लगाए गया बल का परीमान क्या होगा क्या होगा दोस्तों बताए तो इसका राइट ट्रांसर क्या होगा से मुझी तरह हमको निकालना है लेकिन यह अलग होगा जिरी यानि जीरो वग तो यह sotto April अपनिकालना है निकण और यूनिकलत होगा दोस्तों यूनिक्तलिक लिए भी लूकशीटी 요 सब्सक्थ को सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह दोस्ट कर जाएगा यानि आ जाएगा 20 मीटर परती सकेंड यूँ आ गया 20 मीटर परती सकेंड चलिए यहीं हम लोग समझ लेते हैं दोस्तों यहां देख लिजी अच्छी तरह से मास दे दिया गया है 1000 केजी मतलब 1000 केजी यानि तेंटो दिप आवर 3 केजी होता है कोई दिकत नहीं है 1000 केजी दिया गया था हाँ दिया गया था ठीक है और प्रारमिक बेग 72 किलो मीटर परती आवर्स दे दिया गया था समय भी दे दिया गया था चार सकेंड अंतिम बेग भी क्लिए कुछ ने किलोमीटर है आप इसे निकाल सकते हैं या फिर आप पाझ बीस हो गया बीस मीटर परती सकेंड हो गया यहां पागी यह आगया दोस्तों यू आ गया 20 इसका राइट आंसर होगा आपको एक बात याद रखनी चाहिए किलोमेटर परती आवर्स को मीटर परती सक्ट्री में चेंज करना है तो पांच बटे अगर दोस्तों मीटर परती सक्ट्री में चेंज करना है तो पांच बटे परती सक्ट्री में चेंज करना होगा अगर दोस्तों मीटर परती सक्ट्री को किलोमेटर परती आवर्स में चेंज करना है तो आठारे परती परती सक्ट्री में चेंज करना होगा बस और कुछ नहीं इतना पता होना चाहिए 131 निमर देखे एक वस्तु पर 20 नीटन का बल लागो किया जाता है और यह दो मीटर पर 30 सकीन स्क्वार की तुरण की साथ गती करती है वस्तु के दरमान की गन्ना किजे क्या होगा? कुछ नहीं निमर देखे निमर देखे और निउस जब आट केजी दरमान कि किसी वस्तु पर कोई सतत बल दो सकीन कार करता है तो यह वस्तु के वेग को 4 मीटर पर 30 सकीन से 9 मीटर पर 30 सकीन तक बढ़ा देता है लगाया गये बल का परिमान क्या होगा पहले है निकलना जब दोस्तों तो बहुत भी अच्छा है दोस्तों आप निकाल दिए निकालने के लिए 132 निकलना ही होगा तभी तो यह बराबर हमें हो कीजिएगा देखिए क्या होगा ठीक है अच्छ डाइट ही फर मुलाप हम लोग चलें नहीं चलेंगे तो भी आ जाएगा चलिए एब बराबर इन तो यह बराबर हमें डाइट निकालना है एम इंटू भी मैनस यू हो जाएगा बट टाइम डाइट हम लोग चलने दो दोस्तों टो इम दिया गया आठ इण्टू 9 में से चार रहे हो तो कितना होगा रहा जाएगी तो पांच होगा पांच बत्र टाइम दो सकेंद या दो सकेंद यह चार होगा पहुद विस बिस हो जाएगा दोसों निउटन, ब्यूसजी निचलन क्योंकि बल है बलका मतर्क और उस रूबला चार है दो नौ में से चार गटाएंगे तो पांच आजाएगा पांच पांच गुना आठ करेंगे दोस्तों पांच गुना आठ आठ अब टाइम देंगे तो फिर भी उत्म ही आजाएगा दोस्तों थीक है नेक्स है 133 नंबर पंद्रे कीजी द्रमान का पीं संभेख में 0.02 2 सकंड में 10 क्या अटिभ पर 30 सकंड प्रिवर्तन होता है तो वस्तुप कर रहा है थीक है ता रेजरी कर रहा है ठीकर ड़नी कर लिए थीकि रखे जिरोterror जिरोरा झांच थीक है और सम्भेख भी दे दिया 10 क्या सकंड किजी अोड़ा है3100 स्यूबीवरत्तन 10 और टाइम कितना 0.02 सकेंड बस इसी को कर लिजिए हो जाएगा दोस्तों दो जिरो यहां आ जाएगा पांसो नीटन पांसो नीटन कहां है सी नमर इसका राइट अच्छे यहां बताया भी गया है 135 नमर कोशन है एक इस्तिर बल दो सकेंड की अवधी के लिए पांच के जी द्रमान की वस्तू पर कार करता है यह वस्तू के वेग को चार मीटर परती सकेंड से साथ मीटर परती सकेंड तक बढ़ा देता है पर युक तो बल की मात्रा क्या होगी बहुत ही अच्छा है दोस्तो बल हमें नीकालना है पहले हम दो यही निकाल लेते हैं शाथ मेंसे चार घटा यह तीन हो गया तीन बटे सकेंड तीन बटे 2 हो गया यह और यहां पांस से मल्टिप्लाइ करवा दिजिए और क्या बराबर एम नहीं होता है यह यह नहीं सरे साथ सरे साथ नुटन सी नमर हो ऐस बाल कोगा बहुत स मैं अच्छा कुछ सने दोस्तों बतां ये इसका राइट आंसर लाइगा उसे लेशंन नींगा लिह कर दोस्तों इसी लेते मिशला से काल लिए गाऊ है um सुल Κाई लेशन न पर ढेंगे हैं प्रक्राइब देख लेते हैं पर देखिए हाँ यहां पर दिया कि मैस टी तक तो हम लोग कर चुके थे सम्भेग के पर वर्तन बडाबर आवे होगा मैस 3 ठीक है और आवएक बडाबर क्या होता आवसत बल गुना समय हमें और निकालना है तो क्या होगा आवेक बटे समय होगा आवेक भी उ लगने वाला कूल बल क्या होगा क्या और क्या होता है टेक्टहट सब्सक्राइब Catherine होता है थीक है ये आपको चोटा चोटा प्रप्रमुल आपको दोस्तों प्रटीस की जीए गा जाएगा डिपिकल नहीं होती है एक स्रक्षे द्रमान के घ्रती ऐती पांस सकेमें फॉर से अरू पर एक समय तो यह होगा फालिया निकल लेते हैं दोस्तों जब आ गया तो हम्हें ब्रावर चाहिए तो आगिया तो हमें ब्राबर जब आ गया तो हमें इपन का मान दिया गेस्टों और A का भी लोग विक्त्मा निकाले 2 तो कितना हुगा 200 दोसो और या बल है थो 200 नुटन हो जाभा D numero से लोगा 138 का D numero दोस्तों बहुत ही आशन कुस्त्र है दोस्तों 149 नर्मर है यहां पर दिया ही गया है इसको देख लेते हैं द्रमान 20 केजी है तोरण 4 मीटे पर 30 स्कुर्ड दिया गया है बल ब्राबर एप यह होता है एप ब्राबर एमें होता है एम दिया 20 और तोरण 4 है तो डायर्ट की करेंगा 20 उना 4 करेंगे तो असी न्यूटन हो जाएगा एग नेक्स्ट एक इस्तिर बल 2 सकेड़ की अब देके लिये 5 केजी द्रमान की वस्तूपर कार चाहे यह स den सकतलार हुगी यहां से निकालने वह दो इन तो रएक ड्लाए को एक आगिया यहनु लोगोस कि storage तो बस और मेल भार कि अंका रiset डिया थे दूस्क लेँ एक आगिया दोस्तों दोस्तों यह होगा 141 राइट अंसर हो जाएगा दोसों ए नमर किसे मुंसी तरह यहां पर निकाला गिया है 142 नमर देखिए यदि पचीस केजी के द्रमान वाली कोई वस्तु आठ मीटर पर्थी सकें स्क्वार के समान के साथ गतिमान है तो वस्तु द्वार लगाए गया बल क्या होता है मतलब बरबर A में होता है, M इतना है तो बस गुना कर देजिए 200 होगया 200 क्या हो जाएगा बल है तो 200 हो जाएगा A numbers 142 का E number 143 नमर कोश्चन क्या कर रहा है 143 नमर कोश्चन कर रहा है दोस्तों एन मतलब यदि 10N और 5N के बल एक वस्तो पर एक ही दिसा में लगाए जाएं तो वस्तो पर काग्रत कुल बल कितना होगा कुल बल कितना होगा इसके लिए आपको फर्मुला आपको याद रखना पड़ेगा दोस्तों कुछ नहीं देखिए परिणामी बल यानि यह बराबर को यह अंडर रूट यह पर करना होगा दोस्तों बस्तों डायत जोरड़े और वही अंजर हो जाता है दास नुट बस सिफ दोर देना ही और कुछ नहीं एक आतुर्फे के बाड़े में अब हम मोग पढ़ेगे आवंगं तुलू नहीं होगा typed द्रमाण और वेग का घूलान कालाता है संवेग के बते हैं में सभाव नचर्फे में गतिज हो जाए संवेग और देःत मेशाया जितना करेंगे मोतना ही होगा और। इए न वoi दिया हुआ हो विति दिया हुआ हो अन WIN risks पर डिया हुआ हो थो पीमाई भी होगा पीववाई भी होगा से द्रबमान और वेग कुणनपल समभिक होता है अब डूमेख् doubts को स्की तरह सा समझी 344 समखोंट ने यिदि वेग को दो गुणग कर दिया जाए तो क्या क्या वह संसर यदी हम दोस्तों वेग को दोगुणा कर देंगे है तो समभिक डूस funds haben थोड़ा सदिमार लागा होगा तोयकि कुछ नहीं करते हैं यह राभर होती है लिए दस ज्यूल गति युजट्य और गति युम कीश्फह मुार मतलब तो 10 ब्राबर हाफ एम का अमान 0.2, 0.2 हो जाएगा दोस्तों, केजी में 0.2 केजी, और भी एस्क्वाइर हमें निकलना होगा, ठीक है, यह हो जाएगा दोस्तों, ति यहाँ 0 आ जाएगा, ठीक है, यह 0 हो गया, अब यह यहाँ से यह बिल्कुल कट जाएगा, यहाँ 100, क्या हो जाएगा, संब्राबर द्रमान गुना तोरन होता है, द्रमान गुना गुना वेग होता है, द्रमान गुना वेग, और द्रमान 0.2 है, वेग है 10, इसको मल्टिप्लाय करें है, 10, तो कितना होगा, 2, 2 केजी, मीटर परतिसकिन होगा, दोस्तों, 2 केजी, मीटर परतिस दस पर दो जीरो दोस्तों यह हो जाएगा डी नंबर यहां डी नंबर इसका राई टांसर हो जाएगा 141 वस्तों के संबेग की गन्ना की जिसका दरमान 50 किलोग्राम और वेग दे दियागा इतना कुछ नहीं संबेग है तो दोनों को मल्टिप्लाइ कर देनी है वस्तों मुत्पं संबेग दोनों को मल्टिप्लाइ कर दिनी है 8, 48, 48, 48, 0 kg पर देबल 0 kg मीटर पर 30 सकेंड 48 ठीक है बी नंबर हो जाएगा इसका राई टांसर प्रतिसकेंड नेक्स्ट एंबाइट दर्मान के कोई वस्तु जिसका वेक्ट भी है का समय क्या होगा वास दूनों को मल्टिप्लाइब कर दो जो जाएगा बीनमर इसका राइटांस रोगा नियाम के बारे में वह देख लिए हम लोग समय सरक्षन के नियाम या पहला को सने किसी रॉकेट का उर्ना मतलब उरान भरना संधा जाता है संवेक्स रक्षन के नियाम संब्सक्राइब के लो ऑफ कजर्वेशन ओफ मोमेंटम सिधांद के अनुसार कोही रॉकेट आम्त्रीच इससेती में सरक्षित रहता है संब्सक्राइब नुमम्रिकल कॉस्टस इसमें क्या दो केजी की से 150 मेटर 202 के साथ एक 30 ग्राम की गोली 163 रूप से चलाए गशे पूल का पर्तिरख्षित वेल कितना होगा कितना होगा दोस्तों प्रति रख्षिर वेल बहुत ही आच्छा कोशन है देखिए यहां तो आपको फ्रमुला याद रखना पड़ेगा दोस्तों M1 यहां से हम लोग समझ जाते हैं इसको M1 मतलब M2 यह संभेग है ना संभेग वराव इतना होता है M1 into B1 equal to M2 into B2 होगा M1 दे दिया गया दोस्तों 2 kg और B1 हमें निकालना B1 दिया है B1 हमें निकालना है और यह दोनों कमान दे दिया है दोस्तों समझ गोली का समझ कितना तो 4.5 दिया है नेक्स्ट 104 नमर 0.01 kg द्रमान की एक बंदुक की गोली को 5 देखे 5 kg वजन की बंदुक से दागा जाता है यदि गोली की प्राणभिक चाल 250 मीटर परती सकेंड है तो बंदुक के परती छेप यानि रिकॉयल की चाल कितनी होगी बहुत अच्छा कोशन है इसको भी अच्छी तरह से हम लोग उसी तरह बनाएंगे यानि M1 इन्टू V1 इक्वल 2 होगा M2 इन्टू V2 और ये जो है दोस्तों गोली का है ये बंदुक का है ये गोली का है गोली हमेशा प्लस में होगा क्योंकि गोली अलिक्तम दूरी जाएगा बंदुक दोस्तों भी प्रित काम करता है इसलिए वो मैनस होगा और यहां हमें V1 निकालना है जबहों लोग V1 निकालेंगे दोस्तों तो M2 इन्टू V2 बाय हो जाएगा 5 और M2 का मान दिया है 0.01 और 255 नमर को सने एक 2 केजी की गेंद 15 मीटर परती सकेंड के वेक से चलती हुई किसी इस्तिर 4 केजी वाली गेंद से टकराती है ठीक है टकर के बाद दोनों गेंदों का वेक क्या होगा बस टकर के बाद मतलर निटन के तीर्थियन यहां हमें लागाना होगा और कुछ नहीं त अब यहां पर दिया गया है दोस्तों संब्यक स्रक्षिन के नियम दिया है यानि M1 प्लस M2 इंटू भी हमें निकालना है तो यह हमें निकाले दोसों तो कितना हो गया 10 वटे 6 आगया 10 वटे 6 यानि 1.66 मीटर परती सकेंड आगया अब पुना हम लोग फिर निकाले दोस्तों दूसरा निकाले तो क्या हो जागा दूसरा आगर निकाले, तो क्या 10 वटे 6 रूफीली रूफ से चलाई गई है तो पिस्तोल का प्रतिगाती वे कितना होगा बताए कितना होगा तो M B equal to M B करना होगा बंदुक का हो जाएगा मैनस में और गोली का हो जाएगा पलस में ठीक है और कुछ नहीं दोस्तों मतलब यहां में निकालना है दोस्तों बंदुक का यहां पिस्तोल का निकालना है पिस् प्रारंबिक तो यहां हमसे यहां निकालेंगे तो कितना हो जाएगा यहांनि बी निमर इसका राइट आंसर हो जाएगा और कार का द्रमान क्या होगा कार का द्रमान दोस्तों क्या है बहुत यह अच्छा कुस्त ने बता यह क्या अंसर होगा कुछ नहीं यहां भी हमें वही निकलना पड़ेगा दोस्तों तो यह रहां देखिए एम वन दे दिया है एम वन कितना दिया है दोस्तों दो हजार केजी भी1 कितना दिया है भी1 भी दे दिया है 10 meters पर 30 seconds और भी का value दिया है दोस्तों 8 meter पर 30 seconds ये भीका value दिया है schools टीक है और भी2 भी2 दोसतो zero हो जाएगा zero हो जाएगा जिसके कम होगाअ संभीकक स्रेक्षोन के नियम से यहां में निकालने न होगा यानी म是什麼 B2 equal to हो जाएगा दोस्तों M1 plus M2 into हो जाएगा B यहीं से हम लोग पूट करके निकालेंगे तो M2 बराबर हो जाएगा दोस्तों M2 बराबर हो जाएगा 500 kg 500 kg या नहीं हो जाएगा दोस्तों C number is का right answer हो जाएगा यहाँ पर दिया गया दिखिए M1 दिया है 2000 kg V1 दस मिटर परती सेकंड दिया है कोस्चन से B बराब 8 मिटर परती सेकंड दिया है B2 मतलब दोस्तों B2 नहीं दिया है तो 0 लेके चलेंगे हम लोग क्योंकि वो रुख गया होगा और M2 यहाँ M2 equal to M कार का द्रमान हो जाएगा सम्वेक स्रक्षिन के नियम यह है दोस्तों इस नियम को आप याद रखेगा सम्वेक स्रक्षिन के नियम यानि M1 into B1 plus M2 into B2 equal to M1 plus M2 into B2 होता है तीन केजी की पिस्तोल से 1500 मीटर परती सकेंड वेक के साथ 31 ग्राम की गोली छेती जरूप से चलाई गई है तो पिस्तोल का प्रतिखाती वेग कितना होगा पिस्तोल का प्रतिखाती वेग क्या होगा बस कुछ नहीं दोस्तो पिस्तोल का पुछा जा रहा है यानि भी डैस का पुछा जा रहा है भी डैस इकोल टो होगा एम भी बटे किवह मिवाइभ आसे काठाईगा 5 होजारब गॉली इसके बैरल से होकर जाने में 0.006 सकेंड का समय लेती है और इसे 300 मीटर पर 30 सकेंड के वेग से छोड़ती है तो रायफल द्वारा गोली पर आरोपीत बल क्या होगा बस उसी तरह हम लोगों को निकलना होगा यहां से हम लोग समय लेते हैं अच्छी तरह से गोली का द्रमान बारेक ग्राम दिया है तो इसे हम लोग केजी में चेंज करन में करना पड़ेगा उन कर दोस्तोंु कि और Now एंधिया है 0.252 टी केजी है ठीक है और यहां विस्थापन के बारे में पढ़ेंगे, distance and displacement के बारे में, वह भूतिक रासी जो कभी वीरिनात्मक नहीं हो सकती, दोड़ी कभी वीरिनात्मक नहीं हो सकती है। एक वस्थू को उपर की और फेका जाता है, या 100 मीटर की उचाई तक जाती है, और फिर फेकने वाले के पास वापस आ जाती है, तो वस्थू का वास्तिक विस्थापन सुनी होगा दोस्तों। उसे हम लोग विस्थापन कहते हैं, विस्थापन के बारे में बात गलत है क्या, या धनात्मक, रिनात्मक या सुनी हो सकता है। याद रखेगा, ये गलत नहीं है, ये बिलकुल सही है, विस्थापन धनात्मक भी हो सकती है, रिनात्मक भी हो सकती है, और सुनी भी हो सकती है, विस्थापन, याद रखेगा, ये गलत नहीं है, सही है यहार होता। नेक्स्ट चाल वेग, स्पीट और वेलोसिटी के वारे में अब हम लोग पढ़ेंगे, देखिए क्या है, किरन 90 मीटर लंबे पूल में तरती है, और एक छोड़ से दूसरी छोड़ तक और फिर वहां से वापस वोसी सीधे पत पर तरती है, दो बार में 360 मीटर की दोरी तरती किरन का ओसत वेग क्या होगा, औस अगर पूछा जाए दोस्तों, तो बिलकुल इसका 0 मीटर पर ती सकेंड ही होगा, 0 मीटर पर ती सकेंड होगा, वेग अगर पूछा जाए दोस्तों, नेक्स औसत नेक्स किसी वस्तु का तोरण इसके डेस में परती 21 समय में हुआ पडिवर्तन है तो वेग में पडिवर्तन को ही हम लोग तोरण कहते हैं समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को कहा जाता है वेग समय ग्राफ कहा जाता है ततकालिक वेग और औसत वेग तबक बराबर होता है जब वस्तु में सुनी तोरन होता विस्तापन की प्रिवर्तन दर को कहा जाता है वेग कहा जाता है वेग यगी कोई वस्तु समान समय अंतराल में वो समान दूरीते करती है तो इसी कहा जाता है वो समान गती कहा जाता है विस्थापन के पड़िवर्तन के दर को कहते हैं वेग कहते है किसी निर्दिस्ट दिसा में किसी वस्तु की गती को कहा जाता है वेग कहा जाता है वेग निश्ट एक निश्ट दिसा में बढ़ रही वस्तु की गती को वेग्यानिक सदावली में किस पद के रूप में जाना जाता है वेग के पद के रूप में जाना जाता है अब हम लोग पढ़ेंगे नेमरेकल के बारे में पहला कुस्टने एक चालक समय गती से अपनी कार को चलाता है और 60 सकेंड में 288 मीटर की दोड़ी तरी करता है तो गती क्या कीजिए एस बराबर क्या तो डिस्टेंस पर ट्राइम होता है बस इसे डिभायर देनी है और क्या डिभायर दीजेगा तो 4.8 मीटर पर 30 सकेंड आ गया इसे किलो मीटर परतियावर्स में चेंज अगर करनी है 18 बेटे पांस से मल्किप्लाइ कीजेगा बस आ जाएगा नेक्स्ट परच्चिप गती यानि प्रोजेक्ट आई गती में चेतरिक या चेतीजे के साथ एक बड़ा कोन पैदा करता है उचा परच्चिप दोस्तों उचा परच्चिप पत नेक्स्ट जब किसी कन को उर्धवाधार उपर की और फिका जाता है और जब वह सबसे उचे बिंदो तक पहुँचे जाता है तो उसका तोरण नीचे की और आता है यदि एक गेंद उपर फिकी जाती है तो परिवर्धित नहीं होती तोरण दोस्तों परिवर्धित नहीं होती है परच्चिप गती में कुल उरान का समय होता है उडियन काल अधिक्तम उचाई तक पहुचने में लगने वाले समय से दो गुना होता है एक परच्चिप गती में प्राप्त की गई छेतिर सिमा एक समान होती है चाहे वस्तों को ठीटा और डियास पर परच्चिपित किया जाए तो 90 अंस रीम ठीटा पर परच्चिपित किया जाए एक तोप का गोला दागा गया है तो इस गोले की गती का एक उधारन क्या है परच्चिप गती वह मात्रा या घटना जिसके दोस्त तंद्रगुन परिमान और दिसा होते हैं कहलाते हैं क्या तो वह सदिश रासी कहलाते हैं सदिश रासी किसी परच्चिप का परच्चिप या पत्ठ होता है क्या परवले होता है भर एड रखी बराबर तोरन वेग में पडिवर्तन बटे लगने वाले समय बराबर तोरन होता है तोरन होता है मातरा की वितकरनों पाती बल का समनों पाती होता है वेग समय कराप के धलाँ दरसाती है क्या तोरन दरसाती है तोरन अभी केंडरीय तोरन और असपरस रेखीय तोरन के बीच कोन होता है 90 डिरी का होता है वेग में पडिवर्टम की दर को कहा जाता है तोरन कहा जाता है नकारात्मक तोरन तीसा के विप्रित होता है दोस्तों वेग के विप्रित होता है नकारात्मक तोरन कथन सत्य क्या है, कार का वेग नियांतर बदल रहा है जब कोई वस्तो एक समान गति से गति सील कर रही हो तो इसका तोरन होगा, सुनी होगा, क्या होगा, सुनी धिनात्मक तोरन का अर्थ क्या है वस्तु का वेग बढ़ जाता है तोरन की विमा होती है यह L M T P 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 अगर दोस्तों अंतर होगा तो वो क्या होगा मनता होगा किसी वस्तु का वेग व्यतित हुए समय के समनोपाती होता है तो एक समान तोरन के समनोपाती होता है तोरन रिरात्मक होने पर किसी पीन का वेग क्या होगा घटेगा दोस्तों एक वस्तु की परती एकाई समय में वेग परिवरतन की दर तोरण होती है मुत रूप से गिर रही किसी वस्तु की गती उधारन है समान तोरित गती का मंदददा का अर्थ है कि कोई वस्तु चल रही है घरती वीचाल से वो चल रही है अब हम वो पढ़ेंगे दोस्तों नेमरिकल देखे क्या है एक अचल इस्तिती से शुरू करके सोनी साइकिल द्वारा 30 सकेंड में 60 मीटर पर 30 सकेंड की गती पकरती है तो साइकिल के तोरण की गर्ना क्या होगा सिंपल सी बात है दोस्तों तो तोरण बढ़ाबर वेग में परिवरतन बटे समय होता है वेग में परिवरतन कितना हो रहा है तो 60 मीटर पर 30 सकेंड और शुरू का तो नहीं दिया है तो 60 बटे 30 हो जाएगा दोस्तों योनि दो मेंटर प्रती सकेंड की होगा दूस्तों, तूझस क्या है, लिए 12 सकेंट की सकेंड हो कहने में, final velocity minus initial velocity by time होता है दोस्तों याद रखेगा इसको तो 72 में से 18 अगर हम लोग हटाएंगे तो 54 हो जाएगा यो किलो मीटर पर ती आवर्स में है उसी तरह किया गया यहां पर अब 350 नीटर का बल 500 केजी के दरमान पर लगाया जाता है तो इस इस्ति में वस्तुम में उत्पन तोरं कितना होगा कितना होगा 165 का बताइए तो यह भी बहुत ही अच्छा कुछस्त है दोस्तों इसको समझ के अच्छी तरह से बताइए क्या इसका राइट आंसर होगा देखिए आपको पता कि एप दे दिया गया दोस्तों 350 नीटर और मास भी दे दिया गया है 500 केजी मास भी दे दिया गया है और हमें ए निकलना है हमें क्या निकलना है तो क्या होता है एप बराबर एप बराबर क्या होता है एम ए होता है एम ए होता है एम ए होता है एम ए होत सब्सक्राइब यानि यह वह जाएगा दोस्तों इस ती रावस्ता में प्रारम करने पर सुनिल की कार 10 सकेंड में 20 मिटर प्रति सकेंड वेग प्राप्त कर लेती है कार का तोरन क्या होगा तो तोरन ब्रापर वेग में पडिवर्तन बटे समय होता है वेग में पडिवर्तन है दोस्तों कितना बीस ठीक है और बटे समय कितना है दस बस दो से याद के दो मीटर परती सकेंड स्केंड स्केंड हो जाएगा यानि बी नेमर दो मीटर परती सकेंड स्कुएर नेक्स्ट एक कार का विग 5 सकेंद में 18 किलिमेटर परती Аवर्स से 36 किलिमेटर परती आवर्स तक समभर्ण रोप से भड़ता है तो चर्प और कि तोरन कागा कीजी कुछ दोस्तों आको योटरती हैं दोस्तों यह तोरण निकल सुछेंबाने कशना यह भरावर जोड़ा फाइनल वेलटोसिटी मिलटील सुछ आतरिस्ती मट powered रटाइब और पॉले से मिटर्द सुछंट न सुछंट पर दिनकार थार्रड पन्रें की बैफ्सेल तक LOL लोब से बढ़ता है कार के तुरन की करना कीजिए से मुसी तरह इनिस्चल वेलोसिटी मैनस इनिस्चल वेलोसिटी बाइक टाइम बहतर में से अठाड़ आगा हम लोग अटाएंगे दोस्तों चववन आ जाएगा चोवन बट्टे दस हो जाएगा मेटर प्रती सकेंद में चि देखें 30 केजी दर्मान के एक लोहे के गोले को का व्यास दर सलबप्वनाच के एक एल्मोनियम के गोले के व्यास के बराबर है तो दोनों गोलों को एक साथ खड़ी चट्वन से गिराया जाता है जब यह भूमी से 10 मीटर की उदूरी पर हो तो उनका डैस समन्झ होगा क्य देखिए क्या 30 केजी द्रमान के एक लोहे के गोले का व्यास 10.5 केजी द्रमान के एक एल्मुनियान के गोले के व्यास के ब्लाबर है दोनों गोले को एक साथ खड़ी चक्तरन से गिराया जाए जब यह बहुमी से 10 मीटर की दोरी पड़ हो तो उनका क्या समन होगा तोरण वि यहां समन है तोरण विए परीवर्तन के इंद्रमान की किसी वस्तु पर भीस न्यूटन कैपल लगा जाता है तो तोरण कितना होगा तोरण निकालना है बस कुछ नहीं यह बराबर इंकों इसी प्रम ने में सorb होटा है इस सब्सक्राइब करने के लिए सबसे पहले आपको ये निकलना होगा ठीक पलिया तोरण ही गयाद करने के लिए इसे कोई लेना देना ही नहीं तोरण इकालने के लिए फ्रटे पांच हो जाएगा डाया डाया जागा दो या जायगा नेकिस न्यटन के बलको थीन किलोग्राम वाली वस्तुपह लगाया जाता है तो उत्पन कितना होगा या बराबर क्या होता है दोसे बराबर सक्षब सिनल में किसी आर वे पांच प्रति सकेंद से बढ़ कर दस अंपर तक सक्षब कर तो उसका तोलन क्या होगा तो थो और नियुक्त होगा तो इस अंपर इस ये दोनों तक्तों को एक दूसरी की साथ बांद दिया जाए और उन पर समान बल लगाया जाए तो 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 तोरण कितना होगा घ्राइब कितना होगा बताये देखिये दोस्तों सबसे पहले तो आपको यह ब्राबर एमें निकलना होगा यह लोगा कालेगा यह दूस्तों एक हुटे दो केजी यह आजाएगा फिर उसी याप बर्राबर मोता को बता है यह ए आप दिया यहां पर दोस्तों से खेल नहीं है कि आए यहां कूश्च नहीं है वही है और फिर वह तो यह लुटा जायगा काश्वाट शेचर कि वाल सीवाना आ घर तो और । यहां से निकलना होगा बस यहां से निकलना होगा बस इसे को किजिए पांच ओके 20 बटे 3 करेंगे दोस्तों 6.67 मीटर परती सकेंड स्क्वार हो जाएगा यानी ऑप्शन निमर ए बिलकुल सही है बी ब्रावर यू प्लस एती होता है यह आप याद रखेगा यह समिकरन से समन को डर सता है गति के समिकरन के समझ में गलत है 2a s equal to u square minus v square यह बिल्कुल ही गलत है v square minus u a square होगा दोस्तों यह इसलिए गलत है इसकी गती गती का ईख्याkor देखिए गती गती की अजय कोने समिकरन है इसीड़ी सबक पर चल रही है इसकी गती ने और के सफ्वर दरेखिये गती का एक उधारन है एक ट्रेन की गती ग Antran verkl . Isapat स्थिती समय समंद का समीकरन क्या है स बरावर यूती प्लस हाप एक एसकर होता है समीकरन इस्तिती ओर वicipल दोफ निम्स बना गया है और यह निम्सरी को अच्छी तरह से समझेगे पहला कुछ्छन देखिए एक अचल अस्थन से चलो कर सोनी का वेगस साइकल दोड़ा 30 सकेंड में 6 मीटर पर 30 सकेंड हो जाता है तो साइकल के तोरण क्या होगा तोरण हमें निकालना है दोस्तों सिंपल सी आपको भी बरावर यू प्लस एटी रखना होगा भी बरावर क्या होता है यू प्लस एटी होता है और भी दे दिया है दोस्तों, भी कितना दिया है? 6, मतलब यांती, दे दिया 6, भी ब्रावर यू प्लस एटी होता यू का मान 0 है, और एटी, ए भी हम ए तो निकाल नहीं है, टी का मान कितना दिया? 30 सकेंड, बस इसी को सलिशन कीजिए, आ जाएगा दोस्तों, मतलब क्या हो हुआ 0.2, 0.2 मीटर परती सकेंड सक्वाइर, 0.2 मीटर परती सकेंड सक्वाइर, यह अप्सन नमर B में दिया, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, नेक्स्ट, एक वश्तू, इस तिर आवस्था से चलना आरम करती है, यह 2 सकेंड में 5 मीटर परती सकेंड की गति निकल नहीं है, बस 5 परते 2, 5 परती सकेंड सक्वाइर, यह नहीं, मीटर परती सकेंड सक्वाइर, यह नहीं, मीटर परती सकेंड सक्वाइर, यह नहीं, मीटर परती सक्वाइर होगा न, अच्छ, मीटर परती सकेंड सक्वाइर, ठीक, सी नमबर, निवन में से कौन, समान समाम तोनीत गतिका समीख्राम नहीं है कि सब्सूम्न औहीं है सबसाहिक है यह था… हाँ यहाँ है जो आप पर लिए एटली के विए गयान fear chwil निये सबसार लारेखार में चलती हुई किसी वस्तुकि में समय समान तोरन के प्रव्पारिक समन्धों को समेकरं द्वारा पृज़र yet कि एचा сделал गति के समीकरं होता है दोस्तों ऑ Casey 8 फाटब है ठीक है ये पर्थम समर अनिष मेयस मेने इस्कार्टियश करोता है 30 में सब्सक्राइम तु यह जो पाला चंग समस्यक्रण और सम आरब है लूस्तों अन्फ przysz तो अजिए इसम्क्रण पर दूस्तों ठीक है एक बटे 4 केजी के एक गेंद है और वह इसे उर्थमादार रूप से उपर की ओवर फिकता है तो उसका हाथ उपर की ओवर 10 सेंटिमेटर उठता है और इसके उसके हाथ से गेंद 2 मीटर पर 30 सकेंड के उपर वेग से निकल जाती है और बच्ची द्वारा गेंद को फिकनी के लिए लगाए गए इस तिर बल का मान क्या होगा बताइए दोस्तों बहुत ही अच्छा कोशन है तो गेंद का अधरमान तो दे दिया दोस्तों एक बट चार केजी है और हाइट भी दे दिया कितनी दस सेंटिमेटर दिया गया इसको मीटर में चेंज करेंगे तो 0.1 मीटर हो जाएगा दोस्तों और वेग भी दिया है दो मीटर पर 30 सकेंड से चला है तो भी स्कार बराबर क्या हो जाएगा यू एस्कार मनस्क्ति सो जाएगा यूस्वा को जाएगा यू रफेश के मांड इचार हो जाएगा यू तो जीनट है दोस्तों दो मों है दोशन करेंगे तो क्या में आजएगा मतलग बाबर आ जाएगा 20 ब्राबर ऑगर 20 मीटर पर 30 सेकंड आज विए ब्राबर आगे 20 मीटर पर 30 सेकंड इसक्वाइर तो यह बड़ाबर होता है दोस्तों अब राबर होता है स्थिर्थी नियम है नेक्स दोस्तों अब 180 नमर का कोशन देखिए यदि एक कार अपनी प्रारम्भी की स्थिति से 20 सें में 144 किलोमेटर परती घंटा की गती तक समाल रोप से तोड़ित होती है तो यह कितने दूरी तो यह कितने दूरी दोस्तों ताइक करेगी बताइए इसक निकालना है थीक है उसके बाद यू यू तो नहीं दिया है दोस्तों तो फो जिरू हो गया पिलस एक ऐल्यू भी नहीं दिया है अरुसके बाद सो ट करने के लिए 502 से आँ 2430 घंटा यह वसक करने नोगा पहुँआ से दिबाइर देंगे मैं और आ जाइगा दो मीटर परति सकेंड को जाएक तो सब्सविलस अब सरत Daar होता है । हम्म योटमीट कर दोस्ते होता है युज आ जिए ब्राबर एस दीकाओ चार से कट रहा है घखाए तो इसे भी आप आप वो अगर दो सी कटाते दोस्तों त्येस साथ हो जाएगा यह दो होजाएगा फिर कटान है गला यह तो इसको कटायेतगा टूस्त गुत autant दो क्ट्राइब सिक्वार व इसको कटाएगे जब यह था कलेगी है एक बस विश्राम अवस्ता से चलना शुरू करती है और निये तो तोरण से एक पहारी से उतरता है या उतरती है यदि दस सकेंड में 200 मीटर की दूरी तो इसका तोरण क्या होगा तो इसका तोरण क्या होगा कुछ नहीं एस ब्राबर यूटी प्लस हाप थे दिया दोस्तों 200 मेंटर कितना 200 में अचलेंगा जहीं हो जाएगा जिरो हो जाएगा तो एसे नाहीं हो गया into a 80 का महली दस दिया द कर से दो 10 दहीं 100 बस dar 200 हो गया तो यह से यह कट गया दोस्तों दो आ जायेगा 2 आ जायेगा दोसरों 2 ञोनी 4 यानी a बराब होले जगा 4 मीटर पर 30 सकेंड स्कुल 4 मीटर पर 30 सकेंड लिटकुल सही है इसका से उसी तरह दिया गया है नेक्स्ट एक सब्सक्राइब क्या होगा बताइए तो कुछ नहीं आपको पता है यह सब्रावा यूटी प्लस हाप एट्यस का होता है टीक है एप कमान विदिया 1.5 नीटन भी कमान विदिया 2 मिटर परती सकेंड टीका विल दिया है दो तो सकेंड दोस्तों और हमेए विस्तापन निकलना है विस्तापन निकलना विस्तापन जब निकलना है दोस्तों थो NEW निकल लेंगे ट पर फिंटे अनिकल लेंगे 1.5 Deniटे मरण निकलं सकतों गया ko का अभवलू धिया डो ट का विलू भी दो ही दिया गया है और हाप एक अभवलू धिया है कितना दूस्तों 1.5 आगया ए और पीट आ बहलावा यूटी प्लस अप्छॉट को रखनाता है बेस कुछ नहीं एक धूरभर लबर यहां अच्छे बढद तो निकालना पड़ेगा धूंसे में पर दिया तो यहां साप्याटन को गया चाहिए एक परतिसक्ड टीक है और प्रार्मिक वेग यहां सा आज आगा तो एक इतना आ गया है तो भी स्क्राइब बी-2 मैंस भी-1 को घंटा दिनगे दस में से पंच गया थो निकाल दिने एक आगे थाइस प्लस यू का मेल्ट दिया गया तो कितना दूस्तों यू का विल्टो हम लोग 5 निकाले हैं अटी का मेल्टी वी दे दिया गया तोमाच पचेपशीस होगया दोस्तों पलस वन बै दिखेगा एक सुच्राइसी नमर को सने यदि एक टॉली विरामा आवस्थां से दो मिट्रेश परती सकींड के तुरल से घतिमान होती है तो चार सकेंड बाद उसका वेग होगा क्या चार सकेंड बाद क्या होगा कुछ नहीं भी बरावर क्या होता यू प्लस एटी होता है इ तो टी कमान दिया चार चार दुनी आठ आठ मीटर प्रती सेकेंड हो जाएगा दोस्तों भी विरामो अस्ता से सुरू होकर एक ट्रेन पांच मिनट में 90 किलोमेटर प्रती आवर्स का वेग प्राप्त करती है यह मानते हुए कि तोरं समान है तो रेल गारी दो आड़ा उसी सम हैं अंती में पर दे आगे थिया था दो किलोमेटर पर्ति आवर्स में सेज्च करना होगा जब था सकति नुटिक अबुन में और उसी ब्राबर यू-प्राप्लस एटी होता है उप्लस एटी और और बीदे धीया दूस्तों पचीस कितना बचीस पचिस और यूगा है लू टीस तो तर लिजे तो यह नहीं दिया गित्वस इसको तो पाइस बटीस बटें जोटते हुघ आई धर यह करना दोड़ी दुरी दूरी पूछा जा रहा है तो दूढ़ी पुछा जा लोगों को दूसरा समीक्रम यूज करना होगा गती दूसरा समीकरन होता है सब्सवाइब यूटी प्लस हाप दिसक्वाइब ती स्वाइब यू- 572 कर दिया है तो 300 स्रकेंट तो इत्मस मल्टिप्लाइ कर देंगे दोस्तों और S मेटा मीटर माता इसलिए मीटर माया अब इसको कटाना है तो कटा दीजिए यह 300 से 300 विल्कुल कर जाएगा इसको भी कटा देते हैं दोस्तों इसको भी कटा देंगे तो यह हो गया 1.500 अगर हम 25 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना हो जाएगा एकवस्तों बिंदा इस तीती से बाद फाल को यहां देख लिख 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 दो अचीतर से टेया हम उखी तो निकलना पड़े गाड़ा देया ट्रय किसी अगे है और टीक अब है चोड़ टीक को रहट अचो ही बहुस खोड़ प्रत एक आश्र अगे से मिद्दा पर थीसगे अखर्ट गया बात सिम्मटो बताता है यहां पर यह उसको प्रूट क्या गिया है उन्टी मिंतु से सुरू होने वाली एक कार एक मिटेपरती सक्टेर स्क्वाइर के समान तुरां से दो मिटर दो मिनाट दो मिनाट के लिए चलती है कार्दवारा प्राप्त गति क्या होगी 188 का बराइए सिम उसी तरह गति का पर्थमनियम क्या होता भी बरावा सब्सक्रीण अबर करने है क्सव अकृति यहां यहां पनान तो मिनाट रही को सकेंट कटेंगे तूहंगा थो कि 1012 इंदप्लाइए सब्सक्राइद के सब्सक्राइड और दोस्तों यांटर नंब है बीनमर इसका राइट अंसर है 120 मीटर परती सेकेंड नेक्ट एक सोनवासी नमर देखिए विरावरस्ता से सुरू होने के बाद एक नौ एक सिरी रेखा में तीन मीटर परती स्क्वार के एक समाम तुरं से 8 सकेंड तब गति करती है इस समय के दुरौन नाव दोरा तय की तो यह एक वाटे दो हो जाएगा दूस्तों एस वाई योटी प्लस हाप एक अभी लूट कितना दिया है दूस्तों तीन तीन अटी स्कुरार टीकाय मतलों आट जी आठी चाउट सट बस इसको करेंगे तो 32 32 गुण तीन करेंगे दो दूस्तों उन्हींचन के बारे में पढ़ेंगे क्या क्या रोलिंग घर्सण इसमाय स्लाइडिंग की तुलना में अधिक होता है तुलना में अधीख होता है नहीं घर्सण कम होता है दोस्तों यह तो बिल्कुल सही है आच में यह गलत दिया है ठीक है ऑब्रेक लगहने पर एक गाड़ मुख-, रूप सेट बल के करान रुक जाती है तो घर्सण के करानव ही रूपती है हम लोग चल भी पाते है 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 तो 100 बम यह दो बस्तर जने है तो यह रूपित नहीं तो यह क्रूप जाएगी गंस заг Intelli बुद्पर नहीं चल पाएंगे, पफिशल तो किसी सतबाट करने वाला बल का लाता है क्या? लगता है, धर तो, दोस्ता होता है, घरसन बल कारी करता है, बल की दिसा के विपरित कारी करता है गर्षन बल एक सैकिल इस्तिक जड़न से गतिमान है दो कीछी के पेहिए पर घर्सन बल होगा 30 धिसान होगा दोस्तों पीछी की क्या होगा तापीए निक्ष सरलावर्तगति गुणंगति क्या है तो फो देखिए पेंडुलाम लए बड़踁 2 लग की तरह अप्राम करता है आता इसका प्रियोग किया जाता है यह दादा जी की घरी में पहले प्रेंडुलम का प्रियोग एक तरह से किया जाता था जब कार एक मोर लेती है तो वह बल जो हमें बाहर की और धक्का देता है आप केंद्रिये बल डेरी में प्रियोग किये जाने वाले दूद से क्रीम को अलग करने की प्रिकलिया कहलाती कि आप केंद्री ये करन कला थी जब एक वस्त पर Самहन विर्थी वेग उत्पन करती है तो परिवर्तित होता है क्या दीसा परिवर्तित होता है तो केंद्र शेशिल को गूमाना इसका एक उधारन है तो ये कनद्र पूराने तो ऄतरी की अथारी को अधिकरड केंद्री क्या ? वक्त रेखियेगतु कहेंगे वक्त रेखिये गती। किसी निकाय को एक शमान स़ वुरुतीय गती में चलाने में लगाने वाले आवज़्सक नियत बल को कहा जाता है अभी कंद्रिय बल जब को निकाय ब्रतु एक दोलग के लिए सही नहीं है, संकित अर्ध स्कोयर वेव हो सकते हैं, ये सही नहीं है, एक विर्ताकरपत में इस तीर गती वाले पीन की गती को कहा जाता है कि समान विर्तिय गती कहा जाता है, समान विर्तिय गती, जब कोई वस्तु विर्तिय पत पर गती करती है, तो घुर्ण प्रियों के बिंदू और रोटेशन की धुरी के बिच सीरी धुरी को कहते हैं क्या आगुन भुजा करने वाली वस्तुपर लगाए गए एक बड़े बल का प्रिनाम बड़ा होता है तो बल आगुन का दोस्तों बड़ा होता है याद रखेगा निश्ट बल आगुन की दिसा ह सरल आवरत गती करने वाले केसी कन के इस्ति तेज उर्जा यू होती है जहां के एक इस्तरंख है और एकस विस्थापन है दोस्तों तो यू क्या होगा 0.5 के एकस स्क्वार होगा इसको आगे हम लोग निकाल के देखेंगे दोस्तों नेक्स्ट सरल आवर्त गति करने वाले M दर्मान के कन और उसके आवर्त काल T के बीच उचित समन क्या है जहांके इस तरंक है तो T बराबर 2 पाय रूट हंडर L Y G होता है L का मतलब हुआ यहां दोस्तों मीटर दे दिया गया है ठीक है दोस्तों L Y G G के है एक तरह से नेक्स्ट दोस्तों सरल लोलक आवर्त काल डेस है जहां L लोलक की लंबाई और G गूत्वे तोरन है अब यह हो जागा एकजेक्ट फ्रमुला 2 पाय रूट हंडर L Y G होता है नेक्स्ट विसिस्ता समान विर्तिय गति के लिए सही नहीं है दोली सदे विस्तापन के बराबर होती है सही नहीं होती है अगर किसी परनाली पर कार कने वाले आगून का सधिस योग सुन है तो वह वस्तु में घुर्णिये संतुलन होगा क्या होगा, सुंत्रलन होगा, यह दि कोई वस्तो विस्थरूप से घुमने वाली गति में चलती है, तो उसका परतिय घटक कन एवक विर्त में चलता है तो जिसका केंदर एक रेखा पर इस्तित होता है, जिसे कहते क्या, घुर्णन की धुरी कहते, घुर्णन की दूरी, एक बंधिर हो जाएगा कोणियों वेक वेग दोस्तों इस्थिर हो जाएगा याद रखिएगा यदि इतरल के घंता वजन क्या होगा घट जाएगा, क्योंकि छोटी जी का मानिया, क्या होगा? यदि किसी, देखbung यदि गती में रहते हुए, घुरनन, तेजित हो जाएगा, तो घटेगा, तो यह बढद रहा है, यह घट रहेगा, तो यह बढदेगा. यदि गती में रहते हुए गुनन की धूरी किसी वस्तु में से होकर गुजरती है जो उस गती को कहा जाएगा दोस्तों घुमाव गती कहा जाएगा घुमाव गती तो 4.3 kg होगा ऐसे बूद्गरा का हमें पता भी नहीं है दोस्तों जी का वेलु वहाँ नेक्ष साड़तरी के गुर्टवा कर्षन या अतना के पिटल जी न्यूटन मीटर्स का परतिक kgs कर होता है दोस्तों यानि 6.67 into 10 to the power minus 11 न्यूटन मीटर्स का परतिक kgs कर होता है न्यूटन के गुर्टवा कर्षन के नियम के अनुसर दो वस्तों के बीच का वाडू होता है उनके द्रमान के गुणच के समनुपाती होता है प्लेनेटरी बोडिज के लिए के नियमों में से एक सही है प्रमान के परतिक वस्तु एक बल के साथ परतिक अन्य वस्तु को आकर्शित करती है जो होता है उनके द्रमान के गुनन के अनुपातिक और उनके बीच की दूरी के वर्ग के वित्कनुपाती होती है और उनके द्रमान के गुनन के अनुपातिक और उनके बीच की दूरी के व कुनन के अनुपाती और उनके बीच की दूरी के वितको नुपाती होती है दोस्तों यह आप अच्छी तरह से याद रखेगा निर्च गुर्तवाकर्सन यह तंक के पिटियल जी बारा बड़ाबर क्या होता सिक्स पॉंट सिक्सेवन इंटुटें टुदी पावर मैंस एवान करका नेवर मैं के अनुपाती है उनके मत दूरी के वितको नुपाती होती है दो वस्तों में से एक का द्रमान दूगोना हो जाने पर दोनों वस्तों के बीच लगने वाले परिवर्तन होता है गुर्तवाकर्शं बल दोगोना हो जाता है किसी वस्तु पर लगने वाले गुर्तवाकर्शन नेयांता है क्या भार कहा जाता है सारत्री गूर्थवा कर्शन का सारभूमिक नियम लागू होता है वस्तों किसी भी यूंग पर लागू होता है M by D square सुतर में G को कते सरत्री गुर्थवाकर्शन इस तरंग कहते हैं यदि दो कनों के बीच की दूरी बढ़ जाती है तो उनके बीच गुर्थवाकर्शन बल पर प्रभाव होता है कम हो जाता है सबसे पहले गुर्थवाकर्शन इस तरंग का निर्धान क्या था लौड केवनडीस ने किया था दोस्तों अब आची तरह से याद रखें लौड केवनडीस ने तो हैंडि केवनिस या लौड केवनिस एक हुआ नेश्ट की दो अस्थूल वस्तों के बीच लगने वाले आकर्शन बल को कहा जाता है गुर्थवा कर्षन बल, बल हमारे स्वरमंडल की सरचना को बनाए रखता है गुर्थवा कर्षन, नियत गुर्थवा कर्षन का अच्छीन है केपिटल जी, क्या है केपिटल जी, गुर्थवा कर्षन का उधारन नहीं है, यह ब्लैक हॉल के घुनन में सहाइक है, यह उधारन तो बताइयbareं इसका राहीट अंसर क्या योटाईगा बहुत ही अच्छा कोशन नहीं हो जाएकी, इसके लिए आपको आपको निकालना होगा दोस्तों तब आप निकाल पाईएगा ठीक है नेक्ट गुरुत्वे और गुरुत्वे के अधिन गति के बारे हम लोग पढ़ेंगे देखें क्या है पहला को सुने एक दोलन पेंडूलम की चन्दमा पर समय अब दी उसकी पिर्थवी पर समय अब दी क इसे क्या होगी तो यह बढ़ेगी याद रुखिएगा पेंडूलम के बारे हम चाचा है पिर्थवी के के में में गुरुत्वा-कर्सन के कारण तुरण का मन क्या होगा अधिक होगा इस सिवाथ को अधिक्तवी वस्तों को अपनी पर आकरिशित करता है यह होता है गुर्थवाकर्शन बलके कार गुर्थवाकर्शन बलके कार नेक्स्ट गुर्थवाकर्शन द्वारा क्या गया कार निर्भर करता है वस्तु के आरंभिक और अंतिम अवस्थाओं की उर्थवाधर उचाईयों के अंतर प्रदोस्तों यह निर्भर करता है पिर्थ वह बिंदु जहां पर एक वस्तु का संपून भार कारता है उसे कहते हैं गुर्थवा कर्षन का केंदर कहते हैं छोटी जी के एक आई तोरन के एक आई के समाने अर्थात मीटर परती सेकेंड एस्क्वार होता है एक रसानिक परतिक्रिया नहीं होती है अंत्रिश यान के क्या अत्यवर थिंदु जी वस्तु को उचाई से नीचे गिराया जाए और वहां हबती रोज नो हो तो उसकी गती बढ़ जाएगी उसकी गती क्या होगी बढ़ जाएगी गुर्ति तोरण छोटी जी निर्भर नहीं करता गिरने वाले वस्तु के द्रमार पर निर्भर नहीं करता एक गरह का गुर्तवा कर्शन के कारण तोरण कम हो जाता है गरह की सता से उचाय मे लिए दबाब के कारण किया तो गुरुत के कारण होती है किसी वस्तु का पुष्थवी की सता पडुरभ जार procent ही होगा होता है क publiश कभी भी पूमध रहेखा पर आपने अधिकरत्ह Запा奇 होगा वही हुआ पिर्थी पर किसी वस्तु का भार चनमा पर इसके भार का क्या होगा छे गुना होगा नेक्श डेस के अनुसार छोटी जी का मान घरता है उचाई के अनुसार छोटी जी का मान पेथ्यों के केंदर के और जाने पर कम होता क्योंकि केंदर पर सुनी हो जाता नहीं ऐसा होगा जाते जाती वो सुनी हो जाए जब केंद पर पहुँच जाएगा मुक्त रूप से गिरने के दोरान पींड होता है भार ही छोटी जी का मन बढ़ता है उचाय में कमी के साथ दोस्तों बढ़ता है और दोस्तों धुरूप की और आने पर बढ़ता है जब किसी पीन को विश्वत रेखा से उत्तर और दच्छिंद रुमों पर ले जाया जा तो क्या होता उसका तो दोस्तों भार बढ़ेगा बढ़ेगा किसी पीन का भार नियुन्तम होता है भूमद रेखा पर नियुन्तम होता है पर आधितम होता ध्रूपर के अंदर सुनी होता है एक पथर किसी स्प्रिंग तुला पर बंदा हुआ है तो इस्प्रिंग तुला के रेडिंग में सबसे कम भार दिखाएगी जब वह लिये पाणी में पूरी तरह से निमंजित हो तब दोस्तों जब सिधे उपर की और फेका गया एक पत्थर सेज पर पहुँचता है तो इसका वेक सुनी होता है तथा तोरण लगवग 10 मीटर परती सेकेंड इस्पायर होता है तो पेमाना वजन अधिक दिखाएगा दोस्तों एक लिप्ट जो एक समान तोरण के साथ नीचे जा रही है उसमें किसी वेक्ती का असपष्ट वजन क्या होगा उस वजन से कम जब वेक्ती इस्ति रहता उस से कम होगा एक वस्तु पर लगाये गए गुर्तवा कर्सन बल को कहा जाता है वजन वह समान देखिए आसमान की और फेका गया पत्थर प्रत्वी की और वापस आता है क्योंकि एक बल होता है जो इसे भूमी के और खिस्ताजी से हम लोग गुर्तवा कर्सन बल करते हैं कब कहा जाएगा कि कोई पिंड मुक्त रूप से गिर रहा है जब इस पर केबल गुर्तव बल कार करें तब गुर्तव जनीत तोरन को दरसाया जाता है तो अंग्रेजी के छोटे एक्षर एसमल जी से दोस्तों ने चन्मा पर आवाज क्यों नहीं सुनी जा सकती है चन्मा पर कोई वाय मंडल नहीं है और धोनी बीना माध्यम के यात्रा नहीं कर सकती है दोस्तों जब आंतिश यां से पिर्थवी का परिकर्मा किया जाता है तो भाड हिंता महसुस की जाती है सुनी गुर्तवा कर्शन क कारण दोस्तों सुने गुर्टवा करसं के कारण निमरिकल देखिए क्या है निमरिकल किसी गरह का तेजिया आर कि कक्छा में पडिकर्मा अब दिटी है तो तेजिया फोर आर कि कक्छा में पडिकर्मा अब दी क्या होगी बताएए क्या होगी इंपोर्टेंट कोश्चन है दो और ग्रह एक चकर जितने समीम लगाता है उसका पडिकर्मनकाल कहा जाता है पडिकर्मनकाल का वर्ग मतलब T-Square ग्रह की सुरी से उसत दोरी R के घं के अनुकर्णुमर पाती होता है यह T-Square अनुकर्णुमर पाती दोस्तो आड की होता है तो T-Square बड़ाबर के RQ हो जाएगा समीकर्ण एक है इसी तरह यहाँ पर निकाला गया है दोस्तों जब इसको हम लोग निकालेंगे तो डायर T-1 बड़ाबर 8T हो जाएगा यह समीकर्ण को पूट करना पड़ेगा दोस्तों तब एक गोली को 196 मीटर परती सकेंड के वेक से सीधे उपर की ओर दाखा जाता है बंदुक की गोली कितनी अधिकताम उचाई तक पहुचेगी तो याद रखेगा देखिए यू तो दे दिया है दोस्तों प्रारंभिक वे सब्सक्राइब दोस्तों बहुत लॉंग है एक सोच्यावे का स्कॉयर हो जाएगा मैनस टू इन्टू नाइन पॉंट एट जी मतलब जी होता है एज निकालना है दोस्तों आजागे एक सोच्यावे मिटर आजाएगा दोस्तों एच बद्दू की गोली अधिता में सोचाई तक पहुचेगी निकालना होगा एक आप लों कर लिए को पिप्ट दोस्तों इस पर लिखने मिस्वाइए इसको स्क्रिप कर दिये एक यहां पर देखिए हमें भी निकलना है और यहां पर देखिए हमें भी निकलना है और यहां नहीं दिया है तो 0 लेके चलेंगे और यहां पर देख लेके चलना है तो यहां पर देख लेके तरसे यहां देख लेते दोस्तों हम आने और जाने का कुल समय, अगर हम लोग कहेंगे, कुल समय दोस्तों, कितना तेरे दर समलब 5 सकंड दिया गया, आने और जाने का कुल समय, ठीक है, तो जाने का समय अगर हमको निकलना होगा, तो 6.75 होगा, दोस्तों, डिवाइड दे देंगे, दोस्तों, जाने का समय हो मैंन Den cow a can रोइगा शोठी निटर मेंसे इस दो याद र Watts क्रक्राइगो總iable जाए वर जारा है मैंनस ओपर सीन लिग्रम पर आए दो देंगा यू हमें नीकल नहीं और कितनी 20 और सिक प्वार्बंट सेबनिए यह भी तो एक और शुलिध मुट Não जाएगा दोस्तों 67.5 हो जाएगा यानि option नमर ए में दिया है दोस्तों वहीं इसका right answer हो जाएगा जी आजागा दोस्तों जहाँ एच दोड़ी है यू प्रारमिक वेगे टी समय है और छोटी जी गुरुते तोरन है और यहां पर मतलब दे दिया है दोस्तों यू का मान जीरो तो यह पूरा को जीरो कर देगा हाफ है जी का मान 9.8 लेके चलेंगे और टी दे दिया गया था तो बही गर्त भाग से गिरती है और 0.4 सकेंड में भूमिक पर आ जाती है मान लेज़े जी का मान 10 मिटर परती सकेंड स्केंड है भूमिक पर टकराने के दुर्ण इसकी चाल क्या होगी पतेए क्या होगी यहां भी उसी तरह हम लोगों को निकलना पड़ेगा बस यहां पर भी बराबर तो 0 प्रस दस हो जाएक दस लेकर चलना इंटो 0.4 इसको तो लेंगे 10 आ जागा यह विल्कुल कर जाएगा यानि 4 हो जाएगा फोर मीटर परती सकेंड है ओप्सन में दोस्तों फोर मीटर परती सकेंड है डी नमर मीं यह इसका राइट आंसर हो जाएगा बारे नमर को सने एक मीनार की उपड़ी हिस्से से एक वस्तु को उर्दवर दिसा में फेका गया और यह 5 सकेंड बाद जमीन पर पहुंची तो वस्तु का प्राइमिक बारे मीटर परती सकेंड है तो मीनार की उचाई क्या है बताए मिनार की उचाई क्या है उचाई यह यह यानि हाइट के बाड़े यहां चाचा कर रहा है तो ठीक है दोस्तों उसी तरह हम लोगों को निकालना होगा देखते क्या है यह देखिए माना मिनार के उचाई है गति के समीक्राइब यूटी प्लस हाप जीटी स्कुर्ड होता है यूग का वेलू दिया बारे मिट्रे प्रत यूटी हो जागा यू का मान बारे दिया गया था और टी का वेलू कितना पांस दिया गया था और उसके बाद वन बाए टू हो जाएगा वन बाए टू यहां मैनस इसली होगा मैनस होगा कि उपर फेक रहे है एक उटे दू हो जागा जी का वेलू दास है टी का वेलू पां सब्सक्राइब कुद्सका धाया धस्तुम्साइब कर जाएक यानि 65 पेर्ट सब्सक्राइब पिर्थुप्रक्लाइब कर देंगे तो पर फार क्या होगा बहार क्या होगा दरमांद 10 के यह तो भार हमें सीफ मिल्टिप्लाइब याद रखिए इस कैसे आजाएगा देखिए असी मिटर की उचाहिछ से एक गेंद गिराई जाती है यू प्लस हाप ये श– के यहां पॉन्निकाल जेते ही योडिया है दोस्तों गाल हचोझे हो और शित्सक्रमकमा सब्रालाबेट खराज्यू ने कंद दियाग्या हो दित्सक्रमक फल्ण। second में T second में תוכी दूरी U plus half G 2T 2T minus 1 हो जाएगा और यही समें यही से हमचे हम लोग निकालेंगे तो आजाएगा दोस्तों यह तो पुरा पुरा यह 0 होगा प्राराभिक 0 ही दिया गया हैь हाफ हो गया G का बेलू 10 दिया गया तो 2 आटीक अवेयरो दिया। सिफ़ी फ्रम्यों 2 मिल लगा नायए है। नेक्स्ट 1 कार 1966 म्हार। 1 सğimiz फूल प्रम्यों 2 से गिरते हुए, 0.8 सिंड में भूहमी पर गिर जाती है। भूहमी पक्ता करानी के समय इसकी चाल कितनी होगी मत्तु कितनी होगी बताइए। की चाल बहुत ही अच्छा कोशन है दोस्तों यहां पर T दिया 0.8 सकेंड प्रारमिक वेग 0 दिया गया है और गती के पर्थम समीकर भी बराबा यू प्लस जी टी होता है दोस्तों यू का वेगलो 0 ही होगा के उप्रारमिक 0 ही दिया है जी का वेगलो 10 लेके चलना है 10 हो गया और T यहां 0.8 सकेंड इसको मल्टिप्लाइ करेंगे तो दोस्तों 8 आठ आजाएगा आट मीटर पर्ति सकंड यही इसका राइट आञ्सर हो जाएगा एक गेंद को 20 पर्ति सकंड के वेक से उअरद आदर उपर के और फेका जाता है और 3 सकंड के पास्चात्वी स्थापन का परिमान क्या होगा और G, भ्रयाबर 10 मीटर पर्ति सकंड लेके चलना है देख लेते तो U का भिलू दिया है 20 और T का भिलू दिया है 3 तो 20 तिया 60 हो जाएगा दोस्तों 60 में से मता हाप हो गया J का भिलू दिया है 10 ती का भिलू दिया है 3 3 3 9 तो कितना हो गया 9 गुना 10 करेंगा 90 नो गुणा दस करेंगा 90 90 को दो सब्सक्राइब पैटालीस यानि साट में से पैटालीस घटा देजे 15 मीटर आ जाएगा सतरा नमर्कोस्तर यादि उपर की और फेकी गई एक वस्तु का प्रारंविक वेग 14 मीटर पर 30 सकिंद है तो उसके प्रारंविक बिndू तक पुँचने में डिया समय लगेगा कितना सकिंद लगेगा कितना देख लेतने धूस्तो जिरो ही होगा तो उस तम बिंदू पर पहु तो यानि छोटी G के विरुद उपर की और जाने है तो गती के पर समिक्रन उपर जा रहे हैं तो दोस्तो मैनस होगा नीची आगा तो पलासम होगा भी बड़ाबा यू मैनस जी टी होगा दोस्तो उपर फेक रहे हैं तो भी का वेलू दिया है चोदय और जी का वेलू 9.8 है यहीं से टी आ जाएगा चोदय और इसको निकालेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा चोदय बट्य 9.8 आजाएगा चोदय बट्य 9.8 करेंगे तो 1.43 सकेंड लगभा आ जाएगा एक लंबर फेकी गई गये तो 10 सकेंड भाद पिर्थवी पर लोट आती है फेके जाने के गती बताईए कितना होगा और यदि जी कमाण 10 मीटर परती सकेंड है तो बस कुछ नहीं दोस्तों यहाँ देख लिजी अच्छी तरस से प्रशना नुसर दिया गया टी 10 सकेंड दि से लिए मैनस में है ठीक है आदेखिए क्या 0 भी 0 हो जाएगा दोस्तों यू का मान हमें निकालना है दर दहीं 100 हो जाएगा तो मतलब 100 मीटर परती सकेंड आ जागा यू प्रारंबिक वेग उन्हें इस नमबर देखिए एक वस्तु को प्रारंबिक वेग यू से उपर फेक गुरुति क्या दिन उपर की और फेकी गई वस्तु के लिए अधिक्तम उचाई पर अंतिम वेग हो जाएगा दोस्तों अधिक्तम उचाई पहुचेगा तो कोई एसा समय आएगा जहां वेक सुन्हीं हो जाएगा नेक्स्ट होगा दोस्तों और समीक्रन एक से मतलब यहां यहां से निकालेंगे दोस्तों तो भी यहां पर 0 आ गहाए तो 0 होगा 0 बदर पर 3 शकंड की एक इस्तिर गती के साथ उर्द्वादर उपर के तरफ यात्रा करने के लिए विश्स किया गया है 35 सकेंड यात्रा करने के बाद रोकेट में कोई समस्या उत्पन हो जाती है और इसकी इंधर की आपोर्थी रुख गई है इसके बाद रोकेट एक मुक्त निकाय की भाती यात्रा करता है इसके द्वारा प्राप्त की गई उचाही क्या होगी 20-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-300-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200-200 वेस्ट निकला है यहानि 20 आजाएगा यहाँ साजागा यहाँ पर 20 समीटर हाजगा तो शुरू मेदें टोटल कितना था रोकेट की दूरा प्रापता कुल एक मिंटर दोसतो अच्छे यहां पर दे दिया है दोस्तों देखिए यहां पर अच्छी तरह से आप लोग 35 से सकेंड है और 20 मीटर है तो दोनों को मल्टिप्ला करेंगे तो टोटल आ जागा सास। सकेंड यहां सा गया था। आराश्ट सक्थीस निकाले से लगाए तो छे सकेंड के बाध उसके विस्थापन का परीमान कितना भूगा शे सक्टिन के बाद तो एच निकलना है दोस्तों ठीक है और उपर की ओड फेका गिया है इसलिए यूटी मेंस हाप जीटी स्कर हो जाएगा और यूक का वेलू दिया है चालिस टी का वेलू दिया है छे दोस्तों दे चुकाई हम पे और मैनस हो जाएगा और हाप जी का कि चालिस गुणा चेकर करेंगे दोस्तों चकर नीचे गिर जाती है जमीन तक पहुंचने में उसे लिए खिए प्रति Самी रहा जया भूमिपटे करने के दौरान इसकी गति क्या भूमिपटे करने के दोरान देखिए यहां हम को पर्थम लगाना है दोस्तों भी तो भी में पगिर रहा है, नीचे आ रहा है दोस्तों, तो इसका मतलब है यह क्या है, पलासम होगा, उपर अगर जाएगा दोस्तों, तो मैनसम होगा, इतना आप समझाएगे, बस, यही इसमें लोजिक है, और कुछ नहीं लोजिक है, ती बराबर 0.7 सकेंड है, यू इकॉल खिनारे से पिसल कर, 0.8 सकेंड में जमीन पर गिर जाती है, खिनारा जमीन से कितना उचा होगा, बस, कुछ नहीं दोस्तों, टी दिया है, 0.8 सकेंड, और आपका जी तो लेके चलना है, तो यू यू प्रारंबिक नहीं दिया है, तो लेके चलना है, खम लोगों को फरमला, एच ब्राबर क्या होगा, यू टी प्लस हाप, जी टी एस का क्यों के नीचे आ रहा है, इसलिए पलासम हो जाएगा दोस्तों, तो यू 0 है, ये पुडा-पुडा जिरो कर देगा, हाप हो गया, और जी कमान 10 है, अटी का वेलो 0.8 है दोस्तों, 0.64 आजागा, इसको कटाए जाएगा, 0.32 आजाएगा, दोस्तों, 0.32 आजाएगा, इसको कटाएगा, तो 10 मतलब दोस्तों, इससे ये कट जाएगा, या नहीं हो जाएगा, 3.2, 3.2 मीटर हो जाएगा, 3.2 मीटर, next 24 नमर, 20 मीटर उचे टावर के सिस पर खाड़ा एक लरका, एक पत्थर फिकता है, मान गुरुत के विपरित कम करेंगे, तो मैनस में होगा, गुरुत के और कम करेंगे, दोस्तों, पलास में होगा, यह आप समझाज यह अच्छी तरह से, ब्राव यूए स्क्वार प्लस टूजी एच होता है, तो यह भी आसको हमें निकालना है, और यू कमान नहीं दिया, तो 0 लेके चलेंगे, और 2 जी का वेल्यू 10 है, और H का वेल्यू 10 है, तो बस इसको मल्टीप्लाइ कर लीजी दोस्तों, आ जाएगा, 40 मतलब 400 हो जाएगा, 400 और 20 स्कॉर है, तो वी कमान निकालना है, तो कितना होगा, 20 मीटर प्रतिस सकीन हो जाएगा, यूट में हो जाएगा, यूट में है निकलना है, एस जी निकलना है दोस्तों, तो S, UT प्लस हाफ, H, UT प्लस हाफ, GTS कर जाएगा, और U 0 है तो यह पुरा आख 0 ही कर देगा, दोस्तों, इसे कोई लेना देना है नहीं, हाफ हो गया, और G का विल्यू कितना है, 10, और T का विल्यू 1.6 सकेन था, त 356 गड़ SMS करेंगे, 2.56 हो जाएगा, जो इसको काटाएंगी, दोस्तों, कितना हो जाएगा, 1.28 हो जाएगा, इसको हम लोग मल्टिपला करेंगे दस्तो, तो 1.28 हो जाएगा, तो 12.8 मेटर हो जाएगा, ठीक है, 26 नमर कुश्तन है, एक वस्तु को ऊपर की ओर 14 मेटर परत यहां क्या होगा मैनस में उपर की और है इसलिए तो भी ब्रावा यू मैनस जीटी होगा क्यों उपर की और जाला इसलिए मैनस में है दोस्तों और यू यहां पर दिया है चोदे मिटे प्रतिसेकंड भी यहां पर अंतिम नहीं दिया अंतिम है साविग आयागा जिरो हो जाए तो क्या हो जागा चोड़ा बटे 9.8 इसको कि रहें तो 1.43 सकिन आ जाएगा दोस्तों चीक है नहीं होता है इतना है उतना ही रहेगा वह यहां दिया गी पर किसी सतुका भाळा पिर्थवी गो ensure कि आप manipulating ये जैगाए lev एकसे निवानीमte मतली बार weight क्या होगा कुछ नहीं केजी है weight बार पुछा जा रहा है 9.8 से multiply करेंगे बस हो जाएगा और कुछ नहीं 9.8 से multiply करेंगे दो 196 हो जाएगा 196 हो जाएगा जो Carne 250 नूटन में, इसका right answer हो जाएगा और कुछ नहीं नेक्सट उस वश्तो का द्रमान क्या होगा जिसका भार पिर्थवी पर इतना है द्रमान हमें निकालना है उहाम लोग क्या करते थे multiply करते हैं तो यहां divide करना होगा और कुछ नहीं दोस्तों divide कर दीजिए जितना आएगा बस उत्म ही 196 बट्टे 9.8 करेंगा तो 20 के जी आ जाएगा पिर्थवी किस्ता से उसके प्रिजिया की एक बट्टे 10 उचाई पर तोरण मान लगभग क्या होगा बस क्या होगा देखे 37 बहुत ही अच्छा कुस्सन है दोस्तों इसको अच्छी तरह से समझ के आप लोग बताईए जी डैस इकल टो होगा जी बट्टे 1 प्लस एच बाय आड़ी का होल स्क्वाइर हो जाएगा दोस्तों और यहां पर जी डैस करेंगे तो एक और का भीलू दे दिया गया था एक और आर का भीलू दे दिया तो दस जब इसको ऑन अस्वार मों स्वाइट डैसंट हो जाएगा जाएगा 9.8 से multiply करना होगा जब 9.8 से multiply करेंगे तो 8.09 मीटर परती सकेंड स्क्वाइर आ जाएगा दोस्तों ठीक है जी ड्रैस का मान फिर्थी पर किसी वस्तो का भार 200 न्यूटन है और द्रमान 20 केजी है गुरुत तोरन का मान क्या होगा गुरुत तोरन का मान क्या होगा सिंपल सी बात है गुरुत तोरन का मान यान जी का मान पूछा जा रहा है multiply करते हैं यहां डिवाइट करेंगा और क्या 200 बटे 20 के जी कर दिजिए 10 10 मीटर परती सकेंड स्क्वार हो जाएगा नेक्स्ट उपगरहों की गति और प्लाइन वेक के बारे में अब हम लोग दोस्तों पढ़ेंगे काफी इंपोर्टेंट चेप्टर है देखिए क्या है आलाक उसने उपगरह को जब एक बार कक्छा मास थापित कर दिया जाता है तो इसकी गति को नियंतित करने वाला एक मात्र बल होता है क्या गुर्तवा कर्सन बल होता है क्या तो गुर्तवा कर्सन बल गरहों की प्रकर्मापत का आकार क्या होता है फैला हुआ यानि दिर्ग विरत आकार होता है केपलर के पर्थम नियम को नियम के रूप में जाना जाता है दिल की विर्थ यानि इलिप्स की रूप में जाता है जब एक उपगड़ा पिर्थवी के चारों और 40,000 किलोमेटर तेजिया के मतलव गरपत्य में गुमता है तो गुर्तवा कर्षन बल दौरा किये गए कार की ग करते हैं क्या पिर्थवी और सुर के चारों और नचित्रिय वस्तों की गति को पर्तिबंधित करने वाले नियम को करते हैं याद रखेगा एक भू इस्तिर उपगड़ा 35,790 किलोमेटर उचाई पर एक कच्छा के पुनपई कर्मन पर कितना समय लेता है 24 दिन लेता है 24 दि के बाड़े में देखे आकार में बदलाव के कारण वस्तों द्वारा प्राप्त उर्जा को कहा जाता है प्रतियास इस्तिती जूर्जा कहा जाता है प्रतियास इस्तिती जूर्जा करते हैं तो आप उस पर काम करते हैं प्रतियास इस्तिती उर्जा मुहां बढ़ती है दोस किरिती की भीना भन्जन के प्रदार्थ के विकृत होने की योगता कहलाती क्या सुघटी एपन कहलाती है नेक्सट sinon प्रतियास्त वस्तों का प्रतियास्ता गुनां क्या होता है एक होता है कितनाłem Пरिष्टनॉल को कहा जाता है प्रिष्टनॉ can इर्दाद्वारा जल के अफसोसन से समन्निस सीधंद क्या है के सिका किरिया क्या के सिका किरिया क्या के सिका किरिया कनक की थेया बने गहां चैकर यहिता है गती हो व smokingr अब हम दर्वों का प्रभाव के बारें पढ़ेंगे, फोलो अप लिक्विट्स, एक आदर्स दर्व की स्यामता होती है, दोस्तों, सुनी होती है, क्या होती है, सुनी, निक्ष ए भी इस तरांक, जहां ए बराबर होता है, अनुप्रस्त काट के छित फल और भी बराबर होता ह क्या, निरंतरता का समिकरन करते, निरंतरता का समिकरन, एक सुवी ही परवा में तरल पदार्थ में, डैस हर बिंदू पर एक समन रहता है, वेग दोस्तों, एक समन रहता है, याद रखिएगा, डैस के अनुसार, दवा परती की काईच सित पर लगने वाले बल, जिस पर वो कारी करता है, कि बराबर होता है, पास्कल के सिधन के बराबर होता है, सियांता के बारे में असति है, दवा में विर्दी के साथ दर्वों की सियांता घड़ती है, दवा में विर्दी के साथ दर्वों की सियांता क्या होती है, घड़ती है, निक्ष्ट अब नोमरिकल टैप स से कि गती से पानी गिर रहो हो और निरसरन 0.0001 मिटर स्क्वाइर परती सकिंड हो तो क्या होगा दोस्तों इसका राइट अंसर हो जागा दोस्तों पहले नमर तो आपको एब बराबर फ्रमुला आपको पता होना पड़ेगा अगर फ्रमुला पता है तभी आप बना पहिएग Q ब्रावर निकालेंगे दोस्तों अच्छे इतना Q ब्रावर 1 इंटू 10 दिवा 4 मीटर Q बड़े सेकेंड हो जाएगा यहां दिया ही गई आए इतना दोस्तों ठीक है एक तरस से F ब्रावर PGH बड़े यह होता है PGH बड़े यह होता है F यहां निकालें PGV Q हो जाएगा ठीक है कोई अगर आप लख सकते हैं दोस्तों 1000 गुना एक सो 1000 गुना 10 इंटू 1 इंटू 10 दिवावर मैनस 4 को करेंगे तो एक न्यूटिन होता है इतना बड़ावर एक न्यूटिन अब देखिए उत्पलावक्ता और जब विज्ञान के महान परतिमानों में से एक नहीं है आर्कमेडीच का सिधान यह जी विज्ञान से रेड़ थोड़ी है यह उत्पलावन से समंदित थे दोस्तों याद रखिएगा किसी दिये गए द्रब में वस्तों का कारणात उठ पलावन बलके पडिनाम पर निर्भर करता है तो तरल्पदार्थ का घनत और इस्क में डुबी हुई वस्तों के आयतन पंडिभर करता है यदि एक बरतन में तरती हुई बर्व पिगलती है तो उस बरतन के जल अस्तर में कोई पड़ी बरतन नहीं होगा क्योंकि वो पहले से ही उतना जल विस्थापित कर चुका होगा किसी सिध्धान्त या नियम के अधार प्रवस्तों पानी में तेरती है आर्कमेडीज के सिध्धान्त के नोसर वस्तों पानी में तेरती है उत्षेप बल एक डूबे हुए पिन पर पाणी दोल लगाये जने वाले उत्प्लावन बल का दूसरा नम क्या उत्षेप यदि आप एक गिलास को पाणी और बर्फ से पुरी तरह भरते हैं और बर्फ पुरी तरह गल जाती है तो होगा जल अस्तर पुरुवत रहेगा दोस्तों याद कि पुरुवत रहेगा जल अस्तर नेक्श यदि कांच की एक बोतल को पानी से पुरा भर दिया जाए और धकन के साथ सील करके फीजर में रख दिया जाए तो होगा क्या अंधता बर्फ कांच की बोतल को फोर देगी याद रखेगा यदि कोई वस्तु डुबती है तो वस्तु पर तरल द्वारा परियूत उत्छेप होगा क्या वस्तु के भार से कम होगा किसी तरल माध्यम गयस या द्रब में आंसिक या पूनता डुबई हुई वस्तु पर लगने वाला उत्पलावन बल उस वस्तु द्वारा विस्ता पे तरल के भार के बराबर होता है वह सिध्धंत आर्कमेडिज का सिध्धंत कहलाता है किसी तल के लंबत कारिकरने वाला बल क लाता है उत्छे बल कलाता है उत्छे बल स्पफ गोठारी नहीं तो 10 मेट टेर्टी है तो बस्तु पर जल्द वाला लगाएई जाने वाला उत्छे बल होगा क्या वस्तु के भार के बढ़ाबर होगा उत्चे बढ़ जब तेरेगा तब बढ़ाबर होगा एक जब एक पिन को किसी तरल में पूरी तरह से या अंसिक रूप से डूबवया जाता है तब उस पर उर्धवर दिशा में एक बल परियुक्त होता है जो उस पिन द्वारा विस्थापित किय तरह सिद्वाद के द्वार के ब्लाबर होता है यह किस नियम द्वार असपस्थ होता है आरकमेरी केसी धान के नुसबरеся दोस पर नेक्स्ट लेक्टव मीटर दूद्र के नमुने की सुर्टा निरधारित करने के लिए उप्योग किया जाता है और도 मीटर के घनटतों को physicians निरधारित करने के लिए उप्योग किया जाता है डियाषो के सिधान पर यह अधारित है दोस्तों आरक lin critics किसी लगाये गए बल के लिए यदि छिद फल कम है तो दाव क्या होगा दोस्तो अधिक होगा यदि हम किसी दिये गए बल के छिदर को बढ़ाते हैं तो इससे दाव परती इकाई छिद फल क्या होगा कम हो जाता है कम सबस अच्छा अधिस हो सक्या है संकिरिये नारियल काष्ट कोईला संकिरिये नारियल काष्ट कोईला जैसे ही एक तरल पदार्थ की मुक्त सता से गहराई बढ़ती है तो तरल द्वारा डाला गया दवाब क्या होगा बढ़ जाता है एक वेक्टर रासी में पडिमान और दिसा दोन होते हैं जब कि अदिसरास के बल पडिमान होता है और दिसा ने यह होता है दोस्तों ये निमलकित में से अदिसरासी क्या है दाब अदिसरासी है सदिसरासी दोस्तों जिसमें दिसा भी होगा और परिमान भी होगा दोस्तों ये आप अच्छी तरह से याद रखे जैसे की बल हो गया, विस्तापन हो गया, तुरन हो गया, संभेव हो गया, आवेव हो गया जैसे ही एक तरल पदार्थ की मुक्त सतर से गहराई कम होती है, तरल दुवारा डाला गया दवाब क्या हो जाएगा, कम हो जाता है, कम हो जाता है डियासर विर्दी के साथ एक ठोस द्वारा डाले गए दवाब में कमी आती है छेतर फल थ्रस्ट परती एकाई छेतर को कहा जाता है दोस्तों दाव क्या कहा जाता है दाव नेकि जब किसी तरल पदार्थ को पर दवाब लगाया जाता है तो दवाब परिवर्तन बिना किसी नुकसान के द्रव के परतिक भाग में फैलता है नियम इस घटना के वेख्या करता है पास्कल के नियम के ये घटना के वेख्या करता है दाव बड़ाबर क्या होता है दोस्तों उच्छे बटे छेत पल होता है उचाई पर उर्ते हुए वीमान के केविन के अंदर का दबाब होगा बाहर के तुल्ला में अधिक होगा बेरोमिटर के रेडिंग में आचानक गिरावट का तातपड़ किया, तुफान का आना, अचानक गिरेगा, तुफान आएगा, धिरे धिरे गिरेगा, वाडिस होगी, धिरे धिरे उपर चाहेगा, मुसम साफ होगा यह कि निश्चित तापमान पर वायू का दबाब अनुपातिक होता है, घनत के अनुपातिक होता है, रेलवे एस्टेशन के प्लेटफरम पर खरावेक्ती, तेजी से आते हुई ट्रेन की ओर खिचाओ या महसूस करता है, उनके बिज तेजी से गतिमान वायू के कारण, दाव का वीमा क्या है, दाव का, क्योंकि दाव बड़ाबर होता है, बल बटे छेतफल होता है, दोस्तों दाव बड़ाबर, याद रखेगा, और बल बड़ाबर क्या होता है, दोस्तों, द्रमान गुना तोरन, द्रमान गुना तोरन, अब बटे क्या हो जाएगा, दोस्तो तो आ जाएगा दोस्तों बहुत ही अच्छी तरह से छेत्पल बराबर होता है दोस्तों लंबाई गुना चुड़ाई यानि मीटर एल एस्क्वाइर हो जाएगा जब यह एल एस्क्वाइर हो जाएगा संपूर्णुप से हम लोग करेंगे बलतों प्रमुला से बीमा आता है आपको पताईए घरत यानि देंसिटी के बारे में आप हम लोग पढ़ेंगे परवतिय चित्रों में जल का कोत्माव होगा जितना समुद तल पर होता है उससे कम होगा उससे कम होगा जब पानी से बढ़े हुए एक बीकर में एक कॉर्क और किल को रखा जाता है तो कोंक तरता है जबकि किल दूप जाता है इसके पीछी करन दोब क्या है लोगे की खिझतीγα का घरल से अधिक होता है पानी का घरलोत है क्या होगा सकत्रभी प्रवादी. का ऊंदरी पतेरति है क्योंकि इसंदीust पानी से कशट सब्सक्राइब 28 या सक depiction below 2 L 주edereeniblmore City अधिकतम होता है चांदी на 1 कि अपेग्ची घंटोडिकति विए क्यों 4 क्यों के तो SI क्यों क्यों बस उतना ही होगा 10.8 into 10 to the power 3 kg मेटर प्रती क्यूब याद रखेगा ने घनतो अनुपात है क्या दरमान बटे आयतन घनतो बड़ाबर दरमान बटे आयतन होता है घनतो जल के घनतो से अधिक होता है लोहे के किल की अधिक होता है इसलिए किल डूब जाता है तरहेगा वही जिसका घनतो कम होगा किसी पदार्थ का आपलची घनतो है पदार्थ के घनतो बटे पानी का घनतो होता है घनतो सरवादिक होता है दोस्तों आस्मियम का आस्मियम का सरवादिक होता है भार भी सरवादिक होता है जब वर्प पानी के उपर तरती है तब इसका счит सब पानी के बाहर तरता है पानी के बाहर तो 0.1 क्योंकि 1 by 10 बाहर तरेगा दोस्तो 1 by 10 अंदर तरेगा एक मिठे घता जीऑ याने 9 by 10 अंदर रहेगा दीक है नेक्स्ट मीठे पानी की एक स्वस्थ मचली को खारे पानी में रखा जाए तो इसके संभावित प्रिणम क्या होगी मचली निजली क्रित होकर मर जाएगी दोस्तों जब जल जम जाता है तो उसका घनतुव घटता है निमरीक लूब देखिए चानी अधनतुव 10.8 इंटुटींटिंद और 3KG मतलब परती मीटर क्यूब है और पानी का घनतुव 10Q केजी मीटर क्यूब है तो च्छाली का पिख्षी घनतु क्या होगा विदेश्ट हम दो निकाले हैं 10.8 होगा ठीक देखे आपकेशी घंट तो बड़ाबर क्या होता है चांदीक घंट बटे पानी का घंट तो इतना है पानी घंट तो इतना है जब इसको हम लोग स्वलिस्टर करेंगे यह कर जाएगा 10.8 हो जाएगा दूसर आपकेशी घंट की कोई एकाई नहीं होती है इसके 10.8 सिफ ह होगा अनुघसी सिधांत यानि कानेक्टिक ठीक थिओरी के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे यंघ को पानी से अधिक वासफ सील होता है क्योंकि डैस पानी से कम होता है को कि अधिक्तम गति उर्जा गयस होती है वह इस्तिती जिसमें यह देखिए अनूभी है आकरसन अ अघर आकरशन सक्ति नों तो तु तिरल पदार्थ की लिए लगू नहीं होगा उपरी दवाब दोस्तों लागू नहीं होगा यादि बंध पातर में कुछ गैस निकाल कर दाब कम कर दिया जाए तो गैस अनुओक का माधी है मुक्त पत होगा दोस्तों क्या होगा बढ़ेगा उसमा यानि हीट आप हुलों पढ़ेंगे हीट चेप्टर हीट पढ़ने से पहले दोस्तों आपको एक फ्रमूला याद रखना पढ़ेगा अगर ये फ्रमूला याद है तभी दोस्तों आप कर पाइएगा यह अगर फ्रमुला आपको याद है तो आप अच्छी तरह से दोस्तों उसमा यानि हीट चेटर में दिक्कत नहीं होगा यह अगर फ्रमुला याद रखेगा और इसी को तोर के निखा गया इक यह यह यहा नहीं किया जाता है ठीक है इसी को क्या गया है और कोई बात नहीं दोस्तों यह अगर यह याद है या फिर वह याद है तो कंवर्सन आपको दिक्कत नहीं आएगी देखे बाने डिली सेल्सियस पर जलकी भूतिक आवस्ता क्या होगी द्रब होगी पानी का हीमांग बिंदू क्या होते 32 डिली फुनायट हीमांग बिंदू है दोस्तों क्राइवोजेनिक दरसाता है क्या कम तापमान को क्राइवोजेनिक दरसाता है लगवक्ती से तापमान पर पानी का घनातों अधिक्तम होगा चाट डिग्री सेल्सियस अधिक्तम होता है केल्विन पेमाने का मानक कक्षित तापमान होता है बहास्ित कीया जाता है वह ताप मान जिस पर सब नभी करती बंद हो जाती है वहाँ उससे ताप मान होता है जो मानव सरी में समानी मान माना जाता है नाइन के 8.6 Furnheit और degree Celsius समसेती degree Celsius Kelvin में 310 Kelvin 273 Kelvin का मान होगा 0 degree Celsius होता है दोस्तों या 32 degree Furnheit जो बोलिए next है Celsius और Kelvin ताप मान के बिच शमद्द क्या है तो 0 degree Celsius एकल टू 273 Kelvin हो जाएगा और इसे में फurnheit पूछा तो बराबर 32 Furnheit हो जाता किस तापमान पर पाणी तरल एवं थोश दोनों इस्टिक्तियों में विद्मान हो सकता है जीलो डिडी सेल्सिस पर बर्फ का गलनाग बेंदू क्या है 273 केल्विन ही ऐगा दोस्ता घंप दोस्तों एक अल्कॉहल का को से कितना होगा कुछ नहीं दोस्तों प्रमुलात आपको पता ही है जब करेंगे तो सी मैंनस जीरो बटे होता है एक सो केल्विन है तो क्या के मैंनस 273 के मैंनस 273 बटे होता है यह भी 100 ही होता है लाश में एक होगा एक बच्चा एक सच चोड़े एक पंदल्र होगा पंदल्र पांच बच्चा एक यह तीन हो जाएक दोस्तों सब्सक्राइब करने के लिए आपको निम्न में से क्या करना होगा निम्न में से क्या करना होगा तो यह दिये गए सब्सक्राइब करना होगा इसका अंसर वह दिया गया और क्या नेक्स्ट है देखिए सेल्सिया सेवं फ्रनाहाइट इसके लों पर किस तापमान पर एक समन पाठ्थया दरसा आएगा तो मैस चालिश डिवी सलसे सी नमर इसको तो ऐसे ही आपको याद रखना होगा दोस्तो याद रखीगा विल्कुल इसी तरह यहाँ निकाला गया है दोस्तों नेक्सट में सुनी डिग wave rele सब्सक्राइब या आप तो यह आसान है दोस्तों शुरू का इतना है सब बराबर है यानी लोग इस सब्सक्राइब कर चुक्के मैनस चछलेश्च दिलिससेलिस लीघसियस कर चुके मैंनस कessäट्छुली सल्सच आलिब हो और क्या गहनाकार वस्तो में ? घर्षंपर दोस्तों यह निर्भ़ नहीं करती है पर तरल पानी के कनों में उसी तापमान पर भर्विक कनों की सुलनम अधिक उर्जा होती है तो याद कि चुकी बर्व से तरलपाणी मेरूप अंतरन की प्रकिरिया के दोरन बर्व के कन उस्मा उर्जा को अफसुसित करते हैं इसलिए बुरादे से ढकी होई बर्व जल्दी से नहीं पिगलती क्योंकि बुरादा उस्मा का कुचालक होता है ताप का अंतरन मुख्रियूप से चालन संबहन और विकिरन द्वारा होता है विकिरन द्वारा उस्मा का अस्थंतरन मुख्रियूप से निर्भर करता है इसके तापमन पर पिन की प्रकिरती पर और इसकी प्रिस्ट के विस्टार एबं परकार पर दोस्तों याद रखिएगा नेक्स वतावरन के भीतर 36 उस्मा अंतरन को कहते हैं क्या अभी वहन कहते हैं सुर्यास्त के बाद भी पिर्थवी की सतके निकट वायु किस कारण उस्मा प्राप्त करती रहती है तो अस्तलिय वीकिरन के द्वारा दुस्तों करती रहती है ताप यह दोस्य टाउट को ओर लंबा कर देता है संबन यानि कॉन एक्षण के बारे में देखिए क्या है डिया से तंत्र तरलपदार्थों को एक अस्थान से दूसरे अस्थान को संचर्ण करती है संबन ही संबन ही संबन दी नेक्स्ट है तो कुछ चालक होता है नेक्स्ट बेरो सिलिकेट ग्लास बरतन का माइक्रोवेव ओवन में पड़ियोग किया जाता है क्योंकि यह अतिदीक उसमा पर्तिरोधी है इसलिए विदूत का देखें विदूत का काफी अच्छा चालक क्या है ग्रेफाइट अच्छा चालक है किसी वस्तुपदार्थ में किसी उपस्तिती के कारण वह विदूत का सुचालक बनता है तो मुक्त इलेक्ट्रोन के कारण विदूत का सुचालक नहीं है चिनी मिर्टी के बतों सुचालक नहीं है यह कुछ चालक होता है बिलुतावेस का सुचालक तामभा है यह तो जनती है किसी छोस धातु का उसमें चालक ता समनेता बढ़ते ता आप मान के साथ घटेगा क्या होगा दोस्तों घटेगा तुलनात्मक रूप से उसमा के कुचालक होते हैं पीवी याई लेट और एजी मरकरी याद खे कुचालक होते हैं पीवी का मतलब हुआ सीसा सीसा का एक्टोमिक नमर होता है दोस्तों लेट का एजी का मतलब हुआ मरकरी मरकरी का एक्टोमिक नमर होता है दोस्तों असी जिसको और भले ही दोनों पंद्री रीसल्सियस की समध्य पाप मन पर रखें हो धातु उस्मा का सचालक होता है इसलिए सबसे बढ़ी यह कुछा लग है कांच सबसे बढ़ी हां कुछा लग है क्रिश चौप एस्टीपन का नियम और नूटन का सितला नियम अब हम लोग पर हैं उनी करता है जब एक थोस वस्त्वायमनलीय दबाब पर पिखलकर द्रब बन जाते हैं उसे हम लोग क्या काते है गल नंक किस कारण से तरल पदार्腓ं के कुत्माग में भीनता होती है दाम में भीनता के कारण वह पर करिया है जिससे हवामें मोजूद जलव तरल पाणी में बदल जाता है संगनन, क्या संगनन, वास्विकरन और दर्वन की सहित पड़क्रिया को कहा जाता है, क्या कहा जाता है दोस्तों, तो या दखे आस्वनी करन कहा जाता है, जिस तापमान पर अपनी तरल अवस्था से ठोस अवस्था में पड़िवरतित होता है, उसे कहा जाता है हिमांग बिंदू कहा जाता है हिमांग बिंदू बहुत कम घंदत वाली गैस को बहुती कम तापमान पठंडा करने पर बने पदार्थ की अवस्था को कहते हैं बोस आइस्टीन संगनन तरल पदार्थ के कोत्मंग पर तापमान नियत रहता है सुपर कूलिंग का अभी प्रल के बिंदू पर सितलता से होता है दोस्तों हिमांग से नीचे 273 बिखिल्षेस पर जल की भोतिकी स्थीतिक दो वो गैसी आवस्ताम होगी दोस्तों पानी का कोथनंग है 212 दिविवो फॉनाइट कोथनंग होता है पानी का हीमिकरन तापमान पर पानी के पाई फर जाते हैं इसा क्यों होता है याद कि एक्सपेंसन से इसे होता है इनक्षस उसापमान को कहते है जीस पर वायमंदलीयद धापर द्रभ उबलना शुरू कर रहता कोथनांग यह एक्सपेंसन का मतलब क्या हुआ दोस्तोँ आप लोग तो जमते ही हैं, पाणी अगर जमता है तो उसका आयतन बढ़ता है, आयतन जब बढ़ेगा तो वो ओटमेटिक फटएगा ही दोस्तों, पाणी का कॉतनाग बिंदू क्या है, एक सो डिरी सेल्सियस होती है, अब देखिए नमरीकल, क्या पाणी का कॉतनाग केल्विन पेवानेंपे क्या होगा दोस्तों तो 373 केल्विन होता है डिगरी सल्सेस में तो दोस्तों 100 डिगरी सल्सेस होता है केल्विन में 373 केल्विन फोरन हाइट में पढ़ियों किया जाता है रेफ्रीजेटर क्या तो रेफ्रीजेटर नेक्स्ट गर्मी के मोसम में पंखा चलाने पर रहात अनुभव होता है क्योंकि पंख्य की हवास से हमारा पसीना तेजी से वास बनकर उर जाता है इसलिए अब हो पढ़ेंगे वास भी देखिए उस्मा ग के लिए प्रक्रिया की गति सब से धीमी होगी वास्वी करन क्या हो वास्वी करन उस्मा गत्की का स्तुन्यवा नियम यह बताता है कि जब दो निकाय के साथ उस्मा संतुलन में है तो वे एक दुसरे के साथ उस्मा संतुलन में होते हैं याद रखेगा नेक्स उस्मा गत्क होती है अधिक्तम होती है अधिक्तम होती है जिस वस्तु का तापमान लिया जाना है उससे अस्पर्स किये बिना जिस उपकरण से उसका तापमान मापा जाता है वह है वी किरन यानि अवरक्त पाइरोमीटर एक उसमा गत्की परनाली में उसमा संतुलन तब प्राप्त किया ज खाथ। क्या याद रेकाश स्रींद स्यूक्षा drift क्या जांते हैं पर्थम याद रखी ऐड इस ने फुक्त के पर्थमा जानते हैं और यह निसकास निकाला की ताप का निर्पेक्ष सुनिया मैनस 273.15 सिल्सिस है और इसके लिए उन्हें केलिविन तापमान इसकेल के नामकरण के साथ समानित किया गया तो याद रखेगा विलियम थॉम्सन उर्जा नो तो उत्पन की जा सकती है और नो ही नष्ट की जा सकती है लेकिन इसे एक रूप से दूस्य रूप में पडिवर्तित किया जा सकता है इसे कहा जाता है उर्जा स्रक्षन का नियम कहा जाता है किसी पदार्थ में ताप परिवर्तन के दोरान या संभारित उर्जा उस्मा उर्जा संगरीत रहती है गती जूर्जा नेक्ष जब बर्प बनती है तो जल की एनाट्रपी घट जाती है जब द्रल और उसके वतावरन के बीच का तापमन अंतर दोगु न हो जाता है तो उस्म से चोटी होती है ड्रिसची प्रकास की त्रंगों में संचरंग की दिशा में कमपन करते हैं समनंतर कaped नैश किस तरह की आतरंगों में कम तरंग के चलने की दिशा के समनंतर गति करते हैं नुदयर्यिय विलीकरण होता है जहां हवा का दाब होता है संप्रणों का निर्मार उस अस्थंप होता है जहां वायो दाव उच्छ होता है निशेकन विक्षोब के परसार की दिसा के लंबत उपर और नीचे दोलन करते हैं यहां किस परकार के तरंगों पर चाचा की गई है अनुपरस तरंग किसी विस्पोर्ट के कारण समुदक के त और विदु चुमबक के तरंगों उत्पन होती है गामा किरने गामा किरने किसी अनुदेरी तरंग में लगाता दो संपीरन और दो लगातार विर्ली करन पर किरियाओं के बीच की दूरी को कहा जाता है तरंगों में संपीरन और विर्लन परती किरिया सामिल है अनुदेरी तर त्रंग लंबाई आमतोर पर ग्रीक लेटर दर्साया जाता है लेमडा द्वाड़ा त्रंग लंबाई एक मात्रा है जो एक त्रंग की पुरकिर्ती का वर्न नहीं करती उचाई दोस्तों यह नहीं करती है या नेक्स्ट है सुपर पोजिशन के सिध्धन के अनुसाट ड्यास का संदर्व अंतिच में मैक्सिमा देखे क्या मैक्सिमा और मिनिमा के छेत्रों का उत्पादन करने के लिए दो या अधिक सुषंगत त्रंगों को एक दूसरे के उपर रखने से होता है हस्त छेप पिर्थ ट्रों वाल्व का उप्योग डैस्क उत्पादर में किया जाता है सुप्ष्म तरंगों के उत्पादर में किया जाता है निक्स्ट विदुचिमा के तरंगों के संसुचन के लिए गीगर ट्यूब का उप्योग किया जाता है गामा किरने वेग्यानिक ने प्रकास के तरंग सिध्धन को क्या प्रस्तावित किया था किस्चन हाइगेंस ने किया था तरंग की आविर्ती F और आवर्तकाल T के बीच उचित समन्द क्या है F into T बडाबर 1 होता है किसी दोनी तरंग की आविर्ती N और आवर्तकाल T के बीच समन्द है N बडाबर 1 by T होगा यदि किसी तरंग की आविर्थी दोगोनी हो जाती है तो उसकी तरंगदेरी होगी मूल का आधा होगा आधा यदि दो क्रमिक सिर्सों के बीच की दूरी एल है तो उनकी तरंगदेरी को वेक्त किया जा सकता है एल दुआरा दोस्तों वेक्त किया जा सकता है रेडियो द्वारा उत्पादित धोनी बढ़ती है आयाम बढ़ने पर बढ़ती है तरंग चाल आयाम तरंग देर और आविरती सभी को कहा जाता है तरंग की विसिस्ताएं कहा जाता है तरंग की विसिस्ताएं के दोरान माध्यम में कनों के उच घंतों का च्छितपल कहलाता है संपीडन कहलाता है संपीडन यदि एक स्रिंग और इसके कर्मागत गर्थ के मध्य दूरी एल है तो त्रंगदरी होगा दोस्तों याद के 2L होगा 2L धोनी त्रंग में त्रंगदरी सरवाधिक लंबी होगी तो याद रखेगा 100Hz की आविर्थी वाली त्रंग एक त्रंग के गर्थ के गहराई को कहा जाता है आयाम कहा जाता है नेक्शे किसी माध्य में घंतों के एक दोलन को पूरा करने में लगने वाला समय को कहते हैं त्रंग का समय काल कहते हैं डक्टरों दुआरा ठोस वस्तों को भेदने हैं तो एक हवाई अड़ों में तरंग का पड़ियों किया जाता है एकस रे एकस रे इंप्रा रेट किरने हैं विदुचिंबक के तरंगे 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 विदुच तरंग के परति एक आई समय में किये गए दोलनों कि संख्या है आविर्ति धोनी की आविर्ति भी तरंग दर्य लेमड़ा और चाल भी के बीच समन्द क्या है भी बराबर एन लेमड़ा होगा भी बराबर एन लेमड़ा तरंगों को धुरुवित नहीं किया जा सकता है प्रास सब्सक्राइब करता है तो देखिए दोस्तों सुरत द्वारा 0.4 सकेंड में उत्पन किये गए तरंग सिरसों या गरतों की संखियां कमपन कितनी है 20 है कितनी है 220 है तो अत्ता त्रंग की आवरती एन बराबर होगा कमपन परती सकेंड कमपन परती सकेंड 20 बटे 0.4 होगा इसको अगर हम लोग करेंगे तो 50 हर्च आ जाएगा 50 हर्च यानि ऑप्सन नमर्डी इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्षा दोस्तों वह देख त्था त्रंग की आवरती एन में निमल की समंध है लेमडा बराबर भी बटे एन होता दोस्तों लेमडा बराबर दिया गया एन बराबर 500 हर्च लेमडा बराबर 0.4 दिया है 0.4 और हमें यहां कितना समय लगेगा समय ही निकालना है दोस्तों बहुत यह अच्छा कुशन है तो क्या होगा भी ब्राबर भी ब्राबर भी ब्रटे N से हो जाएगा दोस्तों देखे क्या भी ब्राबर N लेम्डा हो जाएगा 500 इंटु 0.4 करेंगा 200 मीटर पर 30 सकेन आ जाएगा दोस्तों तब समय ब्राबर दुरी ब्राबर दुरी ब्रटे चाल होता है दुरी हो जाएगा कि आविर्थी बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों तो याद दखिएगा यह 40 बट्टे 0.3 सकेंड हो जाएगा इसको अगर हम लोग करेंगे दोस्तों तो क्या होगा 1.33.33 हर्च हो जाएगा नेक्स्ट एक दोनी स्रूत 400 हर्च आविर्थी और 2.5 मीटर तरंग देरी की तरंग भीजता है दोनी तरंगों की चाल क्या होगी प्रश्ण अनुसर आविर्थी बराबर 400 हर्च दे दिया गया तरंग देरी लेमडा 2.5 मीटर दिया गया है दोनी तरंगों की चाल भी बराबर ब्रावर होती है 1 by T और क्या 1 by T अच्छा कंपन क्या कंपन वन बेट यहां थी 40 और 40 2.5 यहां दिया है सकेंड में दोस्तों फिर यहां ठीक है और यह हो जागा दोस्तों कितना इसको अगर हम लोग कटाएंगे तो 16 अच्छा जागा इसका राइट अंसर 16 हड्च ही होगा दोनी तरंग कितनी है 349 मेटर परती सकेंड की गति से यात्रा करती है यदि इसकी तरंग दैर 1.5 सेंटी मेटर है तो तरंग के आविरती क्या होगी बहुत नी अच्छा कोसर है दोनी की तरंग के गति दे दिया है 349 मेटर परती सकेंड दोनी की तरंग दैर दिया 1.5 सेंटी म सब्सक्राइब सब्सक्राइब दोनी त्रंगों की गती 700 मीटर पर 30 सकेंड है तो दोनी त्रंगे साथ किलो मिटर की यात्रा करने में कितना समय लेगी त्रंगदेरी ठैगी गती और 9 बरहा रात्ते की गई दोरी 7 किलो मिटर है तो मिटर में चिंज करेंगे तो 7000 मीटर हो जाएगा समय यह ब़ाबर दुरी बटेट चाल होता है दुरी दिया है अच्छाल दिया है दुस्वख धिया है यहां से हमें समय आ जाएगा यह समय आ जाएगा दुसों 10 सकंद यही इसका राइट आंसर हो जाएगा 9 नमर को सरे एक माध्या में एक गति तरंक की तरंक दयडिक कितनी है? जिसके आविदती 840 हर्च है और गति 380 मेटर पर 30 सकेड़ है. बताई क्या अंसर होगा इसका? तो इसका आई टांसर 9 का क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका आई टांसर पहलें V बराबर क्या होता है? N लेंडा. भी बराबर क्या होता यही इसका राइट अंसर हो जाएगा 10 नमर देखिए लंगर डाल कर रोकी हुई 9 लहनों से हिल रही है और जिनके त्रंगों का उपड़ी सीरा 100 मीटर उपर है तो त्रंग के उपड़ी सीरों का वेग 25 मीटर परती सकेंड है तो नाव को हिलने की आवरती क्या होगी नाव की ह नमर देखिए लंगर डाल का रोकी हुई एक नाव लहरों से मतलब घिरी हुई है जिसका त्रंग देर 125 मीटर है और चलती त्रंगों के चढ़ाओ की गति 25 मीटर परती सकेंड है तो यहां दिया है लेंड़ा बढ़ाबर 125 मीटर दे दिया है आवरती हमें निकलना है दोस्त ब्रट्य लेंट्ट्य हएं यानि पचीस लेंड़ा कितना 125 है 120 एक बत्य हुजए लिक भी ऐतना हो जाएग दोस्तों पांच एक वट्रेपांच आगे एक वट्रेपांच हो गया तो इसको करेंगगा तो 0.20 हो जाए 0.20 हर्ठ यानि यह नमर हो जाएगा यदि किसी धोनी त्रंग कि आविरती 50 हर्च है इतना 50 हर्च है तो इसका आवर्थकाल क्या होगा अब होगा बहुत एंच्या कुस ने थे बराबर एक बयुट्टे एन होगा और कुछ नहीं तो एक बयुट्टे पचास वहगा तो 0.2 millisendAYa यानि डी नमबर। आसल है दोस्तों आवर्पकालती है यह हो गए ऑगा, इसको हम रहो अगर हम है कर सक और हो गैगे दोपर होले यह एक तो चैनल आजया पचीस हड़ीक है, अब हुआ पुक्र दो हैंगे चैप्टर नमर्ब 7 में दिया घ्या शाउंड का पहला कोशन है निर्वात में यातरा नहीं कर सकती है क्योंКак धोनी को चलने के लिए मादरक्षिक होती है यानि ठोस और गैस रहे गी तब ही धोनी चलेगी दोनी नहीं है दोनी तरंग के विशेस्ता नहीं है ऑप्शन के नुसेर हर्ज घंट में होती है यांत्रिक तरंग में लगनेवाला वर्त काल आवर्तिकाल आयाद रखेगा माध्यम के घहनत में किसी धोनी तरंग के एक संपून दोलन में लगने वाल असर में आवर्त काल कलाता है परती सकेंड एकाई छितर से गुजरने वाली धोनी उर्जा की मातरा को कहा जाता है तिर्विता परती सकेनिक आई छित से गुजरने वाली धोनी उर्जा को कहा जाता है क्या दोस्तों तुर्विता धोनी के संचलन के लिए आवस्यक माध्यम आवस्था क्या होनी चाहिए ठोस द्रब और ग्यास रहेगी तभी धोनी चलेगी निरवात में नहीं चलती है नर्म और चितर युक्त सत्म का उपयोग करके सोर को अवस्वसित करने के लिए टक्निक का पड़ियोग किया जाता है तो धोनी क सुरक्षा कथन धोनी और प्रकास तरंगे के बारे में सही है तो धोनी तरंग अनुदेरी तरंग है लेकिन प्रकास तरंग अनुप्रेस तरंग है जोकि धोनी तरंग को हम लोग प्रोराइजसन नहीं कर सकते हैं जबकि हम प्रकास तरंग को पोलराइसन कर सकते यानि धुरूवी करंग कर सकते हैं। निमलिखित की भिनिता के कारण संपीडन और विर्ली करंग उत्पन होते हैं। हवा के दाति भिनिता के कारण संपीडन और विर्लन उत्पन होते हैं। धोनी की तरबता मापी जाती है, डेसीवल में मापी जाती है, धोनी तरंग की आविर्थी मापने की मानगी काई है हर्ज, का है हर्ज, किसी एकल आविर्थी की आवाज को कहा जाता है, टोन यानि दोस्तों स्वर्ण वायततान कहा जाता है, याद रखेगा, जब धोनी हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कन तरंग परसार की दिसा में कंपन करती है दोस्तों जब धोनी हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कन तरंग परसार की दिसा में कंपन करती है धोनी डैस का एक रूप है जो सुनने की अनुभूती पैदा करती है यह आंतरिक तरंग है दोस्तों धोनी हवा में धोनी तरंगे होती है अनुद्धर ही होती है धोनी तरंग भर्मन करती है विभीन माध्यों में विभीन गतियों से दोस्तों बिल्कुल भर्मन करती है धोनी तरंग उत्पन होती है वस्तु में कमपन के कारण धोनी उत्पन होती है अब हमलों मनुस्यों के लिए धोनी की स्रवी सीमा लगभग होती है, 20 हट से 20,000 हट के बीच होती है मनुस्य बहुत उची धोनी सहन नहीं कर सकता, वह उच्टम धोनी अस्तर क्या है, जो मनुस्य सहन कर सकता है 80 decibel तक को दोस्तों, धोनी सहन, मनुस्य धोनी सहन कर सकता है परास्तरो तरंग करती है अब नमरीकल देखिए देखिए क्या है एक धोनी तरंग की गती 340 मीटर परती सकेंड है यदि इसकी तरंग देर 2 सेंटी मीटर है तो तरंग की आविर्थी क्या होगी तो वेग बराबर होती है दोस्तों वेग बराबर होती है आविर्थी गुना तरंग देर आविर्थी गुना तरंगदेर होती है यह आपको फ्रमला याद होना चाहिए जहाँ पर वेग दिया है 340 मीटर पर 30 सकेंड और यहाँ पर लेमडा भी दे दिया गया तरंगदेर यह भी दे दिया गया दोस्तों कितनी है तरंगदेर 2 सेंटी मीटर है इसको सबसे पहले आपक को फ्रिकेंसी आ जाएगा दोस्तों जब इसको हम लोग डिवाइट करेंगे 340 को 0.02 से डिवाइट करेंगे तो उपर जाएगा डेबल जीरो और इसको कटा देंगे दोस्तों 17,000 आ जाएगा हवा में दोनी की गती से अधिक गती जाने जाती है सुपरसोनिक या फिप्राधोनिक जाने जाती है दोनी तरंगों के समझ में कथन सही नहीं है तो इन्हें यादरा करने के लिए किसी परकार के माध्यम क्याव सकता नहीं होती है ये बिल्कुल ही गलत है दोनी को चलने के यह माद्यम क्या वे सकता होती है आनि ठुवस द्राव और गयास रहीगी तभी धोनी चलेगी अनिता नहीं धोनी की गती पर दाप का प्रभाब परता है धोनी की गती दाप से प्रभाबित नहीं होती है दोस्तों या देखो ताप से प्रभाबित होती है ताप से हीट से हवा में धोनी का वेग लगभा कितना होता है एप्रोक्षम 332 होता है यहां दिया है 330 मीटर परती सेकेंड ठीक है दोस्तों यदि दिये गए वेग पर किसी धोनी तरंग की आविर्थी बढ़ाई जाए तो इसके तरंग दर पर क्या प्रफाप पड़ेगा इसके तरंग दर में कमी परती सकेंड किसी भी माध्य में जैसे ही हम डैस बढ़ाते हैं धोनी की गति बढ़ जाती है तापमन हम बढ़ाएंगे किसी भी माध्य में तो धोनी की गति बढ़ जाएगी बिस जगी सेल्सेस पर धोनी का वेग अधिक्तम होगा एलमोनिया में अधिक्तम होगा डैस में दोनी की गती सबसे तेज होती है, इस्टिल में सबसे तेज होती है, आप्शन के नुसार, माध्य में दोनी किसी विशिस्त आपमान पर सबसे तेज यात्रा करती है, लोहा में, आप्शन के नुसार है ये, पदार्थ में धोनी का वेग सबसे कम होता है, दोस्तों वायू में, अब नमरिकल देखिए एक धोनी तरंग की आविर्थी 4 किलो हर्च है तथा तरंग देर 40 cm है धोनी तरंग दुआरा 3.2 किलो मिटर दूरी ते करने में लगाया गया समय क्या होगा देखिए दे दिया गया आविर्थी दे दिया गया दोस्तों 4 किलो हर्च दे दिया गया है और इसको हम लोग निकालेंगे हर्च में तो 4,000 हर्च आजाएगा दोस्तों आप लोग पला बर ब्राबर N ल sekali होटा hm तो यहां पुछा जाए समय समय ब्राबर होती है दूरी बटे चाल दूरी हो गया दोस्तों दूरी की निकालेंगे 3.2 इंटू 1000 से मल्टिप्लै करना पड़ेगा दूरी अब आए 16 से हो जागा इसको निकालेंगे दूस्तों दोस्तों दोस्तों आ जाएगा याद रखेगा अची तरह से नेक्स्ट है थ्री पॉइंट टू किलो मिटर है इसको मिटर में चेंज करना पड़े है दूस्तों 1000 से मल्टिप्लै करना पड़ेगा नेक्स्ट एक धोनी तरंक की आवरती 50 हट्च है और इसकी तरंक दरी 4 मिटर है तो धोनी तरंक की चाल कितनी होगी तो एन आवरती दे दिया है पचास हट्स लेमडा भी दे दिया है चार मीटर तो भी हमें लिकलना है भी ब्राबर एन लेमडा होता है दोस्तों सिफ मल्टिप्लै कर दे नहीं और कुछ नहीं 50 कुना चार करेंगे 50 कुना चार करेंगे तो 200 मीटर परती सकेंड आ जाएगा नेक्स एक समुदरी सबेक्षन जहाँ समुदर के तल पर एक धोनी तरंग भीजता है जो 2.5 सकेंड के बाद एक परती धोनी या अनुगुंजी प्राप्त करता है समुदरी जल में धोनी की गती 1200 मीटर परती सकेंड है तो समुदर के गहराई क्या होगा दोस्तों देखें माना समुदर की गहराई H है ठीक है तो 2.5 सकेंड में धोनी तरंग द्वारा तैकी गए दोरी कितना है तो याद रखेंगे 2H मीटर है दोस्तों याद रखेंगी य यतर से हाईट यतर से तरंके तल से टक्राने तथा आने में लगा कुल समय है 2.5 सेकंड 2.5 सेकंड ये कुल समय है और धोनी की चाल दे दिया है दोसतों कितना 1200 मीटर पर 30 सेकंड दे दिया है पॉइंट फाइब सेकेंड में धुनी द्वारा चली गई दूरी ब्राबर चाल गुना समय होता है दोस्तों चाल हो गिया बारसो और समय दिया टूपॉइंट फाइब इसको मैटिप्लाइ करेंगे दोस्तों तो तीन हजार आ जाएगा तीन हजार को दोसे डिभाइड देंग कि गति क्या होगी अविरिथी दे दियाग्या है कितनी 600 अर्ट अथव गोई और त्रंग देल्लें चेकेंड क्या होगा बहुत ही अच्छा कुछन है गांड का मान बस और कुछ नहीं लेमडा ब्राबर वह जाएगा दोस्तों क्या लेमडा ब्राबर हो जाएगा भी बटे एन अभी का वेलू 3 इसको जब लोग डिवाइड करें दोस्तों तो कितना हो जाएगा तो याद अखिएगा फोरेंडे टूट्ट फाइप मिटर हो जाएगा होती है अच्छा है दोस्तों उपार में घर जागा यह हजार हो जागा दोस्तों नेक्स्ट एक धोनी तरंग के तरंग दर कि गरना करें जिसमें आविर्थी 2200 हर्ज है और किसी दिये गए माध्य में उसकी गत्ती 400 मिटर परती सकेंड है तो आविर्थी दे दिया गया है दोस्तों कितनी तो 200 हर्ज है आविर्थी दे दिया गया है और वेलोसिटी भी दे दिया गया है 400 मिटर परती सकेंड तो हमें लेमडा निक साथ रंग दर 0.1 मीटर है तो इसे याद कि 700 मीटर के दूरी तरिकरने में कितना समय लगेगा यहाँ पर N दे दिया है दोस्तों कितनो 3.5 किलो हट्च दे दिया है और यहाँ पर और यह सो 3.5 kHz है, हट्च में चेंड करेंगे, तो दोस्तों यह हो जाएगा, 3500 Hz है, लेमडा का मान भी दे दिया, 0.1 m दे दिया, अभी बराबर एलमडा होता है, सिर्फ मल्टिप्लाइ करनी है, 350 आ जाएगा, जब यह 350 आ जाएगा, दोस्तों, डिस्टेंस बराबर क्या होत यह option के अनुसार है दोस्तों, ऐसे 332 m3 होता है, वाई-उ में, जबकि option में ऐसा कोई है ही नहीं, तो इतना ही approximately होगा, नेक्ट एक परति धोनी, 3 सकेंड में वापस आ जाती है, यदि धोनी की गति 342 m3 है, तो स्रोथ से प्रिवर्तन सतक की दूरी क्या होगी, चलिए देख 1026 m3 आ जाएगा, और स्रोथ से प्रिवर्तन सतक की दूरी निकालना है, तो 3 सकेंड में तेकी गई दूरी, बटे 2 हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, दो से डिवाइड दनी होगी, तो इसको कटाएंगे दोस्तों, पांसो तेरे मीटर आ जाएगा, पांसो तेरे मीटर इसका अब पढ़ेंगे, धोनी की अभी लक्षन के बारे में, देखें क्या है, किसी तारवाले वाद यंतर से पैदा हुई, संगीत की धोनी की गुनवता निर्वर करती है, धोनी की त्रंके रूप में निर्वर करती है, धोनी की लाउडनेस या सौटनेस को निर्धारित करता है दोनी की लाओडनेस या सपनेस को निर्धारित करता है दोस्तों आयाम दोनी का तारतों निर्वर करता है आविर्ती दोनी का तारतों निर्वर करता है आविर्ती पर धोनी हवा के माध्यम से चलती है और हमारे कानों तक पहुचकर हमें परदान करती है धोनी की संवेदान दोस्तों धोनी संचरन के समय माध्यम कानों के उच घंधत का छितर कहलाता है संपीडन कहलाता है संपीडन, महिलाओं की तिखी आवाज होती है, उच आविर्थी की कारण दोस्तों तिखी आवाज होती है, परति धोनी यानि इको के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे, एक परति धोनी के लिए स्रोत और अपवर्तन के बीच नियुनतम दुरी लगवा होनी चाहिए, 17 धोनी तर्मों के प्रावर्तन दुरा उत्वन धोनी की पुनार विर्थी कहलाती है, क्या परति धोनी कहलाती है, याद रखेगा, लगातार या एक अधिक डेस के कारण परति धोनी को एक से अधिक बारे सुना जा सकता है, प्रावर्तन के कारण यानि रिफ्लैक्शन के कार पर्ति यानि एको कहा जाता है जिसके परिनाम शुरुप दोड़ी की अनुपोरिफने कारणी ये बनी रहती है एक ध्वनी के अनुनाद परति ध्वनी है जो कमपन में होने पर नियत स्वर्मान पर गुंजता है तो याद के नाम है सस्वरन दूइभूजपर अब लोग नमरिकल देखेंगे देखें क्या है एक वेक्ति ने चट्टान के पास ताली बजाई और उसे चार सकेंड के बाद गुंजी सुनाई थी तो वेक्ति से चट्टान की दूरी क्या होगी और ध्वनी की गती कितनी है 346 मीटर पर 30 सकेंड है तो दिया गया है ध्वनी क चट्टान से टक्रा कर वापस आने में कुल लगा समय में देद दिया गया है कितनी 4 सकेंड दिया है दोस्तों सिप लाने या भी आने में कितना लगया तबी तो दोरी निकलेगा दोसे डिभाहर देदेंगे दोस्तों टोटलिये मतलब हो जाएगा दोस्तों समय जाने में य लगर चटान से कितनी दुरी है से 1 उसी तरह करना कर दोस्तों और कुछ नहीं दोनी का चटान तक पहुंछनें में लगा समय त्वांटापस वापस और लगा समय्सप्टू तो कुल समय हो गया दोस्तों टी टू पलस ट्णी 02 पलस ट रफी निकाल से कुछनों यह हो इसको solution करेंगे तो 2D by 346 आजाएगा इसको कटाएगे दोस्तों तो 170 एकल टू आजागा 3 और यहां multiply हो जाएगा तो 599 मीटर आजाएगा इसका राइट अंसर यही अंसर हो जाएगा कोई धोनी जब कम से कम 17 मीटर लगभग की दूरी से प्रावर्थित होती है तो यह होता है तो यह परतिधोनी उत्पन करता है दोस्तों परतिधोनी किसी प्रावर्थक सता से टकरा कर दोबारा सुनाए देने वाली धोनी को ही परतिधोनी यानी इको करते हैं चुकि धोनी प्रावर्थन तल तक जाने और वापस आने में याद कि 2D दूरी तै करती है और जिसको सु अगर कहा जाए तो एक्जेक्ट कहा जाए 166 मीटर दुरी होना चाहिए दोस्तों तभी पर्दी दोनी सुनाई देगा एप्रॉक्स्म सत्रे मीटर फीट में पूछा जाए दोस्तों तो 56 फीट हो जाएगा सुनार सुनार और रडार के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे दे दिसा और गती दोस्तों मापा जा सकता है सद्राडार उत्पन करता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग एक सुनार में मुझूद मुख्यक उपकरन है जिसका उप्योग पानी के नीचे मुझूद प्रियोग की दोड़ी दिसा और गती का पता लगाने के लिए किया उसे क्या कहते है दोस्तों ट्रांस पैरेंट करते हैं निरवाद में प्रकास का विचिन कौन सवसे कम होता है ल Northern से जाड़ा होता है बैगनी में प्रकास चयाओग एक अनुप्रस तरंग है साबित करती हुई एक माद घटना क्या है धुर्वी करन क्योंकि दोस्तों प्रकास को धुर्वी करन कर सकते हैं जब कि धुर्वी को नहीं कर सकते हैं सुरज की रोसनी को उसके संगटक रंगों में विभाजित कर सकता है प्रीज में दोस्तों कर सकता है सुरी द्वारा उत्साजित प्रकास का रंग होता है सप्यद यानि वाइट होता है ऐसी वस्त में जो खुद प्रकास उत्पर नहीं करती उन्हें करते हैं परदिप्त वस्त में करते हैं परदिप्त वस्त में वस्त में जो अपनी रोसनी स्विंग उत्पादित करती है को कहते यह हुआ वह वस्तु उस कलर को रिफलेक्ट कर रहा है यानि वह प्रावर्थित कर रहा है तभी हमें वह उस कलर को दिखाए देता है यानि एक्जांपर मिलेते हैं कोई वस्तु पिला दिखाए दे रहा है इसका मतलब यह है कि वह वस्तु सभी रन को एपजर्ब कर रहा है से पीला को प्रावार्टित कर रहा है दोस्तों इसलिए वो पीला दिखाए देता है । याद रखेगा, हर्य पत्यों का पोधा लाल रोसुन्हीं में रखने पर दिखाए देगा, कैसा तो काला दिखाए देगा, किस साल में ओलय रोमर ने इतिहासे पाहली प्रकास की गति को मा पाथा 1676 में रोमर ने ना पाथा दोसो 1676 में तारे चमकते हैं किंटो गरा नहीं चमकते क्योंकि वे पिर्धुरी के करीब हैं इसलिए उनसे अधिक प्रकास मिलता है और प्रबलता में यदि छोटे मोटे परिवर्तन होते भी हैं तो वे नजर में नहीं आंत्रिश आं से आंत्रिश यात्री को आकास दिखायेगा काला दिखायेगा आपर है सुरियास्त के लगभ़र दो म्हिंट बदे किलरा न सोडीयम, सोडीयम का, हवा में प्रकास की चाल होती है, 3.2.85-2.3.2, किसी माध्यन के प्रकास को प्रावर्तित करने की चमता को वेक्त किया जा सकता है, दोस्तों, प्रकास घनतु, प्रकास के परिकिर्नन के बारे में वह दो पढ़ेंगे, टिंडन प्रभाव, टिंडन प्रकास का प्रावर्तन यानि रिफ्ल्यक्शन और लाइट के बारे में देखिए जब प्रकास किसी चमकिली सता पर आप्तित होता है प्रावर्तन की घटना घटित होती है याद रहे रहेगा नियमीत नेक्स सम्तल दर्पन से प्रावर्तन एक सम्तल दर्पन के लिए छवी होती है अवासी और पासर उल्टी होती है एक सम्तल दर्पन के लिए छवी क्या है अवासी और पासर उल्टी वही कोशन है दर्पन में परति बीम का आकार हमेशा बीम के आकार के समान होता है सम्तल लव्र लंबाई को किस तरह वेक्ट किया जाता है तो फोकल में यह धरुकरक द्रपन का पढ़ियों की यह उसको होता है जिसका गुलकार दरपन एक भाग होता है दोस्तों या दर जिस वीद्व पर सबी किरने मिलती हैं, वो कहते हैं क्या focus कहते हैं, focus, दर्पन की प्रतिबिम ये प्रतिबिम भी ते सतह पर इसी थे क्या पूल, एक दर्पन के वकरता की तो द्रब में दरपन की फोकस लंबाई होगी, कितना फोरबाई 3F ही होगी, दोस्तों, फोरबाई 3F, फोकस, नेक्स एक वकडिये दरपन जिसमें प्रावर्तन सता अंदर की ओर वकडिये होती है, उसे कहा जाता है क्या अवतल दरपन कहा जाता है, गोलाकार दरपन के वहनों में अपने व्यापक दिरिश्टी छेतर के लिए दरपन पीछे दिखने के रूप में प्रयोग किया जाता है, उत्तल का प्रयोग किया जाता है, नेक्स्ट है, एक गोलाकार दरपन जिसके वकडिता तिर्जिये R है, कि फोकस दूरी होगी, क्या RY2 होगी, R है तो RY गोलाकार दरपन जिसके प्रावर्तक सता बाहर की ओर उबरी होई होती है, कहलाता है क्या उत्तल दरपन होती है, बाहर की ओर होगा तो उत्तल दरपन, धसा वा रहेगा अबतल दरपन, डेस दरपन, कारों की हेडलाइट में पढ़ियो किया जाता है, अबतल दरपन, एक उत प्रतिवीम बनेगा द्रूब और फोकस के बीच आभासी सिधा चोटा प्रतिवीम बनेगा। वास्टिक और उल्टी होगी। एक वस्तू को एक उतलदर्पन के समनें अनन्था और दर्पन के दिरुप के बीच इस्तितिक बिंदू पर रखा जाता है, तो निमित होने वाली छवी होगी क्या अभासी और छोटी होगी। दरपन में परतेविम अभासी सिधा तथा बिंदू के साइज का बनता है उत्ताल क्यात होगा उत्ताल यदि अबतल दरपन में फोकस और द्रूप के बेच कोई वस्तु रखी गई है तो निर्मित परतेविम का परकार होगा अभासी होगा अभासी उत्तल दरपन की फोकस लं लिए एक अप्तल दर्पन के वगल के वक्रता पर एक वस्तु रखी गई है इसका बरती बीम कहां बनेगा हो वक्रता कैंदर पर पर अपदल दर्पन का पडयोग नहीं होता है तो पश दर्शी दर्पन पर नहीं होता है यदि किसी अप्तल दर्पन पर आप्तन का कौन 30 डिग्री हो तो प्रावर्तन के कौन का अमान होगा कितना तो 30 डिग्री ही होगा दोस्तों जितना आप्तन होगा उतना ही प्रावर्तन होगा नेक्स्ट आप सारी दर्पन भी कहा जाता है उत्तल दर्पन को, जब किसी वस्तु को C और एप के बीच रखा जाता है, तो अतल दर्पन में आकर्ती बनेगी C के बाद बनेगा दोस्तों, केंदर के बाद, एक वस्तु को आपतल दर्पन के सामने उसके वकर्ता केंदर और फोकस बिनदू के बीच इस्तित एक बिनदू पर रखा गया है, तो छवी का निर्मान होगा वकर्ता केंदर से पड़े किसी बिनदू पर होगा, नेक्स्ट है C, C वकरता केंदर वाले किसी अब्तल दर्पन के फोकस्ट बिंदू एप पर रखे किसी बीम के परतिवीम के संदर में कथन लागू होता है तो परतिवीम वास्तवीक उल्टा वस्तु के आकार से बहुत बड़ा और अनंद पर बनेगा दोस्तों याद रखेगा यदि किसी वस्तु को अब्तल दर्पन के वकरता के केंदर पर रखा जाता है तो इसका परतिवीम ऐस्ता बनेगा वास्तवीक और समानाकार का बनेगा वास्तवीक और समानाकार का किसी गुलाकार दर्पन की प्रावर्तक सतक के वियास को कहा जाता है क्या छेद कहा जाता है तिर्जिया वाले एक अब्दल दर्पन का फोकस दूरी क्या होगी? फोकस दूरी बराबर होता है दोस्तों वकरता तिर्जिया बराबर क्या होता है? वकरता तर्जा बाटे आर वकरता तर्जा दे दिया 20 बाटे आर आर बी आर कितना दिया है अच्छा बाटे 2 होता ही है तो 20 बाटे 2 करेंगे तो 10 cm आ जाएगा 10 इसका right answer होगा दोस्तो D number नफसे यदी एक दर पन कि वकरता तर्जा 6.2 cm है तो इसकी focus लंबाई क्या होगी फोकस लंबाई पूछिए दोस्तों तो फोकस दूरी या लंबाई जो भी फोकस दूरी बड़ाब होती आरवाइट टू इतना को दोस्ते दिभाइड देजिए तो कितना हो जाएगा दोस्तों 31 आजाएगा यानि 3.1 सेंटीमीटर आजाएगा यह यह अंसर होगा एक वस्तू की उस अफ्तल सी से से दूरी ग्याद करें जिसका फोकल दूरी 10 सेंटीमीटर है और जिससे उसकी वास्तिक पर्तिभीम का आकार वस्तू के आकार का चारगुना हो जाए तो देखिए अफ्तल दरपन की फोकस दूरी यहाँ पर दिया है कितनी अफ्तल है तो इसलि इसको क्योंकि यहां आपकल्धर पहले तो मैनस महोगा दरपन का सोत्र मैनस वन बार एफ इकल टो वन भाई एक्स ग तो फोर प्लस निकालेंगे तो फोर प्लस वन भाय एकस आगा जाए जब यह आ जायगा दोस्तों एक्स करेंगे तो क्या हो जाए लुए दीयेट कर देनी है जब लोग इधर करेंगे X के लिए आपको निकालना पड़ेगा दोस्तों तो कोना कोड़ी आप मल्टिप्ला कीजिए यानि दोस्तों 4X इकल टू हो जाएगा 50, 10 बच्चे 50 हो जाएगा दोस्तों और ये मैनस में हो जाएगा, ये मैनस में है तो ये हो जाएगा X बराबर 50 यह मैनस हो जागा दोस्तों इसको कटाएंगे तो कितना हो जागा 25 बटे दू हो जाए यानि सारे 12 सेंटिमेटर हो जाएगी देख लिए मैनस होगा 5 सेंटिमेटर हो दरपन से मुमबतन की दूरी भी दिया ऑफीक अब यह उप्र कण से द्यूरी भी में निकालना दिखत नहीं लोका सकते मैंनस नहीं चलेगा क्योंकि अदिक कोई वस्तों पांस से दस सेंटेमेटर दूर रखी गई है यह उत्तल है इसका आवर्धन कितना होगा दोस्तों कुछ फितना हो जागा तो अबरधन भी बाइए यू करेंगे तो हो जाएगा दोस्तों जो चाले अब शाले लिए आ पुछा गया था भी दिया गया दस और यू कितना दिया गया दोस्तों भी U का भेलू कितना निकाले थे अच्छ अच्छ U का भेलू यहाँ पर दे दिया गिया दस तो 10 10 है 10 यह 3 से मल्टिप्ला हो जाएगा 1 बाइ 3 हो जाएगा 1 बाइ 3 को अंगो करेंगे 0.33 आ जाएगा इससो को फिप किजिएगा बस आपको इसमें फर्मला था वही रखना था याद वनबाइ एप इकोल टू वनबाइ भी पलस वनबाइ यू होता है उत्तल दरपन है तो पलस मोगा अपल दरपन है तो मैनस मोगा तो यहां पर अब अपटल दरपन दिया था तो मैनस हो जाएगा 1 बाइv मैनस 20 इकल टू मतलब दोस्तों यू का विलू 1 बाइ मैनस 30 प्लस वन भाइ भी होगा जब इसको हम लोग तोड़ेंगे दोस्तों तो 1 बाइ कितना होगा मैनस 1 बाइ 60 आएगा मैनस 1 बाइ 60 को जब हम लोग निकालेंगे वन भी तो भी बराब हो जागा मैनस 60 सेंटी मेटर यहीं इसका राइट आंसर हो जागा दोस्तों तो अगल दरपन है तो मैनस में लिखे या ने लिखे कोई दिक्कत नहीं है 40 सेंटी मेटर फोकस दुरी वाले उत्तल दरपन से वस्तु को कितने दुरी पर रखा जाए उत्तल दरपन देट पलस नहीं होगा रखा जाए जब परतिवीम दरपन से आठ सेंटी मेटर की दुरी पर प्राप्त कहोगा तो फ्रमुला तो हम लोग जंगते हैं 1 बाइ एप 10 डिया नेक्स इच्त कोई वस्तू 12 सेंटी मेटर तिर जाके अफ्तल दरपन आपं दकी अभरि झाया तुक्त दूरे तो मैइस सेंटिमिट्र ग tossa always big teammate love डांब इनस समय कूल मैड से मेन सथा अब हम्दस्क को से नोगल होगा याद रखियग यह दर्पक शुत्र और कि दर्पका सुन्हार बहुत यह इंपॉर्टेंट अब ये लुए sa keeping engine 드 men will i7 een-1 सब्सक्राइबुष आप निकालना है दोस्तों जब यहां पर हम भी निकालना है तो इसे भी आप निकाल सकते हैं तो बहुत को बाँतल दर्पन से वस्तु को किति दुरी पर रखा जाए जब परते भी अटरपन से 12 cm के दूरी पर प्राप्त करना हो तो याद रखेगा यह बहुत नहीं अच्छा कोशन है इसको अच्छी तरह समलोग देखते हैं पहले यदि किसी अतल या उतल दरपन की फोकस दूरी एप दरपन से वस्तो के दूरी यू तो अतल या उतल दरपन की दूरी भी हो तो अतल या उतल दर दोनों दरपनों के लिए निमन परकार की से सुत होती 1 by f equal to 1 by b plus 1 by u होती यह तो आप लोग जानती ही है ठीक है एप दिया है दोस्तों कितना 4.8 cm प्रेशन के नुसार तो यू बराबर हो जागा मैनस 8 cm दोस्तों याद रखेगा कुछ नहीं छोटा-छोटा फ्रमुला है वो अब पता है तो आजाएगा एक वस्तो अतल दरपन के सामने 20 cm पर रखी है और परतेविम दरपन से 30 cm की दूरी पर बनता है तो दरपन की फोकस दूरी क्या होगी बस वही फरमुला लगाना है 1 by U plus 1 by B equal to 1 by F होता है U का विलू दिया है मैनस 20 cm और B का विलू भी दिया है मैनस 30 cm ठीके दोस्तों तो एप हमें निकालना है यहाँ पर पूट कर देना है जब हमें लोग पूट कर देंगे तो मैनस 50 by 60 आजाए मतलब 600 आजाएगा इसको कटा देना है दोस्तों कटा देने तो यहाँ आजाएगा 12 यानि एक बाटे 12 हो जाएगा दोस्तों जब एक बाटे 12 हो जाएगा एप हो जाएगा कितना मैनस 12 cm एक दूसरे पर 120 डिगरी पर जुके दो दरपनों द्वारा कोल कितनी च्वियां कितनी च्वियां दोस्तों बनेगी बताएगे दोस्तों बहुत ही अच्छा को है अब देखें यहाँ पर अच्छी तरह से यह अगर फर्मूला आपको पता है मैनस 1 होगा मैनस 1 कब होगा दोस्तों जब सम आएगा तब मैनस 1 होगा सम नहीं आएगा तो हम लोगो मैनस नहीं करना है याद रखेगा मैनस नहीं करना सम अगर नहीं आएगा तो यहां पर नहीं बताए गया संपल है कि तो तीनसो सार वाइट ठीटा मनेस बन हो जाएगा मनेस बन करेंगे तो दो छबियां बनेगी यहां अगर समतल दरपन हो जाता समतल लगड़ाता तब हम लोग को घटाना होता दोस्तों ठीक है आवर्धन यानि के लिए दरपन का आवरधन होना चाहिए धनात्मक होना चीह धनात्मक अब मेरीकल देखिए दोस्तम लोग पढ़ेंगे तो आवर्धन ब्राब होती है परतिविम की लंबाई बटे वस्तु की लंबाई परतिविम की दूरी बटे वस्तु की दूरी वही हुआ तो यहां देखें दोस्तों भी दे दिया है मैनस साथ सेंटीमेटर यू भी दिया मैनस 30 सेंटीमेटर सिफ पूट करना है बस आजाएग यहाँ पर भी है 1 by 2 है दोस्तों इसको अगर निकालेंगे तो पर्तिवीम की कुल लंबाई होगा 2.4 आ जाएगा तो नोट एम का मान धनात्मको हो तो पर्तिवीम सिधा एक अभासी होगा और यदि एम का मान धनात्मक हो तो पर्तिवीम वास्तिवीम उल्टा होगा दोस्तों याद रखेगा प्रकास का अपवर्तन के बाड़े में हम लोग पढ़ेंगे जब प्रकास विरल माध्यम से संगल माध्यम में प्रविस करता है तो इसकी गती कम हो जाती है next सितारों के चमकने के पीछी सिधांग क्या है अपवर्तनां के कोल्ट हावा में प्रकास की चाल बटे पदार्थ में प्रकास की चाल होती है दोस्तों याद रखेगा एक चमच जो तेरा डिक्ता उधारन के अपवर्तन का तेरा दीखेगा तो अपवर्तन के कारण ही पानी में दोस्तों याद रखेगा हिरे की चमक में किसका योगदन नहीं है हिरे का निम्न अपवर्तन क्या अपवर्तन सुचकन की ये नहीं है हिरे का जो चमकता है ये total reflection of light पुर्ण आंत्रि प्रवर्तन की काड़ वायू का निपेक्ष अपवर्तन सुचकन क्या है वायू का 1.0003 1.0003 गर्मी की प्रभास से समनित नहीं है तो याद केगा रिप्रैक्टिव अपवर्तन निवाद से एक माध्यार में प्रकास की गति के अनुपात को कहा जाता है या रिप्रैक्टिव इंडेक्स कहा जाता है किसी माध्यार का पूर्ण अपवर्तन सुचकांक हमेशा होता है एक से अधिक होता है याद रखेगा जब प्रकास के किरन एक संहिन माध्यम से विच्रम करती है तो यह जुकती है अभिलाम से दूर और तिर्विगती से किसी माध्य में प्रकास के जुका को कहा जाता है अपवर्तन कहा जाता है अपवर्तन प्रकास की दिश्वा में होने वाले पडिवर्तन की घटना जब वह एक माध्यम से अने माध्यम में होकर गुजरता है तो कहलाता है दोस्तों अपवर्तन कहलाता अपवर्तन पानी से भरे एक ग्लास में रखा गया निम्गु ग्लास की बगल से दिखने पर इसके वास्तवीक आकार से बड़ा पर्तित होता है इसका करण क्या है प्रकास का अपवर्तन हीरा का निर्प्रेक्च अपवर्तन होता है 2.42 निमलकित में से किस विकल्ब का माध्यम याद के दिश्टी गत रूप से कम संगन होता है तो हावा सुरेदे एबं सुरियास्त के समय सुरी दिर्ग विर्ताकार दिखने का कारण क्या है अपवर्तन क्या है अपवर्तन जब प्रकास विर्यल माध्यम से संगन माध्यम में प्रविस करता है तो वह धीमा तथा डैस हो जाता है तो याद रखेगा प्रकास के किरन पानी से गलास तक जाती है या जुटता है तो समानी की और समानी की और धीमा हो जाता है दोस्तों याद जब प्रकास एक संगन मादियम से विरल मादिय में प्रविश करता है तो इसकी गतिपर प्रभाव क्या हो नेक्ष माधियम का अपवर्तनांग सब से कम है हवा, हवा, किस इस्तिती में एकर अभी लंबित किरन, आप्तित किरन और परिवर्तित किरन सभी एक ही सतर पर होते हैं, तो अपवर्तन तो था प्रावर्तन दोनों में, डेस के कारण आकास में तारा टिम्टी माता दिखता है वाय मंदल दोड़ा वाय मंदल दोड़ा परकास के अपवर्तन के कारण, नेक्ष दो माधियम के मद सीमा पर परकास के मूर्ने की घटना किसकी परभाव से होती है, अपवर्तन के परभाव से होती है, परकास नीला देखाई देता है, स्वेद परकास में नीले रंग के तर तो एन बराबर होता है वायू में प्रकास की चाल, बटे माध्यम में प्रकास की चाल, एन बराबर क्या होती दोस्तों, वायू में प्रकास की चाल, बटे माध्यम में प्रकास की चाल, तो वायू में प्रकास की चाल 3 इंटु 10 डिवावर 8 मीटर परती सकेंड होती है, माध्य प्रकास के बारे हम लोग पड़ेंगे प्रकासिक तंतु सिध्धांत पर कारी करता है पून आंत्रिक प्रावर्तन पर काम करता है प्रकासिक तंतु पानी में से पैदा होने वाले बुल्बूले में जो चमक होती है वह परिकिरिया के कारण होती है प्रकास के संपून अंत्री प्रावरतन के कारण दोस्ता होती है नेक्स्ट लेंस उत्तल या अव्तल के बारे हम लोग पढ़ेंगे जब कोई वस्तो उत्तल लेंस के डैस पर हो तो परतिविम अभी वर्दित अवासी और सिधा होता है परतिविम उसके वास्तिविक आकार को प्राप्त करने के लिए वस्तो को उत्तल लेंस के सामने कहां रखा जाना चाहिए करसाफ के सामने रखा जाना चींड कि ईक्लंस के ड्यर्ष से होकर गुजरने वाले परकास की कियर्ष दूरी के निकल जाएकी तो परकास किया निकल जाएगी 2 यश्थ सितिपक पर रखा जाता है तो 6 का और किया होगा तो यहां पूरुवर्थ होगा पूरुवर्थ knit एक लेंस की संक्ति ईसकी डैस् सरंकर्ण करों पाती होती है पोकस तूरी के पकलों कियोतीther reconst सुधू को टेस्ट पर रखा जाता है तो अभी सरदेर्ख मों बने के लिए उपयोग नहीं होता मित्च धूस्त5 नहीं होता अब थेक फर्मूला है दोस्तों रूड पर्ठिकों के सत्य लिए दोस्तों याद रखेगा वर यहेb यहीं होता दोस्तों दर्पंट दर्पंट प्लेस्ट में होता है यह आप अच्छी तरह से याद रखेगा लेंस में नाभी की नाभी बिंदू अथ्वा फोकस पॉइंट और द्रिष्टी केंद्रिया और पिक सेंटर के बीच की दूरी को कहते हैं फोकल लेंथ या नाभी के किसी सुधारात्मक लेंस की सक्ति प्लेस टूडा थ ने लैंस सड़ेव अभासी चोटा पर्तिवीम बनाता है अबतल क्या होगा अबतल नाभी काूता फटल गें तो 25 x 2 करेंगे दोस्तों कितनी हो जाएगए 50 cm 50 cm हो जाएगी दोस्तों यहीं इसकी आंसर होगा देखिए lens के पाबर होगा प्लस टू डाप्र दिया गया है तो फोकस दूरी होती है दोस्तों 1 by D होती है 1 by D 1 by D करेंगे दोस्तों D के स्लेटार पो दो हो जाएगा 2 हो जाएगा तो 0.5 मीटर आ जाएगा 0.5 आधा सीप कर दीने है और कुछ नहीं 0.5 मीटर है इसको सेंटीमिटर में चिंद करेंगा तो 50 सेंटीमिटर आजाएगा एक लेंस में प्लस 2 डायोप्टर की सकती है लेंस की किसम और इसकी फोकल लंबाइगे क्या होगी सबस्क्राइब कर दोगा यह आप लोगों पता है ही ठीक है तो उत्तल हो जागा दोस्तों और 0.5 मिटर है मैनस में तो हो गई नहीं क्योंकि उत्तल है तो पलस नहीं होगा तो इसका और कुछ नहीं सिप ऑन बैट कर दें यह 0.5 आ जागा नेक्ट एक उतली फोकस लंबाई 25 संक्ट मेटर है तो उसकी चंपता यह सक्ति है जिए dysnoga चाल मोरेंगे तो कितनी हो जाएगा दोस्तों य Γιαुको डिए चाल चुखा अटल्य। 100 हो जागा दोबल जिर्श येडिकरiva दाफ्रोजान प्रेटों दोपेंच कि इस लिए ने ऑब्र ज़ा कशी ने पिता ही दूरी कीसरी पर होता है जब वस्तु को लेंस के दूसरे एक्ष पर ऑप्टिकल केंदर से 25 सेंटिमीटर की दूरी पर रखा गया है तो क्या होगा देखिए दोस्तों इसको उत्र लेंस की सक्ति बराबर 1 by F सिप करना है 1 by F लेंस है तो मैनस में होता है पता ही आपको मैनस में ही तो मैनस वान 25 सेंटिमीटर दिया है दोस्तों ठेक और उसके बाद क्या दिया है उत्तर लेंस है चले ठीक है उसके बाद एक्ष पर हमको निकालना पटेगा मैंस मैनस पिलस हो जाए जब इसको निका लेंगे तो तो 9 by 100 आ जाएगा तो यह ब्राबर अगर निकालेंगे तो 100 by 9 cm हो जाएगा इसको निकालेंगे 1 by 9 मीटर आ जाएगा दोस्तों 1 by 9 मीटर हो जाएगा चेंट करना पड़ेगा एक सुस डिवाइड देनी होगी तो पी ब्राब 1 by F होते है 1 by F तो पी ब्राब 1 by F यह ब्राब 1 by 9 है तो इसको निकालेंगे तो 9 डाब तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्लग जाएगा एक उत्तर लेंस की सकती का पता लगाए यदि छवी का गठन लेंस से 10 cm की दूरी पर होता है जब वरस्तु का लेंस के दूसरे एक्ष पर ऑप्टिकल केंड दोस्तों देखिए 1 by f equal to 1 by 10 minus 1 by 40 हो जाएगा उसके 40 दे दिया गया है ठीक प्लटी दे दिया गया है यह उत्तल लेंस में बिल्कुल उल्टा होता है और यह इसमें जो है मतलब दरपन में इसका लेंस का उल्टा होता है दरपन अधर पन लेंस बिल्कुल इसलिए उत्तल है तो यहां मैनस होगा उत्तल में पलास करते थे हम लो ठीक है तो यहां पर निकालेंगे फोल प्लस 1 by 40 हो जाएगा तो 1 by 8 आजाएगा एप ब्राबर 8 हो जाएगा दोस्तों मीटर में चिंट करेंगा तो 1 by 100 से जब इसको करेंगे दोस्तों तो 1 by 100 हो मतलब 8 by 100 आजाएगा त तक यह सब्सक्राइब नहीं हो ठीक है यदि परते नाससे सुले संटीमीटर की दुरी पर भंति है ठीक है दुरी दे दिया है जब वस्तु को लेंससे के दूसे ल रख्ष पर ऑप्टिकल के अदर से 20 संटीमीटर की दुरी पर रखा गया है तो क्या होगा बताए से इसका कि आसर देट हैं भॉरसट दो सब्सक्राइब करें अच्छा क्वास्सक्राइब दोस्तों क्या होता है वान ब seç को लिए शतर्व भी मेनस में यू ओता है और यहां पर पितना दूरे दिया है यू इसली इसली सिक्षिटी मैनेस बीच में होता है और उसके बाद हो जाएगा दोस्तों मैनस क्योंकि उत्तल दIESकर यह निकलने के लिए 1 520 हो जाएगा बस इसे को हम भी लोग सुलिशन करेंगे आज आजाएगा इसको करेंगे तो 980 आजाएगा जब यह 980 आजाएगा दोस्तों तो हमें एप निकल नि तो उसी तरह यहां पर दिया कि वन अपर फ्रमुला लेंस का वन भी मैस वन भाय यू वन भाय एक उक्षिन और श्चिन दिया है मैनस बीच में मैनस वह उतल लेंस के बार इंच चाहत इसलिए मैनस वह वह लोगा ट्रपन में उतल रहता तो पलसमों ठीक है दोस्तों आफ तर यहां पलसमों जाएगा इसको फिर पर यंटी हो जाएगा सकती यह पर अब बढ़ाबर के होता है जब वस्तु को लेंस के दूसरे पक्ष पर आप्टिकल के लसे बारे संटीमिटर के दूरी पर रखा जाता है तो चाहिए दोस्तों बहुत ही आउसमों संटीमीटर यहां के दिया निकालेंगे तो देख लिजिए यू होटा है वस्तु के लेंस से दोडिई वी निए कि लेंस की दूरी एप होता है लेंस की फोकस दूरी तो क्या हो जाएगा एप वण भार इफ उकल टो वान भाई भी वान भाई वी का वेली पाची से यूका विलुव मैंस बारे वा उत्तर लेंस के बारे मिल चाच चाहे तो इसको अगर हम लोग निकालेंगे दोस्तों तो आ बराब हो जागा 25 गुना 12 बॉट सई तीस प्रभीक होटा है बिलकर यह पुला पुला प्लट जाएगा जब अब जाएगा दिश्क के फोकस लंबाई 25 से क्या होगी णांगा था जाएक घृट्टर की फोकस यतना है दोस्तो एक उत्तर लेंस की फोकस दोड़ी 2.5 मीटर तो इसकी छमता घ्याज करें तो 2.5 है उत्तर लेंस की फोकल लंबाई वाली एक उत्तर लेंस के मुख के अक्ष पर रखा जाता है यदि लेंस की दोड़ी 30 cm है तो पर्ते गी मुख करेंगे जो दिया गया था क्वेश्चन लेंस का उप्योव निकर्द्रिश्य दोस्त माय उपिया से प्रित्र लोगोद्वारा किया जाता है अप्तर लेंस अप्तर लेंस निकर्द्रिश्य अपको एक ट्रीक देखाई वह जो दोस होगा यानि निकर दिरीष्टी दोस है तो निकर्ट की वस्थु Bowl नहीं दख्यायता है मैयूपिया मुनि 94 के नेत्र में किस वस्थुática पर्तिवी पबंता रेटिना के पिछे बंता धुड़ द्र भूसर है दौर द्रिश्श्थी दोस है तो Dustop मतलब क्या हुआ दोस्तों दूर की वस्तों दिखाए देगा निकट कर नहीं देगा रेटिन से पीछे बनेगा हाइपर माइटोपिया से प्रित लोगों द्वारा लेंस का उप्यों किया जाता है उत्तर लेंस की फोकस दूरी में परिवर्दन डेस की किरिया के कारण होता है आधा माइटोपिया क्यों कि या रखेगे मायुपिया कशाम भी मांस्पेस्टेशी के द्वारा होता है दोकस दूरियों वाले Viya से सरी पिडित वेकतियों द्वारा किया जाता है partly और हाइपर मैटोपिया याद रखेगा मायपिया को दूर करने के अप्तर लेंस राख़ करने के उत्ता लेंस महनब के अभी नेत्र लेंस के पतला होने पर फोकस दूरी होगी बढ़ जाती है फोकस दूरी बढ़ जाएगी नेक्स्ट प्रकासी की यह नहीं ऑप्टेकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे रोशनी के लिए सधान बल्ब की इस्तेमाल करती है जो मानव आंखों दवारा महसूस नहीं किया जासकते है इसलिए हमें चेश्मापना परता है पेडियोग किया जाता है सधरन सिसा का पर इयोग किया जाता है ऑप्र कास का वन विक्षेपन मतलब दिस्प्रेशन ओफ लाइट रेंवो के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे जल की बुंदों से ड्यास होकर इंदनुस बनता है प्रकास के पर्तिभींबन और अपवर्तों की कारण इंदनुस बनते हैं स्वेत प्रकास के सात रंगों में कांच के प्रिजम तुवारा प्रकास के प्रिजम से होकर गुजरता है तो उसका प्रिजम होता है क्योंकि स्वेत प्रकास के सात रंग कांच के प्रिजम से अलग अलग चाल से गुजरते हैं इसलिए दोस्तों पड़िछेपन मतलब धोतित करता है क्या स्वेत प्रकास का अलग-अलग रंगों में विभाजान प्रकास का अलग-अलग रंगों में होने वाले बटवारे को कहा जाता है क्या परसार कहा जाता है विदुत के कारण नहीं होता है, संकोचन प्रभाविदुत के कारण नहीं होता है धातों का उपयोग विदुतार बनाने के लिए किया जाता है तामबा का, तामबा का एक्टोमिक नंबर 29 होता है दोस्तों बिदूत आवेस यान इलेक्टिक चार्ज के बाड़े में अब मोलोग पढ़ेंगे यदि समान चमता कि दो आवेस इत चार्ज वस्तों को एक तार से जोड़ा जाता है तो बिली प्रभावी दोस्तों नहीं होता है याद रखेगा धारिता C और आवेस Q और विभाव भी के बीच समन्द क्या हो जाएगा यानि दोस्तों क्या हो जाएगा अच्छी तरस याद रखेगा आवेस बराबर क्या हो जाएगा C इन्टू B होगा यानि धारिता इन्टू विभाव होता है या विभांतर होता है दोस्तों, क्यू बराबर हो जाएगा C into V, Q क्या है, Q क्या है दोस्तों, आवेस है, C क्या है, धारीता है, और V क्या है, विभांतर या पर विभव है, याद रखेगा, उसी यही रूल परमलो आगे नम्रिकल बनाएगे, देख्ये क्या है, बारा वल्ट स्रrey husus यहां विदूत आवेस पुछा जारे दोस्तों तो विदूत आवेस वराबर होता है कारिया यह जud gült का चाहिप fod ट्रफ बिदूत पड़ेवांथर्वा निया कार्यher कुलाम होगा सिमे तरह करना है दोस्तों ऊब हाई जोड़ा तो दोनोन के परिपत के माध्यम से परभावित होने वाले विदूत आविस क्या होगा? 3 कुलम होगा. सेम उसी तरह करना है दोस्तों, क्या गया कारी बटे क्या हो जाएगा दोस्तों? विभांतर, 30 बटे 10 करेंगे तो 3 कुलम आ जाएगा. इलेक्टिक चार्ज क्या है Q, Q और समय T, बटे 10 में बराबर होता है दोस्तों, इलेक्टिक धाड़ा यानी I होता है, याद रखेगा, मैनस में. विदूत बल्व के एक फिला मेंट्र तो वाड़ा, 5 मिनट में 0.8 एंपियर की धाड़ा खीची जाती है. परिपत के माध्यम से परभावित होने वाले, विदूत आवेस की मात्रा क्या होगी? पच्ची तरह से याद रखेगा, विदूत आवेस की मात्रा बराबर I into T हो जाएगा. i का मतलब क्या हुआ धाड़ा, मतलब भाने वाली धाड़ा और t का मतलब हुआ समय, q ब्राबर i into t होता है, सिफ multiply करना है और कुछ नहीं दोस्तों, multiply 0.8 ampere को multiply करनी है, ये 5 मिनट से, 5 मिनट से करेंगे, मिनट में है, तो इसको second wave change करने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, 60 से माधियन से परभावित होने वाले विदूत आब इसकी मातरा, 300 कूलम होती है, जब 0.5 ampere का परभा, विदूत वल्व के एक फिलामेंट द्वार परभावित होता है, तो समय ग्याद कीजिए, समय ब्राबर, q ब्राबर i into t होता है, ये तो आप लोगों पता है, q ब्राबर i इंट्व टी होता है, दोस्तों अच्छी तरह से याद रखेगा, तो t ब्राबर क्या हो जाए, q बा, i हो जाएगा, q दिया गया, कितनी दोस्तों, 300, और i दिया है, 0.5 ampere, तो बिल्कुल इसको डिवाइड करेंगे, दोस्तों, ये क्या हो गया, 0 से यहाँ आजागा, 0, आजाएगा, 600 सकेंद, ए नमर इसका राइट आंसर हो जाएगा, नेक्स्ट, ए 11 वोल्ट के विवांतर वाले दो बिंदों के बेचे, अब 5 कुलम के आवेस को अस्थंतरित करने के, करने में क्या गया काम कितना होगा, विवांतर बढ़र होता है, क्या गया कारी बढ़र होत आज आज़र की धर ली जाती है, धरा के माधियं से प्राववाइद होने वाले विदूत आबस की मारा क्या होगा, तो आपको पता ही विदूत आभेसर वालावर क् Gitowta आए, विदूत आवरा विदूत आवजर अगुना समय होता दोस्तों, और विदूत आना दे दिया गय 2 डाले दों कारव साठार सतहीं हो तो योट्य परभावित होदे वाला विदूत आवएस क्या होगा विधंथ्νη डोधार वरावर मेक्रावर तो आवेस बराबर क्या हो जाएगा काड़ी किसे दो सब्सक्राइब सीन में अंसर हो जाएगा 10 वल्ट के विभांतर वाले दो बिन्दों पर कितना काम करना पड़ता है तो क्या होगा ड्राबर हो जाएका Q x Q हो जाएगा डूर क्या यह कि दिया गया कितना क्यू दिया गया दूस्तों और यह देखें दो दिया गया है और री दिया गया 10 दोनों को multiplex material करणा है 10 दूनी Wen Are- इस जूल इसका राइट अंसर हो जाएगा दो बिंदों के बीचे चार डीडी सेल्सियस का सुरी चार कूलम का आवेस ले जाने में क्या गया कारी डैस है उनके बीच विवांतर आठारे बोल्ट है तो क्या होगा हम जानते हैं कि यानी 72 जूल हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट अंसर हो जाएगा पांच बार में बिल्कुल खतम हो जागा पांच बार में तो यहां पांच कुलम इसका राइटांसर हो जाएगा बारे पंचे साइट नेक्स्ट है अब देखिए अच्छी तरसियां समझे यह 10 ओम के परति रोध में 0.5 एंपेर की धारा प्रभावित हो रही है तो इस परति प्रभावित होती है तो विदूत आवेस कितना होगा तो विदूत आवेस वराबर क्या हो जाएगा दोस्तों विदूत आवेस हमें निकालना है तो अब यहां देखिए इसको कटाएंगे नीचे 10 आ जाएगा 10 आ जाएगा 10 से यह 10 कट जाएगा आर्चों का 48, 48 गुना 5 करेंगे जब 48 गुना 5 हम करेंगे दोस्तों 48 गुना 5 तो 240 आ जाएगा यानि इसका राइट अंसर यह नमर हो जाएगा 240 एक विदूत गेज़ेट द्वारा 10 मिनट में 0.6 एंपियर की धारा खीची जाती है पड़िपत के मात्यों से प्रमावित होने वाले विदूत आब इसकी मात्रा ग्यात किजिए दिया है दोस्तों समय कितना है 10 मिनट इसको सकिंद करेंगे 60 सकिंद आ जाएगा विदूत ध जब इसको मल्टिप्लाइगर ने नीचे 10 आ जाएगा यह से यह कर जाएगा 60-6 करना चाचा के 36-360 यानी दोस्तों सी नमर इसका राइट अंसर होगा 360 0.9 एंपियर की धारा दो मिनट के लिए विदूत बल्व में या के एक फिलामेंट दोड़ा प्राप्त होती है तो सर्कीट के माधियम से बहने वाला आवेस क्या होगा तो आपको पता ही है क्यो बराबर क्या होता आई एंटो टी होता है और आई का भेलो दिया है 0.9 एंप के लिए 0.5 एंपियर की विदूत धारा प्रभावित होती है तो उस अतार में से प्रभावित होने वाला विदूत आवेस कितना होगा तो बहुत नहीं अच्छा कोशन है ती दिया दिया दोस्तों पांच मिनट तो सकेंड में चेंड करेंगे तो 300 सकेंड हो जाएगा एंप प्रभावित से दुसरे बिदू तक दो कूलाम का आवेस प्रभावित होता है यूर्मी दो बिन्दू मुडिय दे दिया है दो एह 10 जूल आ जाएगा या ऑप्सन नुमर यह इसका सही हो जाएगा नेक्स्ट विदूत बल्व के एक फिलामेंट दोड़ा आठ मिनट में 0.75 एंपियर की धारा कीछी जाती है धारा के माध्यम से प्रभावित होने वाले विदूत आवेस की मात्रा क्या होगी तो समय दिया है आठ मिनट तो इसको सकेंड में चिन करेंगे 60 से मल्टिप्लाय करे दोस्तो कितना 0.75 से तो आ जागा 360 कुलम इसका आंसर हो जाएगा नेक्स्ट 14 वोल्ट के विदूत वाले दो बिंदों के बीच पांच कुलम के आवेस को अस्थंत्रीत करने में किया गया कारी कितना होगा तो विदूत दिया है 14 वोल्ट और विदूत आवेस दिया है दोस् पांच कुलम के आवेस को प्रभावित करने में किया गया काम कितना होगा सेम उसी तरह बनाना है दोस्तों वर्क ब्राबर क्यू इंटू भी हो जाएगा क्यू है दोस्तों 15 अभी है पांच मल्टिप्लाइक करने तो क्या हो जाएगा 15 पच्छे 75 पच्छे 75 जूल हो विदुद बल्ब के एक फिलामेंट में 10 मिनट में 0.75 MPR की विदुद धारा प्रभावित होती है तो धारा में धारा के माध्यम से प्रभावित होने वाले विदुद आवेस की मात्रा क्या होगा सेम 10 मिनट है तो 10 गुना 60 कर देंगे दोस्तों तो हो जाएगा 600 600 को को प्लाय करना है तो 450 कूलम आ जाएगा क्योंकि आई बराबर आवेस वचे समय होता है दोस्तों आई बराबर आवेस वचे समय तो Q बराबर हो जाएगा I into T हो जाएगा नेक से 10 वल्ट के विवांतर वाले दो बिंदों पर 5 कूलम के चार्ज को अस्थामतित करने में कितना काल करना पड़ता है तो काल बराबर होता है विवांतर गुणा आवेस यानिated बर बराबर हो जाएगा विवांतर विवांतर कितना दिया गया है 10 और आवेस 15 10 वचे 50 इसक करेंगे दोस्तों जब मुल्टिप्लाइब तो 144 हो जाएगा एक सो असी को 0.8 एंपेर से मुल्टिप्लाइब करना होगा एक सो च्वालिस हो जाएगा दोस्तों नेक्स्ट पर चेंपियर की एक धारा 10 मिनट के लिए एक फिलामेंट दोबारा ली जाती है सर्कुत के मात्रा क् दोस्तों 10 मिनट 10 गुना साट करेंगे दोस्तों तो 600 गुना पमच करना है तो पुझागा तीन हजार इसकर आइटन से लोगा ऑप्सन नमर यह भीषम्पा वाले दो विन्टों के बेच से चार कुलम के चार्ज को प्रभाव इत करने में केतना काम किया जाएगा तो काम निकलना be बीषम्पा यहां निकलना विए वन्तर बिन्दों पर टीन कोलम के आवेस को स्थम्पारिकन करने में कितना कारी poem तो आपको पता हिसे 15 फाइस कारे सर खालो आज़ाया है और तोड tiene सरों कि इस प्रहम की प्रेश हट में प्रेस याया कारिव याद कीशहरों थे दौद हीचशना कुल्फी नएकंच्ण और उसको प्रक्रिशिंच हाई और चार्इस प्रेसित और करना है जो मिल्टिप्लाइ करेंगे तो 20 जूल इसका राइट आंसर हो जाएगा विदुत पल्व के एक फिला मेंट द्वारा एक मिनाट में 0.75 एंपियर की धारा ली जाती धारा के माध्यम से प्रवाईत होने वाले विदुत आवेस की मात्रा किया होगा मल्टिप्लाइ करन क्यक्स तो तो 65 जूलिस का राइट आंसर हो जाएगा और क्या होता है विदुत पखाग बल का मान विदुत बबार का मान क्या होता दूस्तों ओमेगा बराबर होता दोस्तों कि मतलब से यादर की होता है और यह फिल्यक्स विदूत बाहग बाल को डिनूट किया जाता है उससे विज्यानिक ने दो आवेसित कर्णों के बीच आकर्षन परतिकर्षन के बल को नियंतित करने वाला नियम दिया था चाल्स कुलम ने दिया था चाल्स कूलम ने भूत की का नियम बताता है कि जब दो विदूत आवेसों के बिच दूरी दोगोनी हो जाती है तो उनके बिच बल उनके पुर्व मान से एक चोथाई तक कम हो जाता है यह कूलम का नियम बताता है कूलम का नियम किसी आवेस का विदूत छेतर बल दूरी के व पाती होती दोस्तों ये कूलम का नियम कहता है विदूत परिपत ये इलेक्ट्रिक सर्कीट के बारे में आप हम लोग पढ़ेंगे वोल्टेज को इस्तिर रखते हुए यदि अधिक लेंपों को एक स्रेनी परिपत में जोड़ा जाता है तो परिपत में कुल धारा घट जाती स्रेक्ट कुल और किया होगा घट सृबीरत ने नहीं करते हुए विधूत ऑर बंदेट ऐसे घरों में बेजली संचारित करते हैं उसे कोटिंग होती है पुलिविनायल कलॉड़ाइट के पुलिविने नेस्की प्लीड है पीविसी की किश्चोप वल्ड़ता नियम अनुसार किसी भी समपुडित पास में सरी I, R यानि I हो गया धारा और R हो गया परतिरोधकता तथा EMF का विजिये योग हमेशा होगा दोस्तों सुने ये किश्चोप के वल्ड़ता की नियम अनुसार सुनी होगा एक digital परियोग में counter का counter परियोग होता है dash जो count करता है बहुत सारे clock प्लस को जो की निवेस परियोग पर दिया जाता है counter का परियोग dash एक basic में किया जाता है register flip flop में किया जाता है विजुद परियोग में बेटरी का उपियोग किया जाता है विभांतर उत्पन करने हैं तो परिपत का एक क्रियासिल घटक क्या ट्रंजिस्टर है परिपत का दोस्तों एसी परिपत में आम तोर पर सक्ती हानी होती है केबल परतिरोध नेक्स्ट वीट एस्टोंड परिपत का उप्योग मापन से किया जाता है परतिरोध उध मानों को मापने के लिए वीट एस्टोंड परिपत का अधिक हो तो अतितापन होकर आग लग सकती है इसे कहा जाता है तो यहाद कि अधी भारन कहा जाता है अधी भारन पडिपत में विदूत प्रभवित होने का केवल एक मार्ग होता है दोस्तों स्रेनी होता है क्या होता है स्रेनी नेक्स्ट उपकरण पडिपत में विदूत धारा का पता लगाया जाता है गेलवेनो मीटर के दोड़ा गेलवेनो मीटर एक विदूत पडिपत आरेक में सेल के चिल में एक लंबी और एक चोटी रेखा होती है लंब़ी रहखा टरमिनल को दर सांती है धनात्मक धनात्मक यदि कई बलव एक परिपत है समनंतर कड़में जुरे हुए हुए में अरु एक बालव फ्यूज हो जाता है तो अनि बopoly के साथ होता है और सभी बलव जलते हैं सभी बलव दोस्तों जलते हैं अद पूछा जाते हैं इसको समझी नीचे दिये के परिपात में 6 ओम परतिरोध में प्रभावित धारा क्या होगा बताइए दोस्तों इस टाप में बहुत ही इंपोर्टेंट होता है क्या होगा इसका राइट अंसर हम वेट करते दोस्तों देके कुछ रहीं इसको सिफ हमें क्या करना होगा दोस्तों 6 ओम के बारे मं ऊचा जारा है छ distintos इसको जोड़ना होगा दोस्तों देहिए कैसी फिनलोग जोड़ते हैं धी बिटेन सान नोड़ी एपर ये जो नोड़े हैं हो गया यहां यह कैसे आ इंहलों दोस्तों यह पर दोस्तों है यह 1 luckily ह मंहदि الف。 उनुच दोस्तों द्या उम के पर त일ों में धारा का माना यहां यहां 10 है। र preachers दान करना पड़ेगा इस दो मेद धारा का मान दिया nya तो अलिएंग यहां से किये दोस्तों हम तब क्या हो जाएगा इसको जब solution हम लोग करेंगे भी ब्राब हो जाएगा 40 बटे 9 आ जाएगा अता 6 उन्में प्रभावी तो विदुधारा मतलब आई ब्राबर क्या होता है भी ब्राबर भी ब्रटे आर होता है भी कमान 40 था आर था दोस्तों कितन से समंद्करने वाले नियम को कहतें क्या जूल की का नियम कहते है जूल का नियम यदि एक तार के मादियां से क्षा प्रभावित होने वाले विदुद धारा को किई और एक प्रभावीत होने वाले की संख्याँ को खिके मादने मेर्शें धार्वा겁 होता है तक इसलित और होता है यह दिक भीजलन अधारीत होता है धारा के उसमें प्रवा पड़ा के उसमें प्रभापर बिदुत धारा का सुत्र आई बराबभर क्या होगा दोस्तों डैस बटे समय होता है तो लुधा परभाभर क्या है स्ठैप से यदि एक बडिपत में किसी बिन्दू से एक सकेंड में 20 कुलम आवेस गुजरता है तो उसमें प्रभवावित धारा का मान क्या होगा सिंपल सी आई बराबर QyT होता है और Q का मान दिया गया कितना 20 और एक उहां दिया गया T का मान तो क्या हो गया 20 A इसका राइट आंसर हो जागा बस QyT होता है इतना टो फ्रमला था पता तुम बन जाता किसी इलेक्टिक हीटर द्वाड़ा स्त्रोथ से 4 A की विद्धारा प्राप्त करने पर उसके सिरों के मद विवांतर 60 V होता है भी बराबर IR, भी का वेल्यू साठ था, आई का वेल्यू चार था, आर हमें निकलना है बस 15 Ohm हो जागा 15 Ohm यदि इलेक्टिक हीटर पर भीवांतर बढ़ा कर 177.5 बोल्ट कर दिया जाए तो विद्धु धारा बराबर भी बटे आर होता है क्यों का वेल्यू दिया है दोसतों तिन्सों कुलम 300 कुलम दिया है क्यों का वेल्यू आई हमें निकलना है Q बढ़ाबॉ इंटु ठी रोता है यहां और किया पर किया होगा तो इसको अगर मों निकालेंगे तो इन्टू इन्टू बेर हो जाएगा यहाद रखेगा यह विद्धुत प्रवाग के ओर समेठी दिया गया हो तो विद्धुत धारा मतलों क्या हो जाएगा बहुत अच्छा ही है कि आई मतलब आयग्यात करने का सुधर क्या होगा आई क्यू ब्राबर आई individual या नमर इसका विचवांतर होता है जब यह श्रोट से 4 एम्पेर की धारा प्राप्त करता है यदि हो जाता है तो यह प्राप्त की जाने तब दोस्तों हम लोग जानते हैं विदू धारा ब्राबर क्या होता है भीवट्टे आरो ता भीका वेलू दिया है दोसे को सब्सक्राइब पांच और डिवाइड देने लिए ग्यार दोसले पांच एंपर आजाएगा अजर क्वाइल का परदिरोध एक्साओम है तो 220 वॉल्ट स्रोध से electric हीटर क्वाइल कितनी धारा प्रभावुत करेगी तो यहाद कि परतिरोध आर दिया है एक्साओम विभांतर दिया है 220 और धारा हमें निकलना है आई बराबर होता है भीवट्य आर भी का वेलू 220 है आर का वेलू 100 है जब इसको करेंगे तो दोस्तो आ जाएगा कि तो 2.20 2.20 एंपियर हो जागा यही अंसर है 2.2 नेक्स्ट जब बिजली के एक हीटर सुरुप से बी का वेलू 60 है आई का वेलू 4 एंपियर है तो क्या हो जागा 60 बटे 60 बटे आई का चार तो हो जागा 15 60 बटे 15 ओम हो जागा यह आप वोल्ट एत्रा दिया गया 157 तो 155 को 15 सदी भाहर देंगे तो 10 नलाव 5 एंपियर हो जागा सब्सक्राइब के आई बड़ाबर भी बटे आड़ होता है दो पर्ति रोद दक 10 ओम और अनिये 20 ओम असरे खला में साथ वोल्ट बेटरी से जुरे होए है सर्कीर में वितुद धरा डैस होगी तो यादखेगा तो लिए पर्ति रोद क्या होगा सब्सक्राइब किसी स्वर्च से चार एंपियर की धारा मतलब प्रभावित होती है तो उसका विभांतर बढ़ कर 65 वोल्ट हो जाता है तो विदुद धारा कितनी होगी विदुद धारा कितनी होगी याणि आइँ हमें निकलना है दोस्तों तो भी बरावर आईरोत हैacon आई निकलना ओंए जुद दोल्टों8 गोए नीच्ट निकलना होगा थो आड़्पोट वाले जनेरेटर को 1100 वार्ट की पर वाली मोटर से जोड़ने पर प्राप्त होनेवाली भी तो धारा की गन्मा किजिए पी ब्राबर 1100 वार्ट भी ब्राबर 220 भी वोल्ट है तो आइब रभ़ भी पी भी होगा पी का बेलु दिया है 1200 थो आइब राबर 5 एंप होता है भी बराबर आई आर तो आई बराबर भी बटे आर भी का विल्यू दिया है 220 और आर का विल्यू बार तो जिरो पुएंट वान एट एंप्यर हो जाए इसका राइट आंसर दस ओम परतिरोधक पर जब 140 वोईट का विभांतर अनुपरियोगत होता है तो इससे होकर प् हो जाए इसका राइट आंसर किसी पीर के माधियन से कितनी विदुधारा प्रवाइट होगी यदि यहां किसी 12 वोल्ट वाली वेट्री के टर्मिनल यानि दोस्तों यहां दिया है देखिए कितना एक लाग ओम परति रोध पर चुत दिये तब क्या होगा भी बढ़ाबर आ कोईल का परति रोध 750 ओम है तो 220 वोल्ट से इलेक्ट्रिक हीटर कोईल में कितनी धारा प्रभावित होगी भी बढ़ाबर आई आर होता है आई बढ़ाब भी बढ़ाब भी बढ़ाब आर होगा भी का बेलुदिया 220 और आर का बेलुदिया 750 इसको अगर करेंगे 200 0.29 हो जा परत्ति रोध का मान सुन होगा ताव यदि भी बाइगा मान एक नियां तंग है तो इसे इक आचाहिए पढ़ें चालक पड़ाद होता है और तिरोध मान सुन होगा ताब यदि भीवाय आई का मान एक नियांतंक है तो इसे कहा जाता है परतिरोध कहा जाता है किसी विदु सर्किट के दो बिंदों के मद्धी एक एक आई अब इसके अस्थंत्रन में हुआ कारी कहलाता है विभांतर कहलाता है क्या कहलता है विभांतर ओम चालक क्या है सिल्वर सिल् एक विदूत रोधी नहीं है नाइक्रोन दोस्तों नहीं है विदूत रोधी एक विदूत का चालक नहीं है ये वो नाइट विदूत का चालक नहीं होता है ठीक आप्शन के नुसार है पांच ओम परतिरोध वाले एक पड़ी पत्व में यदि धारा में विदूत रोधी होती गर्फ, जिसको एट्रो मिक नमर 28 होता है डेस के अलावा वोदातों विदूत का कुछालग होती है ग्रेव हाइट एक इंसुलेटर नहीं है मरकरी यानि पारा नहीं है दोस्तों पारा के अट्रो मिक नमर 80 होता है जिसको एत्जी कते मरकरी ऑँ म के नियम के अनुसार का थंसत क्या है तो किसी तार में प्रभावित होने वाली विदुध्धरा की मात्रा, तार के सिरों के मध्य विभांतर के सनुपाती होती है। डेस काता है कि किसी संधारित के माध्यम से बहने वाली धारा के साथ उसके विभांतर का अनुपात एक इस्तरंग होता है बसरते कि उसकी भूतिक रासियां जैसे तापमन इत्याद इस्ति रहते हैं ओमकानियम ओमकानियम घोल बिजली का चालक नहीं है तो गुलकोच घोल बि नहीं कि एक चालक कंडेक्टर में संभावित अंतर वर्तमान प्रभावव के बीच समद्दों का नियम नेक्ष औमका नियम ड्यास और ड्यास के बिच समन्द का वर्नन करता है विभांतर और विदुधारा के बिच कि समन्द याद रखिएगा किसी धात्विक तार में से प्रभावित होने वाली धारा और उसके सीरों में विवंतर के बिच समद बताता है ओम का नियां बताता है अब निमर्कल देखे रिक्त अस्थानों में से सबसे उप्यूक्त विकल्प क्या होगा बढ़िए अठाड़े वोल्टेज बढ़ावर डि ही फ्रमुला यहां लगा है भी ब्रावर आया भी का अठाड़े दिया आई आई का स्थाप्रम्प रखेंगे तब अठाड़े हो जाएगा दोस्तों ठीक है यहां पर आवेस दे दिया है थी कुलंब और कार दिया है 72 जूल विवंतर हमें निकालना है तो कार कितमा दिया है 72 आवेस दिया तीन 24 हो जागा इसका राइट अंसर दोस्तों यह नमर इसका राइट अंसर हो जाएगा 24 वल्ट नेक्स बावर नमर कोसन देखिए क्या है बावर नमर कोसन का यदि धाड़ा 10 एंपियर और परतिरोज 50 ओम हो तो 50 ओम हो तो विवंतर ग्याद करें विवंतर क बताई क्या होगा देखिए क्या होगा विदुत धाडिया आई दिया दस इंपियर परतिरोज दे दिया यह 250 ओम हमें अई भी निकालना है ब्री बराबर आई वह ता है अई का भीली दस था आर का भीलू 50 अप्चास मल्टिप्लाइ कर दिया दोस्तों 500 वोल्ट आ जाएगा इसका राइट आंसर प्रतिरोध यानि रेसिस्टेंस के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे देखे क्या है यदि एक सर्कीट का प्रतिरोध दोगों ना किया जाता है तो वोल्टेज को समवान रखने के लिए सर्कीट में प्रभावित विद्धारा क्या होगा आधी घट चा आँ कँ को दिए नामपातित होता है कि एक घातों के चालका पर्तिरोध उसकी लंबाई के सवन पाति होता होता है अंगर किसी चाला का प्रतिरोध कर दिया जाısı तो इसका उसमें प्रभाव हो जाएगा आधा हो जब कई अपर्तिरोध जोड़ा जाते है तो उनका स्थ पर्तिरोध उनमें से नियूंता माच्छ गasm 바 दोस्तों धाड़ा वोल्टेज धाड़ा हो जाएगा यानि आर बराबर भीवाय आई होता है एक कंडुक्टर का पर्तिरों वितकर्णुपाती होती है अनुप्रस भागा छित्पल का वितकर्णुपाती होती है विदुत्रोधियों की पर्तिरोधक्ता होती है 10 to the power 12 ohm से 10 to the power 17 ohm मीटर तक 10 to the power 12 ohm से 10 to the power 17 ohm मीटर तक किसी समण अंतर परिपत में यदि किसी खरावी के कारण एक विदुत्य उपकरन कारिकरना बान कर दे तो सभी तनिये विदुत्रोधियों उपकरन समानी रूप से कारिक करते रहेंगे जब दो पर्तिरोधकों को पासल उपक्रम म इन पे एक दो बल्वों में से एक दूसरे की तुल्ला में अधिक चमकता है बल्व का पर्तिरोध उच है ı दो प्रतिरोधकों में समान में जुले है तो वे एवो नाइट एवो नाइट नेक्स्ट जब दो प्रतिरोध हों R1 वो R2 को स्रेनी में जोरा जाता है तो उनका तोली प्रतिरोध होगा R1 प्लस R2 दोनों को जोर देंगे एक सुचालक और प्रतिरोध को पर्तिकूल रूप से प्रभावित करेगा अनुप्रस्त भागा छेद पर तार के प्रतिरोध पर प्रभाव डालता है प्रतिरोध को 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 प्र कि अनुप्राश तक काट केταपल के वितक्रणुपाती होती है याद रखिएगा यदि पर्तिरोध बढ़ता है तो वितक्रणुपाती है इसके वितक्रणुपाती होती है पर्तिरोध करो नहूं कि अमीटर की रेडिंग प्रभावित होती है या आधी रह जाती आधी निपदार्त में परतियक उची परतिरोध होती है क्या विद्धुतिरोध होती है जब दो या दो से आधिक परतिरोध को एक दूसरे के साथ करम बार जोड़ा जाता है तो वे जुरे होते हैं स्रेनी करम में दोस्तों जुरे होते हैं स्रेनी करम में अब इसको समझें दोस्तों एक ओम क्या है ओम एक को चार परतेरोद सरैनीं करम में जुरे हुए हैं, बस सरै Siri करम में इस तरह होगा समंतर करम है तो बटे कर घे करते दोश्ट जाए लहादा क्या क्यों होता उताइ?, आइक होता है, अगर प्रमुला आंगे हो पता है, तो बिल्कुल बन जाएगा», इसको दो बार करना पड़ेगा, आइ निकालेंगे तो ब्यटे हो क्या क्या जाएगा इसको अगर हम निकालेंगे तो यानि दो आई ऐ अंसर हो जाएगा नेक्स्ट छपनेमर देखें जब तार के लंबाय दोगों नहीं कि जाती तो तो एमिटर के रेडिंग पर रेडिंग डैस कम हो जाती है, क्या कम हो जाती है, बहुत ही अच्छा कोश्चन है दोस्तों, इसका तो डायेट आपको ऐसे याद रखना पड़ेगा, मतलब आधी हो जाती, दोगो नहीं करेंगे तो आधी हो जाएगे, कैसे तो यहां थोरा से द टू आर हो जाएगा दोस्तों, इसको अगर हम लोग निकालेंगे, आई बराब वन बै टू भी बै आर हो जाएगा, याद रखिएगा, नेक्स्ट है, संतावर नमर देखिए, नो ओम परतिरोद वाली तार को दोगुना कर दिया जाता है, तो तार के नए परतिरोद की गन् कर देखिए, टो यहां हो जाएगा, पर हो जाएगा, यान ञाड हो जाएगा, कि ठीन परतिरोद अलस्तों, नेक्स दह्या तेन परतिरोद अलधक, पल फिस Local, Winds, 4 Над ईत्वाली में जूड़े जाते तो dalent Сलना का जयाहएगा, चो पहनखिए, बॉस्त अलार हो जाहएगा, छ अंतरकर में दिवायट करके जूटेगा नेक्स्ट बारे ओंपर तीरोध वाले तार को दुगुना कर दिया जाता है तो तार के नए प्रतिरोध की गना करें दुगुना कर कर देंगे तार के तीरदीा दोस्तों कि इसका कर देंगे इसको करेंगे इसवक्राइब कर दिया जाती है तो तार के यहां पर तीरोद की गता किजिए तो देखे किया सिन ale समिक्राइब में तो देखे समिक्राइब 35 हो ता यह इक चार वाजाएब व्र में तो तार की सब्सक्राइब 6000 वार्थ सब्सक्राइब दो धशल सब्सक्राइब प्रतिरोद का मान ग्याद कीजिए वह होगा दोस्तों प्रतिरोद समंतर करम में एक तरस है दोस्तों परतिरोद प्रतिरोद गैज़ी शरीनिक्रम में तो जूट जाएगा चार और आठ आरटाली सोल में हो जाएगा एक सरकीट का प्रिणामी परतिरोद क्या होगा जिसमें परतियक स्रिंखला में 25 ओम के 3 परतिरोदक होगे बिल्कुल जुटेगा दोस्तों और क्या तो आर वन भी दिया है 25 आर टो भी 25 आर थरी भी 25 सभी को जो दिये 35 करके 25 हो जाएगा स्रिंगर में इसी तरह होता है एक सु परतिरोध, लागु किया जाता है तो और कोश्क होता है नेक्स्टी के दो परतिरोध को परतिरोध को समंघ्र क्नमें एक दूसरे चोडा जोड़ा जाता है फिर इसे समायोजन को 10 ओम के पर्तिरोद से जोड़ा जाता है उनका समतुलि पर्तिरोद क्या होगा समद्र करम है तो बिल्कूल जोड़ दिजिए और क्या बट्टे करते जोड़ दिजिए वन और बै हार यह 20 बैस लिए तो 20 हुआ उपर हो गया दोस्तों दो बटेए एक वोटे दास फोगे एक वोटे दास एक वटेए अल ब्राबर एक वटेए दस यानि रवर दस ओम हो जाएगा अश्यका ऑफ और अचे तुल्य पर्तिोरोध भी बोलगा है दयस एक सिंपल से वात है विनम्र多 इसके विवाट है नेक्स्ट दस औंके दो समन प्रति रोद दो समन तक है और यह संयोजन के के समकच प्रति रोद से जोड़ा जाता है तो सेम सत्व तरह कुछ नहीं करना है दोस्तों सें तो लोग उसी तरह करेंगे वन वाना आड़ और क्रेंगे तो दोनों को जूर दूधिये एक वोटे दास पलस एक बॉटे दास एक गाले था उसको निकाल लेंगा था दूस्तों ना इये पांच नब रस किया यहां किया गया है देखिए यहां 1 by r equal to the 2 by 10 plus 1 by 5 करेंगे दोस्तों जब इसको हम लोग करेंगे तो यह लेंगे 10 होगा 10 यह हो जागा दूस्तों कितना 2 a plus जागा 2 4 बटे 10 यह कितना हो गया दोस्तों 2 बटे 10 दो बटे 10 हो गया 2 बटे 10 यह बटे 5 हो गया तो आर का value 5 आजएगा जब 5 आजएगा तो आर वन 5 हो जाएगा आर टूद बोला जारे 10 तो जो इसको जोड़ेंगे तो 15 हो जएगा दोस्तों डिफिकल्ट नहीं है बहुत ही आसान है नेक्ट बिदुत पड़िपत में विदुत सक्टी को नियुपीत नहीं करता IRS करदस्वों नहीं करता आप्षन के अनुसा नेक्ष्ट उस्मा के जूले नियां के अनुसा सर्किट में उत्पान उस्मा कोछे कारकों प्रनिर्फर करती है और इसमें आरुपित किया जा सकता है धारा चाला का परतिरोध और इसमें धारा के प्रभावित होने की समय अब धी याद रखेगा विदू सक्तिम आपने के एकाईयों के संदर में अकत्थन सही नहीं है तो एक किलो वाट एक किलो वाट दस हजार वाट के बराबर है ये बिल्कुल गलत है एक किलो वाट एक हजार वाट के बराबर होगा न नेक्स विदूत बल्वपा परतिरोध विदूत की रेटिंग एक सो वाट का मतलब क्या है तो बहालों परती सक्रंद एक सो जूल विदुत उर्जा व्या करता है दोससरे, इसका मतलब यह है, विदुत उर्जा की वानेची की काई क्या, किलो वाट घंटा, किलो वाट घंटा, स्रोत परति रोदार परति रोधक में एक कर्यंट आही बनाया रखता है, यदि परति र गंटा में किलोवाट गंटां व्यक्त किया जाता है नेग्स्ट विदुत कारी की दर अत्वा विदुत ओर्जा वेक करने की सक्ति कहा जाता है अब एख्टर नमर कोशन है एक विदुत उपकरण एक सकेंड में 1000 जूल और जा की खपत करता है यदि एक घंट चलता है तो इसकी द्वारा खपत की गई बीजली की मात्रा क्या होगी तो याद रखेगा बहुत नहीं अच्छा को सने एक किलो वार्ट घंटा यानि इसका राइट अंसर हो जागा दोस्तो अप्सर नंबर डी में दिया गिया है यह एक एक आई बिजली की खपत करेगा अर्थात एक किलो वार्ट घंटा विदुत की याद रखेगा यहाँ उसी टार से समझाया गे एक वार्ट घंटा बराबर 3600 गहंटा होता है इसी को वह लोग 3.6 इंटर 10.6 जूल काते हैं और एक एक आई बिजली की खपत की मातरा एक किलो वार्ट घंटा ही होता है दोस्तों नेक्स्ट एक 108 का एक इलाक्टिक बल्ब परती दिन 8 घंटे तक उप्योग किया जाता है तो बल्ब द्वारे एक सता में 10 उनिट उर्जाग खपतोगी सभी समी को मल्टिप्लाइ कर देनी है और कुछ नहीं 100 मल्टिप्लाइ 8 घंटा मल्टिप्लाइ कितनी 7 बटे हो इतना करेंगा दोस्तों इस ही में आ जाएगा इसका राइट आंसर तो 2-0 से 2-0 यह कंप्लीट हो जाएगा 8-56 हो जाएगा यानि 5.6 यूनिट इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 20 नमड एक मां में 250 उर्जाग का उप्योग करती है कितनी उर्चा का उप्योग जू करा देंगे तो बिल्कुल आ जाएगा धाइसो यानि 250 इंटू 3.6 इंटू 3.6 को मुल्टिप्लै करेंगे तो यह आ जाएगा दोस्तों 9 इंटू 10 इंटू 10 इपावर 8 जूल आ जाएगा जाएगा जब हम लोग मुल्टिप्लै कर वाएंगे तव साट वाट का एक बिदू बल्ब परति दिन 6 घंटा इस्तेमाल होती है तो बल्ब द्वारे एक दिन में पढ़िएगा यूनिट क्या होगी सिप मुल्टिप्लै करना है और एक हजास से डिवाइड देनी है दोस्तों और कुछ नहीं यहां उसी टाप से क्या गया इसको देख लेते हैं विदूत बल् परति दिन 10 घंटे के लिए दो यूनिट इसका राइट आंसर हो जाएगा बस नेक्स्ट दोसो बाट का एक इलाक्टिक बल्ब परति दिन 5 घंटे के लिए उप्योग किया जाता है तो बल्ब द्वारा एक सब्ते में उपभोग की गई उर्जा क्या होगी एक सब्ता में एक सब्ता मतलब 7 दिन सभी को मल्टिप्लाइ करा दीजिए 200 इंटु 5 घंटे इंटु 7 एक हजार से बाग देना होगा 7000 बटे 1000 मतलब हो जाएगा 7 यूनिट इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है 750 वार्ट की एक विदुतिय वासिं मसीन का उप्यो चार घंटे पर दिन के लिए किया जाता है तो एक दिन में मसीन द्वारा उप्योग की गई उर्जा क्या होगी तो सक्ति P बड़ाब हो जाएगा 750 वार्ट समय T बड़ाब हो जाएगा 4 घंटे तो एक दिन में वेक की गई उर्जा क्या होगी यूनिट में देखिए यूनिट वाट देके वाट इन्टू घंटा इन्टू समय 750 इन्टू चार गुना एक करेंगे तो साथ यूनिट आ जाएगा दोस्तों सिंपल से सभी को मल्टिप्लाइ करवाना है एक हजार से डिवाइड देनी है और कुछ नहीं है उसी टाइप से ये भी कोर्शन है किसी विदूद पड़िपात सर्कीट में एक घंटे के लिए एक किलो वाट सक्टी का उपड़ियोग करने पर विदूद उर्जा की खपत्य की मात्रा एक किलो वाट घंटा होती है तो इसे जूल में दरसा है जूल में दरसने के लिए बस उसी तरह करना है दोस्तों 1 किलो वाट घंटा बढ़ एक खंटा होता है यानि 1 किलो वाट बढ़ एक हजार वाट होता है और एक घंटे बढ़ चाती सो सकेन होता है इसको निकालेंगा दोसो 3.6 इनटे बढ़ फावर 6 जूल आ जाएगा याद र यानि देखिये क्या है एक सो एक सो इन्टु फाइप फाइप है इन्टु थी बटे कितने हो जाएक एक हजार जब सब्दीन तीन घंटे चलाया जाता है तो इसके द्वारा तीस दिनों में उपभुक्त कूल उर्जा क्या होगा किलोवाट घंटा में सभी को सिर्फ मल्टिप्लाइ करना 1000 से डिवायर देंगे 90 किलोवाट घंटा हो जाएगा दोस्तों 120 वाट के एक विद्धुत लेंप का परती दिन 8 घंटे उपयोग किया जाता है एक ही कोशन बार बार आ रहा है लेंप दोबार एक दिन परियुत की गई उर्जा के यूनिट्स क्या होगी सभी को मल्टिप्लाइ कीजिए 1000 से डिवायर देजिए सभी को मल्टिप्लाइ करके 1000 से डिवायर देंगे 2960 वटे 1000 आजाएगा यानि 0.96 यूनिट्स आजाएगा असान है नेक्स एक पडिवार ने एक महिने में 321 आई उर्जा का उप्योग किया ठीक है यह उर्जा जूल में कितनी होगी जूल में कितनी होगी दोस्तों तो 3.6 इंटु 10 to the power 6 से मल्टिप्लाइ करवा देजिए और कुछ नहीं मतलब उप्योग की गई उर्जा क्या होगी 5 घंटे में सिम उसी तरह सब को मल्टिप्लाइ कीजिए सब को मल्टिप्लाइ करेंगे एक हजासर डिभाइड देंगे 40 वटे 10 यानि 4 यूनिट आ जाएगा 308 के एक एलेक्टिक पंखे का परती दिन 8 घंटे तक उप्योग किया जाता है तो एक दिन में उस पंखे द्वारा पर्यूत उर्जा की मात्रा डेस होगी देखिए तो विए वी विद्धूत उर्जा ब्राबर हो जाएगा वल्ट इंटु एंपियर इंटु घंटे 2.4 यूनिट्स वाजाएगा 2.4 यूनिट्स एक सो वाट के एक एलेक्टिक बल्ब का पर्योग परती दिन 8 घंटे के लिए किया जाता है तो एक दिन में बल्ब द्वारा पर्यूत की जाने वाली उर्जा क्या होगी एक ही कोस्न बार बार आ रहा है दो सभी को मल्टिप्ला आई भी हो गया विभांतर आई हो गया दोस्तों क्या या आई हो गया धारा एक तरह से 0.6 यहां इंपियर दिया गया है 240 से गुना 0.6 करें तो 144 वाट आ जाएगा मसिन द्वारा निरंतर विदुत्व परदान किये जाने पर एक वस्तु सीधी देखा में आगे बढ़ती है तो वस्तु द्वारा समय टी में पार की गई दूडी डैस के अनुपातिक होगी किसके अनुपातिक होगी सक्ती बराबर कार बटे समी होता दोस्तों डेवलू बा बराबो होगे S by T square हो जागा दोस्तों यहां दखेगा S by T हो जा क्योंकि S यहां दूरी है अतुरन बराबर मेटर परती सकेने स्क्र होता है न दोस्तों तो वही हो गया S by T square हो गया समीकरन एक में A का मान रखेंगे इसका मान रखेंगे इसमें तब क्या होगा जब इसमें यहां पर जब इसको मान जब रखा गया तब यह S बराबर हो जाए अंडरोट P by M T q by T power 3 by 2 हो जाएगा दोस्तों इसका राइट अंसर यानि इसका राइट अंसर हो जाएगा T power 3 by 2 पर फाबर 30 by 2 लेक्स्ट है 2150 वाट के एक इलेक्टिक आ कारण को प्रते दिन 3 घंटे तक पर at 10 दिन में उस इलेक्टिक आरण दुआर्ट परणिगत उर्जा की मातरा are to unit होगी कितना यूनित होगी दिया गया पीबरूब 2050 वाट और टाम भी दिया तो परती दिन आयरं द्वारा उप्योग की गए विदूत उर्जा क्या होगा बारा सो पचास इंटू थ्री इंटू आई हो जाए यहांने सेती सो पचास वार्ट घंटा हो जाएगा एक यूनिट बराबर एक किलो वार्ट घंटा है तो बर्व द्वारा लिया गया समय क्या होगा तो फ or analogy पταहिये एक फजार जूद दिया है सपी बरावा इंया तो सक्टी बरावा और आ हसलिए उल्जा भी दे होता है यहां सक्राइट निकल जायगा जाएगा तो इसका रायट आनसर तो यहां च6 फंसे प्रभाइत होने वाली धारा आई दिया दिया है तो सक्ति पी इक्वाल टू दिया है तो आजाए प्रमूला नहीं पता है तो बिल्कुल बन जाएगा अगर भर्मूला नहीं पता है तो थोड़ा दिक्कत आएगा दोस्तों नेक्स्ट एक विशिष्ट घड़ की एक माह में उर्जा खपत नाइन इंटू टू टू पावर एट जूल है तो इतना हो जाएगा तो इतना जूल तो इतना सशिप मल्टिप्लाय करेंगे यानि नाइन इंटू टू दे दे देंगे यह 3.6 इंटू बावर 6 से जब डिभाड देंगे तो यह पावर है उपर में जाएगा तो घट जाएगा यानि दो हो जाएगा 250 एक आई हो जाएगा 250 यूनिट्स हो जाएगा एक विदूत बल्ब 220 वोल्ट जेनरेटर से जुरा है तो इसके माध्यान से उत्पंधारा 0.50 एमपिएर हैं तो बल्ब कितने पावर का है? इसको निकालेंगे तो इसके मात्र कितना हो जाएगा? 110 जूल पर टिस सेकेंड यानि 110 वाट आ जाएगा यदि 10 Ohm के एक परतिरोध में 1.5 Ampere के विदोधा धारा बनी हो रती है, तो एक मिनिट में इसका से तो उर्जा की मातरक इतनी होगी, तो IE 1.5 Ampere है, R 10 Ohm है, दोस्तो T भी दे दिया है, एक मिनिट यानी 60 सकेंड, तो H ब्राबर Is1 into RT हो जाएगा, सभी को सिफ मल्टिप्ला में 201 का उर्जा की खपत होती है, तो Joule में यह उर्जा कितनी होगी, एक यूनिट का मान दिया है, 3.6 into 10.256 Joule, और यहाँ पर 200 यूनिट का निकलना है, तो multiply कर देनी है, 3.6 into 10.256 Joule into 200, इसको multiply करेंगा, तो 7.2 into 10.258 Joule आ जाएगा, एक घर में एक महने के दोड़ान, 150 तो सिफ multiply करनी है, 150 into 3.6 into 10.256 Joule से, तो 5.4 into 10.258 Joule आ जाएगा, सिफ multiply करनी है दोस्तों और कुछ नहीं, अब हम लोग पढ़ेंगे विदूत यांतर के बारा मियान, electric instrument के बारे में, रासानी की उर्जा को विदूत उर्जा में बदलता है, बैटरी बदलता है, क्या बैट प्रियोग किया जाता है, डायोट का समनेता प्रियोग किया जाता है, परिस्वधन में, उपकरन विभव किल से एक विदूत उपकरन की रचना सरक्षित होती है, विर्दी सरक्षन, क्या विर्दी सरक्षन, विदूत धारा के मापन है, तो उपकरन का प्रियोग किया जाता बिदूधारा के तापपड़ एंधारी सिर्ट घंकिर होठेखूयरे और सुम्मेद रिदावां गरता है। ग्रेलों विदुद सर्किट के आती भारन को रोकने के लिए सावधानी बरतनी चाहिए, फ्यूज सर्किट से जुरा होना चाहिए और बहुत सारे उपकरणों को एकल सर्किट में नहीं जुरा जाना चाहिए और खराब उपकरणों को सर्किट में नहीं जुरा जाना चाहिए विदुधरा के तापी प्रभाव के वहवारी के अनुप्रियों पर अधारित नहीं है तो इल्यक्ति घंटी बिजली के हिटर में समागरी पर युक्त होती है नाइक्रों होती है उपकरन रासाइनी कुर्जा को विदुधर उर्जा में प्रिवर्थित करता है विदुध सेल विदु द्धूच को लगाया जाता है दोस्तों लाइव तार में लगाया जाता है। उपकरण परिपात यानि सरकीत में विदु धरा की उपष्दी का पता लगा सकता है। तहरा माप याणिplanष्ट पर्तिक का मान होना चाहिए बहुत नीम्न होना चाहिए छोटी विद्वत धारा को माप यादा चेले ऑपने प्रियोग्ध्र का है गल्वध्रोमे का प्रियोद की क्या जाता है विदुधारा किया जाता है फ्यूस्टार मिस्धातु के बने होते हैं टीन और लेड टीन और लेड टंगस्टन का उप्यों जिसका इसका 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 उच गलनांग होता है अब टांसफर्मर के बारे में देखें दोस्तों एक घटक क्रित परिपत्य के भीतर नहीं बन सकता टांसफररो में परतिरोस नहीं होता और क्रोड में किसी परकार की हानी नहीं होती उटी रेश हंपार्यम का मूल अभयब नहीं ये प्रस्पर अभिभा, ट्रांस्फर्मर रुपवर्थित करता है, धारा एवं वोल्टेज दोनों को, ट्रांस्फर्मर पडिवर्थित करने की युगति क्या है, कम वोल्टेज एसी को उच वोल्टेज एसी में, कम वोल्टेज एसी को उच वोल्टेज एसी में, ट्रांस्फर्म प्रकास बल्व का फिलामेंट बनाने के लिए धातु का उपियोग किया जाता है टंगस्टन जिसका अट्रमिक नमर 74 होता है, सिंबल है डेवलू विदूत बल्वों के टंतू समनेता बने होते हैं इस्टिट लाइटों में बल्वों को जोरा जाता है समांतकर्म में जोरा जाता है इलेक्टिव बल्वों के फिलामेंट के लिए विशिस रूप से पढ़ियोग होने वाली धातू का नाम क्या है याद रिखे Greg tough में द्धारा को बनाये रखने के लिए निमनी युक्तियों में चाला के विभांतर को बनाये रखने में मदद करता है सेल या बैटरी करता है धारा का सतत प्रभाव प्राप्त करने के लिए किसी चालक के दो सीरों के बीच बिदूत विवांतर बनाए रखने की सबस आसान विडी उसे डैस के टर्मिनलों के बीच जोड़ना है बैटरी, क्या होगा बैटरी नेक्स्ट है वे मेटर डिडेक्टर जिन से होकर हवाई अटों पर लोग गुजरते हैं वो संचालित होता है फिर आडिय के नियम पर संचालित होता है अब हम लोग चुमबक कत्व यानि मैगनेटिजम के बाड़े में पढ़ेंगें बहुत यह अच्छा चप्टर है दोस्तों मैगनेटिजम देखें क्या है बहुत यह अच्छा चप्टर है एक सधारन चुमबक आकरसीत नहीं करता कासा को दोस्तों नहीं करता जिसको ब्रॉंज करते हैं दोस्तों इसको नहीं करता है मुक्त रुप से निलंबी के चुंबक किस दिशा की और संकित करता है उत्तर दच्छिन की और संकित करता है निर्वात को माना जाता है या दखेगा अनुचुंबक की समागरी माना जाता है अस्थाई चुम्बक की तरह चुम्बक की गुण नहीं है तो चुम्बक पत्थर ये चुम्बक की गुण इस्वे नहीं होता। इलेक्ट्रो मैगनेटिक के बारे में सति नहीं है। धूरी करा नहीं किया जा सकता दोस्तों इसको ये बिल्कुल सति नहीं है। नेक्स्ट विदू चुमबककत और प्रकास के सन्योजन द्वारा यह प्रदसित किया कि प्रकास का विदू चुमबक के तरंग है जेंस्व मैक्सवेल ने किया था। नेक्स्ट विदू चुमबककत और प्रकास के सन्योजन द्वारा के साथ याद रखेगा। फ्लेविंग का वा महस्त नियाम समन्दित है धारा का चुमबक के चुमबक के फ्लक्स का यह वेवर है दोस्तों वेवर। डैस एक समतल सता के माध्यम से सता के लिए समान ये चुमबक के परवा अगहना तो और सता के छेतर का अगुनज है तो चुमबक के परवा चुमबक के परवा। नवब्य देरीव दोस्तों आधिक होती है। नेक्स से विदु चुमबक के प्रेरण के परिगटना कुंदली द था चुमबक के मध्याप्यची गति के कारण कुंदली में विदुधारा प्रेरित करना है याद रखेगा। तामबे के तार की एक आयताकार कुंडली किसी चुमबक्य छेत्र में घुरनी गति कर रही है तो इस कुंडली में प्रेरित विदुधारा की दिशा में पडिवर्तन कितने पडिभर्मन के पस्चात होता है तो आधा गुनन के पस्चात होता है एन फ्यरों वाली कोई कुंडल प्रत्मिक बल नहीं है, जो समुदर के धाराओं को प्रभावित करता है, तो पृद्धवी के चुम्बक के चूद्धवी के चूद्धव् Темवे के दोस्तों याद कि इलेक्ट्रा निक्स के बारे में बहुत यह इंप्वर्टेंट चेप्टर है यह है वो देखिए देखिए दोस्तों पहला कोशन है परवर्धक का उदेश क्या है आगत संकेतों की सक्ति या धारा वल्टेज को बढ़ाना मोस का पुनुरूप क्या है मेटल अक्साइड सेमिकक्टर जब अर्धिचालक प्दार्त में दाता प्रकार की स्तुती जोड़ी जाती है तब इलेक्ट्रोन उतपन्हों होंगे और था यें-डाइप दार्थ होगा श्यक्रमें ख़ञवी आता है पस बायसीत केी अंतरगावी यैरु प्रकार के अध्वर्च परतिस्ट्र को बनाने की एक परिक्रिया होती है, येक एक क्रित परिपत जिसे ICGB भी कहा जाता है, और एक छोटी प्लेट पर निर्मित इलेक्ट्रोनिक परिपतों का एक समुह है, जो बना होता है सिलिकॉन का बना होता है सिलिकॉन का सिलिकॉन एक पदार्थ है अर्ध चालक है दोस्तों सेमिकंड़क्टर जर्मिनियम का परियोग मुख्यता किया जाता है अर्ध चालक के रूप में किया जाता है प्रकाच उत्स जखक डायोड इलक्ट्रोनिक उपकारनों में प्रयोग किया जाता है जिससे टेली वीजिन चुड़ती है रेडियो तरंगों दोस्तों चुड़ती है नेक्सट रेडियो की ट्यूनिंग के लिए प्रयोड घटक मोलता होता है संघनग होता है प्रवाद के बारे में पहला को सने एक्स रेय जो अब चिकिसा के चेत में दैनिक रूप से रोग निदान के लिए उप्यों किया जाता है उसकी खोच की गई थी डेवलू के रोइंटिजेन के द्वार एक्स रेय की एक्स रेय के समन में सही नहीं है तो इनमें कम भेजन चमता होती है बिल्कुल गलत है ज्यादा होती है दोस्तों इसमें एक्स किरनों के उससरजन का पर्तिक्वल प्रभाव है प्रकास विदूत प्रभाव नेक्स किरने तोचा को छती पहुचाती है यूबी रेंज यानि अल्ट्रा वाले रेंज याद रखे परतिय के गर्म वस्तों से उस्वजन होता है अवरक्त किरने, विदुत चुमबक्यत रंग नहीं है, कैथोड रेंग नहीं है दोस्तों, सुरज की रोशनी को विदुत उर्जाम परिवर्थित करने के लिए सौर उर रस्तावित किया गया था, कब तो 1905 इसली में, सप्तिक्स्ता के सिधाम की खोज की थी अलवर्ट आइस्टी ने, अलवर्ट आइस्टी ने को वर्ष डैस में भोत्की का नोवल पुरुसकार दिया गया 1921 इसली में, नाविकों के रेडियो एक्टिव छे के दोरान विदु भोत्की में हबल निया तंक है, माप की एकाई जो ब्रमान के विस्तार की वेख्या करती है, रडार परनाली में उप्यों की जाने वाली तरंगे होती है, सुक्ष्म तरंगे होती है, सुक्ष्म तरंगे, रिमोट सेंसिंग टेकनोलोजी के सिंदर में, LIDR का पुन रूप कह लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग, प्रकास विदूत्र परवहा उत्पन करने के लिए, जिस धातों का पढ़्योब कैथोर की तरह से किया जाता है, उसका निमेक किरिया सिलता होना चाहिए, विग्यान के छेतर में एक बड़ी सफलता के रूप में मानी जाती है, दो जोर में सोर उर्जा के उत्पादम के समय अभिकिरिया संपन होती है, नाविके सलियन संपन होती है, सूरी की उर्जा माध्यम से उत्पन होती है, नाविके सलियन के माध्यम से, नुकलियन सलियन के दोरान होता है, दो हलके नुकलियाई मिलकर एक भारी नुकलियन से बनाते होते ही नहीं है उसमें निट्रों देखें न्यूटन भावा फंड का रिकरम एक सहीफ पहलती भारत और बिर्टेन की थी दोस्ता भारत और बिर्टेन की परमानु रियक्टर में विखंडन पर तिर किया कि दर्पू नियंतित करने के लिए डैस का पर यो किया जाता है जो परमानु रियक्टर में नियंत्रन रोड केडमियम की रोड काम करती है जेन रियक्षन को नियंतित करने के लिए अतरिक्त निट्रों को अवसूसित करती है भार का समसे बड़ा परमानु उजास्चेंत है तारापूर परमानु पावर एस्टेशन एटम बम का अभिस्कार क कारी करता है भारी जल नाविक्यपरति घात को रियक्टरों में अभस्वशक पदार्द के रूप में नहीं किया जाता है लोहा पदार्थ का पर्णिओ नाविक्यपर मुंबई में परमानु उर्जा संस्थान का पुना नाम करन भारती परमानु भोतिक वीद के सम्मार में रखा गया हुमी जहागीर भावा उनका प्रियास किया और उनके इस काड़ी परिया फ्रियुजेट्स के रेवालवर का सिमोल कोट ने किया थार का प्रिंटिंग प्रेज का किसं नी किया था जॉन गुटेनबर्ग न अविस्कार किया था सोर मंडल कॉपा निकस टेलिविजन जे एल बेट्स, रिवालवार्ट, सेमोल कोल्ट, रडार रोबर्ट वाट्सन वाट्ड और प्रेंटिंग प्रेस जॉन गुटेनबर्ग, सोर मंडल कॉपा निकस याद रखेगा, नेक्स्ट फोटो इलक्टिक प्रभाव का खोज अलबर्ट आइस्टी ने किया था, लोलक पेंडूलम घड़ी किस्चिन हाइगंस ने किया था इसकी खोज, नेक्स्ट फोनोग्राप और ग्रमोफोन फोमस अल्वा एडीस ने क्या था, LCD प्रजेक्टर, जीन डाल गॉप ने开始 यांतरिक लिप्ट, यलिसा ओटीस ने क्या था, लिप्ट की खोज करता फोमस फ्लासक देवार ने क्या था, इसकोटर की खोज, जी बरॉट्साब ने क्या था, गरहों की खोज ने तरीट चलःख बेंजामिन प्रिंख्लीन ने गेस्ट में जोन बार्बर ने किया था और टेलिड़ो एसकाप डेवीड डेविड ब्रियू इस्टर ने किया था याद केकेकलिड़ो इसकॉप मेजिक मारकर सिड्नी रोजिन थल ने किया था सेक्सोफन का एडॉर्फ सेक्स ने यांतरी कलिप्ट का ओटीस थर्मस प्लास्क डेवार स्कूटर जी ब्राट सा और गणों का खोज दोस्तों कैपलार तरी चलक बेंजामिन फ्रेंक्लिन गेस टरबाइन जॉन बारबर और केलिटो एसकॉप डेविट ब्रियू इस्टर ने मेजिक मारकर सिड्नी रोजित्थल ने सेक्सोफन एडॉर्फ सेक्स ने किया था खोज इसके और छत का पंखा फिलिप डिहल ने किया था बिजली की कुर्सी अलफ्रेर पी साउथ वीक ने किया था बिजली की कुर्सी और डाक मीटर और अर्थर पिटनी ने किया था डाक मीटर सिस्मो मीटर या दखे क्या नामे लुईगी लुईगी पलल मीरी दोस्तों या दखे लुईगी गीपल मीरी ने किया था एक्सरे के खोच करता विल्यम रोइंटेजन ने किया था एक्सरे के खोच करता विल्यम रोइंटेजन ने किया था एक्सरे के खोच करता विल्यम रोइंटेजन ने किया था एक्सरे के खोच करता विल्यम रोइंटेजन ने किया था एक्सरे के खोच करता विल्यम जुनिए माम से संबर्ट सेंफोड करकता रम्न किया था हेलिकॉपे और याद भी खोच़ करता नीक नीक होलोनिक ने किया था legitimate रिचिंगरी ने किया था उडटो लूम्यों की श्रौ फोरी ने किया था उत्प्रेदक का बर्जलियस इंपोर्टेंट है, डाइनमाइट भी इंपोर्टेंट है, अलफेड नोबिल ने किया था, सैकलोट्रोन यादो कि अर्नियस्ट ओर लॉर्डेंस ने किया था, वीडियो गेम कंसोल का खोज करता, रॉल्फ एच बेर ने किया था, परमानु भट् ने किया था, कर्वेटर के खोज करता, करोनो मिटर जोन हैरी सन ने किया था, करोनो मिटर के खोज, और घरी यांतिर के जो था, ये आई सिंग वो लियांग से ने किया था, डीजल इंजन रॉडल्फ डीजल ने डीजल इंजन के खोज किया था, डाइनमो माइटल में ने खोच किया था फॉंट にं का मैं derni Louise यहां देखे और विलीम मर्ट आफ्रे ऺंड किया था यह कोच ग्लाइडर का जॉज केले ने खोच किया था ःवाव एडिसन ने खोच किया था गीगर कोंटन का हैंस आ रिकर लॉंडे स्पिकर का खोड़ेसर्ट और और भीघ द 되면 कि हा सेचेट जोसेप एस्पडीन और टैंट के खोच और अर अर्नेष्ट इस Ini यांथी टेली ग्राप का स्यम्फोर्प कोट करिभ हम यह कोज किये तृट Ну फोडसों खोज करोड़ मैंने ने डाष। का टाइप राइटर का पेले ग्रीन टेरी ने थर्मोस्कोप का गलेलियों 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 ने खोच किया था थर्मोस्कोप का टांसफर्मर का माइकल श्राइडे ने खोच किया था टांसफर्मर का और देखे थर्मामेटर का डेनियल गेवरियल फुरन हायट दोस्तों पंडूबी का डेविड बूस ने लए L loss वीलर ने खोच किया था उसके बाद्स आउं माश्ट्र का समेरयानो द्वारा किया गया थे मांथ चित्रों का खोच्ज्च मािक्रो पोसेसर युआ कहे मेहोप ने केदै मााइक्रो फॉन ग्राहम 55 के टेड़ ने किते दोस्ताओ इसकोड का जैड जौंसन ने जैड तेनिंगं ने खुज केया है अलिब्ट यंथ्री का ऐलीसा ओटिस ने कई थे लिसा ओटिस ने और माइक्रो मी odpow विलिंजमS यहाँ पक्राइग यहाँ टोघुछ से रोकेट का अविस्कार किया था रोबर्ट गोडाट ने रोबर्ट गोडाट ने नेक्स्ट एफ एम रेडियो का अविस्कार किया था एडवीन हावार्ड आर्मे स्ट्रॉंग ने एडवीन हावार्ड आर्मे स्ट्रॉंग ने एलागजेंडर ग्रहम बेल आविस्कार किया था थोमस एडिसन ने, नेक्स डेस को उनकी एक्स रे, खोज के लिए 1901 में भूत्की में पहला नोबेल पुरुषकार मिला था, तो विलहम रोएंट जेन को मिला था दोस्तों, नेक्स उन्हें 112 में परमानो बैट्टी का अविस्कार किया था, हैंरी मोजले ने किया था, हैंरी मो विख्ञानिक ने, केवलर का अविसकार किया था, या इस्टेपनी लुईस, क्या नाम कोईलियक ने किये थे, थोमस क्लीफ़र्ड और अलबर्ट अविसकार किये थे, दोस्तों, क्लीनिकल थर्मामेटर का, थोमस क्लीफ़र्ड अलबर्ट ने किये थे, क्लीनिकल गया था कार्ल बेंच की द्वारा नेक्ट बेड एंड बेड एड का विस्कार क्या था अर्ल डिक्सन ने बेंड एड का विस्कार क्या था मुवाइल फून का विस्कार क्या था मार्टिन कूपर मार्टिन कूपर ने बाइब फोकल लेंस का विस्कार क्या था बेंजामिन फ्र अखाने पर भिदूत्य एर कंडिशनरिंग का अविसकार और इसका प्रयोग किया गया था शिलाही मजीन के नीरूप्र किस्म के अविसकार के लिए पर्थ期्णर के लिए पर्त्यों अविस्कारों में सबस्पहले हुआ था दूर्वीन का विस्कार 1831 में विद्धूत का प्रोदित की के छेत में उपियोग तब वेवारी हो गया जब डैस ने बीतु डैन्मो की खोज गया माइकल फिराडे ने बीतु डैन्मो की खोज गया था परसी इस पेसर द्वारा अवि पर्थम वेवसाइक रूप से उपलब्द आधुनिक माइक्रोवेव ओवन को कहा जाता है या दखेगा राडा रेंज कहा जाता है आधुनिक पैंसिल का विस्कार पहले हुआ था यूरोप में हुआ भविस में रेडियो टेलिफॉन टेलिग्राप और टेलिविजन तक के नीव रखी तो हैंडरिक रुडॉल्फ रेज ने टेरा बुलु एक्स्टी तीजे नामके स्मार्ट गलोब का विस्कार किया है जो मिरगी के दोरां दोरे का संकेत देता है और राजलक्षमी बुर्थाकूर ने किया था राजलक्षमी बुर्थाकूर ने 1656 में निमलखीद ने लोलाग पेंडुलाम घरी का अविस्कार किया था, क्रिस्चिन हाइगंस ने किया था, नेक्ट एलसीडी, एलसीडी प्रोजेक्टर का अविस्कार किया था, जीन डॉल गोल्फ ने, जीन डॉल गोल्फ ने किया था, प्रेरन कुंडली का अविस्कार किया था निकुलास कालन ने, गैस्ट टर्बाइन का अविस्कार किया था, जॉन बारबर ने किया था, गैस्ट टर्बाइन का, बारकोट एसकेनर का अविस्कार किया था, कब हुआ था, 1974 इसमी हुआ था, बहु परदर्शक का अविस्कार किय गया था डेविड डेविड ब्रीवेस्टर के द्वारा डेविड ब्रीवेस्टर के द्वारा मेजिक मारकर का अविस्कार किया गया था सिड्नी या सिड्नी रोजन थल के द्वारा सिड्नी रोजन थल के द्वारा घुम्ते दर्वाजे का अविस्कार किया था या थियो फिलस वान केनल ने, थियो फीलास वान केलन ने, छत के पंक्खे का अविस्कार किया था, फिलिप डाइहल ने, बिजली की कुर्सी का अविस्कार किया था, अलफेड पी साथ बीक, अलफेड पी साथ बीक ने, डाउक मीटर का अविस्कार किया था, और्थर पितनी की द्वारा, ने कर दोस्तों प्योदर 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 प्यो यह सेफीन कोचरेन ने एरोस ओल्केन का विसकार कहता एडिक रोथी एडिक रोथी इयों लेंप का विसकार क्या था या जॉक्वलाड ने यॉनिवर्सल मानक स्रमे का विसकार क्या था सेंट फूर फ्लेमिंग ने, सेंट फूर फ्लेमिंग ने, इंटरनेट प्रोटोकोल का विस्कार किया था, विंटर सबने, परमनु डियक्टर का विस्कार किया था, एंडरी को फर्मी ने किया था, पानी की टर्वाइन का विस्कार किया था, याद कि बिनोईट फोर्नी रोन, ग्षे होड़ सबसबस trail ने के दोड़ारे ओर लेजर दोडिक के अविसकार किया था बेंजामिन फ्रेंकलीन ने चैंकन का अविसकार किया था दोस्तों विलियम फ्रीज ग्रीन ने आईजक निटर ने अविसकार किया था रेफलेक्टिंग टेलियसकोप का किया था प्ले एस्टेशन का अविसकार किया था केन कुटा रागी ने भाव किंजन का अविसकार किया जोर्ज एस्टिफेंसन ने विदो दर्शी का अविस्कार किया गया था जीन एंटोनी नॉलेट के द्वारा जीन एंटोनी नॉलेट के द्वारा नेक्स्ट एक प्रकार की वीडियो गेम का अविस्कार किया गया था एलेक्सी पिजिवत नोब के द्वारा किया गया था याद किया गा क्या Tetris विडियो गेम का अविस्कार सिलाई की मसीं का अविस्कार किया था आजक सिंगर ने इलेक्टिक स्टो का अविस्कार किया था लोयड ग्रॉप कोप मेन ने Loyd Groff Kopman ने, next है, वायूदाप लेखी का अविस्कार किया गया था, Lucian Vidi की द्वारा, पियानो का अविस्कार किया था, Bartolomeo Kisto Pori की द्वारा, Television का अविस्कार किया था, J.L. Bait की द्वारा, डाइनामाइट का विस्कार किया गया था अलफे नोबेल ने किया था डाइनामाइट का विस्कार ने क्रिस्मस कार्ड का विस्कार किया गया था सर हेंरी कोल के द्वारा वेक्यूम फ्लास का विसकार किए गया था जयम डेवर के दौआ उट्पेर्ण के खोच की गई थी बर्जिलियस के दौळाँ वैत्यानिक ने अतवी लगू रेडियो तरंगों का विसकार किया था जैसी बुस्स ने नेक्स्ट गोस्तों देखें क्या है दुई फोक्सी लेंस का विसकार क्या था बेंजाविन फ्रेंकली ने क्या था इंपोर्टेंट है उसके बाद वीडियो गेम कंसोल का विसकार क्या था रॉल्फ फच बेर ने क्या था 1934 में किसने सैकलोट्रोन का विसकार क्या था और सेकलोट्रोन एक परकार का कन तोरन है जिसमें आवेसित कन सरफिल मार्गे से किन से बाहर की और तोरित होते जाते हैं अर्नेस्ट ओर लॉरेंस ने क्या था अब लोग मिस्लेनियस कोशन पढ़ेंगे दोस्तों दो धनात्मक आवेसों के बीच कि बल का क्या होगा जो बाद में मुक्त किया जाते हैं जब उन्हें एक दुसे के पास रखा जाता है तो बल घटेगा दोस्तों याद रखिएगा यदि किसी इलेक्टरन और फोटोन की समान तरंगडर होतों उनका समान होगा क्या रेखिक समींग समान होगा भौतिक अनुसंदवान परयोग साला इनके दोरा अस्थापित की गई विक्रम सारभाई की द्वार दोस्तों अस्थापित की गई उर्जा कनवर्टर नहीं है तो साधा ग्लास यह उर्जा कनवर्टर नहीं है अलबट आइस्टीन और सिंगमंड फ्राइड ने एक पुस्तक लिखी जिसे सिर्सकित किया गया था युद्धों को ये क्या युद्ध क्यों युद्ध क्यों निक्स लेजर तक्निक का प्रयोग नहीं किया जाता है मैगनेटिक रेजूनेंस इमेजिंग उपकरन धुनी तरंगों को विदु संकेतों में प्रिवर्थित करता है मायक्रोफोन करता है एक कार की गति ने भर नहीं करती इस्पिरोमीटर क्या इस्पिरोमीटर नेक्स्ट पिर्थवी की सत्रक के नीचे फसी गर्मी को कहते हैं भूतापी और जा दूद के समान रूप से वित्रीतर रहने के लिए दूद में बसी वसा क्या गोलिकाओं के आकार को कम करने की प्रक्रिया को कहा जाता है फाइवर ओप्टिक्स का प्रियोग नहीं है विदूद उत्पादर यह नहीं है हवा में नमी के अफसोसम की परिक्रिया क्या है तो याद के डेल क्या है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम चंसेकर सिमा लागो होती है सितारों पर लेजर इंटरफिरोमीटर और समंग से समनिद भूत ऐकिए साधा अधाब कहा जाता उसमा प्रिवेगए की दोस्तों याद कर्वेगए की वह कौन सा उपक्रन है जो उर्जा के एक रूप से दूसे रूप में परिवडित duty कर देता है आमतीर पर एक सीनल पूरजा के रूप को दूसरे सीनल अनने बदल किसी पींड पर अस्तंतुलित बल लागो किया जाता है तब तक इसकी नियुनतन प्रिवर्टन होता रहाता है चाल क्या चाल दोस्तों एक कप गर्म कॉपी के समझ में सही है इसे माइकोवेव ओवन दुवारा किये गई कार के माध्यम से प्राप्त उसमिय उर्जा की एक मापनिय मात्रा है जो बदले में विदूत गिर्ट से विदूत उर्जा लेती है नेक्ट ओमिक उपकरनों का धाड़ा वोल्टेज ग्राप इसके रूप में है रेखिक ग्राप के रूप में रेखिक ग्राप के रूप में है OTC देखिए OTC पावर फ्लांट अस्थापित करने के लिए समुदर की उपड़ी परतों और गहरी परतों के बिच्ट पंतर होना चाहिए 20 जग्री सेल्सियस बादलों के गर्जन के दोरान उरजा रुपchild प्रकास और धोनि और रुपंतरित होती है मोटर सैकेल दुरगर्टना के दोरान हेलमेट कम करने में सख कहता होता है आवे को कम करने में ने सोर अर्जा संग्राप्त होता है पारा बुलाइड डीस संग्राप में अ्ड़े संग्राय में ऑल्टरा नियम का उधारन है उर्जा स्रक्षन के नियम का ये उधारन है कुछ रासनी को दरसाने के लिए उनके पड़ि नाम के सारे दिशा झाती है इस magnitude को कहा जाता है डोस्तो dependence सदिस रासी कहा जाता है सदिस रासी निमलकित में से किसमें परिवर्तन करके किसी पदार्थ को एक आवस्था रूप से दुसरे में परिवर्तन किया जा सकता है तापमान क्या तापमान एक उसमा गराही अभी क्रिया क्या है परसिना निकालना परसिना निकलना क्रायोजेनिक मख्हन और बनता है जब व वसा की गुलीकाया पानी में जित्रा जाते हैं दोस्तों टाब होता ता म्हाइग जिसे समुग Boy को एक निशित पैटर में एक साथ जोर दिया जाता है तो उसे कहते हैं सौर सेल पैनल को और यही पर दोस्तों हम लोग इस बूक का पूरी जिसको पेज़ बाई पेज लाएंब लाएंड क्रिट किये उसके बात है रसाइंड्विग्यान जो पैज नबर 122 से 260 तक दिया गया है इसे अज पॉइंट बाएंट बॉइंट बाएंट शेप्टर याइंट पूरी अची कर चुके हैं यानि ये बुख आज पूली अच्छी तरह से कंप्लीट हो जागी दोस्तों चली दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं इस बुख का भागती में दियागे रसायन विज्ञान यान केमेस्ट्री का पहला चेटर रसायन विज्ञान एक पड़ीचे का पहला कुशन है इ वेश्टित तरीकी से ये विन्यासित होते हैं ठोस के कन अभी तक वेग्यानिकों द्वारा पदार्थ की डैस अवस्ताइं तेकी गई है पांच अवस्ताइं तेकी गई है जिसमें ठोस, द्रब, गयस, प्लाज्मा और बोस, आइश्टाइन है विज्ञान अतिधिक पहला कोशन है मिसन प्रकरती में डैस हो सकता है मिसन प्रकावतिग में समाघी मिसमागी मिसन दोनों हो सकते हैं ही हावा तत्वा विज्ञान के नियम मिश्रन के गुणों का पालन नहीं करते हैं, क्योंकि इसका सरचना तरह नहीं है, इसलिए दोस्तों ये बिल्कुल मिश्रन के गुणों का पालन विज्ञान के नियम नहीं करते हैं, जब दो तल पदात एक दूसरे में गूलते नहीं और सॉलिस्वन नही आमें, उर्षानी परिवर्तन का निया, निश्किरी करन, उसे लए ठोन से वस्तु से वस्तु में परिवर्तित हो जाती है उसे हैं, इसे करते जिसमें क्या सीरे ही ठोस वस्तों यानि सॉली में परिवर्थित हो जाता है उसे कहते हैं डिपोजीशन यह अब लोकर हमें यह निर्धारी करने में मदद करते हैं कि रासानी कभी क्रिया हुई है या नहीं अवस्तामें परिवर्तन और ग्यास का उस्तर जन और रंग बदलना यह तीनों दोस्तों दूद नहीं बना सकते हैं इसलिए रसानिक प्रिवर्टन है अगर हम दही से दूद बना सकते तो यह हो जाता फिजिकल चंजेज क्योंकि फिजिकल चंजेज में क्या होता है वोग वह वह आवस्था में आ जाता है द्रमान स्रक्षन का नियम अहलो पर है लो आप द्रमान स्रक्षन का द्रमान स्रक्षन का सिधान इस इसलिए कहहए व से द्रमान जो नहीं सथित Anupat के नियम के अनुसार रसानिक पदारगत में तथels में सा द्रमान के निश्चित अनुपात में मुझूद होते हैं दोस्तों क्या होता है निश्चित अनुपात के नियम के अनुपात में मुझूद होते हैं कावन डायोकसाइड के सभी नमने में 3 मतल 3-8 के द्रमान अनुपात में कावन ऑक्सिजन होते हैं यह 10 के नियम के साथ अब हम लोग पढ़ेंगे यानिक स्पयोंजन के नियम पे डलतरण से बंदार्थों के विभाजी होब होते हैं, याद रखें saud stories को सकता है। के लिगता है, यानिक से चोता है लेकिसली चोंची चोटा है,, रूप में हम करता है, या हम लोगką पारी होता है, जोनीं कर North लेसे हमनों विभाजी नहीं कर सकते हैं यहों की पार्मानों मिल के दोस्तों अनु का निर्मानळ होता है यह सब्सक्ति अठोब घाली चहंटा है Was नेक्स्ट, डाकन के परमानों सिध्धान की यह अधिधारना द्रमान स्रक्षन के नियम का पड़िनाम है, तो परमानों ओध्रिसिकन है, जो किसी रसानिक अभिकिरिया से नोत उत्पन किया जा सकता है, और नोही नष्ट किया जा सकता है, याद रखेगा, यानि डाकन के परम कि प्रिक्रिटि प्रिक्राइब को प्रिस्तावित था या फिसे की सिक्षितम करते हैं जो इस रूप से अस्ति में रह सकता है सोतंत रूप से अस्तुत में रह सकता है जबकि परमानु सोतंत रूप में अस्तुत में नहीं रह सकता है या दो कि परमानु परमानु अनुसे छोटा होता है किया होता है आपको पता है चालीजन का अनमपात लोग को होता है यह अच्छोप दोस्तों दोस्तों जलका है और एक होता है लृट में टुमिक वेट होते हैं इसको कर टाइए तो वन इस्टु एट आ जाएगा दोस्तों यह इसका आनसर हो जाएगा आमोनिया में N2 और H2 के द्रमान हमें से अनुपात्म होते हैं आमोनिया पता ही दोस्तों फर्मुला होता है NH3 आमोनिया का और पता है दोस्तों नाइट्रोजें की अध्लिल वेट होता है holy något वेट्रोजर्वन के अध्लिक हरनें 1 होता है यह थे लेती है यह कॉन जी गैस है तो जिसमें दिया गिया दूस्तों करबन नाइटोजन आकसिए के परमानु भार करमन के से नितल च्व मिश्थ निवांड कर्म के न में होता है तो 35 होता है इससे था होता है जैसे हो गया दोस्तों चार चार चावालीस हो गया चावालीस तूर्टल हो गया जिसके से पूछा जाले की तूर्टाइगा यानि प्रसेंट निकाल गाता है पर्सेंटेज एक परसेंटेज निकालेंगे तो उस्तरा एक एस्टो में अनुमें उपासित फिर्टोजन की प्रतिश्थ कितना है वसी तरह हम लोग निकाल सकते हैं दोस्तों बेखुल है है रिख्टोजन का एक होता है एक गुणा दो होगा दो दो और यह होगा दो दो 16 16 16 18 18 नीचे आजा दो 2 होगे इसका उसका और 8 е चूर्थर के अनुट्डिप्लाय फिल्य कर यह और गया थाट ऑन्यपकों और यह चूर्थ-जूर्थ लिए कि आनुछ आगे 60 म कल्स पालगे और समीन आज्थ-था सेऩृट-ऑमट-व्य हमिस द्वार घ्यार५ विल्यूम और कि यहां से ग lesa गया था सच्पान्या तो भी न एक राड़ हुट सुटरियम कार्इटेजन वाल डिवाड हो गया इसको निकालिंग था इन दुरियम कार्वुनिट हो गया जो भुद धुद तक हो गया गया रोग यह लोग किंहा गुटाकर तरह्ट नव एक और चार एक माच चेक इसको जोड़ दीजिए साथ तो यह हो गया चेश्व चार दास यानि टोटल ओगया एक सोचे यहां दिया वी गया दोस्तों इसी तरह हम निकालते हैं आगे हम नहीं कालेंगे आप लग समय सकते हैं दोस्तों बिल्कुल नाइटोजन में नाइटोज सब रगुना दू करें तो 34 हो जाएगा चांटीस और 4 जोद्धय चाहतर हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इस्तों तो यहां किसी यहां प्रिभासित किया जासकता है जो सब्सक्राइब सबसे चोटा अन्स सबसे चोटा अंसक्रोटशेत किया जा सकता है जो सबसे तुम को a गया है सभी थ Beet जो चैप जो जो चैपाति हो जाएगा जो डिए हो जया ट सीट को जाएगा ठाप के खिर स्केच और शोले सदिया हो घंगंट beef को लुक Ste budgeting अणिवानाओना भिया तर्णिम और लुसक्त कंतशे को आशील चैप्फ और यह 8.32 तुछ तुछ एट यानि एट आंसर हो जाएगा अनुका गटिंट करने वाली परमानों की संख्यां को कहते हैं यानि अटोमी सिटी कहते हैं नाइट्रोजन का परमानी की द्रमान चोधे है और है तो आमोनिया का आमोनिया ध्रमान क्या होगा है अर यह होगा है परमानों वहार की द्ला की जाती है हाइट्रोजन के साथ दोस्तों की जाती है हाइट्रोजन मोल संकल्पना इव गाड़ो संक्रें के बारें पढ़े हैं यानि दोस्तों मोल कंसेप्ट इव गाड़ो नंबर्स बहुत यह इंपोर्टेंट है देखिए ऑक्षियन के एक अनुका द्रमान 5.3 इंटेंटेंटेंट 3.3 ग्रम होताई दोस्तों ओक्षियम का मैंगनिसियम के 114 में यह से आफ परमान यह बिल्कुछ निकला जाता है दोस्तों छता ही है वो tis तो ऑक्षिएन का घंत वह वन पॉंट पॉर नाइन ग्राम पतिस सी है तो ऑक्षिएन का ग्राम आनमिक आइटन क्या होगा बिल्कुल इतना सरी बायर देजिए जितने होगा दोस्तों उतने ही आ जाएगा एक प्रॉक्स में ठीक है एक तरह से कारवान के चोविस ग्राम में अनों की संख्यां क्या होगी चोविस ग्राम में बिल्कुल सी दिवाइड देना है दोस्तों का बार है तो कारवन के चोविस ग्राम में 24 बार देजिजी दो हो गया दोस्तों दो इसका राइटा हो घुटा थे दोस्तों इसे तरह और मोल पता ही एक मोल बार बस कितना होता है 6.023 टुटी मुटी तरी कावनी ओक्साइड का सोग्राम में एक उक्सिएन के डैस पर मन होते हैं बिल्कुल उतना ही तो इससे मिया होता है तो इतना ही हो जाएगा सिप्सिए तो इसे दोपिस पूंदी पारी छे, ड्यास कर आयो था, किसी कवाइ था, विरम उस्टीवाल में गवाराओ एंडा मिवी बने, California क्षच्च्च कह पत्या होता है www.ULULULU- 10 few आ श्मक्रमाने कि एक कॉछा या बिदो पर थे मुझब आघन अ कि संख्याओ कै रहेiin तो किसी परमानु के गयास के जो पॉंट वन में किसे क्या हुए जो कर वाएंगे दोस्तों मुल्टिप्लाइगे जो कर दोस्तों निचे आ जागा दोस्तों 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 से से मल्टिप्लाइगे तो इतना ही तो होगा दोस्तों वन पॉन शिक सो गया है पानी के एक मॉल में अनू मुझूद क्या है तो अतना ही होगा सिक सब्सक्राइगा पूछा यहां जिए ठीद्ट हीव और निकाल दिचिया निहीं दोस्तों जांगे लिए एक बते नहें होगा दोस्तों दो दो कर दो अथा होता है एक रिख यह उत्ट में लोग में संखे ने कितनी होगी इस अधिस को पर शुक्छ तो इसीक्स सब्सक्राइब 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 पाइल बनाने में आसानी होती है। अगात बहुती है। सब इसके अधिक होता है धातु थार नहीं था साथ है अधिक्म को मिलाएज गणा रिक्स के लिए अधिक सब्सक्राइब अधाटू को क्या कहा जाता है जिसमें उसकी सतर चमक दार होती है दातू की परमानों की परते हैं एक फ्रिसल सकती है दोस्तों दातू के औक साइड आमतोर पर पर प्रकेटी में होते हैं को अव्लिए अलग करने की पर मुख मानतोर में पर इस तो क्या सकता है ईह एक पातव नहीं है तो बार्द ब्रविधी जल को पंगी जल शेल अलग करेंगे निसें करेंगे निस्याद के दोड़ा और शुद करसें या जांग करते हैं और क्या दोस्तों करेंग आथ कई सबस्टेंगे सबस्ट अलग और एक पादख को अलग किया गया सकता है तो इसते माल कि अजया तक है आपके आश्मार कि आपका आवस्था पईबरतन है क्या वास्विकरंग आपका आपका अवस्था पईबरतन यानि चेंज करता है कि गठता है वृष्टा से गुजरे दिना एक पदात का ठोस अवस्ता से इस अवस्ता में होता है उद्धवातन के उसे तक करेंग अब लोग पढ़ेंगे इस अधी घटकों से सजाती मिशंट को विल्यां कहते हैं दूसरा को शन नमरिकल टाइप से बहुत ही अच्छा कोशन है देखे एक विल्यां में पानी की 320 मात्रा में और यानि विलायक को एड करते हैं तब दोस्तों यह आप अची तरह से या लगए गा और उसमें पुछा जा रहा है यह लवन की परसेंटेज कितनी है वह देखी बहुत नहीं अच्छा कोशन है पर एड कर लिजे टोटल यह है कितना नहीं पर नहीं से इंच्छ एक द्रव्य जिसमें उनचास ग्राम सधार नमक को 320 ग्राम पानी में घूला गया है दरव्य आ के द्रमान पर 32 दरमान के संधर में संसरता की गणा किजिए असी तरव कितनी हैं वो देख लिशी तीन सो भीस ग्राम पर अनुचास ग्राम को अगर हम एड करेंगे तो यह हो जाएगा दोस्तों कितनी 379 ग्राम यह टो ट्रोटर मिला के दोस्तों यह भीलियन हैं त सब्सक्राइब करना है दोस्तों सब्सक्राइब करने के लिए हैं इसमें नमक भी है यानी सुलिट और सुल्वेंट दोनों है दोस्तों इसमें आप अची तरह से याद रखेगा जब इसको करें यानि सब्सक्राइब करेंगे तो 9.09 परसेंट आजाएगा और इसका राइट आंसर यहीं होगा नेक्ट पचास ग्राम पानी में 50 ग्राम चीनी की घोल कर बनाए गए विल्या में मास प्रक्रिसत की जरिये मास का संद्रन संद्रन होगा से मुसी तरह निकालना है दोस्तों इसको वी सबसे पहले पॉइंट तो इसको सब एड कर लीजिए जहां हम लोग एड करेंगे दोस् निकालना है चीनी की पर्ते निकालना है तो दोस्तों तो चीनी है कितनी 50 ग्रम संद्रना होगा ही से हैं ती सबस्तार वीर्यंके संद्रन होगी 36 ग्राम लवन है और हमें लवन का ही पर्सेंटेज निकलना है पर्सेंटेज में निकलने के लिए 100 से मल्टी प्लैकर नहीं होती है जब इसको हम दोस्तों करेंगे तो 10.11 पर्सेंट आ जाएगा और इसका राइट अंसर यहीं होगा एक ब्लेमान पर्सेंट की चब दोस्तों हैüаем और इसका राइट नसर यही होगा बिल्कुल दोस्तों ऑक्सीएन का पर्मानुभार 18 है और पर्मानुभार 16 होता है और फो कि दूर्य कि ग्रम में मात्रा क्या होगी ? बहूत फीं आच्छा कुंण है दोस्तों दूर्य मोल पूछता तो नहीं किस गर्णा है तो फो trial कुछ पर द्सक्राइश क tapa ступ होक्त गया और पुर न HP7 सब्सक्राइब करेंव जान है तो समस्य हैं आ करना है दोस्तों जो सक्राइश काइश होती है कि मता जीए इस का शाइवांत की एक तो डोगिया और तो यह तो आईगा इसका राइट आपर पायने एलोट्रॉपी के बारे में फुलोग देखिए अधिक रूपों में किसी तत्युका होना जिसमें भूती गुण भीन लेकिन रसायने गुण समान होते हैं कि आपकते हैं आपको यह से अंभी मास्य के बारे मिलोग परिंगे का पिए इंपॉर्टेंट वो देख लिए दोस्तों जैसे पहला को सबसाइब अपर चीरान क्या होगा वहीं को इसलफर पाइट इसका इसका कि इतनी बाके सब्सक्राइब आठ और और ऑचिंग को बेट जाएगा यानि चौंट यानि यानि ऑप्सर नमर्सी में दिया गया चौसट यू चौसट यू इसका राइट आंसर होगा नेक्स्ट आप देखें क्या होता है और ऑक्षियन का होता है जब इसको हम लोग एड करेंगे तो आठारे हो जाएगा इसी तरह दोस्तों हम लोग क्या निकालते हैं याद के सापेक्ष द्रमान क्या है का मतलब हुआ कार्बन और ऑक्षियन का होता है कितनी होती बारा और ऑक्षियन का होता है कितनी अविजेश्चन दो निकाल चुके हैं ऑक्षियन को हम एड कर देंगे तो टोटल यह 18 हो जाएगा यानि इसका राइट आंसर ऑप्सन नमर ए हो जाएगा 18 इसी तरह हम लोग तो यह ज्यारीक आप्स्तों तुम्सका कितनी होती है ठीक है तो होती इसे रगला होती तो इसका प्लू जाएगा या ऑप्सन नमर ए बिल्कुल जाएगा इसी तरह मो ऑनविक्ड दर्मा निकालते हैं इस तरह है और सब्सक्राइब करना पदेगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब तरह निकालते हैं नेक्स्ट है कैसे लिए का राइड का सुट्र इकाई द्रमान क्या होगा से मुसी तरह के सिंग होता है इस अपर इस पॉइंट में होता है दोस्तों यह को रिंक यारे के प्रोक्स रोगा यानि इसका राइट आंसर हो जाएगा है स्क्राइड कर देंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा अंठावन यानि सारे इस वहां हो गार दोस्तों तो इसका राइट आठ आंसर होगा एक प्रमानो द्रमार की कई अश्क्ति परावर होती है किसके बरावर होती है तो 1.6 into 10 to the power minus 27 kg के बरावर होती है क्योंकि परमानों किसी पदार्थ अर्थवा तत्यों का सबसे छोटा घटक होता है जिसमें उस तत्यों के सभी रसानी गुन वीद्वान होते हैं परमानों दर्मान की एका यानी अर्टोमिक मास येट 1.6 into 10 to the power minus 27 kg के बरावर होती है परमानों सनाचना यानी अर्टोमिक के बारे में हम लोग परहे हैं निट्रोन एवं इसकी विसेश्था की खोज किस ने किया था जैंस चैडविक निट्रोन की खोज जैंस चैडविक नहीं किया था परमानों के नाविक में होते हैं क्या प्रोटोन और निट्रोन जैंस चैडविक नहीं किया था नाविक में होता है प्रोटोन और निट्रोन और इलेक्ट्रोन दोस्तों चेकर लगाते हैं इलेक्ट्रों की खोज क्या था जेजे थॉम्सन ने दोस्तों इलेक्ट्रों की खोज क्या था याद रखेगा जबकि निट्रों की खोज जेडविक ने क्या था और दोस्तों निट्रिनों की खोज पॉली ने क्या था और दोस्तों प्रोट्रों की खोज गोडेशीन और अधर कर दोस्तों के समानिय उप पर्मान की करनों से विप्रिद होते हैं उन्हें जाना पर्तिकन के रूप में दोस्तों सब्सक्राइब के परवानों समाण नहीं हो सकते ये भीन होते हैं प्रोटोन में डेस का ध्रनात्मक आविस होता है 1.6 to 10 to the power minus nineteenagen द्रनावेज़ित आविस होता है एक फाइट्रोजन पर्मानो का ध्रनाथ्माण एक एलेक्टोन के ध्रनाथ्माण का गुना होता है रहता है। आपि और के में परीणन पर्योंग तो अतनरं क्या होता है। है अगले बाहरी कख्छा में जाता है परमानों के बारे में बात आ सकती है फोली के लिए कहाँ होते हैं इस इसे नावियो नायोड सीट होती है युञाय यून का क्षुछ नम्यूजित की जाएट ईलेक्टि में और दर्साया जाता है तु हैन्येस塗नों के रूप में चाफ में ऍकर्ण इसा में समय उर्जी कि एक लिए कि जिसर दो किया जाता यह säłę CPT आए capable एक ठतरा होती है यानि यह सत्वमें सब्सक्षित होते हैं नोधिंड रखेगा उर्जा के चतुर्ठ अस्तर में समय उजित कि यह सकने वाले एक्टरों की अग्तितम संख्यां कितनी होती है 32ुति यह चाहर दोतों 225 इस तरह हम लोग निकालते हैं इस तरह हम लोग निकालते हैं इलेक्ट्रोनीक कफिरेशन होते हैं कितने आठ होते हैं आठ नम क्या होगा फासपोरस आप जो लिए 8-10-15-15-15 एक्षाम के वल एक इलेक्ट्रोन होते हैं यदि क्रिप्टोन की परमनों संख्याइश है तो उसका इलेक्ट्रोनिक विन्यास होगा कितनी अधिक नहीं होते हैं जहां एन बराबर होता है तो टू के बराबर होता है तो इसका मतलब होता है तो उसका इलक्ट्रोनिक विनियास क्या होगा आप जो लीजी आठ है तो यह उसकेव और तरह पाइन्यक विनियास नहीं है तो ऑथ यह दो अक्शिजयन उसका मीध्य यू को देज़ेएं होते हैं यानि 2 होते हैं दैस के बाहटम को समय एक या ठीन होते हैं है सबस्क्राइब यान एक समय होती है तो यही जाध रूद है अर्ब अर्ब युश्मा ओर शल्म में देयं दैसे ल्क्रत og होते हैं यदि तक ए और टूइव धिनीस मनेज्ट स्टू एइस टूइस टूएस टूएस टूइस टूएस थी है तो इन तखो इन कि सुन दूआरा निर्मित योगी का सुथर क्शित्र होगा बहुत है अच्छा है ऑप जो लिगाशन चार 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 चेदा सदस्क अकार तो प्लस इलेक्ट्रों की संख्यां होती है कितनी तो याद रखे 24 होती है दोस्तों इसके से जगता होगी कितनी तो एक ही होगी दोस्तों हो दियों कि प्रोट्वोट्न की संख्यां की संख्यां ब्राबर हो सके इस्टेश्यां की संख्यां नों यानि आपस सब्सक्या कि अपर दिए इस द्रत का विन्यास Gurत हे जईए चipरिय क्नारी थिन तीन तर्य है के इस देश्टर लीए जिस अवह Pres इkee सब्सक्राइब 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 यांण यांजन सब्सक्राइब ऑप से क्योंकि दोसो नावी का यह नावी में जो होता है यह को हम द्रमान सब्सक्राइब करते हैं प्रोटन के सब्सक्राइब यह प्रोटन के सब्सक्राइब करते हैं यह तो यह दो सब्सक्राइब करते हैं यह जो जाएगा दोस्तों एक सब्सक्राइब यह क्या दोस्तों 110 प्रोटन के रूप में प्रोटन के रूप में प्रोटन के संख्या रूप में इस excited किigancuss सब्सक्राइन के हैं उसमें प्रॉटरों के अंतर हो थी या 2-1-2-1-2-1-2-2-3-1-1-2-1-1-2-something नाबिक बना होता है क्यों प्रोटोन से क्या है एक होगी है प्रासिम की परमानु की सख्क्या जाएगा तो आपको बता दो नामें एक मुल विस्टा माना जाता है प्रमानु कर्मान को मुल विस्टा मना जाता है अट्रीन यानि अफ-णाइन और इंट्रों प्रोटन और इलक्रों की संख्या होगी और इसमें पुछा गया किसका कि इसका discovering स्ख्या ऑप्रोटन की संख्या और दॉस्तों कि यह कुल की परमानु की तर्म मसें होते हैं जिसमें 10 प्र Simpson और 10-11 निट्रमीड होते हैं पर 1 प्रध्पर सब्सक्राइब 206ड होते हैं तो आप itu क्या है टईख में graduate प्रावान कर्मार्ण ने प्राम कर्मार्ण समान समान को लेकी अमियों हें उसे भी सत्य होता है उसे कहते हैं आइस्टोब में सिमांट्प के सभी ईसो ठोप में होते हैं एक जिसी क्रमानुट के सहेखी है आईसे एक думаю में होते हैं समान प्रोटोन की संख्यां समस्थानिकों के आफ्ति पस सजाव 1903 में सबसे पहले रेडियोल याद दुस्रा समस्थानी का दोस्तों का अनुके अंतर का कारण है उनके नाविक में निट्रोन की अलग अलग संखियां रेगी तो इसे एक अनुके अंतर हो जाएगा प्राकिर्तिक के क्लोरीन के दो समस्थानी के 17 अटोमिक नंबर और 25 तीक है पाइटिक परसेंट और 17 क्लोरीन का और अवसत परमानों द्रमान है 25 तो दोनों का आप निकाल यह तो 35 और 35 को जोड़ देजिए दोसे भाइर देजिए तो 35 हो जाएगा दोस्तों कितनी 5 एप्रॉ वह दांनों को जाना जाता है आइसो आइसो आएको पड्यको पर रहें है अगया सब्सक्राइब कर दोस bases डी जाता है pestis को आollarनी होड़ें नियम बताता है कि एक पर ये कि वास्तिवी परिस्टि में एक आड़स के रूप में कर सकती है तो निम दाब तथा उचताब अभी लाक्ष्णि गैस के लिए सही परकार से लाग होता है आड़स के लिए आपको प्रण याद रखनी है नियम गैसे समंढ़ित नहीं तो जूल क लिए बार नहीं है तो नहीं है यह सब्सक्राइब नहीं है तो नहीं है तो टैटनिक रटो टैनिक नहीं है में परबाप्त नोग परिसकार किया था रेडियों से उसकार बेग्यों तक कि यह सब्सक्राइब से संब्सक्राइब करें पिच ब्रेडियों से यह मैला विग्यानिक तक रिछ्ट मिटनर याद रखेगा पर्मानूं बलॉं के जो नाविके उर्जा का पच्छर स्रोत है और सद्रसुनवाजी में इसकी खोज की गई थी जिसकी पर्मनों संक्या बिलानवे है वह है दोस्तों युरेनियम याद कि यूरेनियम पर्मनों के भीतर निट्रों द्वारा प्रोट्रों पर आरूपित बल कहलाता है नाविके बल सब्सक्राइब्स ब्लब्स ऑन को सकता है दूरुष्ग को शनुक हो सकता है और मजबूत द्यासी अहीं होते हैं त्क निया है याद हिगा । या मैं दोस्तों यह इस टार की जिवती एत्स पल्मुला इस लोग घंगाल एक दो तीन चार पांच चिछ छह जोगिया साथ आठ नो दस एगारा बारे होगिया सिंवा बारा होते हैं और पाइबॉन की संख्या तीन होते हैं अनु या परमानों समों के बीच अप्षिष्ट आकरसन या पर्तिकारकबल जो कि एक सरस्योजी आबंद या आयनिक बंद से नहीं पैदा होते हैं उन्हें कहा जाता है व होता है और शा इसका यह थाए है कि दोस्तों कर दोस्तों यह कि इंव लेकृत्य होगा तो टॉस्तों यह बन्सवाइल पर्मुली के साथ औक साथ बनाता है नहीं क्या है कारवन की सभी होती है क्योंकि यहां पर कारवन की सभी होती है क्या है यहां परक्साइट यूओं के बीच आबंदों की अधिक्तम संख्यां हो सकती है कितनी तो तीन हो सकती है या रखिया तीन क्या है क्यों सब्सक्राइब करक्साइट करती है फिसेज़गता यह यह निग तीन होता है और है किरुटा यह रखेगा यह जुड़ तो और यह अधिकाश करें लिए तो यह यह दो जाए इन दो तत्रह बना योगी खोगा क्या तो एक्स वाय टू हो जागा दोस्तों नहीं तो देखें कैसे एक्स चतु अधर चाहिं और वाय-धर दूस्तों प्रचति यह दो सब्सक्राइब यह एक होगया थीक तो परमानों बंद बंद बंते हैं तो इससी उर्जा को घटाने और त्रिता प्रापक करने के लिए बंदू होते हैं क्योंकि अंतरानुविक बलते कंज़र होते हैं सब्सक्राइब में फोते हैं और टोल्विक बंद अब पढ़ेंगे और आप्टे यानि और उक्सिदेशन के बारे में पहला कुस्त ने अभी किया में जी यानि मैंग्नेसियम और प्लस और कावन मों औक्साइड को रियक्षिन किया गया तो मैंग्नेसियम अलग हो गया ठीक ह हिंग्नेस देखेंट में ईक्सायम को रहते होता कि रहते हैं जावा कि फ्राइस दोस्ता तो उसे कहा जाता है आप ट्रियकाइब अगर मावाओं गारास होगा जब हारास होगा उसे हम लों कहते हैं क्या उपचयान का थे अपचयान ऐसे तरहे याद रखिएगा ऊपचयान और अपचयान का मतलब ऑक्शीदेशन और प्राऍट अब डेक्शन टीक दोस्तों ये बिल्कुल दोस्तों ये उप्चेन है लोहे पर जंग डैस अभी किरिया सोता है, रेडाक्स अउसीदेसन दोने होता है दोस्तों, धातो अकसाइडों को अबचरित करके धातो प्राप्त करनेुकि अब... का मतलब यह हुआ कि अक्षिक्रम में दोस्तों यह नहीं कर दोस्तों जो लेगा और इलेक्ट्रों को उसके पास निगेटिव जागा जागा अच्छी तरसी आद रखेंगे बात अक्रिये का सबस्क्राइब इसका अब नमटर इसका पॉतासियम का एक रीन आयन होगा यदि उ दोस्तों यह की कौताइब है टिक शूजीन के का सिर्ण के अच्छा है तो आक्सी अच्छके यह थेक्स टैक्स किल्ए अभी किल्या में होता है कि एलेक्ट्रों को थे सब्सक्राइब करता है और इसमें प्लस चार्ज भी होगा उसे चार्ज होगा उसे हम रडर्क्स करते हैं टो एक अपचाय कारक नहीं है याद रखेगा को डिया की एक विष्टा नहीं है इसका बरंगे उठा है यान यह पाणा ब्रण inventor हुमायच परमानों की ओक्षिकन इस्तिति परतासित करती है योगि का फोनस्पती या करती है यनक्याफ लिउबिक barking रही जाना। जीन चाहता गutah देएगी सब्साइब दोस्ताइब्स लेकर क्ला या दोस्त हो पड़ीया करताहिकिर सक्रái और सफितिव में सब्साइबलों तो निखाले जाती है अब हमनों पढ़िए आमल छार और लवन पहले ही बता देता हो दोस्तों आमल जिसका प्याच वहलों से कम अश्राइब होगा तो यह सबसे जादा करेंगे क्या है अगर यह ज़रूद होगा कर विल्यान में क्या ज्यादा तर आयन होते हैं निलालिक प् लाल कर देखे चाहर लाली ट्रॉस पदल को नीला कर देखे देखे घर खटा पनाता है वह घ्रोजन के साथ ऑक्षीजन ओक्षीजन की अते रिखते हैं और धात्वीक थे सब्सक्राइब करने के लिए हमें करना चाहिए पानी में संद्र अमल के एक संगटर की रूप में पेट में स्रावित होता है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब अधार पर सही अधार पर सही क्या निस्परभाववी करन दरसाता है याद रखी वह इक अमलों के बारे में बात गलत है तो वे जल्या वियन विदुट्ट्ट्स पर दिता है होता है सब्सक्राइब तो यह प्लुक्ष प्लस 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 पर नंकर तुस्ति प्लस प्लस पर भादान करता है तूँ आज आज कर देंगे तो एस च्छागी तो प्लस फल सल्ट बटा लगए तो याटए रह्तियों में नहींने है तो आम का सबताऊ होता यह विल्कुल नहीं है क्छ यानी नだ लगें परेकर्ट लंहीं है फ्रीवर्टितन हो थेँशार शनी कौने गुस्छिया शरॉपिकल देता है चाहर सादुतिक स्विच्वों के रंग को डायं से रंग में बदल देते हैं या नीलाम बदलते हैं चाहर प्रकृतिक्रिक प्रकृतिक्राइब करते हैं गुन चाहर का चाहर पर चाहर बाहर हो जाएगा नेक्स नहीं के साथ अभी आपकर ती लवार उत्पन करती है लवार है रशानिक सुत्र शूट्र राइर रसानिक सुत्र क्या नमक का बर्ब को पीख लाने के लिए पर यो किया जाता है के साथ अभी करता है तो उत पाद के रूप में ड्यस्ट प्रब राफ्त होते हैं सथानिक स्टार के निर्मान के लिए स्ट्रियम हाईड्डो और से अभी करता है है या दखेगा है यह लुद्किल दोस्तों सही है पिएच मान यह परेंगे चिस पियाज़ण को पांइग का प्यूद किया जाता है तो उनिवर्सल इंडिकेटर गोल सब से ज्यादा अम्लिये है तो गोल सबसे हो ज्यादा हो जाएक बियाज ज्यादा प्रूंच साथ तो गटेगा तो कि शेकंगा साथ प्रूंच सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है सब्सक्राइब करता है करते परते परते चींदिटीय। इसमीन है सब्सक्राइब करता है प्रिष्य इंडीकेर के बाराивается सब्सक्राइब करने के लिए नहीं किया जा सकता है तो यह हो जाता है अपना रंग नहीं बगलता है एक गंदिया सुचा क्या है मिथायल ओरेंज होता है अमल्य चारी ओर्ष ग्लावी होता है जब लिविद्य आमल्य और रंग के साथ वह चारित किया जाई तो इस मिट्री में हाइद्रेजिया गुल्म के फूल ड्रेश की होगे निले रंग की होगे मकिसे बाने चर्वी एको रहे Camera में विल्ष पासर नहीं दोस्तों ओठेमिंगमे बाह 한u NL किससी ओर में प्रीवर्धित हुता है , ओ धर्मी ऐने दोस्तों इंपोर्टरिक्थ वियूब पड़ेगे उब्हेटिक होता है जिंक ऑक्साइड जै 2500 सब्सक्राइब एक इंफोर्ट्रिक औक साथ चारों के इसाथ भी अपर्तिक औक सब्सक्राइब करते हैं अब पर दोगा सकता है अब पढ़ेंगे तो का आवर्ती वर्गी किरन कुछ इंपोर्टेंट पॉंटे दोस्तों इसे आपको हमेसा यार रखनी तो और आपके मीस्टी पढ़ रहें तो समय सब्सक्राइब को गयाता तो कि संख्या राध्माइन की इस गयाता तो कि पघ्रोजन सबस्कारण तर्व थृधियन अधर्ड था थू हाइड दू अधर्व फिर्विम कि यह सब है नहीं नहीं होता है जब यह दूस्तों भॉक्रण फॉक्रीन अग्सक्राइब इस इन इस इन ऐसो इस अपको बता दू सब्सक्राइब निल्यक्ती नंबर थरोक्ता है तीसरा और तो यॉता है तो यहुता है दोस्तों है जन्ब सबस्क्राइब लागे सुनी वर्ग सुनी बर्युंग निएथाड मनें तो क्या है थोजन फिर्थी के भूफ पर सबस्क्राइब आपके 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 जन एक जन ऑक्षी जन ऑखी जन ऑखेजन वायनन समाधी पाय जाने वहलागा जैनाय जोजन सबस्क्राइब कर दो सब्सक्राइब में मिला तरह फिल नाक्राइब का चिछ एब बचार चार चालीघर निनिय। करने वाला पर्मुक्त तो केल्सिंट होता है इसको अच्छी तरसी याद रखेगा वर्लिए इसमें छार थात में होते हैं दोस्तों होता है यह सभी क्या होता है यह सब्सक्राइब अच्छाइब यह जो तो सब्सक्राइब दोद रखागे जैसे हैं सब्सक्राइब दोस्तों गुर्ण सव और वह रो मिए इस सदों आए वह नीवट की सकतंड लुटा है और यह जो फित अ ग्राविक नार्फ रखाइब विश्क जैस अनुट के जिसके लिए योट रिख्याइब चुट अनुट के सिधान के अनुसार एधी रसाइक तब बढ़ते हुए परवानुभार के अनुसार विवस्तित किया जाता है तो एक सवहान बोतिक औरासानी गुंऑप त्धियो कैनि यार रखेगा किसक्स ने भूर फिसमीन था तो यार साथ और कि यार रखा गया है basically को उन कि आए तो कि अज सो कीहाया में है ने कंतों जील में थे लोहा 시청ें में कि इसमें तता को ब्हूटत या जो ँसके कमयों में से एक था तनियुल्य स्क राके Japanese structure 2019 के अनुसार Rhodes Film प्रक्रिफ्ट भी in तो मुझे अनुसार प्रक्रिफ गीया तक्ति ही तो मुझे सब्क्र 2.und अंभान स्कुझे कष्ञारा था उन्होंने कोड़ा कि हर अट्राइच में टेकनप तुरॉ फार्जी में सने कि आपक एवलियंगी अपर्ण रिया जो गुनों के इसा है इन्ट वहत दो रखा गया आयरंगा आइट इसकर डूट इसक्स या रिग माना की प्रक्रिति में के वल डैस तो मुझूद है थे प्रिप्रिशी सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह वर्गी करन पर मानों के अधार पर थे तीनों दोस्ता इसका पर आधार पर जब कि आधनी का वसा निए परमानों पर है जब द्रीक का पर मानों के बढ़ते कर में विविस्त किया जाता है तो तो बीच वाले तर्टों के आपर मानों परमनों भारों का लगवग और सथ है इस नियम को जाना जाता है डुबे रैनर के त्रिक के नियम डुबे राइनर के रूप में पहला अवलोकन किया था पीटी यानि प्रेटी नियम का मैंडलीब का आवर सानी मैंडलीब से पडियरू के बारे मारे में अवर सानी का विश्क के लिए अंत्राल चुड़ा गया था इस तत्त को बाद में आवर सानी में एक अस्थन प्राफ्थ हुआ जर्मेनियम जिसका अवर सानी में लाम रूप अस्थमों को डियास और छ्थी पंकियों को डियास कहा जाता है लाम रूप यानि दोस्ताव को बता दू ऐसे जो है इ स्थमों टत्ताव को उनके परमों द्रमानी के अधार पबर किकेली देशना नहीं पासका हाइट्रोजन यह पासका था मैंडुनीब क्राविड करनी में उर्थवाधर को घाता है समु का खाजयत उर्थवाधर क्रमय विवैसित किया गया है मैंडूब की आवर्टवाधर को बाद में तालिका में जगा मिली तो यादिगा एसकेंडियम गेलियम और जर्मनियों को मिला एक जर्मन पत्रिका में प्रकासित हुई थी तो मैंलीब के आवर्ट सानी में एक एल्मुनियम की जगह लेता है गेलियम उस रुसी रसाइन रसेनगी का नाम बताएं जिसने यहां प्रति पाधित किया कि तत्तों के गुंधर मों के प्रमानों के प्रमानों का एक आवधिक फ टोड़न पाधित किया गया मुझली तो में अबन वाले से लेक्रमान वाले संच्छी तो वह तो वह तो वह तो जिनके दोसा सबारी से अधूरे होते है संक्रमन ततों की एक भी तर सा मही यह स्वाह तो के आज है झाल दो स्प्रति आफिट कर आछोंति सममय अनु में रखता गया है ओल्य लिधेश में कंष नोल यह सभी वायू है यह बिल्कु विश्चिस्ता नहीं एक्टिनाइडों की परमानीक संख्या क्या होती नब्दे से एक्टिनाइड लेंद से नाइट से बताईए आप लो आगे हम लोग चाचा करेंगे छाड़ी थातों का अधुनिक आवरत सार्निक के समूं में रखा गया है समूं में 6 टथमक रखा गया है आधूक आव्डवति टालिका में समूं सरुतों गशञ豆 ऐलोनेक यह यानिक पोटास्य एक शोता है नाइस है सटाbuilding छसला को रखागया है महीं और रखाता गया दो पिसरे आवरतों के ततो में कख्षों के संख्यां कितनी है तीन हैं। सब्सक्राइब उनकी परवनु संखिया बड़न करम के अनुशा विवस्क्तित किया गया है अधुनिक आवर्ट कर सानिम की खूज की गई थी, मौसले द्वाद की गई थी, ड़का प्रमु पर्वन्पराइब करमंग दोस्तों तीन है, निल बोगर, निल बोगर के आधुनिक आवर्ट सानिक को बिल्कुल ही नहीं है जिस्टे में 32 होते है बहते है कितने होते है ए लेकिन सबसे बड़ा शमो कह जाता है और तो आधिकतम संखें कितनी हैं दो है दो परमौन संखें 57 वाला तत्व समझी थे क्या डी ब्लोग से समझी थे आवर्ट में तत्व उपसित होते हैं अधुनिक आवर्ट वर्ट ड्यास और ड्यास में कोई उधात्में सामिल नहीं होते हैं संक्रमन धात्म की की प्रक्रिट परें कैनी की विरदि है पंग्पी में विरदि होती है सब्सक्राइब औरुन्हें पाइजाए तो निए संग्रमाण नहीं होता है चिरकुणियम का परमनों द्रमान होता है 91.2 91.2 आवर्थाणी में यह समू सुने समू जिरो रूप में भी जना जाता है तो समू 8.2 याद रखीगा इसी मिनट के इसे केलिफॉर्नियम डैस समू का सदस्याख चिनाइट का सदस्याख केलिफॉर्णियम हाइट्रोजन और हिलियम को रखा गया है पहले आवर्थ में र जिर्म आउट्रों संख्या type 2 होता जर्मिकि मैं इक्तिफ्न ऐ होती है इकломरो चैनी कि इन को तुद्रोजों साथ थी Falconой की साथ है और प्र नषिट्वल्द लिटिऊन शोर्य और सोडियम ऽे समद्रोड यह लिए हितं Spit DIRE सो में इक वी मरों लेंटाइट दोस्तों प्रिप्ट्ट्री याद रखें लिंता नहीं एक नएक सबस्क्राइट से कि रूप में नाम इतका गया गया इंट नुम्हों पर मनुसंख्यां हो डियास वाले नियुक्त परस्ता इते हैं अधिक भ्रावर्णी तत्व को समय किया गया है तो एक को नहीं किया गया है लेंधनाई से श्रेनी की प्रम्नुसंख्यां पारास में याद रखे यह लें टर नायस दिक्टिट सबस्क्राइब और फिट्रीम चर्ट होती है है अधिक शाणी के आधियों चार में चार ती ठीक है वारी तत्व यह इस आवरत में चार्म पोटासियम पोटासियम थे स्कनवागार टे नौ अधिक सवावर्सानी में जिग जे रखा थ्ष्टम नहीं है लेंफ लेंफे लेंफे लोग में आदनी के सम्हों पहला है आट्रोजन है आथन नहीं को सब्सक्राइब यह इसका अवर तीन और समूब सब्सक्राइब करने लिए लिए तो इसके अवर तो कहा जाता है लिए अवर सानिक पहले वह दूसे संगो कहा जाता है एस व्लोग तो पी बलॉक का ततो है बॉलन पी बलॉक नवका तत्व है सब्सक्राइब करें रखा गया लेट मोले के साथ एक चतूर्थ पार्मानों सब्सक्राइब करने दिसके और तो को रखागिया थीम नियृकल प्रतर नगतर नोज पाइट के बोगर टो यानि तीन से बारे निया है वालेत्य तका पर्तिक है हिलियम है धोस्तों नूबल केसे ही आधिक आधिनक सार्ण में 11 0000 और 1 दो डिन रहते हैं, तीन आवर्त में रखे जाते हैं आधनिक आवर्त सार्णी में मोजद उर्थवादर असमों को कहा जाता है याद रिखेगा चारि नियम के बाद समय आधनिक आपन पर स्याव को फिक्षवेस्टर नौट पाइटे नौट पारे यादं इस ताता है फीजिए अधन इस व्पटर है निपर आट जाए को रहा है तो ये अधनिक आजने तो बारे है याद रावसानियों में समूं मेह तो दूसरे में याद रखेगा एक तत्व आफ़ू दास अठाठाथ दूबीस की अवर्ट में रखा गया है आधुनिक आवर्ट है दूस्तों चार यारे चाहएं यानी केलसिया एक तत्त का ऐलेक्टरूनिक विटास आथवाला एक सब्स्वनिक आवर्ट दूस्था में तान्यक्षा में निए हुआ है किसे आभाट में मौझूद ततों में कि क्लम के तो में तो इतने आजिक अधूनिक नेक्स देशेक्ट में बनखे के अज़ने को दॉस्त तो पाएं गया दॉस्त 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 लिगे तो मेंस भूगा तो चार दूचिया वह दूस्तो जिसको क्या कते हैं कारवन कदें पर मनूसाँ कर सबस्क्राइब ना थन पर टूस्तों परमानूसाँ यह जिन पर लूमा धिके नहीं कि नमर्टा थन टा तुकि उत्रों अंजाक बुरूमें के ढायों मदकिक पॉबाइल का योजिट इसको नीवाट वारें का यह रखार्ट की डिवाट इसको नीवाट होटाय। तो के फुर्धिसकी प्लॉडी पॉर्णों को लिए रहे होता है तर्पमें को फॉर्णी के पॉर्णी होटा है। सब्सक्राइब उसके सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब कर उसके सब्सक्राइब तो इस लिए नहीं है तो सिलिंध फोती इस लिए पास्पष लिए नहीं हुट इसका पहुते हुटा है इसके आपने हम करें जिसके सबसे बाद कर सेख्राइब एक गटोंवित सब्सक्राइब खीडाने लिद चाहिए होता कि पर्मानों की प्रमानों करने चंपता होती है और अच्छियां से अधिक होती है तो इसलिए निए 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 विक रिविटा समझे तो बेलिया इसका फूर होता है ने दाथ में बढ़ता है कि सोडियं से कुरूरी तक बढ़ता है ने अच्छाप्र पर चालं करते हैं क्यों कि मुट्ट एलेक्ट्रो यह तो सिंबर्वाण करते हैं निए धुकुल यह थे यह उव्याण को टृस्ट में अच्छिएंग तुमंगे तक रिखेंगे तो एक से ओक्साइद नियमान करता है जिसका सुनासे रहिए की सम्रमनानादी ऐलमूनिया तने में बढ़ता हैं होता है जातों का अगलन किसके सुध में अधिकता अधिकता होता है इसका सब्रों का होता है कि दाथनों के बिदीधू प्रति रुया даई है रेंटे है और होता है एक संवह में ऊपर से नीचे के मैदान हमेशा विर्धी रहती है इसे 7 विर्धी होटी बूपर उधासिन गयसियर्प्रमनु के बाइटूं के बाहता है या कोछ़से एक एलक्ट्रॉन को हटाने के लिए आवेसक होती है सब्सक्राइब निसुर्ण सब्सक्राइब दोस्तों स्रीदियां वह नाइडोजन के आई निकरंट शंटा ऑक्षियं की तुला में अधिक है आधे भरे पी और बिटल की आंत्रिक इस्तिता के कारण किसे तो कि आई निकरंट प्रभवित करने वाला एक करत क्या पर मनुआ कार है श्रीण है क्लोगे की ओर जाने पार मुँट आपक्र उत्रियं का सबस्क्राइब अध्रम जब तो तो कि इस तो समय अच्ञ दोन दोन आपके को नहीं होता है प्रोरीन और फिर आयोडीन तक आने पर विदुत्र नमट क्या होती है तो उसके रहसानिक इस आवर्त में उधातों कि संख्यादिक्तम है दो कि स्वित्र नेकिस अभर्त में उधाये जाने रहता है यह याद रखेगा एक परमानों की किसी आनिन तत्यों के पार्मानों उने की साप्र प्रविर्ति को कहा जाता है तो वीदुतिक्रण रहाता कहा जाता है सबसे कम यह को तो में सबसे और चाहिए और चाहिए और चाहिए और सबसे कम आएनिकरण और जाए बंसे पहले और साथ बढ़ता है दो आगा प्रमानु अकर तो गिसमें तीसरे आवर्थ में उस्ता मिलाक्ण बंदोता है क्लोरीन ग्रुण का वह समूझ पतंक अइनी करता के सही घ्रम को यह दर्साता है किसी है तो अवर्थ में इन अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों ओधात्में ओधात्में योगिक और उनके आनुपरियों के बारे में यानि मैटलिक कंपाउंट्स एंड दियर अप्रिकिसंस के बारे में काफी इंपोर्टेंट है अब देखेंगे हाइट्रोजन के बारे में थोड़ा से देख लीजिए कुछ परमुकता तो उनके अप्रूप के बारे में पहले हैं दोस्तों कार्बन के अप्रूप होते हैं हीरा, ग्रेफाइट, कास्ट चार्कोल, ग्रेफिन और फ्लोरी कार्बन के अप्रूप बहुत इंपोर्टेंट याद रखेगा हीरा, ग्रेफाइट, कास्ट चार्कोल, वे फ्लोडवर का वर्वे अपूर्व धुट को आपूरोप मुरोग यहां प्लास्टिक अभिए उघ्यादी हो जारी में ट्र करिया है फ्लोडवत स्वाइब स्वाइन को रखा गया है इस नियोन क्रिप्तोन जेन और रखा गया है ने सब्सक्राइब कि उच्टियों की दिर्मान से कि इस रख्षित यह बिल्कुल उस तो गलत है बारी जल के बार में इस भारी जल के बार तो नहीं है है धातों के साथ करते हैं तो यहाद कैसिंकलती है तो विचतर भीचतर का गाज़ को रंहिन सब्सक्राइब संब्सक्राइब सब्सक्राइब यानि C-A-O-Cl2 में क्लोरीन के विकल्प के रूप में पडियों किया जाता है हाइट्रोजन प्र ऑक्साइड के रूप में प्रत में सबस्क्राइब पाई जाता है ऑक्सिजन प्रत में अधिक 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 बन्दों नाइट्राइट का सुथ्र यह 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 जाता है अमोनिया उत्राइब के रूप में किया जाता है लोहा घ्यस का उक्षी के रिए नाइट्रोजन नाइट्रेट को जोड़दार धंग से गरम करते समय निकलने वाड़ी लाल भूरे रंकी गया नाइट्रोजन डाय ओक्साइड नाइट्रोजन दाय अक्साइड तापिया नाइट्रोजन के रूप में जाना जाता है नाइट्रोजन के रूप में जाना जाता है नाइट्रोजन के रूप में जाना जाता है नाइट्रोजन नाइस्थेटिक से रूप में पढ़ियों किया जाता है नाइट्रोजन नाइस्थेटिक से रूप में इस्तिमाल किया जा करती है नाय्क्तवरस के बारे में पहला कुछन है पासफ़रस के बारा में पहला कुछ सक्षर्प्रथा फ्रस पर दोस्तों प्र सथा इस हुआ जिससे जल में रखा जाता है जब जबकि P2 Red Phosphorus वा दोस्तों, यानि लाल Phosphorus जिसे हम लोग दिया सलाई में यूज करते हैं, Phosphorus को पानी में रखा जाता है क्योंकि उसका जोलंत आप मंदो होता है, Phosphorus को पानी में रखा जाता है ताकि आग पकरने से बचे, माचिस की तलियों में होता है Phosphorus होता है, Phosphorus का पड़ी मनुनिक्ता कितनी होती दोस्तों 4 होती है यानि White Phosphorus का P4, एक ओधातू का electronic विन्यास क्या है तो 285 है यानि आगदास मट पंद्र है यानि Phosphorus, सफेद Phosphorus को संग्रहित किया जाता है पानी में, Phosphorus का रसानिक सुथ होता है H3PO4, H3PO4 फासफोरिक एसिद का फ्रमुला होता है, डेस ओ धातू को यदि हवा में रखा जाई तो उसमें आग लग जाती है Phosphorus, रसानिक परतिक पी का अर्थ होता है Phosphorus, जिसका एक्ट्रोमिक नमर 15 होता है, अब हम लोग परेंगे हेलोजन के बारे में, इन ततों के बाहितम कोस में साथ सन्यूजक इलेक्ट्रोन होते हैं, उसे हम लोग हेलोजन करते हैं दोस्तों, विरेंजनफे पॉर्टर को त्यार करने में परियोग नहीं होता है, निकसर और चक्की दोस्तों परियोग नहीं होता है, वह एक मांत्र ओधातु है, जो कमरी के प्रापमांद पर ध्रब में बनल जाती है, हाँ यह कुछो जया ते शर्ट प और पता है कि पार थाटा बीANS करेंज स्क्रोड क्रेंग् को रखा गया सितार में सतर में सतर में सतर में यानि-ग्रू नमर्प श्मु सतरा का सब्सक्राम अब इकनला सिल्मूल तु नहीं है दोस्तो आयोडीवीन थाफ inviting प्रमनुद वारे इलेक्ट्रोनों को आकर सित करने का गुन है विदुत रिनत्मक्ता निश्क्रिये गैस यानि इनट गैसे के बारे में हम लोग पढ़े हैं अधुर्णीक विदुत रिखसे गैसे आयनंगी और अलीक्त वुता है कि उनका इलेक्ट्रोनिक विदियार इस्तिर होता है एक अक्रिये गैस है जो सब्सक्राइब लाइट बगों में पाए जाती है आर्गन अजनभी कैस कहलाती है दोस्तों जैनाओं या या यादर खेजनाओं जिसक्राइटर में की नमर फिपी फौर होता है जैनॉम गैस अक्रिया गैस नहीं है लोजन है लो हीट्रोजन अक्रिया गैस नहीं है नोवल गैस नहीं है notorion नहीं है दुनगों का लाता हो एक पंव मानुथ है द Summit संवर्ट छाम जाता नहीं डोगता दुस कर म worn अगे okay सब्सक्राइब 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 रवर को ताकत परदान करने और आधिक्तम लोच एवं अस्थाइत वे परदान करने ही तो सलफर और ताप से उपचारित करने के परकिलिया को कहते हैं वलकिनाजेसन करते हैं सलफर ने अपना नाम भासा से लिया है, लेटिन भासास लिया है, सलफर का सथारा नाम है दोस्तों, या देकि ब्रीम एस्टोन, प्याज कार्थे समय आँखों में जलंग पैदा करने वाला योगिक है सलफर है, जब हम प्याज करते हैं, तो सिखेंज, इंचायिंच, प्याज सब्सक्राइब होता है दोस्तों हिरा में डेस कारवन का अप्रूप नहीं है सबसे कठोल प्राकिरतिक पदालत क्या ही रहा है नेक्स्ट देखिए बकिनिस्टर फुले रिन इसका एक अप्रूप है कारवन का यह दोस्तों सॉरी थोड़ी तवियत खळावे सर्दी है जैसे आग को बुझाता है और यानी कारवन डियोक्साइड आग को बुझाता है ततों वाले आनिपर्मानों के साथ संयोजित होकर बड़ी अनुधपन करने के विश्ट पे योगता रखती है कारवन रखती है दोस्तों कारवन नमर 6 होता है ठोस्क बर्फ होता है सुस्क बर्फ गयस को उसकी ठोस नहीं है सिलिकों ये कारवन का अप्रूप नहीं है एक उपधातू नहीं होती है ग्रेफिन है कारवन का अप्रूप ग्रेफिन होता है जल और आनिपदार्थों से रंगिन असुदियों और गोडी गंधों को अधिसोसित करने के लिए कारवन के अप्रूप का पढ़ियो कि प्रिचर्ड एसमेली ने किती एक डामन में परते के कारवन परमानों बंद होते हैं चार अने कारवन परमानों से करवन द्वारा मजबूत बंद के गठन का एक कारवन इसका डैस आकार है चोटा है दोस्तों चोटा कारवन के अपरोप के सरचना भूगर भी ग्लोब के समन होती है फ्रूरी या फ्रूरी का एक अपरोप नहीं है कारवन के डैस अपरोप में कारवन परमानों को फुटबॉल के आकार में विशित किया जाता है सी सिख्स्टी सिसा mens per 3 कितनी होती है ल county सिसा लेकिंद सिसा बंदे होती है इसे धारवन से जो इक यह एक धारवनों च्छाल में वर रचना अनि यूमानिГवान करते हैं तुसक्त नियुन करते हैं अमूं भनका एप रोफ गलोब के रूप में फ्रूरीन है अब हम परिगे धहातमे धातमिक योगी एवं उनके अनुप्रियोग के बारे में करके अन्नी में धातु को प्राप्त नहीं किया जा सकता है इसका इसका है कास्टिक नम क्या हुद्ध थे स्ट्रियम हाइड औक्साइड एने ओएच सोडियम कार्बोनेट का समाने नम क्या धूबन सोडा एने टू सी ओधरी इंटू तेनेस्टो वह धातु जिसे असानी से चाकु से कटा जा सकता है सोडियम जब दातु के रोसीं तेल में संग्रीथ होती है दोस्तों सोडियम जलाने कैleson कार्बोनेट के गरं करने पर गया सुदपन होती है carbon dioxide next nitrogen लेटी नाम है sodium लेटी नाम है netrium प्रकृति में कभी मुक्तत्ततो के रूप में नहीं पाए जाता दोस्तों सोडियम नहीं पाइजाते है ऑक्सिजान की संपर्क में आने से बचाने के लिए स्युद्रा के विश पार्थिक धातु नहीं होती है योगी तुमें किष्टली करन का पाणी नहीं है बेक्निक सोडा दोस्तों नहीं है सवोडियम सल्फेत विल्यम के साथ मिलाय जाता है नहीं दातु अधी कतब प्रता से धनावेसित आयन बनाती है सोडियम नाती है किसी वेक्ति द्वारा डेस लेने से एसेडीटी ठीक हो सक्ति है बेकिंग सोडा का या बेकिंग सोडा या निक तोड़ की आमिल करन को रोकने के लिए बेकिंग पॉडटर्ट डैस और दैस का मिस्टन है सोडिया माय व्यों किया जाता है बेकिंग पॉडटर्ट वाला ततो छार्य औक्सइड बनाएगी एक यारा होला ततो दहातो सितल जल के साथ उग्रूप से विक्रिया करती है अब हो के बाएंगे परहेंगे पर मनों संक्या 10 वाला एक तत्व एक छारी उक्साइड उपन करेगा 20 वाला या रिजिस्काइटोमिक नमर 20 होता वो होता है दोसों केल्सियम केलसियम केल्सियम से बना होता है दोस्तों केलसियम के रूप में केलसियम से बना होता है चुना पथर एक तल छटी अब साधी होता है मुझेता बना होता है केलसियम कारूनेट का नेक्स्ट है निस संक्रामक और कीटानू नासा के रूप में पर्यूग किया जाता है केलसियम कारूनेट केलसियम कारूनेट के रूप में पर्यूग किया जाता है बीना बुजा हुआ तथा बुजा हुआ चुना दोनों केलसियम हाड अक्साइड का सभी और यह करता है तो डैस का निर्मान उत्पात के रूप में कास्टिक चुना प्रक्रिती में एक मुक्त ततो के रूप में कभी नहीं पाया जाता है बिलेचिंग पॉडर में बिलेचिंग एजेंट विदमान होता है क्लोरीन डैस को पानी में सब्सक्क्राइब सब्सक्राइब भगड़ा चुना बनाने एम के लिए पाणी के साथिक परती करता है नहीं को के सब्सक्राइए करती हैं और भपानी स्तुषम करती है भूपर पटी में सरवाधी पाथ्यम भाले जाने वाले अल्मुनियम इल्मुनियम और राइट करने के लिए धातु जल वास्प के साथ आभी करती है इल्मुनियम करती है अब हम लोगं सिलवर के बारे में पढ़ेंगें दातुं सबसे अधिक आगात वरदिनीया है दोस्तों सिलवर जिसका इंट्रोमिक Norma 47 होता है दातु उचित आपमाण पर भी ऑक्षिन के साथ पर्तिक्रिया नहीं करती है चान्य दोस्तों जिसका इंट्रोमिक नमर 47 होता है सि कि निकिक इंस याम थे फोटोग्राफी में को प्योग किया जाता है। तो यह किसके बने के करनभुरे रंगा हो जाता है। यह चांधी है कि रोशी में रखा जाता है ता ब्रोमीन गैस बनती है। अब हम लोग दोस्तों परहेंगे सोना यानी गोल्ड के बारे में। धातु मुक्तावस्था में पाई जाती है सोना जिसकेटोमिक नमर 79 होती है सरवाधिक अगात वर्दिनी है धातु है दुस्तों गोल्ड यानि सोना चुना टोरीन के साथ अभिक्रिया करके बनाता है बिलिचिंग पॉर्ण यानि सी एयो सेल्टू नेक्ष औरम कहा जाता है सो पत्ली चली बनाई जासकती है फूलों लोगे जा सकती है जंगलें और धातों से बनी सभी वश्तों को नुक्सान पहुंचाता है जंग दोस्तों जंग जंग रोधी इस पात में परत्र इसकी सतर पर जमा हो जाता है इससे लाल भूरे रण की परत को कहते हैं जंग कहते हैं जंग जटों बिनाने के लिए डेस भाब की साथ अभिक्रिया करता है आयरन करता है इससल्पेट की सथय को तेस्ट ट्यूब में गर्म करने पर उत्पार बनते हैं फैरिक उकसाइड प्लस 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 सल्फाड डायक साइड अयरन ऑकसाइड का रासानिक सुतर क्या अफ यूठीट आयू की उपस्तिती में जलने परनिःट होता है, F2 उतली होता है, डेस का संचारण एक गंभीर समस्या है, आयरं की संचारण एक गंभीर समस्या है, नेक्ष्ट रड़क का रंग होता है, लाल बुरे रंग, फेरस आइट का अनुइक सुतर होता है, वेखुशन के बारेगक फब पढ़ेंए जब में में कर लोग सैंट में रिफित के नाम से से शुपसायट के नाम का सथा नाम क्या है salt but घुटि कोरी में बातनों तथा कप्रों पर थबयां books । डिन एक संके तक है है मेंगनीसियम डिबन चमकदार सफेद लों के साथ जलता है और एक ड्यास रमिर बदलता है सपेद अर्श की विवे एंट्वह्वतता है उडइस्न क्या गया जाता है झालाने से सफेद राख होती है जिसे बनने के प्रिणाम स्वरुप निर्मित उत्पाद के लेड ओक्साइड प्लस ऑक्षिजन प्लस नाइट्रोजन डायोक्साइड जब लेड धातु कोपर क्लोराइड के वियां से अभी किलिया करती है तब लेड नीमित होती है लेड क्लोराइड पारा यह अमलगाम बनाने के लिए प्रियोगिया जाता है मर्करी गोरा यहां निसकी आइनिक और वोट वर्गिया होती है थरमार मेटर उप्योग की जाने वाली थाटव क्या है पारा होती है अगलोग कोपर जिंक वर बने के बारे में पढ़िए फिवान होता है दोस्तों सुरी 50 होता है टीन का ताम्बे और जस्ता के साथ पना से बनाने के लिए डैस नतुज जो रा जाता है टीन का धातु जिसे कुछ देर के लिए हावा में रखा जाता है तो उस पर हरे बेसिक कारगोनेट की प्रत्व सकती है वह धातू करने की परेक्राइग कुली पर डैस्स से बचानी के लिए है मैं कलेशा विश्क कार्पीने है जिसमें लूही की वस्तों फर्टी लिंग से बचाने के लिए जिंक से बचाने के लिए जिंक कोपर कर सकता है क्योंकि जिंग के कोपर की तॉला में अभी करिया साथ होती है याद रखिए गा entren में जिंग मिलाने पर pay यह पनता है यह 5 होस्तों से जल योचित को पायश इंट करा सनिक सो तो सीग क्सपर इंट का लचेला ओर पर दोस्तों याद रखेगा धातु उबे धर्मी ऑक्साइड बना सकती है जिंक लेपी फोलोहा होता है नीला थोता दूसरा नमक्या ताम सलफेट यानि अधर नन मेटर्स के बारे में अभण पढ़ेंगे आनि वो धातु में भूपरबटी में पाई जाने वाला दूसरा लीथियम एलमोनियम हाइड नेकी णोष उपचायक एजन्ट है याद इस और सुरियम अमलगम नगा ताथ निया भी एच फोर के मत्य होटे हैं क्या होते हैं तो वे अब चायक एजन्ट होते हैं दातु जो पाइति जिगी सेल्सेस ताप मान के ऊपर द्रभ अवस्था में रहता है पारा और गेलियम पारा के अतोमिक नमर असी होता है गेलियम के अट्रीणिक नमर 31 होता है गर्यों में इस्तेमाल किये जाने वाले को आधे सिलिकॉन डायोकसा होती है तंगस्टन का सिंबल होती है अब हम लोग इंदन यानि फ्यूल के बारे में पढ़ेंगे जिवहार बायो मास उर्जा स्रोत का उधार नहीं है ना भी उर्जा है रोकेट में इंधन के रूप में इस गैस का उप्योग किया जाता है है चारकोल घर में डैस जलाकर बना सब्सक्राइब को बिजली की चिंगारी से विसफोट किया जा सकता है तो याद के डंहीन गंधीन और गयर विसेली किंतु जो लंसील गयस है इसका समानी नाम क्या है मार्स गयस समानी नाम है वो कर्बनी गयस नहीं मिधियन के जलने पर करबन घय ऑकसाइड एपानी निकलत होता है पेट्रों के सासाथकारों में इंधन के रूप में उफ्यूक किया जाता है एति अनौल का किया जाता है दोस्तो मिध्यन निकलत चवता घयकर कर एक परीडे संसाइन के रूप में जाता हैं खरी नका को कहा जाता है इंदन का उसमे इक हाना करने के लिए गैस कपर्म घटक है मीठेन होती मिद इक जेवी ग्यास होती है तो आप देशंय नाइट्रोजन और ऍपरेयर काल इधिक ह्या को फोज कोईला को तरल हाइडो कारवान में परिवार्थित करने वाले पर किरिया को कहते हैं, तो याद रखे के दर्वी करन कहते हैं, कोईला और पेटोयन के दहन का परिणाम डेस के औकसाइड के रूप में होता है, नाइटोजन और सलपर के रूप में होता है, इंदन के अप प्रेज निच्रल गयास यानि CNG का बढ़ रहा है स्वक्षी इंधन का एक गुन है तो परदूसक मुख्त लबीजी का मुख्य घटा के ब्यूटन सीफोड एस टेंड गया जाता है दोस्तों एथेनौल पीतल इसका एक मिस्धातू है पीतल तामभा और जस्थाका को पर और दोस्तों जिंक का निमार में उपयोग नहीं किया जाता है जादया चल्फर रूपयों नहीं किया जाता है एक और रूपय कि सी के बनते हैं तो फ्रिटिक इस्टनेस इस्टिए वंतर हें लिए तामभे और डैस के एक निक्यलका अमल गामिस ठाथ की अधार पारा जिसका आट्रमीक नमर्ड दोस्तों 80 होती है एड़ी मरकरी की यह नहीं है चांदी का इसड़ी का विषगर किया था है ये बीडियरी नहीं किया था उची तापमान पराप करने के लिए इलक्ट्रमान उपकरनों में समने तर्डों परयोग किया जाता है सोने को तामबे के साथ मिस्सित किया जाता है, सोने को कठोर बनाने के लिए दोस्तों मिसधातु चार गठों से बनी होती है नाइकरूम, चार गठो जिसमें होती है निकेल, क्रोमियं, मैंगनीज और check or iron यह सभी नाइक्रोम में होती है दूस्तों ब्रोंज के अभियव होते हैं कॉपर और तीन होती है कोपर के चोपर नमर यह कि एवंधाह तो कर्म के बारे में तामबे का अयस्का नहीं है अर्जन टाइट यह किसका है दोस्तों सिल्वर का है याद रखेगा इसका नमबर 47 होता है सिनेबार नेक्स उद्यों द्वारा वकसाइट के च्छे माल के तोर पर इस्तावाल किया जाता है एल्मुनियम पेंटा ट्राहिट के निकल करिया से अभड़ा उचित किरिया धातों का सुधी यह उप्यों किये जाने चाने वाले तरल को कहा जाता है एल्यक्ट्र लाइट का लेक्ट्स याथ सब्सक्राइब्स सुत्र है सिलिकन डायोकसाइड दाटवी खनीज नहीं है यह मेंगेज का खनीज है यह यह उसके बॉकषाइड यहाद रखे बॉकसाइड नेक्स से लाइक है इसके आएड जिंक्रीका यहाईड का यह खनीज आईड अका अपन नॉक्साइड जेसे असुत थाथों के सुधिक सबस्क्राइब प्लास्टिक पानी की बनी होती है कुछ प्लास्टिक ऐसे होते हैं जिने जब एक बार ढ़ा जाता है तो उन्हें गर्म कर पेग नरम नहीं किया जा सकता उन्हें कहा जाता है दो सब्सक्राइब की बनाने के लिए तंतों का व्योग की आता है के लिए के लार का पड़ियोग किया जाता है तो शिद्धेश की गेहा हो एक नायला प्योग सब्सक्राइब बनाने में किया जाता है पॉलिविनाइल क्लॉड़ाई पीविसी रियोन के संदर में सही है दोस्तों यह कास्ट लुगदी से प्राप्ट किया जाता है टेरीलीन एथिलीन गलाइकोल और किस अमल का संगनक बहुलक है तो यह क्या नामें ट्रेप ठेलिक अमल नाइलोन धागा बनाना बना होता है पॉलिमाइड पॉलिमर का पॉलिमाइड पॉलिमर का प्राक्रतिक पॉलिमर है यह के स्टार्च है थर्मोप्लास्टिक पॉलिमर नहीं है नेक हेक्सामेथिलीन डाइमीन तथा एडिपिक अमल का उप्यों बहुलक की निर्मान में किया जाता है नाइलो पी एटी का विश्टारी तरुप क्या थो पोली एथलीन टेरिफिलेट होती है अब हम लोग पड़ेंगे साबून डिटर्जेंट यानि सोब डिटर्जेंट के बारे में वो देखें सधार नमगत नवट नवट नवला नसील होता है क्रास्टिक विश्टीक सोडा का सोडियम नवके सब्सक्राइब को किया जाता है साबून लंडी सिंखला वाले डैस के सोडियम या प्रटासियम लवन होते हैं कर दोने का सोड़ा होता है डिटर्जेंट पाओडर में परमुकर रसायन होता है सो्रियम कारूनीट पाने की जर्टा की जांच करने के लिए कर्यों किया जाता है साबून से च्छाग बनाना रसानिक सास्त में साबून डैस का लवन है वम्स्येक लवन होती है तो यह साबून की अधिश्रोर्खे साथ 이지 विश्चिंट कहा जाता है तो की से साबुन रही साबुन को का जाता है समस्टंबित टो सोडियुम हाइड ऑक्साइड यानि यह पाया जाता है अब हम लोग कांच इनी ग्लास के बारे में पढ़ेंगे गरम सी से को धीर धीर ठंडा करने की प्रक्रिया को कहते है क्या तो याद एक एनी लिंग कहते है इसका उपयोग भी कर यह फ्लास के जैसे रसानी को बनाने के ल पढ़ेंगे है श्लिका होताँ दोस्तों क्वार्ज होताई सिर्यमृच अबquito द्वार के बारे में बारत में मु की उबसे सामील होता पोटासियом के नुटिविश्च माइड़ का इविश्कार किया था ट्राइव थर नाइटरो टै। का पर्यों किया जब हम और दोस्तों स्कें नहीं जुंद्ट है यह अच्छ लेगा तो से मेट केंगे है जर दोगाने उसे एत गये हैं तिन करूद फिर खाय। गया है यहाद रखेगा मैट इस के बाद है हborg fi हेट्स है अक्षस रोठ और नोनु उसके ब्यू नोन उचे अचैनल को और शरोद के बारे हम देखिए cricket पाई लिपनेख स्कारी कांवल सर्था कि निल्प पईज जाथा है और अग्जली का में ये निली और अंगुर में आर्याZ और झेशकारविक आमल जबकि कारगोनी आमल कि फरद आसे नियुताव में आडे लियूर्ओ वेस पाईज Payahn सब्सक्राइब बनाते हैं इथाइन और विटाइन बनाते हैं तेधाइन और विटाइन बनाते हैं होती है कार्वन के साथ होने वाली हाइड्र कार्वन सिंकला के अंत में लगाने लगाए जाने वाला पर्टे क्या है ओन होगा दोस्तों कीटों कैसे होता है यह हो गया किटों का फर्मुला कर्माणे परान के विछ एक आंगशा सेलिहा उनकलों की धाने युश्यन क्या है कि इसमें अंगी क्या अंगशन होता है औरेश्चेन आई पेसी नामों में से जो एक अलग है उसका चेंड करें तो सी फोर एच नाइए यह बीटेनॉल होती है दोस्तों और बीटाइल अलकुहल होती है यहीं है दोस्तों सिंगल बॉंट से याद रखेगा यहीं है यहानी बुल कोच है की दोश्तों इस योगिक में एक कर्यात्मक्समुक के रूप में विटेनों में है दोस्तों इतने हो जाता तो सी फोर एच नाइच भिए प्रोपेन प्रियोग से प्रियोग स्थिद्ध मेथिन हो गया CH4, CH3, CH2H5 हो गया तो उसकरा से प्रियोग ने करियात्मक समू क्या कीटन होती है और इसमे करियात्मक समू मैंनस CHO, O मुझूद होती है एल्डिहाइड में CHO नेक्ष हेक्सामेथलीन, डायमीन का सुत्र होती NH2, CH2 का होल 6 NH2, टर्सरी ब्यूटिल, ब्रोमाइड का IPC नमक्या है तो 2-Bromo-2-Methyl-Propane, दुतिक ब्यूटिल, क्लोराइड का IPC नमक्या है तो 2-Clorobutane, 2-Clorobutane, नेक्ट वाइनिल, क्लोराइड का IPC नमक्या है तो 2-Clorobut 3-Bromopropane, 3-Bromopropane होती है, N-Propyl, याद फ्रुवराइड का IPC नमक्या है, याद रखेगा, नेक्ट अब हम लोग हाइट्रोकारवन के बारे में पढ़ेंगे है, हिड्रोकारवन, लेके में में एकलबन मुझूद होते हैं, 4 में, एक उसंत्रित हाइड्रोकारवन है, संत्रित हाइड्रोकारवन के बिच एकल बंध होता है, संत्रित हाइड्रोकारवन के है, संत्रित हाइड्रोकारवन का यक उधारन है, हाइड्रोकारवन का यक उधारन है, हाइड्रोकारवन का यक उधारन है, दोस्तों, हाइड्रोकारवन का परतिक सरचना में होता है, 120 होत सबस्क्राइब के अनुवर्ती सदस्यों की पर नुद्रमान इकायों के बीच भीनिता होती है 17 सबस्क्राइब को कहा जाता है यानि C याया दकी क्या तो एल इकन कहा जाता है है cn h2n plus 2 next penton के penton में मितलब 5 वा c5 h12 होती है penton देर्स रचनात्मक समयावी होते है 3 होती है penton योगिकों में एक और ले carbon shrink class होती है benzen C6 as6 एक वसंतरित योगी कहा है दोस्तों एक तीन एक पहले मच जाने जाते थे तो याद कि all these things के नाम से एक जाने जाते थे पायबॉन कितनी होती हमार्ऀ चार हो गया 5 h6 7 8 9 0 नै। सभी करहा ह मैं गर्म हावा के गवारों में गयास पडेयोग की विया आक्षिजन इसका परियो सबीडिन लेकिन होता है अलग अलग होता है यह चाहिके रूप में किया यह प्रोपेन श्री और यह चाहिकों होते हैं अधिक दोस्तों और यह चोटे हैं नेक्स घ्माथ हो यह तो सभी यह उस्ती यह is अधिल आलकोहल यानि C3OH and C2H5OH के आनुए का अंतर है एतिनल का सुथ होता है C2H5OH याद रखेगा एलकोहल में होता है दोस्तों कारवन हाइट्रोजन और अक्षिएन होता है मैथनोल का रासानिक सुथ होता है C3OH होता है C3OH होता है याद रखेगा चपाप चाई परक्रिया को धिमी कर देता है और केंदरिया तंतर का तंतर की अवनती करता है दोस्तों C4H9OH गिल से रोल का रासानिक सुथ होता है C3H8OH3 सकर के किनवन के दोरन योगिक जो हमेशा बनता है तो इथाईल आल्कॉल बनता दोस्तों याद रखेंगे जिसको अमनों कहते है C2H5OH से सिराव दवाईयों और बायों में इंधन के रूप में उप्यों किया जाता है इथाईल आलकॉल का दोस्तों एक अनुम्य हीट्रोजन परमनो फोकर में चाहँ होते हैं रखशलर है दोस्तों में ऐतैनौल सह स्वाफ है और लिए इस अल्कुछ को जाता है ताकि वीस्ट निले और के लिए इस आ पशानी से पहला जो सकते हैं और देने के लिए एक क्या उप्सेसित में परति क्लिया करता क्या करता है इस्टर करता सकता से अभर दों से कामिक नाब सब्सक्राइब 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 से यह चीज़ विदमान दाताया की मोजदगी के चिज़ निम्व का खटा हो जाथा है तो पारीध होता है लेक्टिक कर कि नहीं इसका सबस्वाद इसका पर्यों इतर बनाने के साथ सवाध के एजिंट बनाने के लिए किया जाता है इसके इसे का इस्टर का पर्यों यह इत्र बनाने के लिए उपयोद किया जाता है इसका उपयोद्येंग की रूप्यायक्त के रूप में चेका परईबिसाओ परवल घॉंप इसमलोग आमासाम दूस्त चीनी कहते हैं यह जा शूरी के प्रकास के संप्क में या तो फोजीन में प्रावर्तित हो जाता है दोसो क्लोरो फॉर्म का रासानिक सुद्र क्या सी एस थी का होल्टू सी ओ गुल्गोच एक डैस कारवन अनु है तो छे कारवन अनु है दोसो गुल्गोच इसमें फल की बहुत तेज सुनन्द आती है ती थाय एसीट कार्वनिक योगिक और ब्रसाणिक अभीकिर्या की प्रप्कृति हमेसा उस्मा सोसी होती है क्षक्या व्तुषण बनना विदूद उय निकालती है उसक्टिक याउए प्रकार है उसमागे से पडूचत तो पहने से तो पाली में एक आम्र या चार का विलेख करने को जाना जाता है जिसमें आम और छार मिल्वन और जल करने करते हैं उसे हम उदासनी करने किया कहते हैं विस्तापन अभिक्रिया को उधारन है दोस्तों सोरियम सल्पेट और बेरियम प्लॉराइड ऑक्षियन में कार्वन को जलाने पड़ा कार्वन डायोक्साइड उत्पन होते समय अभिक्रिया घटित होती है अभिक्रिया कहला ती और अभिक्रिया में उत्पाद निर्मित होते है निकेल प्रयोक किया दोर्णं ऑविक्रिया को इस Ald场 क है कुलोनियम का नहीद का नहीं किया जाता है कारत प्रकार विक्रिष क्मे technology के साते हैं चायची काशान करने के इन हीमाइब करने सन्कार साध di piper 후보 पहला होती है इलेक्ट्रोलीटिक अभीगटन होती है अभीकालकों को विभारित करने के लिए डैस अभीक्रिया में और गुछ्टल्स को तेज गरम करने पर एक भूरे रंका आपसे चोड़ जाते हैं दोस्तों रशानिक अभीक्रिया जिसमें गरमी उतपन होती है उसे कहा ज जाता है दी गई अभी कर्याओं में स्योजन अभी कर्याओं के वेपरित होती है यह वसानीक समिक्राइब संतुलित होती है तो 2MG प्लस ओटू को रेक्शन किए मैगनेसियम औक्साइड बन यह तू इस संतुलित है मिला लीजिये दोठो अधर प्लस तो यह तो दो से पहला कोसर है मिठे सीटलपाई का पर मुग घटक क्या है तो वस यह अमल में प्रेटोर की गारी के एक जाइट से नियूंतम हाइड्रकारबन हिर्मोत होगा जब गारी तेज चल रही है वह संत्रीत योगी को के दहन के दोरन देखी जाती है तो याद पिली लो देखी जाते पिली लो एक धातु और वो धातु दोनों के रूप में ही कारी नहीं करता विस्मत नहीं करता भपाल तरसाधी इस गयस के रिशाव का परिणाम थी मिठाल आइसोसाइनाय यानि CS3C याद रखे है क्लोरो प्र यह नहीं है यह पदा प्रिवर्टित हो जाता है तो नेक्स तत को वंडर एलिमेंट के नाम से जाना जाता है रसानी करतिकों के बारे में सच नहीं है यह जेंस चेडविक और जेजे थॉंसंग वार प्रस्तावित किये गए थे कोच किया था जैजेट फंसग और एलेक्ट्रों की खोज किया था 2015 में इसकी मेटर के नए एस्टीट के रूप में मतलग कोज की गई थी 2015 में जौन टेलर द्वारा द्वारा जॉस्तों की गए थी जॉन टेलर द्वारा जौन टेलर हातु नेस्ट फल पकानी के लिए प्रय सब्सक्राइब एज़सी एपसी का विस्तार हाइड्रो क्लोरो कारवर कफ़ोड पानी को उबाल करिया उसमें केलसियम हाइड्रो ऑक्साइड मिला कर वसे मिर्दुजल बनाने की परिकलिया करते हैं कलार की परिकलिया घातक जहर सनाइर का रासानिक नम क्या तो याद रखेगा पूशिक एसी अमोनियम ऑक्जलेट कर असानिक सुद्र क्या है एने एज़फोर का होल्टू सीटू उफोर एस्टरलिंग सिल्वर के नियूंतम हजार में भाग की सुद्था खड़ापन है नोसो पचीस है नोसो पचीस गयस की लोग का कौन सा भाग सरवादी ग्रम होता है नीला दोस्तो में सहज सेंटे जो कि उस दिसा में जो घुलं सीट अबार्थ की संगनता को दोनों तरफ से समानी बनाती है उसे करते हैं ओस्मोसिस क्या करते हैं जब अगनी समक की नोग को दवाया जाता है तो कर्बन डियोक्साइड गयस तो करने के लिए लिए अमले डैस में मिल जाते ह आईस्क्रीम में एक एस्टेबलाइजर के रूप में पढ़यों किया जाता है जिलेटीन किसका जिलेटीन का परयोग आसुत जल में मचली जीवित नहीं रह सकती है क्योंकि प्रासरन मचली के सरीर के तरल पदार्थ को पतला कर देती है इस ही दोस्तों क्या चाहिए जाता है जिसका रूप में परिभासित किया जाता है द्रमान के रूप में दोस्तों परिभासित किया जाता है पतात के भी भाजन के विचार को लंबी समय से में माना जाता है दोस्तों भारत में माने जाते हैं याद रखेगा इनकी प्रक्रिती विदुत धनात्मक होती है धात्मों प्रक्रिती विदुत धनात्मक होती है धात्मों का वह गुण जिसके कारण उसे तार के रूप में ढ निन अब लोकन हमें यह नियदायत करने में मदद करते हैं कि रासानी कभी करिया हुई है या नहीं याद रुखे कि इस्तिती बदलना, रंग बदलना, गयस का उत सर्जन इस में इसी थे गुजरात में इस थे दोस्तों काक्रा पारा परमानु उर्जा इस्टिसन धात में विदुद की अच्छी सुचालक होती है क्योंकि उनमें बहुत सारे ढवंदित इस होते हैं XE6S1 होती है, परमाणु बलों के सिध्धान की खोच की थी, हिदे की युकावाने की थी, हिदे की युकावाने किया था, एक परमानू का समूझ जो आभेस को ले कर चलता है, उसे आयन से जाना जाता है, दोस्तों, तो बहुत परमाणू की जाना जाता है, फेटी एसिड का उक्सीकपकृ। और सलफर का। पतारर के कड़ों के बिचाकरसं पम्ल अदिकतम होता है ताम डेकी च्छ में ठोस। एक ततू नहीं है पानी ततू नहीं है दोस्तो पानी। निक्स आयनिक योगिकों का गुन है इनका अगलनक और कुथनक उच्छी होता है तेल या वसा के छारिया हाइड्रोलीसिस की परिकिलिया को जाना जाता है सावनी कलन के रूप में जाना जाता है किसी विल्यन में भीन हाइड्रोजन आयन शंदरता की इस्तिती में यह सुचक भीनो रंग दर साता है यूणिवर्सल रंग दर साता है यूणिवर्सल दो या दो से अधिक सेयल के स्युजन को कहते है क्या तो बैट्री कहते हैं एक विसम परवाणूत के अनुद नहीं है था प्रविपोर दोस्तों नहीं है वीपोर के मतभ़वाइट फास फोरस नेक्ट जल रेक्टर और जल रेक्टर परमानू रेक्टर इनका घंट जल के घंट सिक्कन होता है कॉर्ग जल ये अनुवा द्वारा पर्ति करसित होने वाले समुद्विक हाजाता है है रड़ोफोबीक क मिशन को किया कहा जाता है जिसके परेनाम सवरूपष प्रति各 इक संदर्त में आएनों की स्रांधर का आगूर नहीं है या स्यूजल बना होता है क्या गंवारा जीमी त्र के नियरुल यह रसानिक बंद है जिसमें परमानों होते हैं तो 15 पर्मानू होते हैं पंद्रें पर्मानू होते हैं यहीं पर्मानू होते हैं 15 वह इस दोस्तो हम लोग इस गुख का पोरी अच्छी तरह से शुरू सले क्म बेदिधिक पेस्टों को हम ली इस गा Haupt सब्सक्राइब निसेचन, विभाँश, विभाजन, और विधिनता के अधियन को जना जाता है भून विञ्ञान पोदों में बिमारियों का अध्यान और वह तरीका जिससे पोधे विरोध करते हैं या संक्रमन से सामना करते हैं कहलाता है फाइटो पैथोलोजी परसाखा यइक्रइत के उपचार और अध्यान से संमदित है हिपैटोलोजी जिवों के वर्गिकरण से समदित जी विग्यान की साखा को कहते हैं वर्गिकी जंधू विग्यान अध्यण है तासियो,"टेकिजे आध्याइट. खरौप और लोडोडी और दिलrement का स उरलिए शेशुआ कि और यानि यींत नलोजी जिवाश्म निचींद कि अध्यार का हता है वी ग्यांव यानि प्लीए सोलेोगए हम वी भंद वाह कंडिज जेवा symptom कबक औरेंस सब्सक्का सब्सक्राइब का नoga कर यह अर हम अर्य टाक्सिक की ये पॉयजं envoy fine है यहवाइसिस्ट मेटिक का उदीसकी सभी चेतरों से वीजिय हुई का विदीक वर्गित cabbageoni ि उनके फायोजेनी कि अस्थापना क्या धार पर जीवों टार्यवरह डेते मोक्ता प्रियावरन के इन चास्ति अधीन को कहा जाता है प्राष्टितिकी विञ्याई के उनको सम्णॉ संस्याइब्धर्य को क्या एक अध्यान क्या कह जाता है उस्टुम किया जाता है पैलियानो लॉजी एक सखा है और कुछ रूपोंे अधियानो याए कि सखा है नहीं पैंट खेंग को यह को लिखा थार्प्तों के घमवाथ मी आधियान नहीस पना ये विग्यान की एक साका है चीरोपोली ये सरीर से समन्दी थे दोस्तों पहरो पहरों से समन्दी चीरोपोली आप हम लोग पढ़ेंगे कोषिका सिध्धांत स्रेचना और कारी सेल थे इस स्ट्रेक्टर एंड फंसंस के बारे में मानब सरीर में कोषिकाओं की खोज गीती जबर की मैंने पर आप खोशिकां को घंड कोशिका में में इससकुन म्हाइं आप इसाने कर दोंग किया जाता है कि विशान के अनूरूप नहीं है विसान दोस्तों ये नहीं है जीव को जीवित और ओजीट दोनों माना जाता है कोशिका पर कर्यात्म के किरियाओं का नियुत्र करता है केंद्रग सुथर विभाजन के चेंड के नामबता है जिसके दुण विभाजित कोशिका के गुण सुथर मदर रेखा परिष्थ मृफच्ट होते हैं मेटाफेज सरस बड़ी ज्यात कोशिका कुँंजी है कर दो कि सबढ़ कर दो कि सब्सक्राइब कर दो कि उसे अच्वार ना जाता है उसित इसुम्हाइब को सब्सक्राइब वहां को सिधान का प्रस्ता देने वाले विद्वाले का नामे श्लाइटन और स्वान वहां को शिगा अंग है जिसमें सुसन और उर्जा उत्पादम के जैसे जैव रसायनिक पर के लिए होती है माइटो कॉंडिया अब पढ़ेंगे पाधा पॉसिका और बादाब करता है यह याद रखेगा नेक्स्ट प्लेस्ट प्लेस्ट यह तीन प्रकार्ट होते हैं यह प्रकार्ट करते हैं प्लेस्ट पूलों एवन फलों को रंपतान करते हैं या के ऊपर पहे जाने वाले चोटे होते हैं थाइब भी अवादी कोशी का में जाता है कि अपाध पाई निवस्ट्राइब का में यह स्टेजिक का में जाता है कि अपाध रूपलस्ट में भी अपाध पहले प्रश यानिड तू पर नहीं होती हुआ प्रफिल को सबसे पहले पिल्था को नामित किया था के वेंद तू और याद के लिए ट्यार कि द्वारा प्रफिल में वहता है नारंगी करता है नारंगी करता है मुन रूप से दीखने में और काले करने में समाल होते है तो उतर होते हैं और यह कुछ सपने के लिए सबस्क्राइब पुक्ति अच्छा होता है कि सबस्क्राइब यह उत्रेब प्रोटीमें मनुश्यों में तक होने को बनाता है स्सक्राइस और एपिधिलियम मोजू होता दोचा में जंवरों के अलवेली और जनवरों के अनीचों में कीज़ान हीसान होता है उस पर झाइब सब्सक्राइब और वर क्रेद गढने क्या एस पर्म उस Però एक रिण फिर होते हैं और उसम्र्ट पर उन्हें पहुतृजिक क्या घृत्य है लाल समभनिया सेयोजी उतक होता है रूधिर यानि बलड डैस उतक ग्रंथियों के निर्मान करते हैं वही का डैस की रचना लंबे रिसेदार प्रोटीन से तंतु से होती है जो मांसपेशियों के सिकुरने या फैलने से एक दूसरे पर स्रकती है वह होती है मारको मर्स द्रीड से उतकों द्वारा कंकाल से जुई रहने वाली मांसपेशियां कहलाती है उपकला उतक का कौन सा प्रकार एक चप्ती कोसिकाउं के पतले अस्तर से बनता है जिसके किनारे ओन्यमित होते हैं यह सल्की में यह सल्की लुक में इसका है जो अस्तरी पार्ट मश्राल में वेस Hill के यह जैकॉँ मजबूत प्रसक्रा करते हैं करता है जैलम और फ्लोयम अस्थाई उत्क एक पोध्य को कठोर और मजबूद बनाता है अस्थाई उत्कों के निर्मान के लिए एक अस्थाई स्रचना अकार और किरिया को कहा जाता है विवेधन कहा जाता है संचण के लिए उताई हहोती है पोधों में भोजद इसा पाने और खनीच के पढ़िवहन को सक्षन करता है जैयलंग जैव तक मुख्रूप से मिर्ट कोसी काउं से बना है जाइलंग कोसी काई जरों से पोधों के आनिभागों तक जल का परीचालन करती है जायलंग याद रेखे का जय लहाइं को सिक बाएं को जैने होता है और दी या निस जैने को कुछ होदों के नंगे और पाई जाने वाली आकिर्थी जो उनकी विर्धि में सहयक होती है उतर पाइज जाते है पासर जो के तने में चलुम के रूप में पाई जाने यह उत्तक पाई जाते हैं पासर विभाद योतर एक डैस एक लंबा इंटर नोड है जो नीचला हिस्सा या संपून डंधल बनाता है दोस्तों तना इस्टीम याद रखेगा उत्तकों के अंगों के अस्थान भरता है याद रखेगा उत्तकों में कौसिकाई जिवित होती है लंबी और कोणों पर नहीं होती है नीन स्थान तोट होता है इस कंपने काइमा देस एक जटी अस्थाई उत्क है जाया जाते हैं पतीयू के अंत्रमें यसजी तेकल hm में वहा तक होता है जो ह divergence परद्ध के उन भागों में पाए जाता हैத ही संभणना होती हे विभाल काई अप्सकान को थियाक और अपने विभाजित क्रूछी की खाला कि कासी बड़ाों के तर्ट इन प्रकार होते हैं पैरिन जुकर्ण नोम ये तॉस्तुराके रूप में था किव्याइव ठीड होती आधिक काली सब्सक्राइब सब्सक्राइब होती है मिर्दु तक अधिक अंत्र्षीप कर्सार के लिए मिर्दु तक कहले को अलग किया जाता है विवाज उतक के निर्मान के लिए आप अलग किया जाता है याद यह पादा का बही होते होते हैं दोस्तों ॉर्ट in सब्सक्राइब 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 मानवफरी का मुख की हिस्सा बना होता है पानी से बना होता है दोस्तों मुख की हिस्सा अनुमांसी के संदर में DNA का अर्थ का है डियॉक्सिलाइबो निकली काम्ग अनुमांसी बना होता है इसका पुन रूप क्या है तो राइबो निकली काम्ग रसानी की योगी के अनिवारिता अनिवारिता सभी विश्रमों में पाई जाता है जिन के जिस्से समूख की किल्या को डिने साइट से अधिकता मातरा में उर्जा उत्पन करते हैं वसा यान परजन में माता-पिता का योगदान होता है अपने जीन का आधा हिस्सा वेगनिक ने मतर के पोद्वों पर काम करते हुए उस बिंदू का नाम है जिस पर ने क्रोमेट्रें जूटे हैं वह होती है वह होती है उस बिंदू का नाम क्या है जिस पर गूंसुत्र की जूटे हैं जाएं तरह किया जाता है मेरुद्ज के दूरा मैंको्टे त्कㅋㅋ सब्स्चिन होगा BUTTE सु म्हलों ऩी होती ह ne याद रखेगा एघटन करती है फौली मिञुक्छी वनसपति या सब्सक्राइब सब्सक्राइब चब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब लेंगी को अंगते हैं अधिक अधिक विविताला सकता है लेंग की विविताला सकता है प्रजातियों में देस जिवित रहने का लाव परदान कर सकता है परिवर्तन मता पिता से संतान में सरीक या मांसी गुनों के संचेन को कहा जाता है अनुवांसिक्ता कहा जाता है बच्वों का लिंग लिवाले वन्सनुगत गुन्सूत्र द्वारा निर्थारीक होगा दोस्तों पिता से या तो एक्स या वाई होता है यार रखेगा जीन उत्परिवर्तन का करने होता है नैट्रोजनी छारों के अनुक्रम में परिवर्तन मेंडल के नियम केवल तभी लागो होते हैं जब माता पिता सुध प्रजन हो दो में बाएपटों से अधिने अधिना वहाग होता है पांसो चपन गोल और सिक्री पीले बीटों के हाइबरी प्रस में थे सब्सक्राइब पर बिले अधिन के are विरोधी गुणों का युग में जो समान विसेश्टाओं को नियंद्रिट करते हैं युग में विकल्पी करते हैं विश्वास और पर्थाओं का एक संग्रा जिसका वह देसमानत अबाधी की अनुवानसिक गुर्मता में सुधार लाना होता है युजिनिक्स करता है यहाल रिखेंगे मैंदल के पर्योग हमें गुनों के विरास्तों एक पीडी से आपिडी में लेजाने के लिए ठंदर परदान करते हैं विग्यादि के जी जे मैंदल का निदन हुआ था 1844 में। मैंदल में बरोष के यहँन गुविशसीय अग्यूसाँ के सभी होते है एक्सवाग आम तोर पर अधर पर में रिलियन का था थे हैं रहते हैं जीन मेंदल में में मटर की पोदों को चुनाक्यों की उनमें विसंदिखने वाले गुण थे मैंनल एक यूवक कम की कि विष्टा माटर के एक पोदों में उप्रभावी होती है जुरीदार भी दोस्तों पूरसों में पाए जाता है वाय गुंसुत्र एसे प्रूस में होता है पुनरजनन का अर्थ होता है चोटे खंड से जीव के पूरे सरील का निर्मान यह यह जो सब्सक्राइब करते हैं उभकिनेद के परिवर्तन होने पर होती है प्रजातियों की वेक्तिगत संख्यां को बनाए रखने और उनके विलोपन को रोकने के लिए आवसक होती है, दोस्तों परजनन आवसक होती है, निक्स आदिवाई मंडल कम हो रहा थाक्यों की हाइट्रोजन परमानु सक्रिये थे और अधिक संख्यां में थे, जिब धायों म परजाति का क्रमिक विकास करने की संभाव न होती है, यह अखें एक संग्स होती है, जो की विक्सित होती है. मानवी विकास के समन में हाली में खोज की गई इवासं की खोज है होमोन लेडी महा कल्ब को असंधारियों का महा कल्ब के रूप में जाना जाता है नूतन जीवी वह विचार है कि नई परजात्यों का विकास उनके परिवासित परिवर्तन के कार्म हुआ है उतर परिवर्तन जीवथ वन्स विर्धी के लिए बैतर अनुकुलित बनने की पर ख़ते हैं प्राक्रिटिक चेन ख़ते हैं नेक्स यह चियाता लगाया जासकता है अपिकलो प्राइस को परिवास किया गया है प्राइसित क्या गया था लिए प्रस्तावित प्रस्तावित कहा सिता अपने किस पूस्तिका में प्रतिपाल्ण किया था हुआ है दोस्तों होमों लेडी होमों लेडी में डैस जीनस होमों की एक नहीं पर जाती कि खोज राजिंग इस्टार के सिस्टम क्रेडल आपो हुमें साइड दच्छे ना भीटा के याद दिनाली चेंबर में की गई ती क्या नाम है हुमें लेडी यह कर्मागत उनाती लाखों वर्सों से आदिम जीवों में करमी परिवर्तन के अनक्रण है जिसके परिणम स्वरूप नहीं परजात्म होता है कर्मागत उनती नेक्स्ट एक अंग्रेजी प्रकृति वादी भू वेग्यानिक और जीविग्यानिक आते थे चाल्स रोबर्ट सब्सक्राइब करता है जीवासन दोस्तों जीवासन फोसिल्स सब्यापक रूप से स्विकृति सिधन्तों में से एक अनुसार प्रित्वी पर जीवान की उत्पति से पहले प्रित्वी के वाई हंडल में डैस मिसलन समिल था तो एस्टू एस यानि हाइट्रोजन सल्फाइर और मिद्यन और अमोनिया दोस्तों यह तीन हो था यार रखेगा समुरूप अंग क्या लवस्टर की पूछे और वेल के फाल हैं दोसर यह समुरूप अंग के उधार होते हैं लेकिन दिखने में एक जैसे होते हैं और उनके काई भी समन होते हैं उन्हें कहा जाता है कि अबुस्तों आपके से जगत में सभी जिमों को रखेंगे जो को सी का भीति के साथ बहुत को सिके उन्द्रिक है वोसे हम लोग प्लांटी जगत में रखेंगे लिनियास पतान करम के अब रोही करम में व्यासित करें अब पहले जगत आएगा उसके बाद इसके बाद वर संबर यां कि पbnता चींगर्णी premson सब्सारा करेंग Ap सबोकीन होते हैं मोचे अधार होता है धो सबस्क्तर है सब फ्रange болड सब्सक्ण कांग में संग इस थूष्ष्षYC कि अन्त रखांगे कि विभीन पदांगों में किस समूमें अरित्म समाण लखणवाले जीवों की संख्या सरवादिक है जगत में लिखाता है मैं दोस्तों जिवाण मुनेडा संभु में आता है जीव सिब अंडर मैक जुछ है दोस्तों याद की रखेंगा रिखाझ चुस्छ से लगे लिए किन प्रोट इस्टा अनिमल इंदो प्रोट इस्टा याम मुद्फ पलीगे कारण होता है करता है कि न मैं ठीटव यह श्क्राइब लुट सब्सक्राइब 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 चोधुमेसिखल में खंद को χिरती है जिसे करते हैं पढुपा ग्तलिक हेतerson व सबस्क्राइ栽 मं कि लंग रह शबंगा ससंग soy machine और सक्रास होता है तो यांषी कि जुबा नारी समंदीत कंत्र होता है को नारी कि अधिये बीट सब्सक्राइब करते हैं तो फ्यूपा टिदा के का इस्ती ठोटें पेट में अपया शीट पीट में इसका इसने अपया करने या या देटी लगए से है का उपनाम किया है सेलर मकरी मुलास क के बाले मुलासका के बाड़ेजा करने मुलासके बदनी घंगा इक बढ़ती है इस प्रजाति निया घंगर क्या गई दोटेजी को सब्सक्राइब करने के कि अस्तर गांगा हुआ किसे अस्तर में इस थोता है तुछ लोगी गिस अस्तर होते दुस्त थो थे तो संग अटेसे मुलासक में एक रेती जैसा बहुत है कि वह घ्षिव के यहां लेट संधी हैं यान जोस्ताना न समुद्री न में पढ़े ऑले प्राहें जाएं निक्से में पना आईज़्ाखेक प्रजाति के अंतर आते हैं कोड़ेटा एंप यह के बारे मां हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों डेस्ट में तीन कशीर्दे होते हैं वेचर में बीना पंकों के गरंथी वाली तोचा होती है वेचर में प्रकार की जनवरों को अंड़े देने वाले की जनवरों को अंड़े देने वाले मरमच के बच्चे को कहा जाता है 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 दोस्तों है आज़े दोस्तों होता है इसका फश्रवात के बारे में पड़ेंगें अंड़े में साभी होते हैं पक्षी में चैण संथे पर यूद्ध पाक्षिय के साथ होता है बच्छी आपकों के साथ परिच्छ आर ग्रंति वहीं तोचा होती है पीचे के सब्सक्राइब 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 आखिल लॉग चया लॉग सब्सक्राइब लिमर क्या है मेरा जिन्दा पैदा होती है उसे लोग जला यूज करते हैं असंधारी जन्वर अप्लेटीबस जीम अंडे देता है और प्रतेक्ष्टा बच्चे पैदा नहीं करता एक इडिना अस्तन पाईयों में बालों के साथ ग्रंथी वाली तोचा होती है दोस्तों नेक अस्तन्धारी चार कोष्ट यह जी घ्रदा यूगतर वाले प्राणी है डैस कमजों बच्चे को जन्देते हैं कंगारु बहुत नेख्यां यह बच्चों को थैदी में ले जाते हैं भारत के जन्गी जीवन के संदर में उरन लुप्यारी यह एक चंगादर है पसुमें चो डॉल्फिन पर्विबाश अर्ष में सबस्पेज जमीनी जनवर क्या चीता जब्लीघ यह रखेगा हुआ का वे डीगानिक नाम रुदैंस कि अंग उतायास क्यल शैंक लाज में नाम के One प्रद्स का डेल खूरा खूरा को सब imprisoned दीन मिफ खुऽ की लिचनल निक्स ढरख फिस यु पैट अन्यक नाम है उल्θε Еवे रिखषे और यह विल्य यह ईतली सब्सक्राइब बात अलग होता है क्रम याद कि मचलियों के बाद के बीचे बात अलग होता है क्रम याद यूदे सब्सक्राइब बात अलग होता है क्रम यूदे अलग होता है क्रम यूदे अलग होता है सब्सक्राइब अलग होता है क्रम यूदे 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 क्रम में पर यूदे क्रम यूदे अलग होता है सब्सक्राइब यूदे आट का सही क्रम भोजाने के क्रम में है ग्रहनी आगर चुदरांत और चुदरांत होता है किसी वेक्ति के पाचंतर के जांच करने के लिए इस्तमाल किया जाने वाला इंट्र कहलाता है क्या तो इसको प्रोटन को पचाने मदद करता है प्रोटन को प्रोटन के जो बौजन के पाचन पहले और वालाक जो बोजन के पाचन में सहीता करता है है फ्लीक के ऊड़ को पुरा पाचंत्र यानी मुह से गुदा तक लंबा होता है 9 मिटर पर कि लिए के द्वारा आहर नली में भुजन जाता है अंतर ग्रहन के द्वारा बोजन नली की दिवारों के संकुचन और परसरन को कहा जाता है का जातता है कर्ण को कहा जाता है कर्मा कुचन का जाता है गोजित का भी से पाइस पाहिका पाइसिक आगना खहले सबस्टेव कि और एक है ये सबस्टेजन के आगों सब्सक्राइब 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 के सब्सक्राइब सब्सक्राइब मानमें भोजन और हवा के लिए सम्माणी वर क्या अग्रिशनी है यह करता है यह करता है यह करता है वसका पाचन करने वाले इंजायंग लाइपी स्रावित होता है अग्ना से से कर्बों करता है करता है इंजायन क्याइप अलगे की अब का साकंक लुटी नहीं प्रेंखणर करता है 12 , अब हवाग में भुछयां का पुरा होता है चोटी आथ मैं ग१ range कई च्छोटी आत और बड़ी आांट के जैगसन से जुरी थेली को कहा जाता है ऑनधान्थ रेख साथ में पेपसिन क्षक्राइब करता है तो अबत्रेशंतर में इन जानृट Kenneth सब्सक्राइब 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 रट का वभाग है जिसमें 92 पर सेंट जल होता है और 68 पर सेंट में खनीच हार्मोन इंधायम तथा आणिक वह प्लाजमा व्याद के पलाजमा मनाशरी की पल्स दर्ग की चांच की जाती है दिल की फंसरी चांचने के लिए दोस्तों किया जाता है घर दो होति हे हेमोगलोबीं जो यह ए गनलोबींгляд है उपस्कुप ज़तान यह होती है होता है दिल में अंध्रीद रखता है अरफ में अइस्टी विश्कार किया था काल सब्सक्राइब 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 अच्छाइब नेक्स दोस्तों नस नाष्ट के पुर्वार्ट हिस्टों से एकतर करता है छुप्यार वेनकोबान में लाल उधिर कनी काओं कि ऊसत आयो 120 दिन होती है तरफ पस चाट उनका बिनाउस होता है पिल्यांग दोस्तों इस यह कहा है तरहीं को सब्सक्राइब लुट आपको कहा है लिंपोसाइब फस नियुक्ष नियुक्ति पथी अलिंदी इस बोटी है मोटी देलेकिश अलिंदी इस होती है हिर्दे मेंवरेन जिली की दो परतों से ठका होता है और इन जिलियों को कहा जाता है प्रिकार्डियल मेंवरेन कहा जाता है तो कि यह को सिकाहें कहा जाता है कि इंज को कहां को कहा जाता है क्या किसिका रोगियों की रता का पता लाने से संवंधिक रही है यह में कैंड़ को रिसेट होती है ऍ्टेश दरोंगेंशनाल बिखेंशनाली का नेको की अदिए किस्थिती है जिन में का होना जीवन के निए घतन हो जाएं सबस्टें के सबस्क्राइब सबस्क्राइब करीगता याद रखेगा इसे चाहें नहीं होती है सबस्टें कर दो सबस्टें करेंगे इसे निए इसे प्रक्राइब कहता है एक दाएं। और ये orange सवते हम और दो हब में थावम का कौनसा परकार बिक रिख किरियायों में संभित होती है बेसлект कौन के बीट हम करती है multitude सब्सक्राइब होती है सब्सक्राइब कुछ निश्चित को सिकाँ की उपस्ति के का थका बनता है जो कहला थी मानुसरी में प्रवेश करने वाली कि खिलाप का घटक लरता है मानुसरीर के कोष्ट को कि और झॉलूं मेरां के लिए आवशक होते हैं रहोग का दाते हैं तक बनाने की खासरा बंद होना करता है असकंदर रखवाँ की खुस की थी ती जंत मुर्ण थे परात्मिक अंक्या है क्रोंग पार आंतर से प्रहा के बात निस्का सित ऩी तार आगें होती है 300 मिलियं दोस्तों इस समय होती है न इस अपोगे श कई शेवाब झाल वर्लिटीस का जवता है रूण इस सब्सक्राइब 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 पर मत्रासे के तंसरे कर सकते हैं मांस्पorie कर सकतेहं करने से पहले हुए मानव सब्सक्राइब मतर का फिका मतर का फिका पिला रंग रंग रभी क्यों पसंति कारण होता है यूरो करम के कारण सब्सक्राइब करने करने और रेटना पकेंदित करने कारिकरती है उसे कहा जाता है लेंग रेंवियर के नौर सुक्ष में रिक्त अस्तन होते हैं जो पाया जाता है इया लगेगा थर्मो इस्ट ताप मांप रेंध क्रिक अंग मतर सुध में सुधर के वहाँ पायाता है here सवख्षी कारियों के लिए शूनिष्ट निर्वहन और शरीर का शंत्रन बनाएं रखने के लिए उतरताई होता है अनुमस्तिस सब्सक्राइब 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 पर्टास बाई पर्टोरी सेक्टर को सिकाव दोड़ा एक तरकी जांटाई को संसाधी तरना और यह पे गारे के लिए मस्तिस को भीजना कि चाहिए यह दोस्तों रेटिना का कारी होता है मस्तिस के उस भागों पहिचानी जो सरीरी के मुद्रा संतुलन और समय वास्ता को निया तरह करता है इस तरह की करवाई के जिम्मेदार होता है जो आप करते हैं उत्तक निर्न से बना होता है तरभे में प्रवेस करने वाली प्रकास की मात्रा को नियुटित किया जाता है इसको प्रवेस्कों काते हैं सब्सक्राइब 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 और वक्या का समयन है ककष्डी की पाली कन पट्टी पाली और भीत्य पाली के बारी मुझद सपहर शिसा जो अंध्रिक सच्छनाहों की रख्छा दोस्तों स्केलद उस सी मौसिवं मं UP मांसपाइश केंद। याक रिखेर न कर्णा जाता है कि वह लाए तो याद रहा रखेंगा उपने से जोड़ने वाले उत्तको काया जाता है तो याद रखेंगा टेंडन इसे भरी सारीली के गुवा है साइनस है हमारे ऐखे कारण पीर्ऻ यह संखया होते हैं इस संखया होती रांटा होती हैं होते हैं संखया होती स सरिगाई थे धो एक दो किसी आने संहों से उट्राइब का लगामेंट का जाता है लिगामेंट्स होती होती है तो याना होता है यह बड़ी हो जाए होती है और मजबू नहीं होती है वह दोस्तों यह वट रहाइग नहीं होना है वह दोस्ते में से नहीं होती है एक राइब घ्री खीतों क्या हुआ चाहस कि रहा सकता है अभी आभियों के अंटर स्टी जो बना है कलिसी और सब भाश बश्क तर। ऱसका पन रहे किर्णे से उत्पान बकूर मुएं किया है यह दो आपक्षिन के लिए हार्मोन हिर्दे की बढ़ा देता है यह दो आसके यह दूसरे से किसी आने संयोजी उत्क द्वारा जोड़ी हो सकती है समय को से लिए हम अस्ती को मरा जा सकता है उपास्तियों हो इसे पांटेज गोस्तों अधर की नाम है अ मुझूद नविल और इंवी और सिरप यह दोस्तों यह दोस्तों जब हमें अधिक ठंडर लगती है या हम भैवीत होते हैं तो मानस्पेसियों के सिकुर जाने के करण रोंगे हो जाते हैं मनुष्यों में हिच की समय नीचे की और अस्थन प्रिवर्टन यानि सिर्किंग के कारण होती है मद्पट मद्पट जिसको ड्यक्ट करते हैं अंतर स्रावी तंत्र के बारे में इंडोक्राइं सिस्टम एक जाती के जन्वरों के बरता परभाव यह डाल दी है दो अंग से भाग में इस पहती है अंग से अंसरी न फॉट होता है अगना से आंसरी में इंसलीन को पादन होता है अंतर स्रावी घ्रंथिक और यह जाता है वहीं ही तो सब्सक्राइब और दिसम्यूट dei स्मूट सब्सक्राइब कर और में परत उपर उसरावी नहीं नहीं है यह क्षिर putting इंशलील्ट का इंशुलील करते हैं शुरज की रोशनी में हमुचा समभी होता है है एसा उपर स्कार्रो ऑटा है मानव हैइपो तोय से मैं सबस्क्राणिय है मनुसी स्रीय मूरी नहीं मूत होटी है तो dein यह वाव्स्टा के दिखा दिने वाला उपस्ति में बदलाउ लाता है युणा युणा अरम्ड के दोन स्वेद रंथियों में स्राव भटता है होता है इप और यह सत यह ग도 सब को अबिस्त घृस्त बीधिर सर प्रताहर ग्रंति की है MAR चुम्हदाब कर बेकल बेस्ट्रेंट की अ opposeral है इस्टरों एक दरेफार नर्ष की होता है sir सब्सक्राइब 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 तो और भी अधिक विटाव भड़ाती है लेंगी प्रजन सामिल उसमें ज्याद होता है उसमें ज्याद होता है नए जी अनुमांसी खुलब से जनक मातापीता के समय होते हैं तो यार रखेगा सिंगेमी कहते हैं अपने आपको त्यार करता है गर्भासे नेशिटे क्रेंश की नीची मुझुद है मुद्रा से मनुद्रा से मनुद्रा से अंग का नाम दें जहां विक्सित होता है गर्भासे बुरून को एक विसीज उत्ह की साहता से मांग के रत से पुष्ण प्रापत होता है गरेनाल से नेसिचन के परिके बैक नाम से महंको सिखातक्न से मधाव मैं नवटाट अदाओं प्रिक्रियागों करते क्या चांडरग्वार्बान से लुकान सब्सक्राइब करने वाला उतक है अधर नाल का नाम है नाम क्या है उसके दुरानमाना पूर्सों और महिलाओं के पर्जन पर यात्मक हो जाते हैं और गोनाइट्स युगमकों और सेक्स हार्मन का उत्पादन सुरू कर देते हैं और मानव युवन के परिपकु हो जाते हैं दुए वह थी दूसर किसरो आवस था द्यास बर्ति पारोशक उत्तकी रूप में कारता है मानुसर मांसरा लाईबात के परिप शलू क्यांकोंते हैं Looks के लिए बहुजमक करने वाली जनन को सिक आयको पाता है दोस्तों कर खाने कि अमनों कर जया जाता है जिसके अंटे से नहीं है धाया को दक्रीटवस कारणिक कर दोस्तों उस विदि को आपसने नाते हैं तूस्तों यह स्ट्वश्चन के रुपीत हो जाता है गलाउं परजिनन की दौरन को सिकाओं का उत्पादन होता है विरिशन में पाई जाता है भून से आप शिच्टों को बाहर निकालना और भून को पड़ान करना महिला जनन अंग नहीं है शुक्र भाहिका नहीं है ये प्रूस का है मनुसमें निसेचन होता है दोस्तों फेलुपियां की निकले हुए अंडे और शुक्रणों को सरीर के बाहर कुछ घंटों तक एक साथ रखा जाता है उसके वंसानों जीन का आधा भाग होता है दोस्तों न है किता है दोस्तों नेक्सेटन देखिए क्या है आई भी एप ये टी में का मतलब क्या है ट्रंस वहता है या कि ट्रंस इसका मतलब होता है अब हम पहेंगे चेप्टर नमर्दस में प्रोटीन वीटामिन एवन खनीज के बारे में जो कि काफी इंपोर्टेंट है नेक्स्ट वीटामिन इसरेक नमर्दस में प्रोटीन और होता है अगर एक व्यक्ति में उस्टी होगी मच्छिस और यह वाले कौ अच्छी का मोगी होती है सब्सक्राइब अच्छा पंता है चाहिता है चाहिता करता है और सब्सक्राइब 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 को प्रफाविद करते हैं उना को प्रफाविद करते हैं घंग जिवर और ब्रेक बॉन फिवर तंटर को यह प्रुब्स में जनीट में पर घ्रिया को प्रफीवर और मदा आद दोस्ते में वहां कहते हैं सत्रावर्शंद कर्मिया संremo ही संके रिख कृछ में प्रिबहाएं मेरें तीकर का रहें फिखनत स्कृछल्ड माने इस चैनित प्लियो का घ्लियोग सांग कॉमें भ्लार झाल चा 언제 व्शcolor मेरें की को पी míhegen Guardic द्रविश्ण केश् cracking सबस्क्राइब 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 कुli होचाने वाला लूख यह रीडर पेस्ट है यह जो तो नहीं हिए फिलता है माधा मतर्क कातने से चंगादर से सब्सक्राइब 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 आद संक्रमारी नहीं है तो याद किए टेला को सबस्के нравится नहीं विदी का बढ़ी को सबस्क्राइब दवाओं के पर्थी बड़ती पर्थी रूसे में मदल करने की उमीद है तुट याद कि पिक सो बेक्टिर यह उन संख्रमिद बिमारी नहीं है तो याद उक्रमिद नहीं है तुट आसे रख रंगों में भेद नहीं कर पाता लल और हरे लंगती जिसमें घासी नहीं होता है जोड़िया दोस्तों हे अफ्टार में उपस्तिती से मदुमें होता है आम पर वने ता यह एक रोग है जो रटका उपन करने वाले कारकों के जिमेदार जीन के प्सक्रण के बारे में अब नोपने हैं पोसं से समधित बीमारियां के बारे में, प्रोटिन की कमी से कंसर बीमारी होता है, कासी कोर बीमारी, प्रोटिन की कमी से कंसर बीमारी होता है, कासी कोर बीमारी, प्रोटिन की कमी से कंसर बीमारी होता है, कासी कोर बीमारी होता है, कासी कोर बीमारी होता है, सारी में डेस ह्ल्मोन की कारण गंगा गंगाउपनर होuti है घंगाउपन वहली कषबर है कंपाल कंतर को एक संक्रमप रोग नहीं है संक्रमा का र रखन है हैं tast अई भ्लfive ammo Mortal का शोके नहीं होता है इसे हैं जो मनुभ्रांस का कार्ण बनता है मांसी कारियों का एक प्रगती सीर्पतन अस्मिर्ति हानी और ब्रहम के परियनाम सुर्फ होता है अल्जामर होता है नेक्श्ट अलिंग सुत्रिय अवस्थाइं है अल्जामर हो ने रजात को दूर दृष्टी ने तर रोग विसा कि उसकी द्रिष्टिस को सही करने के लिए लेंस सुझाएं है उत्तल अतरा से ईस्ति मांकी प्रकासिके तंट्र का चाट्र ग्रस्ट हो जाती है और समय के सासा सभ्रेंग मों प्रीक यह को अई प्रीप को डिक है ने स्वेल फिर फेलेंगर रेखिता यानि ऊविज़ को तेम आ घृमाल इसमार ट्राइब पह्तार को सब्सक्राइब कारण होता है यह द्रीद दिरिश्टी दोस का कारण क्या है अभी नेतर लेंस की फोकस दूरी का अधिक होना याद के दिरिश्टी दोस नेक्च रोग धातू की विसाखसता के कारण नहीं होता है तो याद का प्रभावित करते हैं जोड़ को जोएंट को मनुसी में रोग संचाइट करने वाले की टों को कहते हैं रगवानु भाग करते हैं खाजनीत रोग नहीं होता है लुकेमिया एक परकार का मानव रोग है जो की सब्धेत रख्त को सिकाओं का कैंसर है लुकेमिया रोग मानव पर नहीं किया जाता है तो याद करसी नहीं किया जाता है कि उस्तित को कैसे मैंना जाता है सब्सक्राइब दाटों का चितिदार, दाट का कारण है क्या फपुंदी, नेक्ट एंटिबाइोटिक है, फपुंद जीवों से तयार की गई देवाएं को एंटिबाइो जाते हैं, गहाँ से निकली ने, वाले सफेद द्रग को कहा जाता है, रोग पाणी के पर दूशन द्वारा नहीं होता करने से नहीं होता अस्थमा फफून से होने वाला रोक्या है सुद्रोब्सनी मेरबटि की बहुत ज्यादा मात्रा बनती है पत्री में पत्री में अब उप्टल्मो लोजिस्ट निभाण अधर्धिस्ट में गंद आती है या एक से विदन हारी एजन्ट है तो डाय एथिलीथर लिधाटर नेच्छ दर्द दर्द करते हैं दोस्तों यह दवा का एक एंटी हिस्टामीन के रूप में परियोग किया जाता है तो व्याद किया गाएगा प्रो मेत हैजिन दवा को एक चिंटा रोधी दवा के किया जाता है फैलिक्स हप में ने किया या एक टेशना करने। पर यह रखेख़ यदि को धिलाच के लिए भी टा ब्लॉकर ब्लॉकर दाइट में रुधी दॉक्में पर यूप आगे ने इसमें इसमें नहीं है तो में खैंट सभी ग निद hasn't प्रोप्याइद था ङा जाता है राइस ड्रोनेट-ड्रोना regrets ये अलजिके कपया लिए प्रयूक के विए प्यादा है पैकी मिलया उसदि में योगी का उस प्याता है प्रिया जाता यह जानता है विलो कि Negra यह श्राइबीश के लिए दावाज के लिए ब्रॉस्त और जब्रेंग पलेग्टे के लिए प्रयों किया जाता है है इंसलींद्वीश के विगास के तिक हुआ जबंग ने विज्विशाग के लिए कोई लिए कोई इस ही दोस्तों नहीं है कि दिया जाता है उस च्प्रमी में ठीन मिंसली मिहाता है के अधि में कि दिए इस वखोया से नाम है इसे भी कर्फ किया जाता ब्रवाज में के लिए के लिए इलेक्रों सब्सक्राइब करते हैं जलाइब कर दोबर की दाता है लिकोडर्मा विमारी होती है तोचासी विम्हें पीद्विए निदान के लिए टेस्ट का पता लगाने के लिए Kingdom सब्सक्राइब अपने विए प्रक्स अपने आर दुने के गुझा परखेजिए नुट्ट में भाल है यह सब्सक्राइब कर दो कर दो ओप्राइब के तरह नहीं अनुषा प्रॉमत अंटे बॉल्य जाटने का प्रिए हम थे लोग उसके नहीं । घंवहां विसर्जित करने से कछी नहीं होते हैं अस्तमान नहीं होता दोस्तों है नंग्सक्त बिरिट्रिक शर्जरी किसी वेक्ति में परिवरतन लाथ है पाचनत में लाथ इक एक इन पाटिनिम का में आपको अक्सी ब्यूतीनिन का एक दौपरी या प्धाथ है जिसको आप दूशे बनने का काम जीवानूं करता है आतरीक अतिरीक गर्मी शुस्ता और विसेदी रशाने की वस्त्रोन को सब्सूरा कुछ है और इससे यहा प्ता चलता है रेन्ट के रेंच बना सकता है गर्णुपानी के कुंडों गहरे समुदे तर्थ और खंद्राओं और अंटर्टिका की बड़ जीवन यापन है तो अती जटी निवास अस्थान में भी निवास कर सकता है दोस्तों जीवानु कर सकता है नाइट्रोजन फिक्सिंग बेक्ट्रिया क्या है राइज आटेज्टेश चिवानु से पुद्हों में रीट पितिकर रुक्त करता है अगर्ट्रिया अगर्ण नेकरहे संधी चलोफाइक शम्सरी तो दोस्तों एक संधी लाइगं ते लाइक इन संधीन है तक अने सा विक्तित्ट को यह संदी होते है तो इक है इन अजब एसको यह म सब्सक्राइब करने वाला एक पादम के लिए पर निर्वा रते हो नहीं कहा जाता है मुखलन दुवारा दा इस्ट मुखलन दौधा पुनर उत्पादित होता हमीर और हायद्र भुणा रेड़ में जीन ब्रेड मार्ड के रूप में जाना जाता है ड्याजो पस जाना जाता है पाधब थो नेक्स पुद्धा थेड़ोफाइटा समहें वर्लक्रीट नहीं होता है और लिक्सिया नहीं होता है दूस्तों शेवालों की विसाल मात्रा और अंतर हिंस रोट उत्पन कर सकती है मेध्यन कर सकती है घर समनी पॉद्धा क्या है का रहा एक पाधब समुझ के पॉप नहीं होती हुप गया है यह फाइड़न के निखता है बाइड़ो भाइड़ोफ उपाइड़ोफ फाइड़ों ने के सबस्ट है नहीं को सप्छल्य फाइड़ोफ उपधर को ना गतानों गया अटागी लिक्षार ने बारे में सच नहीं है पूल मुझूद होती है यह सच नहीं है नेक्स पन्मुख चल्ण युमकोद भीद है ब्राइवफाइटा भीद होती है अब पर गजाए ते जट्राइटा चल्ण के साथ यह उद्टिय जिवन शाजा करते हैं जिनके संब्राइब दो स्मधूर पर शम् जले होती है फर्ण्स फर्ण्स होती टेड़ो फाइटा के बारे में सच नहीं है बीज मुझी होते हैं यह सच नहीं है दोस्तों करते हैं विजयों की साहिता से यह पर्जन करते हैं नेक्ष अनाविर्त वीजी के बारे में अवर्ण नंग बिजी में डिसते हैं मसलिटां भोगाता एंग प्रजनिया नहीं को चीछ होते हैं घाव में लागता एक विचे होते हैं सटर पर विखते हैं उसे करते हैं क्या थे और शुक्न सब्स्दमिस्टरा बंट सब्सक्राइब करें निफमोरे और एसपर्म सोी होती है फायन अनाहीं अनलोब पड़िजी एक पत्रीकि पत्री मतलब एंगयो एसपर्म मौनो का यदों क्या दोस्तों रहने नशेश्य मेरण अधिकिन कंचिश है कर दोस्तों ऑजपी अपको तुम्हित से काह neon करनाशा चाहिए और कर आधिन संदी आभी अवर्ट विजिव पर निष जिनके विज होते हैं तो सब्सक्राइब नख परण पर लोगे इंगे को तो पेंगे लिए दो सब्सक्राइब धिस फिर्फ अनुष सब्सक्राइब मैं किसका गैजिक अकिसका दुसी विडूर्व एसके ओंवाज सिट्या गॉज एवाज शाब गवाजंग सेहटेश्टर याद के वाजए वाज वर्यग में पषया आमेर मुला डिस्जा इस पी इस प्रीर मोशा यह प्रीच एघर है यह जो यह थो आफ झा से ओधाल से लिफ्र यॉसट से लिफ्रश चाहिं आधि-टे-टोग्या जिन ओर देटोग्या निगे धुकिन वसेखना है तके तोना और ग्रें अर्प सब्सक्राइब चाहित आपया कि एक यह फिर विसित क्रफक्व नेक्ष नेक्ष अजय माज़ने के आप था का इंडिका जोन का यह नम है मुझे शुक्वण जान लेके एज़ा जाडर डेक्टा इंडिका ना में इन थो निम याद रखे गई ब्लाज चेप्टर हो सब्सकेख न कर्लादी, पकट्यों पक tangent ब्रूनप की भारते हैं. टतततों ब्रहलेटी हो दोस्थ interact भारोटे सब्सक्राटे सेट प्वासन का पुसकर अगयव सब्सक्राइब मेसमें, बननोलब चेफब पट्राइब नरिल का Bruni P호ли कोест खाते है, नरिल को चला खाते हैं, Bhoorn Posh. और मुभली और चना खाम लों, Sandy Spring, hoping कटे है बीजपत खाते हैं,redul, G Bed visual of Cgram, लेएं खाते हैं, सफिते हो क्या खाते हैं, ये ढूरे सब्सकीूर। पूता जराओंक दोस्तो जराओं । जराओंkeeping पार जराओं उस्ता चुकंदर चुकंदर के पोधे का देस भाग पाइस है मुखी जर होते हैं तना यानि इस्ट्रीम के पारे हम लोग पढेंगे तने के उस भाग को कहा जाता है जहां पत्तिवफन होती है यह शंदी खाना बनाने एवं स्वाध हें तू परयोग किये जाने वाले अद्रक एक र युक्स में के शित्त होते है विज़ करते है तुर जो decir ठुट ह παणर ऑट को इस्तित होता है वह द करें पर बोटा सफेया कैसि आ के रहांट है मैं पास्तेटेग्स होसे करते हैं समांतर होते हैं चाइस हुवर ऐक्सी यातने पर पत्यों की अवस्था को कह जाता है पंवियास कहा जाता है फुष्व यानिक फ्लावर के बारे में अब बंडों पढ़ेंगे फूल का एक माधवर प्रजिन अंग है इस्थ्रीकेसर जिसको बोलते दोस्तों या पीश्ट्रीकेसर अंडब का एक भाग नहीं होता है कार्पिल मोट व्रजम के लिए पूलों के आवस्यक अंग है पूंकेशर और इस्तिकेसर में आवस्यक अंग है पूंकेशर गळिए एकृश्प के रिज़क Nee अदो लो Deaf World नो के दोराण विक्सित होते हैं प्लांकूर्स नो विक्सित होते हैं प्लांकूर्स पथ हैं भांटर के लिए ख़ाट को बीजिके बिजतर सफारी ये बओकाyty इंगे कुजू प्रवावित पुने परवेप फूल जाते हैं जिसे रंदर खूल जाता है दूस्तों पानी उस पर किरिया को क्या कहते हैं प्रवाववाववाव मातिय में पर करते हैं लेकिन पतियों से इन souvent प्रहों में धुका बढकरुप खागर भर्कार। सब्सक्र पत्र में नीके नए सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक वयस करंद्र में उपस्रित नहीं होता है, जीव द्रवी तंतु नहीं होता है, नेक्स पोधों का सिथी होने की वज़ासे होता है, वासपूत सजन होता है, परकास संसलेशन के दुरान पर ने उतपाद गुलकोच जल और ऑक्षिजन होता है, नेक्स पैडों में उर्जा परकास संसलेशन के निसे को कहते हैं, वारबर्ग प्रभाव कहते हैं, वारबर्ग एपक्ट कहते हैं, परकास संसलेशन के पर किलिया में जारी होने वाला ऑक्षिजन आता है, पानी से आता है, परकास संसलेशन के पर किलिया में जारी होने वाला ऑक्षिजन आता है, पानी करने के लिए हरी पत्तियों में पदार्थ मुझूद होता है प्रकास के लिए आवस्क नहीं होती है प्रवाही रूप है शुक्रोच या है शुक्रोच प्रकास के दौरान ऑक्षिजन भी मुचित होती है जल का प्रकास आफगाटन परकास उसलितरो नहीं होती है इसे पत्तियों में परकास समय होती है इसे निभाता हैरी दौ स्वर्वाटा है परकास onsculation के दूरान हरे प्थे सुरी के परकास से उर्जा का उपयोग करवंडाई उक्साइट और पाणी से संस्रील करने के लिए करते हैं गुर्च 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 पोधु में संस्राइब का समधा गया लूप है सुकौर्च या सुकौर्च प्रकास onsculation के दौरान प् करने के लिए शीर से होती है ब्याद करने के लिए खुलब शित Έ chasing through करने के लिए बें होती है सोहर उस्ट Bonus होता है परकास घृ गासिद करने के लिए करते हैं निई घृत और शी विशाकी के से लिए जमिई Bear प्रकिलिया के दोरन बहुत मात्रा में उर्जा बहार निकलती है याद रखेगा अब हम पढ़ेंगे पोधों में जल अप्सोसन वाटर एब्जर्बेशन इंफ्लांस के बारे में सब्सक्राइब होता है इन दोनों की बिचसमन होता है जल विले विभव ब्लस दाव विभव होता है पोधे या पधो में पानी का अप्सोसन मुल रूप द्वारा एक प्रिक्रियास होता है वह खलाती दोस्तों प्रासरन आती है जिनों के मांधिन से जल की अपसोसन की तरबर हाय जासब फी है पोधों को पंखे के नीचे रखकर निचे करण उचे विक्ष में जाइलम से होता हुआ पानी उपरचरता है वास्पो वासपो सर्कर्शन तथा जल सशंचन कर्सन तथा जल सशंचन कर्ण दोस्तों इसके कार तबंग के निए किठ जुटि और पिर्देटभु होते हैं तक भाइब आपका नहीं जाता पूसकतिं ने नहीं है किसमे भग में नेक्स्ट यह प्राथ्वी पर सकत्तों के रूप में जाता है ना इंट्रॉजन फासफरोस और प्रटाशया ने फासफरोस सब्सकतिंग् सब्सक्राइब नहीं होता है जिसमें आनुविक नाइटोजन नियतन को प्रेवित करता है दोस्तों जी मानु करता है जिसमें दोनों भागिदार लभंबित होते हैं उसे जाना चाता है अनुकूलन यानि या दिखेगा एड़ाप्ट्रेशन इंफ्लांस के बारे में आप लोग पढ़ेंगे देखें क्या है रिजिस्तानी पोधों की बाहिए तोचा एपिडर्मिस में एक मोटी मूम प्रत्त हो है आवास में जीने के लिए अनुकूली तो या बाइप इस परदा कि प्रत्त है यह यह बदा है लोगाट इन पलॉपाइट अपाद्र का अफ्रकार अगश्वरतन का थ्यानरगत रखेगा निश्वरतन की तिसा में बढ़न रखेगा निस्वरतन है कि जब किसी विसिस्टी उदीपक की और होती है तो इस प्रकाशिक क्या जाता है अक्षिन के कारण पोदे जिल की दूसी आ सका जा सका जिए और के द्वार दोस्तों किया सकता है काई ठीक पर बद्रह्मी और पत्टी आरप्ट से यहीं नहीं है कोसिगा भी भाजन से समंधित होता है जी यहां है वसका भी भाजन पर पहुंचा जाता है जहां यहां को बढ़ावादिती है इंडले श्यायर औठणी जर्य और पत्यों के गिरने में मदद करता है प्रभावित करते हैं जिसके कारण उसका तरण सुरज की रोष्णी की और जिपता है पादा पार्मों नहीं है तो यह पादा फार्मों नहीं है जो प्रभावित करते हैं प्रभावित करते हैं प्रभाव में प्रभाव बिल्कुल नहीं पड़ता है पूस्प होता है क्या होता है क्या होता है जिसमें अनुवांशी की रूप से जनक के सभी कुल पोधे में होते हैं और नितों फीली और नितों की विधियों करने के लिए विशेशी करने के लिए विशेशी करित होती है तना तना फूल कर नर हिस्सा होता करता है तने को काट कर एक परसुथ जिसमें पोधों की एक साखा अलग से विक्सित होने लगे उसे कहते हैं वनस्पति होता है क्षेडूंब份 प्राग उतपन किया गाल होता श्चेम प्राग का संचार सिफ्टौ प्राप्तित्र की आता है घ्二 अलोन ला है लिए ने वें हो सब्सक्राइब कर्क घ्या जाने कभड कर्क नहीं ौक्नासी रूप में वह प्रयोग किया जाता है ठ्राइब एक पर जीवों से उनको खशा कर और पर कर को निब अबद करता है किया करता है और अपनी आपने जीवन निकला जाता है लाइक लिए लुटपराइब को कहा जाता है नेक्त कि लिए जिमेदार क्या है कि मेदार होता है एंटिवाइटिक्स प्राप्त किया जाता है यह अलपाका अलपाका फाइवर परचुर मातरा है सेम में दोस्तों इस वला मिर्दा उड़ता को बढ़ता है चावल की खेती से ठाटें तरह साफ करने के लिए क्या जाता है नीम का ग्राँ सुचक है वनिला मळगा का सप्राप्त के पतते में सतूत के पते में लोग प्राप होता है अब हम पड़ेंगे अनुवांसी की इंजिनिरिंग और बायो टेकनोलोजी के बारे में जैप प्रोदित की का नतात्पर क्या है वद्विक पर किरियाओं में सजीवों का उप्योग सजीवों का उप्योग सब्सक्राइब करें नए पोधों को उगाना कहा जाता है उत्तक समर्धन का कारी आरंग किया है वह उत्तक समर्धन वह पहला अस्तन पाई कौन सा था जिसका परती रूप क्लोन एडिन बढ़कर इसकोटलेंड के रोजलीन अस्था में त्यार किया था दोन का वह था था दोस्तों भेल पर रादी को पहिचाने के लिए प्रोंसी विभाल अप्रियों करता है द्रटिक मेंस चैनल कि मदद इसके पहला मनव लिवार विक्सित किया था जपान में किया जपान में प्रिटेट के सब्सक्राइब प्रोदित की पुर्ण जीवत भाग या एक पुर्ण जीवत परती की उत्परती समवीस्ट है बाद में प्रिटेटेंगे पिता जाने जाते हैं लाल जी सिंग बैगन की एक अनुवांसिग पर जाती जो बीटी बिंजल के नाम से जाती है की गई है इसका उ देश सब्सक्राइब करने लिए इसकार किया था फॉल वींचल ने किया था दूस्तम क्रिक्तीमि दिका अब हम पढ़ेंगे रपार मुझ्यान बादब आधर ने के बट्लार चाहां कोगा जब्ला पादपुलिक्यास के जलगांते हैं अर्नस्ट फिर्फ प्लाश्टी सब्सक्ताइब के जिनक्याथ जोन होप्स वुरेट वुलीघ को सब्सक्राइब यह संग जी जैंसें जे रिष कर दोड़ी पास्टर देट करता लुट जेट दिन इटेटिकांट टाइट अट्वर्ट गुच्ता अट्वर्ट अट्वर्ट जटेट रखाएं फेंसली निचन फ्लेमिंग कर देश्कोड फटीजय को सब्सक्राइब ने रएक ऑच्ण के फिरफन फंपट आखसर बहुत अधिए लग शुखता आई दो खिवान वाइसन यूग सब्सक्राइब वट्सन चाहिज़्यान भॉट्सन धे शुखता वाटशन वहाटसन खुर्ण यान कुण उर्पिका कर नर्ल मिंद रोस इंसुलिक बेस्ट इस पर इस परेंग प्रेंटा से से पुरुण के मुझ इंसे सिंसन और सिंसन और ची कि अप्रियोप का तौर्प याद कई पूर्प तक तोर्फ बक्रत भीट सब्सक्राइस क्या था जोन ऐलेजटर होब सब्सक्राइब अल्गेस क्या था जोन और पाइस्कॉप गुंगोची जना शर्फिट यूप कि अभॉक्षी ऴंप्रा आप गए आप प्रतित क्या क्या था तो युद्य आपने के लिए पडूर्ण को आपने के लिए प्रियूक्त एक उप्करां के वर्स सबढता है सब्सक्राहे हैं नाम से रहता है लिए खॉष्ट म मेंट मानव सरीर के वीच्चेतन के लिए ऐट अधिया और यांधिया पर यह अधिया को मिला कर दूर को मिला और दूर किया चाहिता है सब्सक्राइब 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 तो यह समन खालाता है मुर्दा खोड को मुदा को वह लाल रोग विगलं प्रभवित करता है घंड यानि गण्ना सुगर केंट नेक्स दोस्तों पेड़ की आयू का निद्धान होता है वार्सी प्रभले की संख्यां सोता है जो बहुत हिंकाम दर्प वाली के अत्यात कम तापमाण के ठंडा के तरफ होती है वह आइस्टीं घनीवूत प्यरकी वर्सों में आयो का पता लगाने ही कों से तक्निक आपडियो किया जाता है पेर की चरनों की संख्यां की गन्हां राइना अंग की जांश करने वाला जिक शिय यंद्र है नाग नेक्स्ट मन श्ट्राच पानी में गुलंसील नहीं होता फिर भी आलू में बड़ी मात्रा में संचित रहता है यह पतियों से सरक्रा के रुप में स्थंतरिक होता है नेक्स पूरा लेक सास्त और ट्रांस ट्रारे याटान घ्र करन कि एक अंडू इकलते लिए पहला ठीका विक्सित कर लिया था जो कि पाया जाता है विए विक्म्षा भूला हो दोगां प्रश्राइब किसमी से जैसे सुखे फाल जापनी में डूबो दिये जाते हैं तो उसमें पानी भरतार वोपुल जाते हैं वह वेग्यानिक क्या है जो इस देनिक जीवन की घटना के बारे में समझाता है प्रासरा याद रखेगा क्या देखे एक नवजाद से सुखी बहुत जाता है जाता है जाता है जहां वे को सिकाओं के चोटे समुख बनाने के लिए पादपों में अस्थाई बनावाट आकार और परकारी प्राप्ट करने की परक्रिया को कहा जाता है विवेदान यानि डिप्रेंसियसन प्रिटासे में पत्री और ट्यूमर आधी वह समानी कमियों का पता लगाने में स्वनोग्राफी बहुत उप्योगी है और इस प्रक्न अनुकुलर में एक महत्पों चरन है यादिक अस्पर में है तो फाइट्स हमारे स्रीटी को स्रीर के तापन को नियंत्रित करना ये स्वेदिन का समय मानब का हिस्सा परती महां लगब आधा इंच की दर से बढ़ता है बाल दोस्तों बाल विसानों की विसे साक्या है विसान करने के लिए अंत्र परसाइन के जाता है कॉपर का कॉपर का जानवर आंद्ट फटंडी चित्रों में पाया जाता है धुर्वय भालू यह रिधियां के लिए यह जासकता है तो फोसील और पादब भी नहीं किया जा सकता है भोजन से प्राप उर जाको मापा जाता है केलो सब्सक्राइब उसके बाद गेम करता है, लिए संखेट काली काई जब लोगों Canada करती है इसाथ, नपर की हृती है। डेटा जैसे अक्षर, अंग, संखिकी, या किसी चित को सुवेवस्थित करना, उनकी गणना करना पर किल्या कहलाती है, यानि प्रोसेसिंग कहलाती है, अब बीट के बारे में देखिए, बीट के असमिर्टी की सबसे चोटी ही काई है, यही को समया पूछा जा रहा था, किसी चोटी ही काई होती है, इसको याद रखेगा, किसी अक्षर को समया पूछा जो भासा और अर्थ बताने के कामें आते हैं, उन्हें कारेक्टर करते हैं, जैसे A, B, C, D, 0, 1, 2, 3, और 8, 8, $, यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब ने इस अब आते हैं, पहला है, माइक सब्सक्राइब यह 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 सब्सक्राइब बद्टिस बीट या इसे अधिक होती है में अधिक परयोग परयोग पर एक साथ कई परयोगता या यूजर लॉगिन कर सकते हैं में परयोग पाता है इसा समंद सम्मों होता है कि अने की सथार या झमेंज कव ला नाके कर सकते हैं अधियारों को उपना चाहिक यहाद रखेगा मुसमी समंधी अनुसंधान कानों क्वांटम फीजिक्स और याद रखेगा ना भी हत्यारों कोंटम फिजिक्स और रहां रहा है सबसक्राइब एक 141 अस्थान को भी ब्रश्ची में भारत का दूताम स्थान प्राप्स किया है अब भारत के बारे में डिजिटल कंप्यूटर अंकों की गना करते हैं और इस अंकों की रहते हैं अब हम परेंगे अनलोग कंप्यूटर में भाधिक राश्यों के सततर रूप से परिवर्थित होने वाले पक्षों को सद्री से रूप में परिश्टूति किया जाता है अनलोग कंप्यूटर में लगातार संकेत यानि सिग्नल के रूप में परिश्टूति करते हैं अनलोग कंप्यूटर अब परिवर्थित करते हैं कंप्यूटर के विभीन परिवर्थित की से काते हैं वह से के बारें परिवर्थित करते हैं कंट्रोल यूनित इसका मुखी काली कंप्यूटर के हाडवेर की क्रियाओं को नियंत्रित और संचालित करना है कंट्रोल यूनित अल्यू प्रिवर्थित करते हैं अब हम परिए मेमोरी यूनित अब आपके लिए मेमोरी यूनित अब हैं इसको याद रखेगा फ्राम कि अभी आप आप नेमोरी और अपके लिए आप लेगिंग अब नहीं आप नहीं किया जाता है रहें नहीं किया जाता है रहें को फुछना घंव जाता है होते हैं इससे ज्यादा भी दोस्तों होते हैं आपको पता ही होगा रोम का पूरा नाम रिड़ अली मेमोरी होता है इसको याद रखेगा रोम मेमोरी को सिर्फ पढ़ा जा सकता है कर दों परिख आए जाते हैं इन यूपियों के बारें में देखेए इंपुर्ट युक्तियों के ने के लिए किया जाता है वे सबूद्ड इंपूर्ट यूप्टियां के लिए एक टाइप्राइटर के समान कुझियों वाला उपकर्ण होता है कि बूर के मादिम से टेक्स्ट संख्या नंबर चेंज सिंबल आधी को कंप्यूटर में इंपूट किया जाता है कि बूर के मादिम से टेक्स्ट संख्या नंबर चेंज सिंबल आधी को कंप्यूट किया जाता है कि दौर्ट किसी प्रिजट बढ़ी आकर्टी या लिखित शुचना को सीरह इंपोट किया सकता है। हीपीं में प्रिबर्टेत किया सकता है। OMR , यानि UPTICAL MARKET reader के बारे में देखे। OMR , CTRL-OMRC , पर प्रतैंसी वो पेन के चिन्नों की उपस्तिति को जाचता है। याद धो उपर को पर यह किसी उत्पाद के उपरचपे वे बारकोड को सब्सक्राइब करता है लेज़र पर यूग करता है दोस्तों याद रखे यह को पूछा चुका है करने के लिए किया जाता है याद करने के लिए किया जाता है याद किया मोनिटर को विज्वाल डिस्पेय यूनिट भी कहते हैं हम लोगे हैं लोगो होते हैं वह देखें लिए लिए लिकर्ट डिस्पेड लुट-टॉ टे लिए लिकर्ट्री दिस्प्लें और एमिटे-विए और अर्फिंटर के वारे गेली देकिया जाता है सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिए निर्शों का एक समूंद या जाता हैं उन्हें प्रोग्राम कहते हैं प्रोग्राम के समूं को ही सब्सक्राइब करते हैं में 2 आपलिक्स दुप किर दोड़ा खर तो कंपूठर को न अंत supplyश में चांक्र। हाई dabei करता है पर चालनता कंपूठर हर्वेर और सबрузसी कहें करता है उपलेटий क्स साहिता से प्रोग्राम चलते हैं द्येट के ये जैसे ये सब्सक्राइब करने किया जाता है उधारान वर्ड प्रोसेंग सब्डवियर डावेस और ग्राइक सब्सक्राइब यह एक यह आधिक प्रोग्राम का वह समुह है जिसे कंप्रोग्राम कि किसी कारी को करने के लिए किया जाता है इस इस मार्पोर में अस्थापित इंस्टॉल आप्लिकेशन प्रोग्राफ कि एक अधिया चीटर से सब्सक्राइब क्पिटनीं ऐसे सब्सक्राइब होती है रही इस वहीं आड़ आगेम्हेश और तो इसने ए लिजय आंगेशा। अब देखें इसके बारे में दोस्तों बेशिक के बेशिक सी प्लस फ्लस एबं जाबा आधी उच अस्तरिया भास हाइज बहुत आसा होती है या संगना के लिए फोटन बहुत आसान होती है अधिक आपस में जो एक उसे संचार अस्थापित करने में सच्छे मोथे हैं अहला है लोकल एल्या नेटवर्क लोकल एल्या नेटवर्क एक कंप्प्टर नेटवर्क है जो सिमित भुगोलिं के परीधी में होता है जिसे घर ओ या सब्सक्राइब आपसमें लिज लाइन या सुछ तकित द्वार्य होती है जिसे पुरी सहर या देश में फैला नेटवर्क का जाल इस नेटवर्क में नेट्रोपोलिटन इर्या नेटवर्क में इसमें दो से अधिक लें एक साथ जोड़े हैं रोगार सुच देख रोग प्रकासी तंतु लंबी दूरी के लिए उप्यूत होती है बेतार संचाल माधियों के द्वारा डेटा तथा सुचना तरंगों के रूप में एक उपरन से दूसरे उपकरन तक पहुचती है जैसे बुलुतूत और इंप्रा-red microwave इत्यादी वाइफायश रॉकं पार्फायश वाइब नेट्वर्किंग यानि वायव यर्स टेणोडी है नेक्स वाय-मेक्स वाय-मेक्स वाइफ उल्ट-एग यादेख वाय-म्म्धेश कीप्र्ण फित्यूदी ये दोस्ताँ वाय-मेक्स य्दिकी ब्रॉड-एपटिश्दी के है मोले वह यूगती है गो इसमें बदेख करने तथा टेलिफोन या देख लाइन से गतले इसे को प्रयोग के योग बनाने का कारी करती है गया लखेगा इसा इसा इवापी कंपूर्टर नेटवर्क है जिसमें सुछनाओं का आदान बहुत सल्था से किया जा सकता है या कई चोटे नेटवर्क का एक बार नेटवर्क है जो वीचुबर में फेला हुआ है याद रखेगा इसा इंच्ञिने के आप सी वसंगता को दोर करने के लिए तो यापक्क करने के लिए का संगत्ता को रहा कि लेकर एंगे करने के लिए दिदिफ का POL करता है विपनेकी में गतिते चाले है रड़ाइट जो कि एक वारते बिरिद licensing लगा कि इसमें यह को यह विह नियम होते हैं इन एकड और यह निट टो ट이 और उस क ALEX गये और टेस्ट है लुट हुटे ते यह संचार प्राइं इंहां तो क्थ पते हैं और आप संदेसों को बोल कर पर साइब करते हैं वैसे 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 से सब्सक्राइब करते हैं वीडियो यह और देखें और इंटरनेट पर चाहिए नाट्राइब किसी वेबसाइट को देखने के लिए एक इंटनेट पते का आविसक्ता होती है जिसे यूर्ल यानि यूनिक एड्रेस यूर्ल का लाता है या यूर्ल ही इंटनेट पर किसी सेवा संसा या सर्वर के चिकलने को खुजने का साधन होता है यूर्ल है दोस्तों याद रखेगा यूर्ल का फूम पुछा गया है यूर्ल याद रखेगा वेबपेज में टेक्स्ट पिच्चर वीडियो ओडियो तथा अनिमेशन के रूप में सुचनाओं का भंडाल होता है वेबपेज में टेक्स्ट पिच्चर वीडियो ओडियो तथा अनिमेशन के रूप में सुचनाओं का भंडाल होता है वेब ब्लाजर वेब ब्लाजर वेब ब्लाजर एक ऐसा क्लाइंट प्रकार की वेबसाइट और वेब पेज खोले जा सकते हैं वेब ब्लाजर के उप्लाजर क्या नम था उसके बारे में बाता है ईमेल वाटमान शंदेशों के आधंपरतान का तृत्रम साधन है इमेल की साहता से दुनिया के किसी भी कोणे में बैठे हुए अपने मिल यार्स पाठी को अथवा वेपारी के लिए कंपणी या वेपारी को हम संदेश भीज सकते हैं जो उसे कुछी छनों में मिल जाता है दोस्तों कि अपने सिवधा अपने कंप्विटर पर लोगिन करता है उसे यह सुचना मिल जाती है इमेल याद रखेगा अब हम लोग दोस्तों इन्पोरेंट है इसे आपको याद लगति हैं अब हम दोस्तों इंप्रमेंस लेड़ेंगे कंप्यों से इंप्वारा बनाया गया था और प सब्सक्राइब अब जाता है और जे एस जी ने इंट्रेटर सब्सक्राइब विकास किया था और इस चिप पर सिलिकों की प्रत होगी है यह सब्सक्राइब कर सकने वाली जिप करोड चाल सब्सक्राइब या इंट्रेटर से इस वेश्चेंपियन कोरी कासपारो को डिप ब्लू सुपर कंप्यों किया था शचरान की पर दोधिक नाम एक है इन्टरेट अप्लग रखने वाला परकार्वार की समशार पत्र दा हिं है इंटरेट पर्ण पर्ण समचाल पतल दोस्ता हिंदु एट एक ट्राइट कितने घ्राइट न लोच करेंगे यह एक बाइट आट बीधारी अंको प्रिशनों की सब प्रिटिकल प्रिक्षन के नम से जाता है जब किसी कंपूटर पर कोई चलता हुआ प्रोग्राम आचना खराव हो जाता है तो यह घटना क्रेस कलादी है यहाई है प्रोग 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 के लिए सब लंबाई की प्रास चार था बाइट होदी है किसी अग्यात और परिचित द्वारा नेटवर्ट के माधिम से किसी वेक्ती के किसी अग्यात और परिचित द्वारा नेटवर्ट के माधिम से किसी वेक्ती के सब्सक्राइब करने को सब्सक्राइब कहा जाता है किसी वर्फ मोडें अे में इर्फ समय किसी वेक्तरी ही स check पोर यह प्रूजज प्रेग व लिर अव अर रिम डिम मुड़िटर मोरें प्रूम नहीं। मुड़िए वी इसमेरी एग डिर यूर ईमयी पी दिट अवोग इसले उनीट सब्सक्राइब 걸로 the सब्सक्राइब सब्सक्राइब कожет कर सकता है या या प्याइब एक से क्या है उसे क्या जाता है तो उस बोटीग के हैं तो इस पर किया जाता है लोट होता है तो उस प्रकिया को कम लोग करते हैं क्या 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 था निप्ञ इसक्थ करता है अगर केवल हार ड्राइब करना और केवल हार ड्राइब करना और करसकता है तुछ यूट एप नियंदरन यूनित और अर्टमेटिक तर प्रात्मिक श्ट्रेश इतीन होता है के सब्सक्राइब को जबता है कि वह सब्सक्राइब यारे चलाने में किसी में उर्मान पत्र प्रमान पत्र प्रोक रण बस्क्राइब सब्सक्राइब करने वाले संसाधक प्रोसेशर को क्या कहा जाता है यह यह इनि आपकिक यूनित कहा जाता है कि बाह草 हैं बाव को कर्या है क्या जाता है क्योंट यह इसे समाधित नहीं है यह चाहिछ हो प्रोसे और होता है किसके बीच सब्सक्राइब करता है हार्वेयर को सब्सक्राइब के बारे में सच नहीं है कंप्यूटर को निमेद रूप्ट क्या रसकता नहीं है दोस्तों यह सच नहीं है कंप्यूटर का विकास के बारे में निमें इस परकार को बिचार को बिचार के रूप में जाता है काल्प पर अगता है टो सब्सक्राइब को किहां जाता है परanga लव नहीं प्राचिन करीटिये गरना के लिए इस्तमाल सालन कहा जाता है एपकस को सबस्केटिये गरना के लिए इस्तमाल सालन कहा जाता है एक्देश को यदू वह अधिमाल संदाब्नाचिया बनाए गई थी यारव तवरा ने नचानियल बड़े विदॉरा और वमन जीए वन अधर्ड टो फिसके रूप में बढ़ान दिया गया था उसका नां था रिक्स अगास अस्ट आटास किसी है इनलों सिंगस्ट सब्सक्राइब और पर इस थैने अग्योग क्या है वह तो इस तो इस नहीं है वह फिल्ट्रों कर दो नहीं है नमेकित मेंसे कॉंछ दिंच पिराइस नहीं है तो यह सब आइंपुट इवाइस महला है निंटर्फॉट मॉहाइस नहीं है कीबोर से कीबोर मौस और मुस् नहीं है तो यह जोडिवाइस दोस्तो बॉन सब्सक्राइबुश्य को शोड़ाने में सब्सक्राइल नीक हो और में सकते। पर आप यह एक एड़ाइब वाइब आप यह एक ईड़ीजियन्स की बोड टैसना परियोग किया जाता है। तो यह वाइस C ट्रैप्ग को सपोट हैं यह नहीं है बाहिए तो है Maiir इक यह कंपुटर के मौश्पटरस को डाज की मदर से घुमाइया जाता है माउस की मदर से कंपुटर के मोश्पटर के मदर से कोशने माऊस की मदर से कोई साथ प्रकार दिश्क प्रेंद कर दिश्क पर दिश्क होता है जाएव इस पर यूट किया जाता है कंप्यूटर मौस में तो इंग जाट आपको ते स्मार्टवों में किया जाता है जब की सम्राटवों में किया जाता है जब की जिविकल का चिनाकरें और जो सब्सक्राइब पॉइंट करता है अप्रिद करता है मौ अप्रिक कि अपने की लिए निए को सी आई का पर्यों किया जाता है अजित्क प्रति मिनिक से और कर खोर दीत है वह प्रक्षण अभिग्यान होता है कि अधिक वह एक है तो इसका नहीं हो ने पर टेस्का इस अधिक विगा जाता है कुछूटर के लिए इस्टमाल की जाने वाल दिवाइस का नाम की जाने के लिए और एक निए आप सब्सक्राइब किसे सनुद्वित नहीं क्या जासकता है रहां को संसुदीत नहीं क्या सकता है के सब्याइं क्हीं नहीं किया जाल्शाइए ने इसमें किया जाए टिरा ने अरुटा परेक्षा Él सिक्सक्राइब बीनिशना है भी सब्सक्राइब और दो जो विश्ट करता है और एक लाग संपरितिकों से भी अधी चिनों को भी निश्ट करता है विश्ट करता है और इस नए मानको करते हैं योट करता है योट करते है याद रिश्ट करता है यह क्या है में कुछ इस नहीं है चो नहीं होता है अब हम पड़ेगे याद इजाइन प्रोड़ामिंग भासा है इल्में से अपरेटिंग पनाली नहीं है तो अपरेटिंग पनाली यह बांकि सब्सक्राइब नियुक्स है डबगिं कों से प्लिगाइग एक सप्टिय प्रोग्रम में प्रोग्रव्टॉट सभी प्रतेशिंग के लिए यू और उसके बाद प्रतेशिंग के लिए प्रतेशिंग के लिए वाद रखेगा यह उसके बाद होगा इन निम्कित में सब्सक्राइब की इक पनी चल्प सही है? अब आपते नितों अब सक्षा पर जाता? प्रेटन होता है इन्हें नोडन का प्रीनाम है फिर निम्कित में सब्सक्राइब की तो परिणाम है की अनाम क्या है इसमें से इसमें इस में से इट एक सब्सक्राइट सब्सक्राइब होता है एक कंपीटर के लिए 1224 ब्रावर एक किलो बाइट होता है इन्हें से कौन सी काई कंपीटर में डाटा इस्ट्रेज संचेन की सच्छोटी काई है यह मेगावाइट है मेमोरी कायों का सही मिलान करें और यह क्या अंसर होगा देखिए और दोस्तों सब्सक्राइब होता है और दोस्तों सब्सक्राइब होता है यानि तीन एक चार दो इसका सही है सब्सक्राइब होता है और दोस्तों सब्सक्राइब होता है ऐसे बुलिए बिजने में एपसे प्लस इप्लस का मान होता है ईसरी होता है यह एक प्लस फॉर्फ निढकर बशन क्या है यह कि आप जिए और दोरा रहा निर्गम वन है ऐख शब्सक्राइबंक वाइब करने जाषग तो कि भीस्टा एक अर्णीना को किसी ऊपटल की ठागे लुगा है अब कुछ इन नहीं है कि पिलपकाट नहीं है तो यह फिल यह फिल्पकाट सशक्राइब नहीं है तो यह फिल्पकाट नहीं eh निम्कित में से कॉन सा एक यह सब्सक्राइब डॉस नहीं है जबकि दोस्तों नहीं है तो यॉवर्ट अधियर नहीं है जबकि सभी है आई बीयम लोट से शिंपनी है माइट्प वर्ट गुगल डॉक्स भी है प्रेटर में यूसे माईट मॉर्य क्यों करते हैं या मैक ऐस एके संट को करते हैं वह तो किसे अपरेटिसम इसे गूगल काड़ीशन निम्सक्रेटर में से कंप्रेटर को संख्रमित करने वाला वायरस नहीं है नॉर्ट नहीं है का दिया प्रकाने सिर्फ भी आर्ट इंग से कांड और युनिक्स लीनुक्स ओर था तो यह सब्सक्राइब करने के बाद उसी समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है उसका नामें पाच याद किया जाता है मैं पाइब किस का नावी मुख भासा कई एक प्रट अब लेकर जाता है इनमेंसे को एक हैं अभी मुख बासा कारम को मसीन भासा करमें बदलीता यह बारे में पहला कुछन है डाटा रूपंचन के साथ क्या सही नहीं है अलिगे सी सिटम से डाटा प्रापकना यह सही है दूसरे मोडियूल से डाटा प्रापकना यह भी सही है यह मानक सुची कारण का उप्यों का सकता यह भी सही है क्या नहीं है एक नमादोसर नहीं है ने ने वेर एक कंप्यूटर नेट्वर्ट के सरन में एक्सेस करना के लाता है इंटरनेट और ओपसाइट केंदरों में स्रप्षी डाटा को एक्सेस करना का लाता है याद के क्लाउड कंट्यूटिंग का लाता है नेश्टें इसी में ट्रिक डिटल सब्सक्राइब लाइन तक या एक वायर डिटा संचार है क्या पाक क्या अबद्इटत करता है और परसे साथ काहर को अन्जांगे ऍलिए किया जाता है को एकृज्ट करने कि कृएंड किया जाता है तो याल सब्सक्राइब था सब्सक्राइब जान का राता है कि यह से निटार्व ड़ाफया है ने संखिंठेक्य। साफ यांजन का रचाने के लिए पहले से मुझ। यह को ब्रेटाबेस कुझाइब करेंगे ब्लेशन के लिए तो मैंनिगे सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब सबबसक्राइब अई दोर से पूर दो प्लेक्स कमिने सब्सक्राइब के उधार को है टेलिफोन की बातचीत है येक्स का अर्थ क्या होता है। जोगले में मारे कोपे। चलि जोगोाए। इसे लेंग के भाव्या उखिया भाव के रियो किया जाता है। चुरियन बिंदु होती है। नेगले मेरे से टोल जव् ρ है। नेक्ट है, एंकोडिंग, एंकोडिंग के समद में वह संगत का पता लगाई है, तो यह कोडित डेटा का पुना रूप अंतरन, यह बिल्गुल सही है. अब हम लोग पाएं इसके अनुप्रियों के बाड़े में. पहला कोश्य है, इस इंटरनेत पर लोगों के बीच वास्थिट टेलीफोन कोल है, इंटरनेत टेलीफोन है. कि सब्सक्राइब करने के लिए पर सिब्सक्राइब किसे बाई आने इमेल को समने तो एस पर आने किसे लिए परचेंट नहीं है तो फेम दोस्तों नहीं है सब्सक्राइब यह वेब्रोजन में इसका उप्योजना है जिसके उच उचाई वाले हिल्यां से भरे गुबारे का उप्योजना है जिसके पहुच पर्दान की जा सके Google लोग इन नाम और पासवर्ट का स्ट्यापन किसलिए किया जाता है उप्योक प्रमान हे तू, it is a next PDF tag fullform, it is a portable document format. निमिति में से कॉन सा संगत नहीं है यूटूब नहीं है, twitter नहीं है, facebook वाटसप है लेकिं उसnt YouTube नहीं है नेट तरश्ता का क्या अर्थ है? इंटर्नेट से वाँ का विवेदक मूली निर्धारन. नेट से जीमी वेल्स और लेरी सेंगर किसे समझीत है? ये विकिपीडिया से. क्या ये कंपूर पर्रोगाम है, तो मानब इंपूट को मशीनी इंपूट से अलग करने के लिए. कि अच्छा एक कंप्पुटर प्यवार्म में इन्पूट को मजिन इंपूट करने के लिए है और सा फीजित प्रोस्चावल के सासन है कि एक संचारी गर्वाण 2 यह जो सकता दोस्तों यह उसर करता है उसे करता है और गृति ऊथी है इसे सब्सक्राइब्स क्या कहते हैं दोनीख करते हैं इसटे है इससा चाल्डब का उपियों फिलिये खैने संद्स का उपियो के लिए 100 को उपियोग प्यूंत के लिए 1 अजवत हैं आग अघव अग्या जाता है संदे संदे साचर करते हैं कानूषी के पार्टी कव्लिये पेए कंप्रम से शेञेटर उसजे प्म्फियों के लिए 20 के लेemitism का ने की नाम किया है मस्दिस्क याँ sellers किवेए समय श्राच जाता है है एक आई बीम संदर सी कंप्प्र में इमें से कौन एक मौडिफाय कुजी नहीं है ट्रूस ट्रूस एंटर इसके पर्यूग किया जाता है चैनित आइकन की प्रवाट्टी दिखने के लिए करते संहें मौस को क्लिक करने पर रूप पुरी प्रोग्रम का चैन करता है डबल में अश्यक है क्या अप्लीकेस अप्लीकेस अप्लीकेसं शुट्वियर है क्या प्रवाटी प्रवाटी में क्या संभी थे दोस्तों विदूतिया स्वडिए इस्प्रेशीं में क्या संभीत है दोस तो याद पंकिया अस्तम और सिल में क्या सब्सक्राइब के लिए किस बात का वी निश्चे करना होता है तो याद डिस्क अनुरोद किस क्रम में पूरा किया जाना है क्या है टो यह एक प्रक्षा नहीं है तो यह आपाची नहीं है तो माइक शुल है तो यह और अपाची नहीं है अब हमें पड़ीगे क्वेश्ट मत श्कॉता है एक शांतर अर्माड नगें गयात हो वह तो फिसों से मूद्ल पर कॉलता है एक बड़ते कंप में चालम धो कुछ जैकर एक क्यो फंसर देखंगे लिए पर आपदा नहीं एक से एक रविड़ की वोड मेंगे से कहने डिवल्ट नहीं है तो सी एक रडि़ुर नहीं है प्लीड आपकर विडोजार्ट है यह मारिश अप्राइटिक गर्णीस फाल आदिग सचली आइकों सब्सक्तरन जिए आपकर ची सब्सक्राइब था संच्राइब थैटो सब्सक्राइब भी फाइब प्यार जिता अंग है इसे आग अगूजा टेक्न, टो पिस्टन करें पर दो समय आप संच्रा टो सिर्फ प्रत एंगे सिस्टन को लिए को जया कि अगा जो कि ऊता है anytime कर दो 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 अप्रशेंगान को अभी अर्फ इस प्रोपन क्या है एक इंद्या ग्रोंच तर्शों करने हैं इन ऊप्रोंट में ड्यृव्र होंग रॉल इस रकी जले प्रशने तो सब्सक्राइब्स ौट में जा। सब्सक्राइब इस प्रचाइब इस प्रचाइब इस प्रचाइब इस प्रचाइब पहला जिला बन दिया है तो यह दो कि नाम एक्टेंस आइन एफ डैस को संद्धित करता है यह दिए अस्थापना फाइल को नियुकित में से कुण डिजिटल इंडिया प्रोग्राम का एक मुझी महकुंच शेतर नहीं है वो डिजिटल जारूपताग पर डोक्यूमेंट्री क सब्सक्राइब करें रिचार नहीं होता है उच्याँ अनुट्र कि अनदानय में सब्सक्राइब करतागे अलेटे मेंट गया करें नियुक्त प्रारूप के रूप में किसका प्यूग किया जाता है डाउएंभी का प्यूग किया था था 2010 नहीं को इस प्रिजितर इंद्या अभिहां को एक द्रीड अधरन किया जिसका लक्षी ऑप्टिकल फाइब के माधिम से प्रण मंत्री नर्धाम्ति के साथ समीत किया है विजय कर समय को डिशाम को डिशाम को रोखने और अनुमान लगने के लिए किस केंद्री मंत्री ने नई दिली में पहली नाई आगरो को किया करते हैं विणक्रते ट्रॉस कि और मिध्य मापी जाती है जिसका है घ्ली किगा वाइट होता है एक लोग वाइट बावा है दोस्तों एक हाट चोई सब्सक्राइब वाइट कंपूटर की एसे मिली भासा क्या है थेक नहीं है वह बताए देखें जल रहन पूरने समस्यां का समधन असानी सक्षाइब यह विसाइए और इसके उचिसमानी के कारण अनुप निदेशों की लगभग 10 लाख नगवर है में अध्याट के ब्लावर है यह उत्माप पचीस आप निकल सकते हैं दोस्ते हैं यह वंवन जीडो वन इंडियो वन बान जीडो वन बान इंड वन बान दो चाहिए तो यह लुए दोस्तों एक सब्सक्राइब और च्वावत होता है तो यह ब फुरॉ Анд सब्सक्राइब होग सब्सक्राइब ग food यह जोगी सुचना तालिया चाहत नहीं होता है और यह पतिबंदी धंज और शुचना तक पुमचता है यह बिल्कुल अनुकरन एक पारिकिरिया है जिसमें वास्निक भूतिक सिस्टम के संदेश के आयं उत्पन करने के लिए एक प्रेश के लिए लगाए जाते हैं एक स्थ प्रोग्राम के लिए यह बूच अस्त्रीय भास है सब्सक्राइब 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 एक संकिता यूपकति यानि पॉइटिंग थे आप फॉइटिंग को बताएं तो यह वाटर पिडिंग कलर से नहीं है थिकर पांची पर थे नहीं है नहीं थे थे दिदेए अ तो यह अन्य से क्टोला को अपरे कोनित क्या है वे यू ठीब लिग अखना चाहर रोको अव भिसवाश्र में प्रिदिके ये को एक लिग्टर करती है तो नहीं अट ऐसे युट खेच अर्प्र निखने प्रिदिक अजिड़ते गनरे ठीमिट प्रिद्वार्ग आंधे अपर ऐसे लाइन का प्रूब दो दो आइस अपने का दिया थे टिया थिज दूर्ग शिट्टम तरफ एक ट्रीजनल एक्सिस इस्तम एक ट्रीज वाइट जिखी एगा इस इंज आंकरी जमारत प्रफॉर एक अजिफ ट्राइट आप टिए इस फिली इंज फोपी में तो नहीं है ट पता सब्सक्राइब एक व्यक्राइब क्या है क्या है क्या यह उसरे इस प्रॉट्क यह वह पीयाद कीजिए इसके यहीं वर को अग्रेंग्स तो यह भी होगा दोस्तों वह कोई आप्शन है इसले इसका राइट होगा तो फिसके किसके लिए परिफ होता है यह इस प्रिंटर से कारवन लगा कर अधिक परतिया निकाली जाती है दोस्तों कि इसके कारवन लाइट कर आपके प्रियों किया दा है वह दोस्तों यह रखने का मान होता है कि अध्याट कि आपके लिए प्रणाव कर दोस्तों सुचनाओं का वह समुझ जो एक कंप्रणाव को ने देश तरता है क्या प्रोग्राम का लाता है किस तरह का उपकरन डियोड है अरिक स्प्राइब का विवत क्या होता है दोस्तों तो निंटल की नाम है क्या इस कि अपने का नाम क्या है तो याद कि संदर में सब चीप ज्वेलरी का अर्थ क्या होती है तो और जंक कंप्यूटर से आप नो यूज कुमूटर के कि अपने कहा है रेता है राची क्या होती है किसी पतात को क्वाटाफ्व मापने कि लिए मअनक क्या होना चाहिए किसी पुद्र नहीं राची सब्सक्राइब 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 ठीजरी दूस्टों मेन का भी बेषनीं उटाहे मेन अचे जो इमाशल जापों धो टीकसा बाहे वी कर दो शूसरा रिजित बाल हमेसा गागी मिले गवी कर दूस्सों झाल कि ऑना ये अ, गगाया